So hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? I hope each and every one of you is doing absolutely good. My name is doctor Vipin Kumar Sharma और मैं सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं हमारे इस प्यारे से बैच Prachand के अंदर ऑन Yakeen यूट्यूब चैनल। और काफी दिनों बाद हमारी मुलाकात हो रही है। आज हम शुरू करने वाले हैं जेनेटिक्स को with the chapter Principles of Inheritance and Variation। उस घड़ी का इंतजार अब खत्म हुआ दोस्त। आप हमेशा से कहते आ रहे थे सर जेनेटिक्स पढ़ाओ, जेनेटिक्स पढ़ाओ। हालांकि हम एक सीक्वेंस में मूव कर रहे हैं, तो it became very important for all of us to complete the prior chapters first. लेकिन अब हम जेनेटिक्स के अंदर एंटर कर चुके हैं। एंड यहां पर मैं आपसे एक सच कहना चाहूंगा और उस सच से ही इस लेक्चर की शुरुआत हो तो बेहतर है। वो सच ये है कि या तो आप इस CHAPTER में 20 घंटा लगा सकते हो और कुछ भी नहीं सीख सकते, कंफ्यूज हो सकते हो, या आप इस लेक्चर को आराम से देख सकते हो, अपने नोट्स बना सकते हो और हर मॉड्यूल का सवाल, हर एनसीईआरटी बेस्ड सवाल, हर PYQ बहुत प्यार से सॉल्व कर सकते हो। दिस इज अ Unit जहां पर कम पढ़ना लेकिन सटीक पढ़ना इंपॉर्टेंट है, ज्यादा पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है। यहां पर आप लोगों को एक आइडिया लगेगा कि हर चीज पैटर्न में चलती है एंड जेनेटिक्स के पैटर्न्स मैं आपको आज डिकोड करवा रहा हूंगा। यानी बहुत कम टाइम में अगर आप एक चीज का पैटर्न डिकोड कर गए, अगर आप मोनोहाइब्रिड का पैटर्न डिकोड कर गए तो आप डाई हाइब्रिड, ट्राई हाइब्रिड सब कुछ खुद कर पाओगे और मैं बाकायदा आपको क्लास में करवाऊंगा। यानी ऐसी चीजें जो आपकी सिलेबस से कोसों दूर हैं, जो आपको बहुत कॉम्प्लेक्स लगती हैं, उनके रेशियोज, उनके डेरिवेटिव्स भी आपको बहुत प्यार से याद हो रहे होंगे बिना कुछ किए। सब चीज ऑटो पायलट पे चलेगी, सारी चीज ऑटोमेटिक चलेगी, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ हेडिंग को ध्यान में रखना है। मैं आपसे वादा कर रहा हूं कि मैं सिर्फ हेडिंग के नाम से ही आपके लिए पूरा टॉपिक तोड़ के तैयार कर दूंगा। आपको अपने तरफ से 5% इनपुट भी नहीं डालना है। अगर आप इतने सशक्त हो, if you are so good in reading कि आप सिर्फ हेडिंग का नाम पढ़ पाओ और डिकोड कर पाओ, आपकी जेनेटिक्स आज डन हो जाएगी फॉर श्योर, बिना किसी एफर्ट के, और सारे क्वेश्चन बन रहे होंगे, और वो भी बहुत कम टाइम में। मतलब 5-6 घंटा ये सेशन चलेगा, हो सकता है थोड़ा बहुत प्लस माइनस 1 घंटा हो, लेकिन इस दौरान आपको एक-एक चीज यहीं पर याद हो जाएगी और आप बहुत कॉम्प्लिकेटेड सवालों को भी बहुत आसानी से बना पा रहे होंगे। ये मेरा वादा नहीं, ये मेरा दावा है। लेवल सबके निकलेंगे, बस यहां टिकना पड़ेगा भैया 6 घंटे वो लेवल निकालने के लिए। तो आराम से बैठ करके सिर्फ इस लेक्चर को गौर से सुनना है। एनसीईआरटी में सारी चीजें ऑलरेडी हैं, कहां-कहां एनसीईआरटी कॉम्प्लिकेटेड है, कहां-कहां एनसीईआरटी आपको परेशान करेगी, आपको बातें नहीं समझने देगी, वो सारी चीजें हमें अच्छे से पता है। उन चीजों को तो आज अलग से वक्त निकाल करके फोड़ रहे होंगे। और आज जेनेटिक्स और हमारी जंग में जीतेंगे हम ही। At the end of the day ये आपको एकदम दिमाग में रख के चलना है कि सामने वाला दुश्मन तो आज खत्म करना है हमको किसी भी हालत में। आज जेनेटिक्स का डर भी मिटा देंगे, सारे क्वेश्चन भी सॉल्व हो रहे होंगे, सब कुछ है ना। और मेरी तबीयत थोड़ी सी खराब है दोस्त, मैं अभी पूरा ठीक नहीं हुआ हूं, तो बॉडी एक है मुझे, तो मैं चाहूंगा कि तुम मुझे कम से कम परेशान करो, जो कि आप लोग अच्छे बच्चे हो भाई, परेशान नहीं ही करोगे। पर ठीक है, आज हम सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करेंगे अच्छे तरीके से, बीच में कोई भूल चूक से स्पैमिंग मत करना, है ना। एक दूसरे से वादा करते हैं और आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोग तैयार हैं इस सेशन के लिए, एनर्जी एकदम पूरी है, तो फटाफट तारा रारा या तुनिक तुनिक in the chat section please, जिससे आइडिया लग जाए आपकी एनर्जी का। मुझे इतनी जोर से दिल उड़ा दो भैया चैट सेक्शन में कि यहां तक हवा का झोंका आए and I can sense your energy यहां पर खड़े खड़े भी, जिससे हम लोग आगे बढ़ सकें और जेनेटिक्स के इस CHAPTER को, principles of inheritance and variation को बखूबी फोड़ सकें। ऑल राइट, बढ़िया, ग्रेट। चलिए दोस्तों फिर शुरू करते हैं इस CHAPTER को बिना किसी देरी के। और सबसे पहले जब भी हम किसी भी CHAPTER के अंदर घुसते हैं, what do we do, हम क्या करते हैं? हम हमेशा उस CHAPTER के नाम को डिकोड करते हैं, क्योंकि नाम में बहुत कुछ छुपा हुआ होता है। नाम इस CHAPTER का है principles of inheritance and variation, यानी हम यहां पर जानने वाले हैं उन Principles को, उन प्रोसेसेस को जिनसे Inheritance and Variation होती है। अब ये Inheritance क्या है और ये Variation क्या है, ये हम लोगों को जानना है। भाई आपके मदर और आपके फादर के कैरेक्टर्स ही आपके अंदर आए हैं। यस सर, मदर और फादर के कैरेक्टर्स ही हमारे अंदर आए हैं। कैसे आए हैं? Let's try to understand that first. भाई यहां पर आपके फादर साहब के क्रोमोसोम्स हैं, यहां पर आपके फादर साहब के क्रोमोसोम्स हैं, है ना। यहां पर रेफरेंस के लिए मैं सिर्फ दो क्रोमोसोम बना ले रहा हूं, ठीक है भाई, करेक्ट है सर। यहां पर माताजी के भी दो क्रोमोसोम हो जाएंगे, इनको मैं स्काई ब्लू कलर से बना लेता हूं, करेक्ट है। क्या जब गैमीट बनेगा तो ये दोनों के दोनों क्रोमोसोम गैमीट में जाएंगे? The answer is no. भाई हमारे अंदर कितने क्रोमोसोम्स होते हैं आप खुद बताइए, हमारे अंदर कितने क्रोमोसोम्स होते हैं? 46 क्रोमोसोम्स होते हैं।
हाँ सर होते हैं। हमारे अंदर डिप्लॉयड Cell में कितने क्रोमोसोम होते हैं? 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। हाँ सर होते हैं, लेकिन जब भैया हम लोग गैमीट बना रहे होते हैं तो क्या 46 के 46 क्रोमोसोम गैमीट में जाते हैं? नहीं सर, आधे ही जाते हैं। तो जब गैमीट बनेगा मेरे भाई, यहां पर जब गैमीट बनेगा तो यहां पर आप एरो बनाकर लिख सकते हो गैमीटोजेनेसिस। जब आपका यहां पर गैमीट बनेगा, गैमीट की जनरेशन होगी, गैमीटोजेनेसिस होगा, तो क्या एक गैमीट में सिर्फ ये जाएगा और दूसरे गैमीट में सिर्फ ये जाएगा? करेक्ट? Yes sir. क्या एक गैमीट में सिर्फ ये जाएगा और दूसरे गैमीट में सिर्फ ये जाएगा? Correct sir. और जिस टाइम पे बात आएगी फर्टिलाइजेशन की, तो लेट से आपका ये वाला गैमीट इस वाले के साथ फ्यूज कर गया, तो क्या नया जो ऑर्गेनिज्म बनेगा उसमें 23 क्रोमोसोम ये वाले और 23 क्रोमोसोम ये वाले होंगे? बिल्कुल होंगे सर, ये तो हम पहले से जानते हैं। क्या ये बात कोई रॉकेट साइंस है? नहीं सर। पेरेंट में 46 46 क्रोमोसोम होते हैं, गैमीट इज हैप्लॉइड, तो गैमीट के अंदर सिर्फ और सिर्फ 23 क्रोमोसोम्स होते हैं। सारे गैमीट्स में 23 23 क्रोमोसोम होंगे। ये वाला गैमीट इससे भी फ्यूज कर सकता है, ये वाला गैमीट इससे भी फ्यूज कर सकता है, ये वाला गैमीट इससे भी फ्यूज कर सकता है, ये वाला गैमीट इससे भी फ्यूज कर सकता है। ये तो रैंडम मेटिंग होती है। तो मेरे भाई हमने इन दोनों को फ्यूज करा के समझा कि फर्टिलाइजेशन के बाद आपके दोबारा से क्या हो जाते हैं, 46 क्रोमोसोम्स बन जाते हैं। किसके अंदर? जाइगोट के अंदर। 46 क्रोमोसोम्स इन जाइगोट, यानी एक सिंगल Cell बना जिसमें 46 क्रोमोसोम है। अब क्या हो जाएगा, अब ये जो 46 क्रोमोसोम वाला Cell है ये बार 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 डिवाइड करेगा। कौन से प्रोसेस से? माइटोसिस से। हमारी पूरी बॉडी डिप्लॉइड है ना, तो ये अकेला जो Cell है डिप्लॉइड, ये माइटोसिस कर करके कर करके हमारी कंप्लीट बॉडी को तैयार कर लेगा। हमारी कंप्लीट बॉडी को ये एक Cell डिवाइड कर करके कर करके तैयार कर लेगा वाया माइटोसिस। ये भी हम अच्छे तरीके से जानते हैं। यानी अगर मैं आपसे कहूं हमने पूरी की पूरी कहानी क्यों पढ़ी, ये तो हम जानते ही थे। ये कहानी मैंने आपको इसीलिए पढ़ाई टू मेक you realise कि भैया ये वाले जो आधे आपके क्रोमोसोम्स थे ये मदर से आ रहे हैं और ये वाले जो आधे क्रोमोसोम्स थे ये फादर से आ रहे हैं, और इन्होंने मिल करके आपकी बॉडी का पहला Cell बनाया था। और अगर आप देखें तो हमारी बॉडी में एक्चुअल में 46 क्रोमोसोम ना बोलकर हम क्या बोलते हैं, 23 पेयर of क्रोमोसोम्स बोलते हैं हम लोग। यानी हमारी बॉडी में 23 पेयर of क्रोमोसोम्स हैं, हर क्रोमोसोम की एक जोड़ी है। तो हमारे पास क्रोमोसोम नंबर 1 कितने हैं?
दो हैं। अगर कोई बोले आपके डिप्लॉयड Cell में क्रोमोसोम नंबर वन कितने हैं? दो हैं। एक क्रोमोसोम नंबर वन फादर से आया, एक क्रोमोसोम नंबर वन मदर से आया, तो क्रोमोसोम नंबर वन का पेयर बना, तभी तो हम डिप्लॉयड है ना, तभी तो हमारे Cell में हम कह रहे हैं कि 46 क्रोमोसोम है, यानी 23 पेयर of क्रोमोसोम है। तो क्रोमोसोम नंबर वन कितने हैं हमारे पास? दो, एक मम्मी वाला एक पापा वाला। क्रोमोसोम नंबर टू कितने हैं? दो ही, एक मम्मी वाला एक पापा वाला। क्रोमोसोम नंबर 3 4 5 6 7 8 9 10 कितने हैं? दो, एक मम्मी वाला एक पापा वाला। 11 12 13 14 15 16 कितने हैं? एक मम्मी वाला एक पापा वाला। यहां सिर्फ एक जगह आपकी गड़बड़ी आती है। अगर कोई फीमेल है, अगर कोई औरत है, तो उसके अंदर सेक्स क्रोमोसोम्स भी दोनों सेम होंगे, यानी एक्स एक्स। लेकिन अगर मैं जैसे मेल हूं तो मेरे अंदर सेक्स क्रोमोसोम क्या है? एक्स और वाई। वाई क्रोमोसोम सबसे छुटका होता है, सबसे छोटा होता है। तो यहां सिर्फ ये एक अनइक्वल पेयर है, बाकी सारे क्रोमोसोम्स एकदम सेम होते हैं। और इसीलिए इन क्रोमोसोम्स की, इन बराबर साइज के क्रोमोसोम्स की जोड़ी को हम लोग क्या कहते हैं? क्रोमोसोम नंबर वन क्रोमोसोम सिक्स के साथ जोड़ी नहीं बनाएगा, क्रोमोसोम नंबर वन क्रोमोसोम नाइन के साथ जोड़ी नहीं बनाएगा, मदर का क्रोमोसोम नंबर वन फादर के क्रोमोसोम नंबर वन के साथ ही जोड़ी बनाएगा, क्योंकि ये सेम साइज के हैं। इनको क्या बोलते हैं दोस्त? इनको बोलते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम। जिन पे सेम तरीके के जीन्स पाए जा रहे हैं इनको होमोलोगस क्रोमोसोम बोला जाता है। तो एक बार होमोलोगस क्रोमोसोम की भी हम लोग शक्ल देख लेते हैं कि ये कैसा दिखाई देता है। आराम से देखिएगा भैया, ये है हमारा एक क्रोमोसोम, let's say chromosome number one है ये फादर साहब का, क्रोमोसोम नंबर वन है ये फादर साहब का, करेक्ट है? करेक्ट है सर। ये है क्रोमोसोम नंबर वन फादर साहब का। तो यहां पे क्रोमोसोम नंबर वन किसका आ जाएगा? यहां पे क्रोमोसोम नंबर वन ही आ जाएगा किसका? माताजी का। तब जाके इनको हम कहेंगे कि ये क्या है? होमोलोगस क्रोमोसोम है। और इन होमोलोगस क्रोमोसोम की पहचान क्या है? They will be having same kind of genes on the very same position या वेरी सेम लोकस। अगर मैं यहां पर कह रहा हूं कि आई कलर का जीन है, कि भैया ये वो पोजीशन है जो आई कलर डिसाइड करती है, आई कलर, तो क्या इस सेम लोकस पे यहां इस क्रोमोसोम नंबर वन पे आई कलर का जीन नहीं होगा? बिल्कुल होगा। अगर यहां मैं कहता हूं हेयर कलर का जीन है, आपके बाल का कलर कैसा होगा वो इस जीन से डिटरमाइन होता है। मैं अगर कह रहा हूं कि यहां हेयर कलर का जीन है, तो मेरे बंधु, मेरे दोस्त, मेरे भाई, मुझे यह बता दो कि क्या यहां अगर ये होमोलोगस क्रोमोसोम है तो हेयर कलर का जीन नहीं होगा क्या? बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा।
यानी कि सेम लोकस यहां पे इसी साइड की आर्म पे, इसी लेवल पे, इसी साइड की आर्म पे, इसी लेवल पे सेम चीज का जीन होगा। एंड सेम हियर, तभी तो ये क्रोमोसोम एक जैसे हैं, तभी तो ये पेयर बना सकते हैं। कभी घर से एक सात नंबर का जूता और एक ग्यारह नंबर का जूता पहन के निकले हो? कभी ऐसा सोचा है कि यार एक तो पी पी पुचुक पुचुक वाला जूता पहन ले अपने छोटे एकदम भांजे का, और एक अपने पिताजी का जूता पहन लेते हैं भैया बहुत लंबा सा, क्या कॉम्बिनेशन बनेगी तगड़ी? कोई नहीं सोचता, क्योंकि उन दोनों का पेयर बनना असंभव है। पेयर बनता है बराबरी के जूतों का, तभी तो जाकर के आपके दोनों पैर एकदम बराबर रहेंगे, है ना। सेम यहां पर कॉन्सेप्ट लगता है। ये भी आपके क्या है, एक तरीके से मान लो जूते हैं, तो एक छह नंबर के जूते का नौ नंबर के जूते के साथ पेयर नहीं बनाओगे, दोनों के दोनों जूते चाहोगे बराबर हो, बिल्कुल मैं भी यही चाहता हूं, राइट, मैं भी यही चाहता हूं। अब एक छोटी सी चीज हम लोग यहां पर करके देख लेते हैं। I bought some magnets for you, कुछ मैग्नेट हम लोग लेकर के आए हैं, अब आराम से देखिएगा। ये एक फीमेल है, ये एक फीमेल है, है ना, समझ लो मैं अपनी बात कर रहा हूं। तो ये है मेरे नाना जी का गैमीट, जिसमें सिंगल आपका तेईस क्रोमोसोम आ रहे हैं। क्रोमोसोम नंबर वन, टू, थ्री, ये छोटे छोटे मैग्नेट कनेक्टेड हैं आपस में। देखो इनको अलग भी कर सकते हो, ये छोटे छोटे मैग्नेट बहुत सारे जुड़े हुए हैं आपस में, करेक्ट। तो ये है नाना जी का गैमीट, ये है नानी जी का गैमीट। जब ये फ्यूज कर गए तो आपका एक बच्चा पैदा हुआ, ठीक है, जिसमें डिप्लॉयड कंडीशन होगी। ये कौन है? मदर है, ठीक है। और यहां ये है दादाजी का गैमीट और ये है दादी जी का गैमीट। ये फ्यूज हुए तो आपके पिताजी बने। अब इनके भी गैमीट बनेंगे, मम्मी के भी और पापा के भी। तो ये जो पेयर है ये सेपरेट हो जाएगा। और समझ लो हरा वाला फ्यूज नहीं कर रहा, इसको साइड में रख देता हूं, तो लाल वाला गैमीट किसका आया? मदर का आया। और यहां भी भैया ये नीला वाला मैं सेपरेट कर दे रहा हूं, है ना, ये पीला वाला फ्यूज नहीं कर रहा, ये नीला वाला जो सेपरेट है ये फ्यूज कर रहा है। तो एक एक सेट ऑफ क्रोमोसोम आया, यस, now इनकी फ्यूजन हुई, तब जाकर के अगली जनरेशन में भी एक सेट आपको बनता हुआ दिखाई दिया बढ़िया तरीके से, करेक्ट। अब ये बच्चा जब गैमीट बनाएगा तो इसका जो Cell है इसमें दो पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं, है ना, तो आपका यहां पर ये फिर से सेपरेट हो जाएंगे और अलग-अलग गैमीट में चले जाएंगे। तो जब गैमीट बनते हैं तो ये पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स जो हैं ये सेपरेट हो जाते हैं और ये अलग-अलग हो जाते हैं, जुदा हो जाते हैं, है ना, ठीक है। ये आपके क्या हो जाएंगे, अलग-अलग हो जाएंगे, डिफरेंट पोल्स के ऊपर चले जाएंगे, ठीक है भाई। इस तरीके से आपके गैमीट बनते हैं और गैमीट फ्यूज होते हैं। I hope this is clear. तो हमने इतनी राम कहानी क्यों पढ़ी भाई? हमने ये इसीलिए पढ़ी कि मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि आपके अंदर जो भी कैरेक्टर्स आए वो एक्चुअल में आपके फादर और आपके मदर से आए।
ये जो प्रोसेस है मदर और फादर के कैरेक्टर्स आपके अंदर लाने का, इसे हम Inheritance कहते हैं। यानी the process by which characters are transferred from parents to the next generation is called as Inheritance. और किससे आए ये आपके कैरेक्टर्स, किसमें बैठ कर आए? गड्डी क्या है? मैं निकला गड्डी लेके, तो मेरे भाई यहाँ गड्डी क्या है? क्रोमोसोम है। तो हम आज ही पढ़ेंगे क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance भी। तो साइंटिस्ट ने कहा कि क्रोमोसोम वो व्हीकल है, क्रोमोसोम वो गाड़ी है जिसके अंदर आपके ऐसे मॉलिक्यूल्स फिट होते हैं जो आपके कैरेक्टर्स को एक्सप्रेस कर सके, जिनकी वजह से आप प्रोटीन्स बना पाते हो। वो जो आपके मॉलिक्यूल हैं वो इन क्रोमोसोम के अंदर हैं, तो chromosome is the main vehicle. तो क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance भी हम लोग पढ़ेंगे। और अब मुझे यह बताइए दोस्त कि क्या आप 100% लुक अलाइक हैं अपने फादर के? क्या आप 100% पापा जैसे दिखते हैं? क्या आप 100% मम्मी जैसे दिखते हैं? क्या आप 100% अपने बहन भाई जैसे दिखते हैं? The answer is no. क्यों? क्योंकि वेरिएशंस भी आती हैं। हम लोग जब मियोसिस पढ़ रहे थे तब हम लोगों ने साफ-साफ देखा था कि ये जो Homologous Chromosomes हैं, इनकी ये जो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स है ना, इनमें क्रॉसिंग ओवर होता है। ये अपनी छोटी-छोटी आर्म्स को एक्सचेंज कर लेते हैं, जिस वजह से आती हैं वेरिएशंस। तो हम एकदम 100% अपने पेरेंट्स जैसे नहीं दिखते, अपने भाई बहन जैसे नहीं दिखते, किसी और जैसे नहीं दिखते, क्योंकि ड्यूरिंग गैमेट फॉर्मेशन मियोसिस का इस्तेमाल किया जाता है और वहाँ रिकम्बिनेशन होती है। That's why हम सब लोग थोड़े-थोड़े यूनिक होते हैं। तो इसी बात को हमको यहाँ पर लिखना है। सबसे पहली डेफिनेशन किस चीज की, जो हम पढ़ने आए हैं उसी चीज की। What is genetics? Genetics is the branch of biology. Genetics is the branch of biology that deals with the study of inheritance and variations. Inheritance and variations. Inheritance क्या है कि माता-पिता से कैरेक्टर्स आपके अंदर कैसे आए, that is inheritance. And variation क्या है, आपके अंदर पाए जाने वाले डिफरेंसेस। तो Inheritance क्या है? The process by which, the process by which characters are transferred from parents to offsprings. Parents से ऑफस्प्रिंग्स में कैरेक्टर्स कैसे ट्रांसफर किए जाते हैं, कैसे भेजे जाते हैं, ये भेजे जाते हैं विद The प्रोसेस Inheritance. और एनसीईआरटी में एक बात लिखी गई है जो बहुत ही खतरनाक बात है और बच्चों को वो बात समझ में नहीं आती। आराम से सुनने की कोशिश करिएगा, आपको ये बात समझ में आ जाएगी। हम लोग यहां पर एनसीईआरटी में पढ़ते हैं कि inheritance forms the basis of heredity. NCERT खोलकर देखिए, ये बात समझ में आएगी आपको। कहा गया है कि inheritance forms the basis of heredity. Sir ये क्या चक्कर है अब? क्योंकि हम लोग तो कोई किताब पढ़ते हैं तो वहां हमें ऐसा ही लिखा दिखता है कि हेरिडिटी और Inheritance तो सेम है, और ये कंफ्यूजन काफी स्टूडेंट्स को होती है। लेकिन अगर मैं आपसे कोई स्टेटमेंट बेस्ड सवाल पूछूं या अगर मैं आपसे कोई असर्शन रीजन सवाल पूछूं तो मैं आपको इसमें फंसा सकता हूं बहुत अच्छा खासा। हेरिडिटी का मतलब क्या होता है और Inheritance का मतलब क्या होता है, आराम से समझिए मेरे दोस्त। Inheritance एक ऐसा प्रोसेस है जिससे कैरेक्टर आपके अंदर आए, और हेरिडिटी वो प्रोसेस है जिससे आपने उन कैरेक्टर्स को एक्सप्रेस किया, यानी आपकी बॉडी में अब वो कैरेक्टर्स काम करने लगे हैं, दैट इज हेरिडिटी। समझिए, आपने जोमैटो से खाना मंगवाया तो खाना आप तक आ रहा है, खाना आप तक आ रहा है, that is the process of transfer of food from restaurant to your home, that process is inheritance. आप तक खाना पहुंच रहा है, दैट इज Inheritance. खाना आने के बाद आपने खाना खाया, दैट इज हेरिडिटी। यानी आपके अंदर मदर फादर के क्रोमोसोम से, क्रोमोसोम के अंदर डीएनए था, वो चीजें पहुंच चुकी हैं, ये Inheritance है। लेकिन उस डीएनए से आपने अपनी Life में क्या उखाड़ा, दैट इज हेरिडिटी। मेरे पास मदर फादर से हेक्सोकाइनेज का जीन आया, क्या मैंने हेक्सोकाइनेज बनाया? यस। मेरे पास फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज का जीन आया, क्या मैंने फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज बनाया? यस। मेरे पास इंसुलिन का जीन आया, ग्लूकागॉन का जीन आया, क्या मैंने इंसुलिन ग्लूकागॉन बनाया? यस, दैट इज हेरिडिटी। लेकिन वो जीन्स कैसे आए मेरे अंदर, कैसे गैमीट फॉर्मेशन हुई, फ्यूजन हुई, जाइगोट बना, दैट इज Inheritance. तो ट्रांसफर का जो प्रोसेस है दैट इज Inheritance, और यूटिलाइजेशन का जो प्रोसेस है, एक बार आपके अंदर इंफॉर्मेशन आ गई तो उस इंफॉर्मेशन से आप क्या धमाल मचा रहे हो, दैट इज हेरिडिटी। और नहीं समझ में आती है चीज। आई होप आप सभी को क्लियर है ये दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स।
करेक्ट? वेरिएशंस का मतलब देखिए, वेरिएशंस का मतलब देखिए, द डिग्री ऑफ डिफरेंस, कितना डिफरेंस है पेरेंट्स और ऑफस्प्रिंग में, the degree of difference between parents and offsprings is called variation. मैंने आपको बताया आप 100% अपने फादर जैसे, आप अपने मदर जैसे नहीं दिखते, तो आपके अंदर मदर फादर के कंपैरिजन में कुछ डिफरेंसेस हैं। ये डिफरेंसेस कितने हैं, that is called as variation. आप कितने वेरिएबल हो अपने पेरेंट्स के कंपैरिजन में, that is called as variation. या Variation आप किन्हीं भी दो ऑर्गेनिजम्स में निकाल सकते हो। आप अपनी सगी बहन से कितने डिफरेंट हो, कितने वेरिएबल हो, दैट इज आल्सो Variation. आप अपने सगे भाई से कितने वेरिएबल हो, दैट इज आल्सो Variation. तो आप सेम जनरेशन में भी कंपैरिजन कर सकते हो और आप डिफरेंट जनरेशन में भी कंपैरिजन कर सकते हो। आप अपने पेरेंट्स के साथ भी कंपेयर कर सकते हो, आप खुद के बच्चे जो होंगे उनके साथ भी कंपेयर कर सकते हो। आप जब डिफरेंस देखने की कोशिश कर रहे हो खुद में और किसी और ऑर्गेनिज्म में, तो आप Variation देख रहे हो। Correct? And the last point is like begets like. Like begets like मतलब एक बहुत पुरानी कहावत है, बोया पेड़ बबूल का तो आम कहां से खाए। यानी कि जैसा बीज बोएंगे वैसा ही पौधा निकलेगा, और यही जीवन का दस्तूर भी है। अब हम लोग ह्यूमन बीइंग को ही जन्म देते हैं। एक आम का पेड़ है तो उससे आम का पेड़ ही जन्मेगा, एक हाथी है तो वो हाथी के बच्चे को ही जन्म देगा, एक गधा है तो वो गधे के बच्चे को ही जन्म देगा। यानी सेम स्पीसीज के ऑर्गेनिज्म सेम स्पीसीज के ऑर्गेनिजम्स को ही गिव राइज करते हैं। इसको हम लाइक बेगेट लाइक कहते हैं। Organisms of a species, organisms of a species give rise to offsprings of same species. Like species, same species के ही इंडिविजुअल बढ़ेंगे, इसे हम लाइक बेगेट्स लाइक कहते हैं। Just like you and me, है ना, हम लोगों के पेरेंट्स भी ह्यूमन बींग्स हैं, हम भी ह्यूमन बींग्स हैं, हमारे आने वाले बच्चे भी ह्यूमन बींग होंगे। अब यहां पर आप कहेंगे कि सर कुछ तो एक्सेप्शन होने चाहिए, बिल्कुल है। जब दो अलग-अलग सिमिलर स्पीसीज के इंडिविजुअल्स मेट करते हैं तो उनका बच्चा अलग होता है। जैसा कि हमने CHAPTER लिविंग वर्ल्ड में पढ़ा था, अगर एक मेल गधा है, म्यूल, है ना, तो म्यूल बनेगा ना भाई, मेल गधा है और फीमेल अगर आपकी हॉर्स है तो उस टाइम पे म्यूल बन रहा था ना, वो गधा था ना वो घोड़ा था, राइट। तो इस केस में आपका दूसरे प्रकार का ऑर्गेनिज्म बनता है। पर यहां स्टेटमेंट गौर से पढ़िए, ऑर्गेनिज्म ऑफ अ स्पीसीज, एक स्पीसीज के ऑर्गेनिज्म, अगर एक गधा एक फीमेल गधे के साथ मेट करता तो तो बच्चा गधा ही होता ना, for sure. Yes, so both the parent should be of same species, तब जाकर ये थ्योरी एप्लीकेबल होगी। इसलिए साफ साफ बोल दिया है organisms of a species, parents दोनों सेम स्पीसीज के होने चाहिए, तब जाके बच्चा उसी स्पीसीज का बनता है, जो कि दुनिया का दस्तूर है। ठीक है, ये कुछ हमने अभी तक डेफिनेशंस पढ़ी। तो genetics is the science of inheritance and variation. Inheritance क्या है? कैरेक्टर्स का पेरेंट्स से बच्चों में जाना। और Variation क्या है कि पेरेंट्स और बच्चे 100% सिमिलर तो है नहीं, तो उनमें कितने डिफरेंसेस हैं इसकी स्टडी करना इज Variation. करेक्ट है यहां तक? हमने सिर्फ जेनेटिक की डेफिनेशन डेफिनेशन पढ़ी है, यहां तक करेक्ट है? डन। सर असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में Variation नहीं आते, थोड़े बहुत Variation वहां पर भी आते हैं दोस्त, बिकॉज ऑफ म्यूटेशन, क्योंकि म्यूटेशन दुनिया की रीत है, है ना। तो यूजुअली बहुत जनरेशंस के बाद ऐसी म्यूटेशन आपकी दिखना शुरू होती है, लेकिन अगर कोई कंटिन्यूअसली असेक्सुअल रिप्रोड्यूस कर रहा हो, असेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रहा हो, तो उनमें भी फिर म्यूटेशन का स्कोप तो रहता ही है। करेक्ट है दोस्त? आइए अब हम बात करते हैं यहां पर एक प्रोसेस के बारे में कॉल्ड एज आर्टिफिशियल सिलेक्शन। ये सेम प्रोसेस हम लोग लास्ट CHAPTER में भी देख चुके हैं, sexual reproduction in flowering plants के अंदर। मैंने आपको कहा कि एक पौधा है, मैं उसके मेल पार्ट को काट देता हूं, यानी मैं कर देता हूं क्या, ईमास्क्यूलेशन, और मैं जो फीमेल पार्ट बचा है उसको बैग से ढक देता हूं, जिससे कोई और पॉलन उसके ऊपर ना गिरे, एंड मेरा पसंदीदा पॉलन ही मैं उस फीमेल के ऊपर छिड़कूं, जिससे मेरा पसंदीदा पॉलन मेरी पसंदीदा फीमेल पिस्टिल के साथ इंटरैक्ट कर पाए। इसे हम कह रहे थे आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन। हाइब्रिडाइजेशन हो रही है यहां पे, हाइब्रिड बन रहा है यहां पे, लेकिन आर्टिफिशियली, ये नेचुरल प्रोसेस नहीं है। मैं अपनी मर्जी से इस पूरे प्रोसेस को डायरेक्ट कर पा रहा हूं। दैट्स वाई यहां पर आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन हो रही है। क्या आप एनिमल में भी सेम चीज कर सकते हो? कर सकते हो भाई। एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग आपका बुल है, राइट, और एक बहुत ही ज्यादा दुधारू गाय है। दुधारू गाय मतलब जिसका दूध जो है वो हाई क्वालिटी का भी है और बहुत ज्यादा मात्रा में दूध भी वो गाय दे रही है। क्या आप नहीं चाहोगे कि इन दोनों की मीटिंग हो जाए? भाई फिर अगर चाहे मेल पैदा होगा तो वो बहुत स्ट्रांग होगा, अगली जनरेशंस को स्ट्रांग बनाने में हेल्प करेगा, और अगर फीमेल पैदा होगी तो उसका दूध ज्यादा मिलेगा, बेटर क्वालिटी का मिलेगा। तो क्या हम इन दोनों को मेट नहीं कराना चाहेंगे जिनके कैरेक्टर्स बहुत सुप्रीम हैं? कराना चाहेंगे सर। तो ये कोई आज की बात नहीं है। अगर आप बैक इन टाइम जाएं तो बहुत पहले से लोग इन कामों को कराते हुए आ रहे हैं। जैसे एंसेस्ट्रल वाइल्ड काउस जो थी उनको डोमेस्टिकेट किया गया, उनमें स्ट्रॉन्ग मेल और दुधारू फीमेल का कॉम्बिनेशन बनाया गया और साहिवाल काउ जो है पंजाब की वो ऐसे ही तैयार करी गई। तो लोग भी अपने आसपास चेंजेस को सेंस करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं और वो देखते हैं कि भैया ये जो आपके चेंजेस आ रहे हैं नेचर में कैसे आ रहे हैं। तो बहुत पहले भी लोगों को पता था कि जो चेंजेस आते हैं ना नेचर में, ये आपके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की वजह से आते हैं। तो उन्होंने बाकायदा इसको टेस्ट करने के लिए आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन कराना शुरू किया। अपने पसंदीदा जो मेल और फीमेल थे फसलों में उनको मेट कराया, अपने पसंदीदा जो मेल और फीमेल थे जानवरों में उनको मेट कराया और उनकी प्रोजनीज को देखा कि हाँ यार ये सच में एडवांस हैं। उनके बच्चों को देखा और कहा कि यार सच में ये जो बच्चे निकले हैं ये माँ-बाप से ज्यादा एडवांस हैं, इसका मतलब हम सही सोच रहे थे, ये जो वेरिएशंस हैं इनका राज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में छुपा हुआ है। पर उनको इसके पीछे का साइंटिफिक एविडेंस नहीं पता था। ऑब्वियसली साइंस धीरे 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 इवॉल्व हुई है। लोग पहले सिर्फ कुछ स्टेटमेंट्स बता सकते थे कि मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग इवॉल्व हो रहे हैं बिकॉज ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, लेकिन कोई अगर बोले कि भैया प्रूव करके दिखाओ कि आप सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की वजह से इवॉल्व हो रहे हो, तो प्रूव नहीं कर पाएंगे, राइट। तो यहां पर क्या हुआ, आर्टिफिशियल सिलेक्शन एंड डोमेस्टिकेशन बहुत ही रेगुलरली कराई जाने लगी ऑर्गेनिजम्स के अंदर। तो ancestral wild cows were selected, इनको सिलेक्ट किया गया एंड डोमेस्टिकेटेड, उसके बाद इनको हाइब्रिडाइजेशन करा करके डोमेस्टिकेट कराया गया, यानी कि इनको पाला गया। तो they are selected and domesticated to become Sahiwal cow of Punjab. तो पंजाब की साहिवाल काउ कैसे बनी? जो एग्जिस्टिंग सुपीरियर ब्रीड थी हमारे आसपास, उनको हमने ब्रीड कराया और उनको पालना शुरू किया। भाई मुझे दिख रहा है कि एक सांड घूम रहा है और बहुत तगड़ा है, इसके आसपास कोई इसके टक्कर का बाहुबली सांड नहीं है। उसको पकड़ लिया, आजा मेरे भाई।
और यहां पर हमें एक और फीमेल दिखाई दे रही है जिसके दूध की क्वालिटी भी बेहतर है, क्वांटिटी भी ज्यादा है, उसको हमने सिलेक्ट कर लिया। तो हमारे हाइब्रिड बनाने का जो पहला प्रोसेस है वो यही है कि हम सुपीरियर पेरेंट्स को सिलेक्ट करें। हमने एक सुपीरियर मेल को सिलेक्ट कर लिया, हमने एक सुपीरियर फीमेल को सिलेक्ट कर लिया और इनको मेट करा दिया। तो हमारी एक्सपेक्टेशंस क्या है कि अगर मेल होगा तो पिताजी जैसा ताकतवर होगा और अगर फीमेल होगी तो माताजी जैसी दुधारू होगी। बहुत अच्छी बात है। तो ऐसे ही काफी एक्सपेरिमेंट्स में हमें जो बच्चे मिले वो जेन्युइनली फादर जैसे स्ट्रॉन्ग और मदर जैसे आपके बेटर क्वालिटी के मिल्क यील्डिंग बच्चे थे, है ना। तो उसके बाद उनको और ब्रीड कराया गया अपने ही साथियों संबंधियों के साथ, जिससे कि ऐसे बच्चे और मिल सकें। एंड धीरे धीरे ऐसे करते करते काफी सारी गाय भैंसों बकरियों की नई नई वैरायटीज हमको मिली जो बेटर वैरायटीज थी। तो यहां पर ये जो पुराने लोग थे, बहुत पुराने लोग, 8000 से 1000 बीसी पहले भी, इनको भी ये पता था कि मेन जो मुद्दा है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मुद्दा है, right. People around 8000 to 1000 before Christ also knew that the cause of variation, the cause of variations among organisms, the cause of variations among organisms lies in sexual reproduction. कि भैया ये जो चेंजेस आते हैं ये आपके किस वजह से आते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की वजह से आते हैं, ये हमें देखने को मिला। करेक्ट, ये बात हमको देखने को मिली। डन है यहां तक? बहुत जनरल जनरल बातें कर रहे हैं क्योंकि एकदम Basic लेवल से उठाना है, हालांकि ये बातें कुछ अल्ट्रा Basic ही हैं, पर थोड़ी देर में हम लोग अपने कंसेप्चुअल पार्ट की तरफ बढ़ रहे होंगे। करेक्ट है? तो यहां तक हम लोगों ने सीखा कि जेनेटिक्स क्या है, Inheritance क्या है, Variation क्या है एंड आपका आर्टिफिशियल सिलेक्शन क्या है। और बीसी में टाइम उल्टा चलता था। अब कई मॉड्यूल्स में आपको यह लिखा हुआ मिलेगा, कई मॉड्यूल्स में आपको यह लिखा हुआ मिलेगा कि 8000 से 10000 बीसी, और वो कहेंगे कि हमने करेक्ट कर दिया है। तुमने करेक्ट नहीं किया है मेरे भाई, तुमने कबाड़ा कर दिया है। और उल्टा 8000 से 7000, 6000, 5000, 4000, 3000, 2000, 1000, 0, ऐसे चलता है बीसी में टाइम। उसके बाद आपका पॉजिटिव में भागना शुरू हुआ था तो यहां पर मेरे दोस्त आपका 8000 से 1000 बीसी जो आपका एनसीईआरटी का डेटा है दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट, इसमें किसी करेक्शन की जरूरत थी ही नहीं। ठीक है, तो ये हमने देखा कि पुराने लोगों को भी पता था कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कोई तो आपका रहस्य छुपा है जो हमारे अंदर Variation लेके आता है। अब इतने पुराने जमाने में लोगों को रिकम्बिनेशन, क्रॉसिंग ओवर, म्यूटेशन ये सब नहीं पता था, तो ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि Variation क्यों आती है। इन्होंने सिर्फ ये बोला सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की वजह से आती होंगी। करेक्ट है, डन है। अब हमने देखा गैमीट कैसे बनते हैं, फिर हमने Homologous Chromosomes के बारे में जाना। अब कुछ ऐसे टर्म्स हैं जो आपको समझनी पड़ेंगी। इन टर्म्स को बहुत गौर से देखना, इन टर्म्स को बहुत गौर से देखना मेरे भाई। मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले कि कैरेक्टर और ट्रेट में क्या फर्क है। आराम से सोचना, कैरेक्टर और ट्रेट में क्या फर्क है। एक रेफरेंस दूं, एक रेफरेंस दे दूं भैया, कैरेक्टर और ट्रेट में क्या फर्क है, कैरेक्टर वर्सेस ट्रेट में क्या फर्क है। कैरेक्टर क्या है दोस्त, ब्रैकेट में लिख लेना, कैरेक्टर है किसी ऑर्गेनिज्म का कोई फीचर, यह है कैरेक्टर। और ट्रेट क्या है दोस्त, ट्रेट है उस कैरेक्टर का एक्सप्रेशन। करेक्ट। एग्जाम्पल दे दीजिए सर, एग्जाम्पल ले लीजिए भैया, आई का कलर, आई का कलर है ना, या तो ये आई का कलर कैसा हो सकता है, ये काली काली आंखें तुरुरु तुरुरु हो सकता है, है ना, या ब्लू आईज हिप्नोटाइज हो सकता है, है ना, या गुलाबी आंखें हो सकता है, पर वो तो फिर बीमारी की निशानी हो जाएगी। ब्लैक लिख लो, ब्लू लिख लो, आपका ब्राउन लिख लो, ग्रीन लिख लो, ये आपकी आंखों के कलर है। तो आंखों का कलर क्या है, एक फीचर है। आंखों का कलर इज अ फीचर। आंखों का कलर कैसा है वो ट्रेट है। आपकी हाइट आपका एक फीचर है, आपकी हाइट आपका एक फीचर है। अब आपकी हाइट कैसी है, छोटी है, बड़ी है, ये क्या है भैया, ये आपका ट्रेट है। आपके बालों का कलर क्या है, एक फीचर है। आपके बालों का कलर क्या है, एक फीचर है। लेकिन आपके बालों का कलर कैसा है, ब्लैक है, ब्राउन है, कलर करा रखा है भैया, बरगंडी है, जैसा भी है, ये आपका ट्रेट है। मानते हो? यानी कि आपका कोई कैरेक्टर जो है वो आपका कोई ना कोई फीचर होगा और उस फीचर का एक्सप्रेशन आपका ट्रेट होगा। तो पहले तो यही बात क्लियर होनी चाहिए कि कैरेक्टर और ट्रेट में क्या फर्क है।
सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग कि जब हम Homologous Chromosomes की बात करते हैं तो ये आई कलर का यहां जीन प्रेजेंट है, तो यहां किस चीज का जीन प्रेजेंट होगा? सर सेम लोकस पे सेम कैरेक्टर का जीन प्रेजेंट होता है, तो क्या यहां आई कलर का जीन प्रेजेंट होगा? होगा साहब। यहां अगर हेयर कलर का जीन प्रेजेंट है तो सेम लोकस पे किसका जीन प्रेजेंट होगा? हेयर कलर का जीन प्रेजेंट होगा? होगा साहब। लेकिन मेरे दोस्त the most important thing is कि क्या यहां पर आई कलर का जीन है और यहां पर आई कलर का जीन है, तो क्या ये सेम ही कलर देंगे? क्या जरूरी है कि ये दोनों सेम कलर दें? मदर से आया हुआ क्रोमोसोम और फादर से आया हुआ क्रोमोसोम क्या सेम कलर देंगे? किसी ग्रंथ में लिखा है? नहीं लिखा है। सेम दे भी सकते हैं, मना नहीं कर रहा मैं, लेकिन जरूरी नहीं है, it's not compulsory. For example समझ लीजिए, फादर का क्रोमोसोम कहता है कि आई कलर क्या होए भैया, ब्लू आईज हिप्नोटाइज हो, लेकिन मदर का जो यहां पर जीन है ये कह रहा है ब्लैक आई होनी चाहिए, और यहां पर हेयर कलर फादर साहब कह रहे हैं ब्राउन कलर का होना चाहिए, और मदर कह रही है हां भैया ब्राउन कलर का ही होना चाहिए, मेरे भी बाल ब्राउन ही थे। करेक्ट है? तो इस केस में हेयर कलर के केस में both the genes are expressing in the same way. तो क्या बच्चों को कोई और ऑप्शन मिल रहा है? क्या यहां बच्चे के काले बाल हो पाएंगे? क्या बच्चे के यहां पर सुरक्षित काले मेरे बाल हो पाएंगे? नहीं हो पाएंगे, क्योंकि कोई ऑप्शन ही नहीं है, दोनों सिर्फ ब्राउन हैं, there is no other option. लेकिन यहां अगर आप देखोगे तो ऑप्शन है मेरे दोस्त। अब यहां से एक चीज आपको सीखनी है कि एक जो जीन है ना, इसके भी ऑल्टरनेटिव फॉर्म्स हो सकते हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, अलील्स। यहां पर भी जीन है लेकिन ब्लू आई के लिए कोड कर रहा है, यहां पर भी जीन है लेकिन ब्लैक आई के लिए कोड कर रहा है। तो ये ब्लैक आई का जो जीन है और ब्लू आई का जो जीन है, ये एक्चुअल में अलील हुए एक दूसरे के, राइट? अलील हुए एक दूसरे के, हुए सर। तो यहां आप क्या लिख सकते हो, alleles are contrasting, alleles are Contrasting forms of a gene. एक ही जीन के डिफरेंट फॉर्म्स को अलील कहा जाता है। भाई किसी की हाइट छोटी है, किसी की हाइट बड़ी है, तो इनमें एक जो कैरेक्टर है हाइट का, इसमें अलील डिफरेंट होंगे ना, जो अलग-अलग तरीके से एक्सप्रेस कर रहे हैं। क्या सारे के सारे ह्यूमंस की आंखें सेम कलर की हैं? क्या सारे के सारे ह्यूमंस के बाल सेम कलर के हैं? नहीं, क्योंकि यहां वेरिएशंस हैं, डिफरेंसेस हैं। That is because of allele. तो यहां पर ये जो different form of a gene होते हैं इनको अलील कहा जाता है, इनको अलील कहा जाता है, राइट, इनको अलील कहा जाता है। अब ये अलील सेम भी हो सकते हैं, इस क्रोमोसोम पे भी सेम अलील हो सकता है, इस पे भी, जैसे यहां ब्राउन और ब्राउन है, तो आप रेफरेंस ले लीजिए यहां पर आपका हाइट का। तो समझ लीजिए इस क्रोमोसोम पे मटर का एक क्रोमोसोम है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, एक पे आपका कैपिटल टी है अलील और दूसरे पे भी आपका कैपिटल टी है। बच्चा कैसा होगा भाई? बच्चा कैसा होगा भाई? बच्चा कैसा हो जाएगा? टॉल नहीं हो जाएगा क्या? कैपिटल टी है तो टॉल नहीं हो जाएगा? टॉल हो जाएगा। बच्चा टॉल नहीं होगा? टॉल हो जाएगा। अगर आप यहां पर ले रहे हैं कैपिटल टी एक क्रोमोसोम पे और दूसरे पे है लेट से स्मॉल टी, जब ये अलग-अलग पाए जाते हैं अलील्स, डिफरेंट अलील्स होते हैं, तो इनमें से एक डोमिनेट करता है सिर्फ। भाई आप बैठे हो और पिताजी बैठे हैं, तो किसकी मर्जी चलेगी? पापा कह रहे हैं न्यूज देखूंगा, तुम कह रहे हो मैच देखूंगा, क्या चलेगा टीवी पे? न्यूज चलेगी, क्योंकि पिताजी का टीवी है तो पिताजी की मर्जी चलेगी। यहां पर पिताजी अकेले बैठे हैं, कैपिटल टी कैपिटल टी, बड़ा टी मतलब बाप लेवल आदमी है, तो यहां टॉलनेस ही आएगी। लेकिन अगर आप देखोगे कि आप पिताजी के साथ बैठे हो तब भी मर्जी पिताजी की ही चलेगी, टॉलनेस ही आएगी। आपकी मर्जी सिर्फ कब चलेगी? जब आप घर पे अकेले हो, सिर्फ आपकी तब मर्जी चलेगी, यानी जब पिताजी नहीं है तब आपकी मर्जी चलेगी, तब आप ड्वार्फ रह पाओगे। अगर एक भी कैपिटल यहां पर कंडीशन पाई जाती है तो उसे डोमिनेंट कहा जाता है। राइट, करेक्ट है जी, एकदम करेक्ट है सर। अब देखिए ये capital T capital T same है दोनों के दोनों अलील्स, तो इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं? होमोजाइगस। होमोजाइगस और डोमिनेंट है ओवरऑल, टॉलनेस आ रही है तो होमोजाइगस डोमिनेंट। ये भी आपका स्मॉल टी स्मॉल टी दोनों सेम है तो it is also homozygous, it is also homozygous but recessive. और ये है आपका कैपिटल टी स्मॉल टी, ये है आपका हेटेरोजाइगस।
ये है आपका हेट्रोजाइगस, करेक्ट। इसको आपका हेट्रोजाइगस कहा जाता है जहां दोनों अलील डिफरेंट हैं और दोनों अलील सेम है तो होमोजाइगस कंडीशन कहा जाएगा। अब यहां एक बेहतरीन चीज यह है नोट करने लायक कि जब हेट्रोजाइगस कंडीशन आती है तो दोनों अलील में से सिर्फ एक ही अपने आप को एक्सप्रेस कर पाता है। अब सर इतनी देर से कह रहे हो एक्सप्रेस एक्सप्रेस, इसका मतलब क्या है? कौन सी एक्सप्रेस है जिसमें हम नहीं बैठ पा रहे? एक्सप्रेशन का मतलब बहुत सिंपल है। जीन क्या है? डीएनए का एक टुकड़ा है जो इंडिपेंडेंट प्रोटीन बना सकता है, उसे हम जीन कहते हैं। यानी जीन डीएनए का वो भाग है जो आगे चल के आरएनए और प्रोटीन बनाएगा। जब हम Cell The Unit of Life CHAPTER पढ़ रहे थे उस टाइम पर मैंने आपको बताया था कि डीएनए आरएनए बनाता है न्यूक्लियस के अंदर ही, और डीएनए से आरएनए बनने के इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? ट्रांसक्रिप्शन। और आरएनए प्रोटीन बनाने के लिए कहां जाता है? न्यूक्लियर पोर से बाहर निकल जाता है, साइटोप्लाज्म में चला जाता है। क्यों? क्योंकि प्रोटीन की जो फैक्ट्री है, राइबोसोम जो है, ये कहां पाया जा रहा है? साइटोप्लाज्म में, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की फॉर्म में। तो प्रोटीन कहां बनेगा? न्यूक्लियस के अंदर कोई प्रोटीन फैक्ट्री थोड़ी है, न्यूक्लियस के अंदर कोई राइबोसोम थोड़ी है। तो प्रोटीन कहां बनेगा? आपका साइटोप्लाज्म में बनेगा। तो जो आरएनए न्यूक्लियस के अंदर बना है उसको निकल करके साइटोप्लाज्म में जाना पड़ेगा, और तब जाकर के वो जो एमआरएनए है, वो जो आरएनए है, उसके ऊपर राइबोसोम्स बैठेंगे और उस आरएनए को प्रोटीन में कन्वर्ट कर देंगे। This process is called as translation. और ये जो आरएनए है जिसके ऊपर कई सारे राइबोसोम बैठ जाते हैं, इसको हम लोग Cell The Unit of Life CHAPTER में क्या कह रहे थे? पॉलीसोम कह रहे थे या पॉलीराइबोसोम कह रहे थे। कुछ याद आया? पॉलीसोम या पॉलीराइबोसोम कह रहे थे। आरएनए को प्रोटीन में कन्वर्ट करने के लिए कई सारे राइबोसोम इस आरएनए के ऊपर बैठ जाते हैं और इस आरएनए को पढ़ पढ़ के, समझ समझ के कि आरएनए क्या कहना चाह रहा है, कौन सा प्रोटीन बनाना चाह रहा है, हम लोग प्रोटीन सिंथेसाइज कर देते हैं। इस प्रोटीन सिंथेसिस को आप क्या कहते हो? एक्सप्रेशन कहते हो। भाई मेरे पास बहुत तगड़ा डीएनए है, मेरे पास दुनिया का बेस्ट डीएनए है, लेकिन मैं एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा हूं, मेरा डीएनए आरएनए और प्रोटीन नहीं बना पा रहा है, तो मेरा डीएनए किसी काम का नहीं है। अगर मैं दुनिया का बेस्ट डीएनए लेके बैठा हूं और एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा, तो एक ऐसा आदमी जिसका डीएनए बहुत नॉर्मल भी है वो भी मुझे पछाड़ देगा। Because it's not about carrying the best genes, it's all about doing the best expression.
आपका एग्जीक्यूशन मैटर करता है। अगर आपका डीएनए आरएनए बना पा रहा है, प्रोटीन बना पा रहा है और आपके Cell में वो प्रोटीन्स, वो डार्क हॉर्सेस दौड़ रहे हैं, सारे काम कर रहे हैं, आपके Cell को सुप्रीमली एडवांस बना रहे हैं, तब आप कुछ कर पाओगे। आपके पास दुनिया का बेस्ट डीएनए है लेकिन वो एक्सप्रेस नहीं कर रहा, आरएनए प्रोटीन नहीं बना रहा, it is of no use, वो किसी यूज का नहीं है। करेक्ट? तो यहां हमने कहा कि डिफरेंट फॉर्म ऑफ जीन्स को हम अलील कहते हैं। तो यहां अगर नीली आंखें हैं, यहां काली आंखें हैं, तो हम क्या कहेंगे, यहां नीली आंखों का अलील है, यहां काली आंखों का अलील है। यहां ब्राउन बाल है, यहां भी ब्राउन बाल है, तो हम कहेंगे दोनों Homologous Chromosomes पे सेम अलील है, ब्राउन ब्राउन बालों वाला। करेक्ट? तो यहां कैरेक्टर हो गया आई कलर और ट्रेट हो गए ब्लू और ब्लैक आई। यहां कैरेक्टर हो गया हेयर कलर और ट्रेट हो गए ब्राउन बाल। तो कैरेक्टर वर्सेस ट्रेट समझे, समझे। जीन वर्सेस अलील समझे, समझे। होमोजाइगस हेटेरोजाइगस समझे, समझे। करेक्ट है भैया? यहां तक चीजें समझ में आई? आनी चाहिए। Dominant Vs Recessive Trait समझ तो वैसे हम ये भी गए, तो इस स्लाइड को भी हटा सकते हैं। इन हेटेरोजाइगस कंडीशन जब दो डिफरेंट अलील साथ पाए जाएं तो एक ही डोमिनेट करेगा। In heterozygous condition, in heterozygous condition only one allele will express, एक ही अपने आप को एक्सप्रेस कर पाएगा, that is ये डोमिनेंट हो जाएगा, इसकी मर्जी चल रही है, ये डोमिनेंट हो जाएगा, that is dominant and other one, and other one will be recessive, other one will be recessive. यानी दोनों अलील अगर डोमिनेंट हैं तो तो कोई टेंशन है ही नहीं, तो आपका बच्चा कैसा होगा, टॉल। अगर एक डोमिनेंट और एक रिसेसिव है तो भी टॉल होगा, तो भी इसी की मर्जी चलेगी कैपिटल टी की। सिर्फ आपके लास्ट केस में ड्वार्फ बनेगा आपका प्लांट जब कोई टॉल इसके पास नहीं है। यानी अगर एक भी कैपिटल टी आ गया तो डोमिनेंस की तरफ हम चले जाएंगे, तो बच्चा आपका टॉल हो जाएगा। यानी यहां इस स्मॉल टी की कोई औकात नहीं है। <coughs> जब तक कैपिटल टी इसके साथ में खड़ा है स्मॉल टी की कोई वैल्यू नहीं है। इसका मतलब capital T is dominant as compare to small T.
Capital T is dominant as compare to small t. यह बात आपको देखने को मिली, this is dominant versus recessive trait, correct है। अब देखिए फिनोटाइप वर्सेस जीनोटाइप, बहुत ज्यादा जरूरी, बहुत ज्यादा असेंशियल, आराम से सुनिएगा। Phenotype versus genotype, P for phenotype and P for physical appearance. P for phenotype, P for physical appearance, G for genotype, G for genetic complement, G for genetic complement. आप गए लहलहाते हुए खेत में, भैया आज तो खेत का चक्कर लगाऊंगा, बहुत मजा आ जाएगा, बढ़िया है, सबने सोचा बच्चा खेत में गया है, मजे कर रहा होगा। सबको यह नहीं पता कि बच्चा जेनेटिक्स का छात्र है, वो तो एक सवाल लेकर के लौटेगा। उसने खेत में एक पौधा देखा मटर का, और यह पौधा था बहुत लंबा, और दूसरा एक और पौधा देखा, यह भी था लंबा, और तीसरा एक पौधा देखा, यह था काफी छोटा। तो किसी ने पूछा, भैया आपने तीन पौधे देखे, उनका स्टेटस तो बता दो। तो उन्होंने कहा भैया ये था आपका टॉल, ये था आपका टॉल, और ये था आपका ड्वार्फ। क्या यही स्टेटस था? करेक्ट सर, यही स्टेटस था। इस बच्चे ने तो एकदम सही बात कही है। मैं भी कह रहा हूं इस बच्चे ने एकदम सही बात कही है। लेकिन क्या अब ये बच्चा ये बात बता सकता है कि ये वाला टॉल और ये वाला टॉल जो है इनमें से कैपिटल टी कैपिटल टी कौन सा है और कैपिटल टी स्मॉल टी कौन सा है, या दोनों कैपिटल टी कैपिटल टी हैं या दोनों कैपिटल टी स्मॉल टी है? क्या आप ये बात मात्र इस पौधे को देख करके बता सकते हो? कोई आपसे पूछे कि आपको कैसे पता लगा कि ये पौधे बड़े हैं और ये पौधे छोटे हैं, तो आप उसे साफ-साफ कहोगे आपको लगता है कि मैं अकल का अंधा हूं, लेकिन मैं आंख का अंधा नहीं हूं। मैंने देख करके बता दिया कि इसकी हाइट बड़ी है तो ये टॉल है, इसकी हाइट छोटी है तो ये ड्वार्फ है। सब लोग तालियां बजाने लगे, अरे भाई बहुत बढ़िया बात है यार, तुमने तो फिनोटाइप बता दिया।
टॉल या ड्वार्फ फिनोटाइप बता दिया, अंदर की जेनेटिक्स नहीं बता पाए, इसकी बता देंगे। ड्वार्फ तो सिर्फ स्मॉल टी स्मॉल टी हो सकता है, तो ये तो भाई आउट ऑफ द लीग ही है, इसमें तो कोई टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। पर इसमें कैपिटल टी कैपिटल टी है या कैपिटल टी स्मॉल टी है, ये कैसे बताएंगे? नहीं बता पाएंगे। इसके लिए हमको जेनेटिक कॉम्प्लीमेंट्स को स्टडी करना पड़ेगा, इसके लिए हमें इस प्लांट की जेनेटिक्स में जाना पड़ेगा, तब जाके हम बता पाएंगे कि ये टॉल जो है कैपिटल टी कैपिटल टी वाला टॉल है या कैपिटल टी स्मॉल टी वाला टॉल है, ये हमें तब पता लगेगा, अभी पता नहीं लगेगा। तो जो चीजें फिजिकल अपीयरेंस में हम देख करके बता दें दैट इज फिनोटाइप, और जिसके लिए प्लांट के अंदर और रिसर्च करनी पड़े वो है जीनोटाइप। सिंपल, करेक्ट। भाई आपने एक मटर को देखा, मटर को देखा तो उसमें इस कलर का फूल था, व्हाइट कलर का, है ना, और एक आपका वॉयलेट कलर का फूल था। क्या इन दोनों के लिए आपको इस प्लांट के अंदर झांकना पड़ेगा? इन दोनों फूलों में फर्क बताने के लिए आपको प्लांट के जेनेटिक्स की स्टडी करनी पड़ेगी? नहीं, आपको सिर्फ आंख से देखना है और आंख से देख करके आपको बोलना है ये वाला सफेद है, ये वाला पर्पल है, बात ही खत्म हो जाएगी। करेक्ट है? तो ये फिनोटाइप बता रहे हो आप, इनका जीनोटाइप आप स्टडी से ही बता पाओगे। This is phenotype versus genotype. Correct है? करेक्ट है भाई। अब आ जाते हैं मेन मुद्दे पे। अब जेनेटिक्स शुरू है। अभी तक हो रहा था थोड़ा सा खेल तमाशा, अब असली जेनेटिक्स शुरू है। अब हम सबसे पहले शत शत नमन करते हैं एक ऐसे इंसान को जिसको यही नहीं पता था कि वो किस चीज के पिताजी थे। और यह बहुत दुख से बोल रहा हूं दोस्त मैं, क्योंकि यह बात जेन्युइनली बहुत दुखद है। जितना बुरा साइंटिफिक फ्रेटर्निटी ने मेंडल साहब के साथ किया है, इतना बुरा तो किसी के साथ हुआ ही नहीं। सोचो, एक ऐसा आदमी जिसकी मौत तक उसे यही नहीं पता था कि मैं किसका बाप हूं, यह तो बहुत खतरनाक चीज है ना भाई। 1884 में मेंडल साहब की डेथ हुई, 1884 में मेंडल साहब की डेथ हुई और उनकी डेथ के 21 साल बाद जेनेटिक्स टर्म कॉइन करी बेटसन साहब ने। यानी जो फादर ऑफ जेनेटिक्स थे उनकी मौत के 21 साल बाद जेनेटिक्स टर्म आई। यानी कोई उनसे पूछ लेता जीते जी की बताओ तुम किस चीज के फादर हो, तो नहीं बता पाते। Similar case is with father of biology, father of zoology Aristotle साहब जो थे उनकी डेथ हो गई थी 323 बीसी में, और हमारी जो बायोलॉजी टर्म है ये कॉइन हुई थी 1802 में। यानी उनकी मौत के हजारों साल बाद बायोलॉजी टर्म आई। यानी अगर आप कभी एरिस्टोटल साहब से पूछें कि भैया किस चीज के फादर हो तुम, तो वो नहीं बता पाएंगे।
और साइंस में ऐसा होता है, कोई ध्यान नहीं देता है। पहली बार आपका शायद ध्यान गया होगा इस चीज पे, पर बीइंग अ तिगड़मबाज स्टूडेंट हमारा ऐसी चीजों पर बहुत ध्यान जाता था। यार ये कह रहे हैं father of genetics, father of genetics, जब तक ये जिंदा थे तब तक जेनेटिक्स तो टर्म ही नहीं थी। धीरे धीरे इंप्रूव होते होते आपके डिसिप्लिन्स के नाम बदल जाते हैं और ऑल्टर हो जाते हैं, राइट। तो उनको पता नहीं था। और सबसे बुरी बात जो इनके साथ हुई वो मैं आपको बताता हूं, जीते जी इनको अपने काम का क्रेडिट नहीं मिला। जब मेंडल साहब की डेथ हुई तो उनकी डेथ के 15-16 साल बाद तो इनके लॉज को रीडिस्कवर किया गया और बाद में कहा गया कि ये जो आदमी है ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक आदमी है और इसने जो काम किया that was ahead of his time, वो हम सबसे 30 35 40 साल आगे चल रहा था, लेकिन क्या फायदा, जीते जी उस आदमी को हमने कुछ भी नहीं दिया। बाद में हम उनको फादर ऑफ जेनेटिक्स बोल रहे हैं, लेकिन जब वो जिंदा थे, साक्षात हमारी आंखों के सामने थे, उस टाइम पर उनके पेपर्स को रिजेक्ट किया जा रहा था, नकारा जा रहा था, है ना, और बिल्कुल भी उनके काम को इंपॉर्टेंस नहीं दी जा रही थी। लोगों ने उनके काम को तब समझा जब उनके डेथ को बहुत ज्यादा वक्त हो चुका था। और साइंस में इससे बुरा क्या ही हो सकता है। इसीलिए हम लोग अपनी तरफ से एक बार मेंडल साहब के लिए ओपी बोलेंगे, मेंडल साहब ओपी, है ना, जिससे हम लोगों को यह संतुष्टि हो जाए कि हाँ हमने अपनी तरफ से इनको वो दिया है जो ये डिजर्व करते थे। क्योंकि मेंडल साहब की रिसर्च अगर आप देखोगे तो it was far ahead of his time. आज कोई बंदा इस लेवल का काम सोच भी नहीं सकता। जो उन्होंने गार्डन में कर दिया वो आजकल लोग बड़ी-बड़ी लेबोरेटरीज में भी नहीं कर पाते। He was big shot and he was one of his kind. बस मुझे नहीं लगता कि मेंडल साहब के बाद कोई और मेंडल हो पाएगा। बहुत खतरनाक साइंटिस्ट और काफी सारी चीजें, अगर आज वो जिंदा होते तो शायद उनको रिकॉग्निशन बहुत खतरनाक मिलती, नोबेल प्राइज, वोबल प्राइज I guess बहुत बार मिल चुके होते। He was very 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 ahead of his time, तो उनके लिए थोड़ी इज्जत तो बनती है। मेंडल साहब की जो रिसर्च थी ये किस चीज पर थी? मेंडल साहब did hybridization experiments. Hybridization experiments, ये वही हाइब्रिडाइजेशन है जो हमने थोड़ी देर पहले भी पढ़ी थी और ये हमने लास्ट CHAPTER में भी पढ़ी थी, sexual reproduction in flowering plants में। भैया इन्होंने क्या किया, मटर को अपने मन मुताबिक हाइब्रिडाइज कराया, अपने मन पसंद हाइब्रिड्स बनवाए, इसे कहते हैं हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट। तो इन्होंने मटर को ही क्यों चुना? वाई पी?
क्यों इन्होंने मटर को चुना, क्यों कोई और दावेदार नहीं था इनके एक्सपेरिमेंट का, आराम से सुनिएगा। मटर को चुनने की सबसे पहली वजह वो ये थी कि मटर का होता है शॉर्ट लाइफ स्पैन। जिस ऑर्गेनिज्म का जितना छोटा लाइफ स्पैन उतनी जल्दी उसके बच्चे पैदा होंगे, उतनी ही जल्दी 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 आप उन पे रिसर्च कर पाओगे, करेक्ट। शॉर्ट लाइफ स्पैन के बाद दूसरी चीज की यह है बायसेक्सुअल, तो बाहर से पॉलन लाने का कोई झमेला चाहिए ही नहीं, खुद ही खुद में सेल्फ फर्टिलाइजेशन भी बार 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 हो सकती है। तो ये आपके बायसेक्सुअल थे। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग जो मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा, यहां पर प्योर लाइंस बनाई जा सकती थी और ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, pure lines can be made. क्योंकि अगर आप मुझसे पूछेंगे कि जेनेटिक्स के एक्सपेरिमेंट्स में सबसे पहले सफल कौन हुआ, तो हम बोलेंगे ग्रेगर जोहन मेंडल। मेंडल साहब सबसे पहले सफल हुए। पर अगर आप पूछेंगे क्या ये पहले ऐसे इंसान थे जिन्होंने जेनेटिक्स में एक्सपेरिमेंट्स की शुरुआत करी, तो नहीं। इनसे पहले और भी साइंटिस्ट आए, जैसे कि नाइट साहब आए, गॉस साहब आए, पर वो फेल हो गए। क्यों? क्योंकि उन्होंने प्योर लाइन नहीं बनाई। तो इनका सबसे बड़ा यही एडवांटेज था कि इन्होंने प्योर लाइंस बना ली, जो कि मैं आपको बनाना सिखाऊंगा अगली स्लाइड के अंदर। तीसरे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इनका सैंपल साइज लार्ज था। भाई मटर जो थे बहुत सारे उगा लो एक बार में, और उनके दाने जो हैं ये भी आपके खूब होते थे मात्रा में। तो लार्ज सैंपल साइज जब होता है किसी भी एक्सपेरिमेंट में तो डेटा आपका क्रेडिबल हो जाता है, डेटा आपका बेहतर हो जाता है, डेटा में एरर कम आते हैं, तो आप क्रेडिबिलिटी की तरफ चले गए लार्ज सैंपलिंग साइज की वजह से, करेक्ट। और बताइए इसके अलावा क्या-क्या हो सकता है। चौथा जो कि एक बहुत अच्छा फैक्टर है, उसमें आप ये लिख सकते हैं कि कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट पाए जा रहे थे अलग-अलग कैरेक्टर्स के लिए। Contrasting traits were seen for different characters. अलग-अलग कैरेक्टर्स के लिए कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट पाए जा रहे थे, कॉन्ट्रास्टिंग एक्सप्रेशन पाए जा रहे थे। जैसे अगर सीड के कलर की आप बात करें तो दो अलग-अलग टाइप के सीड कलर थे। फ्लावर के कलर की आप बात करें तो दो अलग-अलग टाइप के फ्लावर कलर थे। मटर की फली की यानी पॉड के कलर की आप बात करें तो दो अलग-अलग टाइप के पॉड कलर थे। प्लांट की हाइट की अगर आप बात करें तो दो कॉन्ट्रास्टिंग हाइट थी। तो आप डिफरेंशिएट कर सकते थे कि मुझसे कोई पूछे यार 100 बच्चे पैदा हुए हैं मटर के, कितने लंबे कितने छोटे, तो मैं बता पा रहा था भाई 80 लंबे 20 छोटे, कितनों के पीले दाने कितनों के हरे दाने, यार 70 के पीले दाने 30 के हरे दाने, मैं डेटा बता पा रहा था।
राइट। तो यहां पर हम लोग सात कैरेक्टर्स को लेकर बैठे थे, सात कैरेक्टर्स मेंडल साहब ने स्टडी किए और हर कैरेक्टर के दो अपोजिट ट्रेट थे, तो क्या चौदह ट्रेट हो गए हमारे पास? भाई अगर कैरेक्टर है हाइट तो ट्रेट क्या हो गया? लंबाई, छोटाई। ट्रेट है अगर सीड कलर तो कैरेक्टर है, सॉरी, अगर सीड कलर तो ट्रेट क्या हो गया आपका? येलो या हरा। कैरेक्टर है अगर पॉड कलर तो ट्रेट क्या हो गया? येलो या हरा। कैरेक्टर है अगर फ्लावर कलर तो ट्रेट क्या हो गया? वॉयलेट या व्हाइट। तो सात अगर आपके कैरेक्टर हैं तो इसके दो दो ट्रेट हो गए ना, दो अपोजिट ट्रेट हो गए, तो चौदह हमारे पास ट्रेट हुए। कौन कौन से थे ये कैरेक्टर? कौन कौन से थे कैरेक्टर एक बार देखो, लिखने की कोशिश करो। सबसे पहला कैरेक्टर क्या है, है ना? सात कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर आएगा यहां पे, सात कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स, है ना। यहां पर देखिए कैरेक्टर वन क्या आया, कैरेक्टर वन क्या आया, यहां पर आप लिखिए कैरेक्टर, कैरेक्टर के बाद आप लिखिए डोमिनेंट ट्रेट, कि इनमें से भी एक डोमिनेंट होगा एक रिसेसिव होगा। आप लिखिए डोमिनेंट ट्रेट, यहां आप लिखिए recessive trait, recessive trait, correct. Character क्या आया? हाइट लिखिए सबसे पहले, हाइट लिखिए। हाइट में मेरे भाई डोमिनेंट कैरेक्टर क्या है? Tallness, tall height. Recessive क्या है? ड्वार्फनेस, ड्वार्फ हाइट। दूसरा कैरेक्टर पकड़िए, दूसरा कैरेक्टर क्या हुआ? पॉड की शेप, मटर की फली की शेप, या तो शेप हो सकती है फूली फूली यानी इन्फ्लेटेड, इन्फ्लेटेड मतलब किसी चीज में हवा भर देते हैं तो इन्फ्लेटेड कहलाती है। तो या तो मटर की फली है आपकी फूली फूली, दैट इज इन्फ्लेटेड, या है कॉन्स्ट्रिक्टेड पिचकी पिचकी, तो ये मटर के दानों के साथ पिचक जाएगी, कॉन्स्ट्रिक्टेड है। इस हिसाब से मटर के दानों जैसी ही ये शेप ले लेगी तो आपकी हो जाएगी कॉन्स्ट्रिक्टेड। तीसरा है आपका पॉड का कलर, तीसरा है आपका पॉड का कलर। चौथा है आपका सीड की शेप, पांचवा है आपका सीड का कलर, छठा है आपका फ्लावर का कलर, और सातवीं है आपकी फ्लावर की पोजीशन। ये आपके सात कैरेक्टर हैं, ये आपके सात कैरेक्टर हैं, ये सात कैरेक्टर हैं। अब देखिए पॉड का कलर कैसा हुआ, ग्रीन हुआ भैया डोमिनेंट, ग्रीन फली इज डोमिनेंट, तो आपका रिसेसिव क्या हुआ, येलो इज रिसेसिव फली। सीड का शेप क्या हुआ, राउंड है, गोल मटोल, तो डोमिनेंट है, और रिंकल्ड है तो आपका रिसेसिव है, है ना। राउंड है अगर सीड तो डोमिनेंट, रिंकल्ड है अगर आपका तो रिसेसिव। सीड का कलर क्या है, यहां आपका एक मेजर आपको चेंज देखने को मिलता है आपकी एक्सपेक्टेशन से अपोजिट। सीड कलर में yellow is dominant and green is recessive. Sir ये क्यों हुआ, आराम से सुनिए, बहुत आराम से सुनिए मेरे भाई। आपका पॉड का कलर ग्रीन है डोमिनेंट, येलो रिसेसिव। आपने एक ग्रीन कलर की मटर खोली जो कि डोमिनेंट थी और उसके अंदर येलो कलर का सीड निकला। आपके दिमाग में पहला थॉट क्या जाएगा? आपके दिमाग में पहला थॉट ये जाएगा कि मेरी मटर तो खराब निकल गई है। सबके दिमाग में यही थॉट जाएगा। एसी बंद कर देते हैं भाई थोड़ा सा। सबके दिमाग में यही थॉट जाएगा कि मेरी मटर तो खराब निकल गई है क्योंकि बाहर से हरी थी और अंदर से पीली निकल गई है। इसीलिए हम लोगों ने जानबूझ के क्या किया, इसीलिए हम लोगों ने जानबूझ के ऐसे पॉलन्स छिड़के फीमेल के ऊपर जिसमें ग्रीन कलर के सीड हों। तो आपका ग्रीन कलर का ही पॉड, उसको खोला तो ग्रीन कलर का ही सीड, जिससे लोगों को ये लगे कि हाँ भाई हमारा मटर का दाना सही है, हमारी मटर सही निकल गई है। तो यहां पर डोमिनेंट येलो है लेकिन हम खाना प्रेफर करते हैं ग्रीन सीड्स। फ्लावर का कलर अगर आप देखोगे तो होता है आपका वॉयलेट, और जब कोई कलर ना हो यानी आप व्हाइट बोल रहे हो तो आपका ये हो जाएगा रिसेसिव। फ्लावर की पोजीशन आपकी हो सकती है एक्सियल यानी एक्सिस पे, यानी अगर ये आपका पौधा है तो अलग-अलग एक्सिस पे आपकी पोजीशन हो सकती है, एंड आपकी हो सकती है टर्मिनल या एपिकल। ये आपका पौधा है तो आपका इस पोजीशन पे, एपिकल पोजीशन पे आपका फ्लावर अवेलेबल हो। तो all these seven are different characters, ये सातों के सातों डिफरेंट कैरेक्टर्स हैं मटर के, करेक्ट है? ये सातों के सातों डिफरेंट कैरेक्टर्स हैं मटर के। तो सात आपने कैरेक्टर लिए, यहां सात डोमिनेंट ट्रेट, सात रिसेसिव ट्रेट, तो ट्रेट कितने हो गए भैया?
ट्रेट टोटल कितने हो गए? चौदह हो गए। कैरेक्टर टोटल कितने हुए? सात हो गए। करेक्ट है जी, एकदम करेक्ट है, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब मुझे यह बताइए कि प्योर लाइन जब हम बनाएंगे तो कितनी बनाएंगे? प्योर लाइन मतलब एक टाइप का प्योर वैसा ही प्लांट, यानी अगर मैं टॉल कह रहा हूं तो प्योर टॉल, ड्वार्फ कह रहा हूं pure dwarf, inflated pure inflated, constricted pure constricted, green pure green, yellow pure yellow, round pure round, wrinkled pure wrinkled. चौदह अगर मेरे पास अलग अलग ट्रेट हैं तो हर ट्रेट का एक एक प्योर लाइन बनाऊंगा, तो प्योर लाइन कितने हो जाएंगे मेरे पास? प्योर लाइंस कितने हो जाएंगे मेरे पास? चौदह ही हो जाएंगे। हर ट्रेट का अलग प्योर लाइन बनाऊंगा, प्योर लाइन कितने हो जाएंगे मेरे पास? सर जी चौदह प्योर लाइन हो जाएंगे, एकदम सही बात है, करेक्ट, चौदह प्योर लाइन हो जाएंगे। सर ये प्योर लाइन होते क्या है भाई? एक पर्टिकुलर ट्रेट पकड़ो और उस ट्रेट को इतनी बार रिपीट करा दो एक ऑर्गेनिज्म में और उसके आने वाले बच्चों में कि एकदम फिक्स हो जाए वो ट्रेट। फॉर एग्जाम्पल, अभी हो सकता है बात समझ में ना आई हो, कोई दिक्कत ही नहीं है भैया, समझाने के लिए ही खड़े हैं, आराम से सुनिएगा, बस टेंशन मत लीजिएगा, आराम से सुनिएगा। ये एक फीमेल पार्ट है फूल का, ये एक फीमेल पार्ट है फूल का, ये मेल पार्ट है फूल का, ये मेल पार्ट है फूल का। करेक्ट है जी, करेक्ट है। अब मैंने सबसे पहले क्या ले लिया, ये कैपिटल टी कैपिटल टी ले लिया रेफरेंस में। ये जो आपका पौधा था ये प्योर टॉल था, तो ये अगर कैपिटल टी कैपिटल टी है तो इसका पॉलन जो बनेगा उसमें भी कैपिटल टी कैपिटल टी में से एक कैपिटल टी जाएगा और जो फीमेल गैमीट बनेगा उसमें भी एक कैपिटल टी जाएगा। यही तो होता है मेरे भाई। यहां देखिए फिर से मैग्नेट मैग्नेट खेल लेते हैं भाई। ये है आपका एक डिप्लॉइड प्लांट, ये है आपका एक डिप्लॉइड प्लांट। इसके जब गैमीट बनेंगे तो ये दोनों के दोनों आपके जो क्रोमोसोम के सेट हैं ये सेपरेट हो जाएंगे। ये एक गैमीट में चला जाएगा, ये दूसरे गैमीट में चला जाएगा, और यही गैमीट हम फ्यूज करा दें तो फिर से आपका पेयर कंबाइन हो जाएगा। सिमिलरली यहां पर देखिए आपका फीमेल गैमेट जो बनेगा प्योर टॉल का उसमें भी कैपिटल टी होगा और मेल गैमेट जो बनेगा उसमें भी कैपिटल टी होगा। तो बच्चा कैसा बना, बच्चा कैसा बना खुद बताइए, बच्चा कैसा बना? अगर मैंने यहां पर सेल्फ पॉलिनेशन करा दी तो बच्चा कैसा बना? बच्चा भी आपका कैपिटल टी कैपिटल टी ही बनेगा। जी सर बन जाएगा। बच्चा भी कैपिटल टी कैपिटल टी बना, बन गया सर।
अब इसको फिर मैंने क्या करा दिया, इसको फिर से मैंने सेल्फ पॉलिनेट करा दिया, तो क्या इसका बच्चा फिर कैपिटल टी कैपिटल टी बन जाएगा? बिल्कुल बन जाएगा। इसको मैंने सिर्फ पॉलिनेट करा दिया सेल्फ, तो क्या हो गया, इसका बच्चा कैपिटल टी कैपिटल टी बनेगा, इसका बच्चा भी कैपिटल टी कैपिटल टी बन जाएगा, एंड सो ऑन। यानी इतने जनरेशन तक ये सेल्फ पॉलिनेशन सेल्फ पॉलिनेशन कराऊंगा कि कैपिटल टी कैपिटल टी यानी प्योर टॉलनेस बैठ जाए आने वाली जनरेशंस के अंदर। इसको मैं कहता हूं प्योर लाइन, यानी मैं संकोच नहीं कर रहा, अब मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि this tall plant that I have made, that I have created is capital T capital T, it's not capital T small T. Pure tall मतलब प्योर टॉल, ये कोई कैपिटल टी स्मॉल टी वाला टॉल नहीं है, कैपिटल टी कैपिटल टी वाला टॉल है। इसमें दोनों कैपिटल टी हैं, इस बात का मैं दावा दे रहा हूं। Correct, this is called as pure line. यानी अगर आप देखोगे तो this is pure tall, not like capital T small T. Capital T small T को तो आप हेट्रोजाइगस टॉल बोल रहे थे, ये होमोजाइगस टॉल है, होमोजाइगस टॉल है, होमोजाइगस टॉल है, ये प्योर टॉल है। इसमें कोई संकोच नहीं है, कोई कंफ्यूजन ही नहीं है। सिमिलरली आप यहां पर आ जाइए, आप यहां पर आ जाइए भैया, यहां पर आप कोई और कैरेक्टर ले लीजिए। जैसे आपने कहा कि भैया मैं तो यहां पर लूंगा स्मॉल टी स्मॉल टी, मैं यहां लूंगा स्मॉल टी स्मॉल टी, तो इसको आपने क्या कराया, स्मॉल टी स्मॉल टी को स्मॉल टी स्मॉल टी को कई बार सेल्फ पॉलिनेट कराया। यहां से स्मॉल टी आया, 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 यहां से स्मॉल टी आया। आने वाली जनरेशन में सारे के सारे बच्चे ही क्या बने, स्मॉल टी स्मॉल टी बन गए। इतना प्योर हम लोगों ने इसको बनाया, राइट। तो एक यहां पर प्योर लाइन बनी कैपिटल टॉल की, एक यहां बनी कैपिटल, एक यहां बनी प्योर टॉल की, एक यहां बनी प्योर ड्वार्फ की। सिमिलरली एक प्योर लाइन बनाऊंगा इन्फ्लेटेड की, एक कॉन्स्ट्रिक्टेड की, एक ग्रीन की, एक येलो की, एक राउंड की, एक रिंकल्ड की। और हमेशा याद रखिएगा इनको जो अल्फाबेट दिए जाते हैं ना वो कैपिटल और स्मॉल होते हैं depending upon dominant and recessive trait. यानी अगर टॉलनेस को मैं टी बोल रहा हूं कैपिटल टी, तो ड्वार्फनेस को छोटा डी नहीं बोलूंगा। टी और डी का क्या लेना देना भाई, मैं ऐसे अल्फाबेट दूंगा जिनसे इनका डायरेक्ट कंपैरिजन हो पाए। अगर टॉलनेस को टी बोला है कैपिटल, तो ड्वार्फनेस को भी टी ही बोलूंगा, छोटा वाला।
और इसको अगर मैंने गलती से छोटा डी बोल दिया, बोल भी दिया चलो, तो इसको कैपिटल डी लिखूँगा। बाप को बाप दिखाना पड़ेगा, बेटे को बेटा दिखाना पड़ेगा, तब जाके आप कंपैरिजन कर पाओगे। यहां इन्फ्लेटेड को लेट से अगर आपने आई दिखाया है तो यहां कॉन्स्ट्रिक्टेड को छोटा आई दिखाना पड़ेगा। अगर ग्रीन को आपने यहां जी दिखा दिया है तो यहां येलो को आप वाई नहीं छोटा जी दिखाएँगे। यहां राउंड को अगर आपने आर दिखाया है तो यहां आप रिंकल्ड को डब्ल्यू नहीं छोटा आर दिखाएँगे। यहां येलो को अगर आपने वाई दिखाया है तो यहां ग्रीन को आप छोटा वाई दिखाएँगे। यहां वॉयलेट को अगर आप वी दिखा रहे हो तो आप व्हाइट को स्मॉल we दिखाओगे, और अगर आपने यहां छोटा डब्ल्यू लिख दिया है तो इसको बड़े डब्ल्यू से दिखाओगे। अगर आपने एक्सियल को ए लिखा है तो यहां आप छोटा ए लिख करके बताओगे। ये आपका कंप्लीट नॉमेनक्लेचर होता है। तभी तो आप कैपिटल और स्मॉल में फर्क कर पाओगे, तभी तो आप डोमिनेंट रिसेसिव में फर्क कर पाओगे, अदरवाइज आपको पता कैसे लगेगा, कंफ्यूजन हो जाएगी। ग्रीन को कैपिटल जी लिख दिया, यहां स्मॉल वाई लिख दिया, अब आपको यही नहीं पता ये इसका स्मॉल वाई है या इस येलो वाले का स्मॉल वाई है। इसीलिए correct nomenclature is very very important. ये वो सात कैरेक्टर्स हैं, ये वो चौदह ट्रेट हैं जिनके बारे में हमने पढ़ा, इनकी चौदह प्योर लाइंस हम लोगों ने बनवाई। अब हम लोग Monohybrid Cross करने वाले हैं। अब क्या है जी Monohybrid Cross, आराम से समझिएगा, बहुत प्यार से सीखोगे, कोई परेशानी नहीं होगी जेनेटिक्स में। भाई मेरे पास दो मटर के पौधे हैं, ठीक है, दो मटर के पौधों में मैंने सारी चीजें सेम रखी, सारे कैरेक्टर सेम रखे, जितने कैरेक्टर्स हो सकते थे सारे कैरेक्टर सेम रखे, सिर्फ एक कैरेक्टर डिफरेंट कर दिया जिससे मेरा ध्यान उस कैरेक्टर पे जाए। यानी अगर एक पौधे में वॉयलेट फ्लावर है तो दूसरे में वॉयलेट कर दिए, एक में आपका एक्सियल फ्लावरिंग है दूसरे में एक्सियल कर दी, एक में आपकी येलो फली है दूसरे में येलो कर दी, एक में ग्रीन सीड है दूसरे में ग्रीन कर दिया, सारे कैरेक्टर सेम कर दिए, बस एक को टॉल कर दिया, एक को ड्वार्फ कर दिया। और प्योर लाइंस बना रखे हैं मैंने, एक प्योर टॉल है, एक प्योर ड्वार्फ है। अब क्योंकि बाकी जगह कोई ऑप्शन ही नहीं बचा है, अगर मम्मी में भी वॉयलेट फ्लावर थे, फादर में भी वॉयलेट फ्लावर थे, प्योर वॉयलेट, तो क्या बच्चे में व्हाइट फ्लावर आने के चांसेस हैं? प्योर लाइन बना रखे हैं ना आपने तो। तो कैपिटल वी कैपिटल वी है फादर के पास भी, कैपिटल वी कैपिटल वी है मदर के पास भी, क्या स्मॉल we आने के चांसेस हैं कहीं से? नहीं है। तो बाकी कैरेक्टर्स तो चेंज होंगे नहीं, अगली जनरेशन में एज it is ही जाएँगे। एक कैरेक्टर जो चेंज होगा वो है जो आपने चेंज करना चाहा है वही वाला, that is height. तो अगर सौ बच्चे होते हैं मटर के तो आप ये देख पाओगे कि कितने अब टॉल बने, कितने अब ड्वार्फ बने। तो आपने सारे कैरेक्टर सेम रखे हैं, सिर्फ एक कैरेक्टर को चेंज किया है, इसको कहते हैं monohybrid cross. All characters.
All characters in two peas are same, only one character, only one character is kept different. Only one character is kept different. ठीक है, तो ये कैरेक्टर हमने कौन सा डिफरेंट ले लिया? सिर्फ और सिर्फ हाइट का। तो एक पेरेंट पे प्योर टॉल, एक पेरेंट पे प्योर ड्वार्फ। इसी दिन के लिए तो हमने प्योर लाइन बनवाई थी। इनके गैमीट कैसे कैसे बनेंगे भैया? गैमीट अगर बनेंगे तो ये दोनों के दोनों अलील सेपरेट हो जाएंगे, हो जाएंगे सर। यहां पर आपका गैमीट में क्या चला जाएगा? सिर्फ कैपिटल टी। दो बार लिख दो, एक बार लिख दो, एक ही बात है भाई, दोनों गैमेट ही कैपिटल टी हैं। और यहां आपका क्या बनेगा भैया? स्मॉल टी, यहां कुछ और बन नहीं सकता। ठीक है, तो यहां आपने क्या लिखा? ये थे आपके पेरेंट, पेरेंट एक मटर प्योर टॉल, एक मटर प्योर ड्वार्फ, इन्होंने गैमीट बनाए। तो प्योर टॉल वाले ने कैपिटल टी गैमीट बनाया, प्योर ड्वार्फ वाले ने स्मॉल टी गैमीट बनाया। अब इनका बच्चा बना, इसको हम कहते हैं एफ वन जनरेशन या filial one generation. F one generation या फिलियल वन जनरेशन, है ना। फिलियल वन जनरेशन मतलब पेरेंट्स के पहले बच्चे। तो एक कैपिटल टी और स्मॉल टी साथ साथ फ्यूज कर गए, बच्चा कैसा बना? कैपिटल टी स्मॉल टी। कैसा हो जाएगा ये? टॉल हो जाएगा। कैपिटल टी स्मॉल टी कैसा होता है? टॉल होता है सर, बिल्कुल होता है। अब हमने क्या करा दिया, इस कैपिटल टी स्मॉल टी की सेल्फिंग करा दी, यानी इसको खुद से ही सेल्फ पॉलिनेट करा दिया हमने। तो यहां किस प्रकार के गैमीट बने बताइए, यहां किस प्रकार के गैमीट बने? यहां आपका कैपिटल टी भी गैमीट बन सकता है, स्मॉल टी भी गैमीट बन सकता है, कैपिटल टी भी गैमीट बन सकता है, स्मॉल टी भी गैमीट बन सकता है। इनके फ्यूजन देखने के लिए हम एक बॉक्स बनाते हैं। बॉक्स में एक साइड आप एक प्रकार के गैमीट्स को रख दीजिए, दूसरी साइड दूसरे प्रकार के गैमीट्स को रख दीजिए। ये जो बॉक्स बना है, ये जो स्क्वायर बना है, इसको कहते हैं पुनेट स्क्वायर, क्योंकि जिन साइंटिस्ट ने इस स्क्वायर के बारे में हमें बताया था उनका नाम ही पुनेट था, तो उनके सम्मान में इस स्क्वायर का नाम पुनेट स्क्वायर रखा गया। भाई मेल गैमेट आप ले लो कैपिटल टी स्मॉल टी, किसी भी एक्सिस पे रख सकते हो, मेल यहां, फीमेल यहां, मेल यहां, फीमेल यहां, कैसे भी, और यहां रखे कैपिटल टी स्मॉल टी।
बताइए क्या क्या कॉम्बिनेशंस बनी। कैपिटल टी कैपिटल टी के साथ जा सकता है, कैपिटल टी कैपिटल टी जा सकता है, pure tall. Capital T small T के साथ जा सकता है, जा सकता है। कैपिटल टी स्मॉल टी के साथ जा सकता है, जा सकता है। स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ जा सकता है, जा सकता है। क्या ये कॉम्बिनेशंस बनी? जब फर्स्ट जनरेशन को क्रॉस कराया तो क्या ये कॉम्बिनेशंस बनी? क्या एफ टू जनरेशन ये वाली बनी? क्या F two generation filial two generation आपकी ये वाली बनी? बनी सर। क्या हुआ यहां पर, आराम से देखिए, फिलियल टू जनरेशन में क्या हुआ। अगर मैं आपसे कहूं कि यहां फिनोटिपिक रेशियो क्या है, कितने लंबे हैं कितने छोटे हैं, मुझे बताइए। अगर मैं आपसे पूछूं यहां फिनोटिपिक रेशियो कितना है, तो फिनोटिपिक रेशियो में कैपिटल टी कैपिटल टी लंबा है, प्योर लंबा है, कैपिटल टी स्मॉल टी भी लंबा है, T is dominant, capital T small T भी लंबा है, टी इज डोमिनेंट, सिर्फ स्मॉल टी स्मॉल टी छोटा है। यानी मैं क्या कह सकता हूं, यहां टॉल वर्सेस ड्वार्फ का जो रेशियो है, यहां टॉल वर्सेस ड्वार्फ का जो रेशियो है ये थ्री रेशियो वन है। थ्री रेशियो वन कह सकता हूं फिनोटिपिक रेशियो? जी सर कह सकते हो। अगर मैं जीनोटिपिक रेशियो की बात करूं कि भैया कितने अलग-अलग टाइप के आपके यहां पर ऑर्गेनिजम्स देखने को मिल रहे हैं, जीनोटाइप कितने अलग-अलग हैं ये मुझे बता दो। तो मुझे यहां देखने को मिल रहा है कि कैपिटल टी कैपिटल टी भी है कोई, कैपिटल टी स्मॉल टी भी है कोई, और स्मॉल टी स्मॉल टी भी है कोई। कितने कितने हैं भैया? कैपिटल टी कैपिटल टी है वन, कैपिटल टी स्मॉल टी है दो, और स्मॉल टी स्मॉल टी है वन। तो थ्री रेशियो वन आ गया है मेरा फिनोटिपिक रेशियो, और one ratio two ratio one आ गया है मेरा genotypic ratio of monohybrid cross. नई बात क्या सीखी हमने इस दौरान? नई बात हमने ये सीखी कि बच्चे जब बने फर्स्ट जनरेशन के तो ये सारे बच्चे एक जैसे थे, दैट इज ऑल टॉल। भैया हमने प्योर टॉल और प्योर ड्वार्फ पेरेंट को लिया, पर फर्स्ट जनरेशन में एक भी ड्वार्फ बच्चा नहीं बना, सारे कैपिटल टी स्मॉल टी थे, यानी सारे टॉल बच्चे थे। लेकिन जब हम एफ टू जनरेशन की बात करते हैं तो आपके तीन बच्चे टॉल थे और ड्वार्फ यहां पर वापस से देखने को मिले, यानी फर्स्ट जनरेशन में ड्वार्फ बच्चा नहीं था जो सेकंड जनरेशन में लौट करके आया। जिसका क्या मतलब है? जिसका यह मतलब है कि कैरेक्टर्स जो हैं आपस में ब्लेंड नहीं हो रहे।
अगर आप एक बार यहां ड्वार्फनेस को लूज कर चुके होते, यहां हमें लगा कि सारे बच्चे ही टॉल हैं, यानी ड्वार्फनेस तो खत्म ही हो गई, लेकिन ऐसा नहीं है। सेकेंड जनरेशन में जब ड्वार्फनेस वापस आई तो हमें पता लगा कि मेरे दोस्त ये जो आपके ट्रेट्स हैं ये ब्लेंड नहीं होते, ये वापस में सेपरेट भी हो सकते हैं आगे चल के। तो at the time of gamete formation अगर कहीं पर छोटा टी होगा तो ये सेपरेट भी हो जाएगा और ये छोटे टी आपस में मिल करके दोबारा से ड्वार्फ प्लांट बना लेंगे। इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है नॉन ब्लेंडिंग। इसको कहा जाता है नॉन ब्लेंडिंग। तो आपको पता लग गया कि यहां पर ब्लेंडिंग नहीं हुई है, अदरवाइज ये ड्वार्फ बच्चा गायब ही हो चुका होता सीन से और ये वापस देखने को हमें नहीं मिलता। तो यहां हमें यह पता लगा कि ब्लेंडिंग नहीं होती है। और जब गैमीट बनते हैं तो ये अलील्स जो हैं they can separate and they can recombine also, they can separate as well as they can recombine. Correct. Monohybrid cross का रेशियो सबको समझ में आया, याद हो गया? यहां तक एक बार सब लोग बता दीजिए क्या हालचाल है, इज एवरीथिंग फाइन? यहां तक सब कुछ ठीक है तो फटाफट बता दीजिए। क्रिस्टल क्लियर है? बहुत बढ़िया, ओके, बहुत शानदार, ग्रेट। चलिए तो अब हम देखते हैं कि मेंडल साहब ने एक्चुअल में हमको क्या बताया इस Monohybrid Cross से। मेंडल साहब वाज अ जीनियस। मेंडल साहब ना स्टैटिस्टिशियन थे, मतलब इनकी मैथ में बहुत रुचि थी। तो मेंडल साहब अपनी मैथ को इस्तेमाल करना चाहते थे बायोलॉजी के अंदर। तो इनको चर्च के पास ही एक छोटी सी जमीन का टुकड़ा मिला और उन्होंने उस जमीन के टुकड़े पे मटर उगाने चालू कर दिए as a part of his experiment. और उन मटर के जो बच्चे हुए उसके डेटा को इन्होंने कलेक्ट करना स्टार्ट किया और उस बेसिस पे इन्होंने कुछ रूल्स दिए, कुछ लॉज दिए कि भैया ऐसे ऐसे Inheritance होती है। मटर में मैंने ऑब्जर्व किया कि पेरेंट्स से बच्चों में कैरेक्टर कैसे जाते हैं, तो ह्यूमंस में भी ऐसे ही जाते होंगे। तो मेंडल साहब ने लॉज ऑफ Inheritance प्रपोज किए। तीन लॉ उन्होंने दिए थे, जिसमें से फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ उन्होंने इस स्लाइड के बेसिस पे दिए थे, Monohybrid Cross के बेसिस पे दिए थे। तो आप एक बार Monohybrid Cross देख लो अच्छे तरीके से, फिर एनसीईआरटी की रीडिंग हम लोग लगाएंगे, ठीक है। देखिए Law Of Dominance या फर्स्ट लॉ क्या कहता है, Law Of Dominance या फर्स्ट लॉ क्या कहता है।
When two different alleles, जो कि हम लिख भी चुके हैं बात पहले, पर फिर से लिख लेते हैं, when two different alleles are combined together, are combined together, only one of them will express itself. Only one of them will express itself. इसको क्या कहेंगे? डोमिनेंट कहेंगे। तो अगर यहां पर कैपिटल टी और स्मॉल टी साथ पाए जा रहे हैं तो ये कैपिटल टी क्या हुआ? ये कैपिटल टी आपका डोमिनेंट हो गया और ये स्मॉल टी क्या हुआ? ये स्मॉल टी आपका रिसेसिव हो गया। ये अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है कैपिटल टी की प्रेजेंस में। That's why capital T is dominant and small t is recessive. Simple सी बात है। अब ये डोमिनेंस और रिसेसिवनेस आती क्यों है? That is the main thing. भाई क्यों कोई डोमिनेंट है और क्यों कोई रिसेसिव है? कुछ तो वजह होती होगी ना इसके पीछे। हर चीज किसी ना किसी कारण से होती है। तो what is the reason behind this dominance and this recessiveness? क्या वजह है, समझने की कोशिश करते हैं। भाई समझ लीजिए, ये है आपका एक क्रोमोसोम जिसके ऊपर है एक allele that is capital T, और यहां है एक क्रोमोसोम जिसके ऊपर है एक अलील स्मॉल टी। तो ये जो आपका अलील है कैपिटल टी, ये तो नॉर्मल है, एकदम डोमिनेंट है, अच्छे से काम करेगा। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम लोग कहते हैं वाइल्ड अलील। वाइल्ड का मतलब नॉर्मल अलील, इसको कहते हैं वाइल्ड या नॉर्मल अलील। इसे वाइल्ड या नॉर्मल अलील कहते हैं। तो ये नॉर्मल अलील जब अपने आप को एक्सप्रेस करेगा तो क्या एक नॉर्मल एंजाइम बनाएगा? भाई ये जीन जो है जब अपने आप को एक्सप्रेस करेगा तो क्या एक नॉर्मल एंजाइम बनाएगा? जी सर बनाएगा। और अगर ये एक नॉर्मल एंजाइम बनाएगा तो नॉर्मल काम कर रहा होगा, तो इससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। कई बार क्या होता है, ये जो अलील है ये आपका म्यूटेट हो जाता है, एंड ये जो आपका म्यूटेंट है ये तीन तरीके से एक्सप्रेस कर सकता है। या तो ये नॉर्मल एंजाइम बना ले, या तो ये नॉर्मल एंजाइम बना ले या थोड़ा सा लेस एफिशिएंट एंजाइम बना ले, कोई दिक्कत नहीं है, जिसमें काम चल जाता है, है ना, थोड़ा स्लो हो जाता है एंजाइम पर ओवरऑल काम कर देता है। तो या तो ये नॉर्मल एंजाइम बना ले या लेस एफिशिएंट एंजाइम बना ले जो कि झेला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। कई केसेस में ये लेस एफिशिएंट से भी नीचे चला जाता है, ये बना लेता है डिफेक्टिव एंजाइम। भाई डिफेक्टिव ही एंजाइम है तो काम नहीं कर पाएगा, तो हमारी बॉडी में ये काम नहीं कर पाएगा। और तीसरा अगर आप देखें तो हो सकता है ये इतना डिफेक्टिव हो जाए कि कोई एंजाइम बना ही ना पाए, नो एंजाइम एट ऑल। अब मुझे बताइए, आपकी बॉडी में दोनों अलील प्रेजेंट है, कैपिटल टी और स्मॉल टी, आपके पास दोनों अलील मौजूद है, आप किसको एक्सप्रेस कराना चाहोगे? एक ऐसे अलील को जो नॉर्मल एंजाइम बना रहा है या एक ऐसे अलील को जो डिफेक्टिव एंजाइम बना रहा है या कोई एंजाइम नहीं बना रहा? बताइए। आपके पास अगर ऑप्शन है कि आपको भगवान ने एक ऑप्शन दिया है कैपिटल टी और स्मॉल टी, दोनों में से आप अपनी पसंदीदा चॉइस को चुन सकते हैं, तो आप क्या करते? कैपिटल टी को चुनते? बिल्कुल, क्योंकि ये नॉर्मल एंजाइम बना रहा है। क्या हम इसको चुनते? बिल्कुल चुनते। और इस केस में भी आपका रिसेसिव वाले को हम चुन सकते हैं, लेकिन भैया ये दोनों तो एकदम कबाड़ा ही कर देंगे ना, ये दोनों केस तो जहां डिफेक्टिव एंजाइम बन रहा है या कोई एंजाइम नहीं बन रहा, यहां तो हमारी बैंड ही बच जाएगी। अगर कोई ऐसा केस है जिसमें आपके पास ऑप्शन नहीं है तो तो चुन ही नहीं पाओगे आप। भाई अगर आपके पास कैपिटल टी कैपिटल टी है, दोनों ही नॉर्मल है, तो कोई भी चुन लो। अगर आपके पास कैपिटल टी स्मॉल टी है, अब आपके पास एक चॉइस है एक अच्छे और एक कम अच्छे में, तो आप अच्छा वाला चुनोगे। और स्मॉल टी स्मॉल टी में भी आपके पास कोई चॉइस नहीं है, तो जो आगे आएगा आप उसको चुन लोगे। लेकिन जहां चॉइस है वहां तो अच्छा चुनो, बेहतर चुनो कम से कम। So this is the concept of dominance कि क्यों डोमिनेंस आती है। भाई एक तो आपका वाइल्ड अलील होता है जो सही से काम करता है, एक आपका म्यूटेंट अलील होता है जो सही से काम नहीं करता है। तो भैया हम नहीं चाहेंगे ना कि हम म्यूटेंट अलील को चुने, हम नहीं चाहेंगे, इसीलिए हम लोग वाइल्ड वाले को सिलेक्ट कर लेते हैं हमेशा इसकी प्रेजेंस में। तो दोनों में से एक ही आपका चुना जाता है। क्यों चुना जाता है वो आपको समझ में आ गया होगा। करेक्ट है, डन, करेक्ट है भाई। ये है आपका कंसेप्ट ऑफ डोमिनेंस, ये है आपका कंसेप्ट ऑफ डोमिनेंस। अब this is very interesting topic, आराम से सुनना। एक पौधा है जो बड़ा है।
अगर कोई पौधा छोटा है तो वी कॉल इट ड्वार्फ, और हमें पता है वो स्मॉल टी स्मॉल टी है गारंटी के साथ। लेकिन अगर कोई पौधा बड़ा है मटर का तो वो कैपिटल टी कैपिटल टी है या कैपिटल टी स्मॉल टी है, इस बात को कैसे पता लगाएँ? उसके लिए there is a cross called as test cross to test whether the plant is pure tall या हेटेरोजाइगस टॉल। इसके लिए हमारे पास एक क्रॉस है कॉल्ड टेस्ट क्रॉस। तो आराम से देखिएगा टेस्ट क्रॉस में क्या होता है। टेस्ट क्रॉस में हम लोग क्या करते हैं, we cross the suspected plant, जिसका हमें टेस्ट करना है, जिसका हमें जीनोटाइप पता करना है, we cross the suspected plant with pure recessive parent, pure recessive parent, homozygous recessive parent के साथ उसका क्रॉस करा देते हैं। फॉर एग्जांपल समझ लीजिए एक आपका टॉल प्लांट है, आए समझ लीजिए एक आपका टॉल प्लांट है। अब ये टॉल प्लांट तो दोनों प्रकार का हो सकता है, कैपिटल टी स्मॉल टी भी हो सकता है और कैपिटल टी कैपिटल टी भी हो सकता है, दोनों प्रकार का हो सकता है, हो सकता है सर। अब मेरे दोस्त ये देखिए, अगर ये दोनों प्रकार का हो सकता है तो हमें कैसे पता लगेगा कि दोनों में से कौन सा है? इसको आप क्रॉस करा दीजिए, इसको आप क्रॉस करा दीजिए किसके साथ? रिसेसिव पेरेंट के साथ। इसको आप क्रॉस करा दीजिए रिसेसिव पेरेंट के साथ, यानी स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ, स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ। तो इस पेरेंट का तो हमें आइडिया नहीं है कि ये कैपिटल टी कैपिटल टी है या कैपिटल टी स्मॉल टी, लेकिन इस पेरेंट का हमें आइडिया है स्मॉल टी स्मॉल टी है फॉर श्योर, करेक्ट। अब देखिए कैपिटल टी स्मॉल टी बन सकता है, यहां पर बन सकता है, कैपिटल टी स्मॉल टी बन सकता है, बन सकता है, कैपिटल टी स्मॉल टी बन सकता है, बन सकता है, कैपिटल टी स्मॉल टी बन सकता है, बन सकता है। अगर आप एक अननोन प्लांट को क्रॉस कराते हो स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ <coughs> और सारे बच्चे टॉल आ रहे हैं, सारे बच्चे टॉल आ रहे हैं, तो आप क्या बोलोगे? आप ये बोलोगे कि भैया सारे बच्चे टॉल आ रहे हैं तो हर किसी के पास कैपिटल टी जा रहा है, ये जो प्लांट है ये आपका कैपिटल टी कैपिटल टी रहा होगा, क्योंकि ड्वार्फ बनाने के लिए दो स्मॉल टी चाहिए, इस स्मॉल टी को इस पेरेंट का स्मॉल टी भी तो चाहिए, यहां स्मॉल टी है ही नहीं, इसीलिए सारे बच्चे टॉल बने हैं। यहां देखिए भैया कैपिटल टी स्मॉल टी, कैपिटल टी स्मॉल टी, यहां से भी स्मॉल टी, यहां से भी स्मॉल टी, अब बनेगा ड्वार्फ, यहां से भी स्मॉल टी, यहां से भी स्मॉल टी, अब बनेगा ड्वार्फ। तो ये ड्वार्फ क्यों बने, ये ड्वार्फ क्यों बने? Small T comes from both parent, small T comes from both parents, और दोनों पेरेंट्स से अगर स्मॉल टी आ रहा है इसका मतलब दोनों पेरेंट्स पे स्मॉल टी होगा, तो ये प्योर टॉल नहीं है, इसके पास स्मॉल टी है। Therefore capital T small T है यहां पर इसका उत्तर। यहां पर स्मॉल टी है ही नहीं, no dwarf, no dwarf, therefore no small T in one parent. एक पेरेंट ऐसा है जिसमें कोई स्मॉल टी है ही नहीं, देयरफॉर वो कैसा है, कैपिटल टी कैपिटल टी है। तो अगर सारे बच्चे ही टॉल निकल जाएं, एक जैसे निकल जाएं, तो पेरेंट होमोजाइगस। और अगर यहां पर टॉल और ड्वार्फ का रेशियो आप देख रहे हो, यहां पर टॉल और ड्वार्फ का रेशियो अगर आप देख रहे हो तो टॉल भी है दो, ड्वार्फ भी है दो, तो टू रेशियो टू सिंप्लीफाई करके आ जाएगा वन रेशियो वन। अगर टॉल और ड्वार्फ एकदम बराबर आ रहे हैं तो आपका पेरेंट कैसा हो जाएगा, हेट्रोजाइगस हो जाएगा। This is called as test cross. Test cross से आपने पता लगा लिया कि ये जो लंबा प्लांट था ये कैपिटल टी कैपिटल टी है या कैपिटल टी स्मॉल टी है। This is called as test cross. Back cross क्या होता है सर? ऊपर लिखा हुआ है what is back cross. Back cross मतलब बैक जनरेशन से कोई भी क्रॉस करना, यानी अपने पेरेंट से, पेरेंटल जनरेशन से, किसी भी पेरेंट से, चाहे वो होमोजाइगस हो, हेट्रोजाइगस हो, डोमिनेंट हो, रिसेसिव हो, किसी भी पेरेंट से क्रॉस करना इज बैक क्रॉस, है ना। Crossing with any parent is back cross, and specifically heterozygous parent के साथ क्रॉस करना इज टेस्ट क्रॉस, है ना। Pure recessive, pure recessive parent के साथ क्रॉस करना इज टेस्ट क्रॉस। करेक्ट है, करेक्ट है भाई। दूसरा जो लॉ हमें देखने को मिला that is called as Law Of Segregation या सेकंड लॉ। पहला लॉ जो है वो है Law Of Dominance, यानी जब दो अलील्स जो डिफरेंट हैं वो साथ में पाए जाएंगे तो एक डोमिनेट करेगा, एक डोमिनेट नहीं करेगा, that is Law Of Dominance. Law Of Segregation क्या है? सेग्रीगेशन मतलब बिछड़ जाना, अलग-अलग हो जाना, जुदा हो जाना। तो यहां क्या बताया गया? यहां बताया गया कि at the time of gamete formation, at the time of gamete formation, the two alleles of a gene separates so that a gamete carries only one allele. यानी अगर आप यहां पर कैपिटल टी कैपिटल टी या कैपिटल टी स्मॉल टी या स्मॉल टी स्मॉल टी लेके बैठे हैं तो जब आप गैमीट बना रहे होंगे तो ये सेपरेट होकर के अलग-अलग गैमीट में जाएंगे। जब आप गैमीट बना रहे होंगे तो एक गैमीट में सिर्फ कैपिटल टी जाएगा, एक गैमीट में सिर्फ स्मॉल टी जाएगा। तो दोनों सेम गैमीट में नहीं जा सकते, कैपिटल टी और स्मॉल टी। देयरफॉर ये जो Law Of Segregation है इसको क्या कहा जाता है? Second law is also called as, second law is also called as Law Of Segregation को और क्या कहा जा सकता है? Law of purity of gametes. यहां पर गैमीट एकदम प्योर होते हैं, एक गैमीट में आपका एक ही अलील पाया जाएगा। तो Law Of Segregation को law of purity of gametes भी कहा जाता है कि जब भी गैमीट बनेगा तो आपके जो अलील्स हैं ये आपके सेपरेट हो जाएंगे। भाई हमारे पास भी 46 क्रोमोसोम है, यानी 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम है। जब गैमीट बनेगा तो 23 क्रोमोसोम एक साइड हो जाएंगे, 23 क्रोमोसोम दूसरी साइड हो जाएंगे और ये सेपरेट हो जाएंगे। तो एक क्रोमोसोम पे जो अलील था वो एक साइड चला गया, दूसरे क्रोमोसोम पे जो Homologous Chromosomes पे अलील था वो दूसरी साइड चला गया। तो ये आपके पेयर ऑफ अलील्स सेपरेट हो गए। This is law of purity of gametes, इसे Law Of Segregation भी कहा जाता है। करेक्ट है? एकदम करेक्ट है सर। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और एनसीईआरटी पढ़ लेते हैं, है ना, फिर कुछ और टॉपिक्स के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, लेकिन पहले यहां तक की एनसीईआरटी पढ़ लेते हैं। यहां तक क्लियर है, एकदम जनरल जनरल बात करी है, अभी तक बहुत कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स में हम लोग घुसे नहीं है, बहुत जनरल बहुत Basic बात करी है।
यहां तक क्लियर है? एक बार लाल कलर के दिल उड़ा दीजिए। तारा रारा in the chat section please. यहां तक सब कुछ क्लियर है? अभी तक सारी चीजें समझ में आ रही हैं? ग्रेट, बहुत बढ़िया। तो अभी हम एनसीईआरटी कर लेते हैं and then let's try to find out some questions. अभी तक मुझे लगता नहीं कि इस टॉपिक से कोई क्वेश्चन आया होगा, तो डाई हाइब्रिड क्रॉस को करने के बाद we will do some questions, correct? आइए एनसीईआरटी देखते हैं। पहली लाइन हमारे लेक्चर की यही थी कि लाइक बैगेट्स लाइक, जैसे माता पिता वैसा बच्चा। अगर भैया आई, अगर हाथी के बच्चे को आप देख रहे हैं तो आप इजीली बता सकते हैं कि इसके माता पिता भी हाथी रहे होंगे। तो हाथी एक बेबी एलिफेंट को ही गिव राइज करता है। मैंगो का बीज बोओगे तो मैंगो ही मिलेगा। यानी जैसे माता पिता जैसी स्पीसीज के मम्मी डैडी वैसे ही स्पीसीज का बच्चा। हम लोग जेनेटिक्स की ब्रांच की यहां पर डिस्कशन कर रहे हैं इस CHAPTER में, और जेनेटिक्स में हम क्या-क्या पढ़ते हैं? Inheritance and variation. Inheritance का मतलब एक ऐसा प्रोसेस जिससे कैरेक्टर्स एक जनरेशन से अगली जनरेशन में जाते हैं, जैसे हमारे मम्मी पापा से हमारे अंदर आए। And it is the basis of heredity. आपके अंदर कैरेक्टर्स आएंगे तभी तो आप उन कैरेक्टर्स को एक्सप्रेस करेंगे, तो हेरिडिटी तभी हो पाएगी जब Inheritance से कैरेक्टर आपके अंदर आते हैं। Variation मतलब आप अपने पेरेंट्स से कितने डिफरेंट हैं, वो जो डिग्री ऑफ डिफरेंस है इसे हम Variation कहते हैं। और ये Variation जेनेटिक्स के अलावा एनवायरमेंटल फैक्टर से भी आ सकता है। जैसे आप फिल्म देखते होंगे तो अलग-अलग फिल्मों में दिखाया जाता है रामू और शामू है, रामू को पाला एक पुलिस इंस्पेक्टर ने, शामू को पाला एक चोर ने। तो अल्टीमेटली क्या हुआ भाई, रामू शामू में फर्क आ गया, बिहेवियर में फर्क आ गया, करेक्ट। तो ऐसे पहले कई सारी पिक्चर आती थी, राइट। तो आप देखते होंगे कुछ कुछ साउथ इंडियन मूवीज भी हैं, अमर अकबर एंथनी करके भी है एक फिल्म, जहां पर सबके कैरेक्टर्स डिफरेंट हो जाते हैं just because of their environment की वो कहां पर रहते हैं, वो क्या चीजें देखते हैं, क्या चीजें सीखते हैं। तो अल्टीमेटली उसका अफेक्ट भी आप पे पड़ता है, जो कि सच है। ह्यूमंस अगर आप देखें तो 8000 से 1000 बीसी पहले भी इनको इतना आइडिया था कि वेरिएशंस आने की वजह क्या है, क्यों वेरिएशंस आती हैं हमारे अंदर, क्योंकि हम सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं। तो इन्होंने भी अलग-अलग एनिमल्स को और प्लांट्स को सिलेक्टिवली ब्रीड कराना स्टार्ट कर दिया और आर्टिफिशियल सिलेक्शन से स्ट्रॉन्ग मेल और दुधारू फीमेल को लेकर के डोमेस्टिकेट करके इन्होंने साहिवाल काव तैयार करी थी पंजाब में। लेकिन इतने टाइम पहले 8000 से 1000 बीसी पहले इनको ये नहीं पता था कि भैया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का साइंटिफिक बेसिस क्या है, एक्चुअल में ऐसी कौन सी चीज, ऐसे कौन से प्रोसेस हो रहे हैं जिस वजह से हमारे अंदर Variation आ रही है, ये नहीं बता पाए थे उस टाइम पे लोग। तो इस पे रिसर्च करना लोगों ने शुरू किया।
मिड नाइनटीन्थ सेंचुरी में अगर आप देखें तो मेंडल साहब ने 7 साल एक्सपेरिमेंट किए थे मटर पे। कब से कब तक किए थे? 1856 से 1863 तक। 1856 से 1863, 7 साल। और आप मानोगे नहीं कि इनमें से 4 साल सिर्फ और सिर्फ मेंडल को प्योर लाइन बनाने में ही लग गए थे। यानी मेन काम था प्योर लाइन बनाना, बाकी सारी चीजें तो हो जाती हैं। मटर इतनी जल्दी जल्दी रिप्रोड्यूस करता है कि उसका डेटा तो आप कभी भी तैयार कर सकते हो, लेकिन प्योर लाइन बनाना वाज वेरी इंपॉर्टेंट। तो मेंडल साहब ने 1856 से 1860 यानी मिड नाइनटीन्थ सेंचुरी, 19वीं सदी, 19वीं सदी कितनी हुई भैया आपकी? 1801 से लेकर के 1900 तक, यह 19वीं सदी हुई। इसके बीच में क्या आ रहा है? 1850 आ रहा है। लगभग इसी टाइम पर 1856 से 1863 के आसपास मिड नाइनटीन्थ सेंचुरी में आपके मेंडल साहब ने काम किया और लॉ ऑफ INHERITANCE दिए, जिनमें से दो लॉ हम पढ़ भी चुके हैं। इन्होंने पहली बार बायोलॉजी के अंदर स्टैटिस्टिक्स और गणित के लॉजिक लगाए। इन्होंने मटर को सिलेक्ट किया जिसका भैया लार्ज सैंपलिंग साइज है, तो इनका डेटा बहुत अच्छा था, है ना। और ये लाइन बहुत अच्छी है कि इन्होंने सिर्फ जनरल रूल्स ऑफ INHERITANCE हम लोगों को दिए rather than being unsubstantiated ideas. यानी यहां कोई तुक्केबाजी नहीं चल रही है। These are not unsubstantiated ideas. Unsubstantiated ideas मतलब ऐसे आइडियाज नहीं थे इनके जिनके पीछे कोई सब्सटेंस ना हो, जिनके पीछे कोई तथ्य ना हो, जिनके पीछे कोई फैक्ट ना हो, जिनके पीछे कोई एविडेंस ना हो, जिनके पीछे कोई प्रूफ ना हो। ऐसी खोखली बातें नहीं कर रहे थे मेंडल साहब। इन्होंने लॉज ऑफ INHERITANCE दिए हैं, इन्होंने ऐसे रूल्स हमें बताए जिससे कैरेक्टर्स पेरेंट से अगली जनरेशन में पहुंचते हैं। इन्होंने तुक्केबाजी नहीं करी है, हर चीज को एक्सपेरिमेंटली डेटा से प्रूव किया है। तो these are not unsubstantiated ideas but concrete experiments supplemented by great data and great sampling size. इन्होंने यहां पर 7 कैरेक्टर लिए जिनके अपोजिट ट्रेट भी थे, जिस वजह से ये सफल हुए। वो 7 कैरेक्टर और ट्रेट आपके सामने हैं। अगर आप हाइट देखो तो बड़ी भी हो सकती है, छोटी भी, फ्लावर कलर वॉयलेट भी हो सकता है, व्हाइट भी, पोजीशन एक्सियल भी हो सकती है, टर्मिनल भी, पॉड की शेप फूली भी हो सकती है, कॉन्स्ट्रिक्टेड भी, पॉड का कलर हरा भी हो सकता है, येलो भी, सीड का शेप राउंड भी हो सकता है, रिंकल्ड भी, और सीड का कलर यहां पर ये हमने बस अलग से देखा था कि सीड का कलर डोमिनेटिंग क्या है आपका, येलो है। ये 7 कैरेक्टर आपके मेंडल साहब ने लिए और ये 14 ट्रेट मेंडल साहब ने लिए, है ना। तो ट्रू ब्रीडिंग प्री लाइंस इन्होंने बनाना शुरू करी हर ट्रेट के लिए, यानी इन्होंने 14 ट्रू ब्रीडिंग पी लाइंस बनाई। यानी अगर ये कह रहे हैं टॉल, तो सोचने की जरूरत नहीं है, वो प्लांट प्योर टॉल है, कैपिटल टी कैपिटल टी। अगर ये कह रहे हैं वॉयलेट फ्लावर तो कैपिटल वी स्मॉल वी नहीं है वहाँ, कैपिटल वी कैपिटल वी है। अगर वो कह रहे हैं ड्वार्फ तो स्मॉल टी स्मॉल टी है। अगर वो कह रहे हैं व्हाइट फ्लावर तो स्मॉल वी स्मॉल वी है। हर ट्रेट की प्योर लाइन इन्होंने तैयार करी, तो 14 ट्रू ब्रीडिंग प्योर लाइन इन्होंने बनाई। कैसे बनाई? एक प्योर टॉल प्लांट लिया है ना, तो उसकी फीमेल जो है वो भी प्योर टॉल होगी, करेक्ट। उसके ऊपर मेल का जो पॉलन छिड़का वो भी प्योर टॉल अपनी मर्जी से छिड़का, आर्टिफिशियल सिलेक्शन करके, यानी मेक श्योर किया कि ड्वार्फनेस का साया भी इस पे ना पड़े, एक स्मॉल टी इसको मैं अगले 10 जनरेशन देखने भी ना दूँ, इसके अंदर सिर्फ कैपिटल टी का ही निवास हो, ये स्मॉल टी देखने को भी तड़प जाए, इतना इसको स्मॉल टी से मैं दूर रखूँ। ऐसी उन्होंने कोशिश करी, कोई कंटेमिनेशन नहीं होने दी। That's why he became so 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 successful in his experiments, correct. तो इन्होंने भैया जब फर्स्ट जनरेशन बनाई सिर्फ एक कैरेक्टर को लेके Monohybrid Cross में, तो फर्स्ट जनरेशन में देखा इन्होंने सारे बच्चे कैपिटल टी स्मॉल टी थे, सारे बच्चे टॉल थे, एक भी आपका ड्वार्फ नहीं था। फिर इन्होंने F1 को ही जब सेल्फ पॉलिनेट किया तो इन्होंने देखा कि F2 generation में एक ड्वार्फ आया, तीन टॉल थे और एक ड्वार्फ आया। तो इन्हें पता लगा कि भाई कैरेक्टर्स आपके मिक्स नहीं होते, ब्लेंड नहीं होते, characters did not show any blending. ऐसा नहीं था कि एक कैपिटल टी और स्मॉल टी साथ है तो हाइट इंटरमीडिएट हो जाएगी, नहीं, कैपिटल टी कैपिटल टी है तो tall, capital T small T है तो भी एक ही आपका डोमिनेट कर रहा था टॉल। और गैमीट बनाते टाइम ये capital T small T separate हो जा रहे थे, तो ड्वार्फ बच्चे भी आपको F2 में देखने को मिले, यानी कोई ब्लेंडिंग नहीं हो रही थी। Contrasting traits did not show any blending. और इसी लाइन के बेसिस पे आपके मेंडल साहब ने हमें दिया Law Of Segregation या law of purity of gametes, correct. Tall है, ड्वार्फ है, प्योर टॉल प्योर ड्वार्फ, बच्चे बने आपके क्या, सिर्फ और सिर्फ टॉल। और इसके बाद आपका three ratio one phenotypic ratio हमें देखने को मिला, ठीक है। मेंडल साहब ने एक टर्म कॉइन करी थी कॉल्ड फैक्टर्स। इनको जीन के बारे में नहीं पता था, इन्होंने कहा कि भैया पेरेंट से बच्चों में फैक्टर्स जाते हैं और ये फैक्टर्स अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं, लेकिन उन्हें जीन के बारे में नहीं पता था। जीन टर्म बाद में जोहानसन साहब ने कॉइन करी थी, मेंडल साहब ने जीन को फैक्टर ही बोला था, राइट। ये जो जीन है इसके अपोजिट फॉर्म हो सकते हैं, इनको अलील कहा जाता है। जैसे कि एक कैरेक्टर है हाइट, तो उसके दो अलील हो सकते हैं, एक टॉलनेस का एक ड्वार्फनेस का। एक कैरेक्टर है फ्लावर का कलर, तो उसके दो अलील हो सकते हैं, एक वायलेट का अलील, एक आपका व्हाइट का अलील। और इनको हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल अल्फाबेट से डोमिनेंट वाले को और स्मॉल अल्फाबेट से आपका रिसेसिव वाले को। दोनों में सेम ही अल्फाबेट होगा, जिससे कि आप दोनों अलील्स में कंपैरिजन कर पाओ। होमोजाइगस मतलब दोनों अलील आपके सेम है, कैपिटल टी कैपिटल टी तो homozygous dominant, small T small T तो होमोजाइगस रिसेसिव। और अगर आपका कैपिटल टी स्मॉल टी है, है ना यहां पर, तो उसे हेट्रोजाइगस कहा जाएगा। कैपिटल टी स्मॉल टी है तो इसको हेट्रोजाइगस कहा जाएगा। फिनोटाइप मतलब किसी चीज की फिजिकल अपीयरेंस जो आप मात्र देख के बता सकते हो। जीनोटाइप बताने के लिए आपको थोड़ा सा अंदर घुसना पड़ता है, रिसर्च करनी पड़ती है। अगर दो अलील साथ में पाए जा रहे हैं डिफरेंट, तो एक डोमिनेंट होगा, एक आपका रिसेसिव होगा, एक एक्सप्रेस करेगा, दूसरा एक्सप्रेस नहीं करेगा, राइट। तो गैमीट बनते टाइम आपको पता है कि दोनों के दोनों अलील्स जो हैं ये आपके क्या हो जाते हैं, सेग्रीगेट हो जाते हैं, है ना। तो आपका 50-50% चांस होते हैं जो अलील है इनके आगे बच्चा बनाने के। आराम से देखिए, यहां पर है कैपिटल टी स्मॉल टी, यहां पर है स्मॉल टी स्मॉल टी, दोनों पेरेंट मैंने डिफरेंट ले लिए। यहां आपका कैपिटल टी गैमीट में आया, यहां आपका स्मॉल टी गैमीट में आया, यहां आपका स्मॉल टी गैमीट में आया। अब बताइए इस स्मॉल टी के इस स्मॉल टी से फ्यूज होने के चांस कितने हैं? सर 50%, क्योंकि इस स्मॉल टी के पास क्या ऑप्शन है, या तो इससे फ्यूज करे या इससे फ्यूज करे। 50% चांस ये है कि ये इससे फ्यूज कर जाए और 50% चांस ये है कि ये इससे फ्यूज कर जाए, राइट। यही तो हो सकता है बस, और क्या हो सकता है। तो इससे फ्यूज करेगा तो ड्वार्फ बच्चा बनेगा और इससे फ्यूज करेगा तो आपका टॉल बच्चा बनेगा। तो प्रोबेबिलिटी तो 50-50 ही है ना, दो कॉम्बिनेशंस बन सकती हैं, हर कॉम्बिनेशन के बनने की 50% पॉसिबिलिटी यहां पर हुई, ठीक है। फिनोटिपिक जीनोटिपिक रेशियो हम लोग निकाल ही चुके हैं। रेजिनाल्ड सी पुनेट साहब ने एक स्क्वायर का कॉन्सेप्ट दिया था, इसीलिए इस स्क्वायर को हम पुनेट स्क्वायर कहते हैं। बहुत आसानी हो जाती है इससे बच्चे कैलकुलेट करने में, जीनोटाइप कैलकुलेशन में। एक साइड एक पेरेंट के गैमीट रखिए, दूसरी साइड दूसरे पेरेंट के गैमीट रखिए और सारी कॉम्बिनेशंस आपको सेंटर पे बनती हुई दिख जाएंगी। स्क्वायर को हमने पुनेट स्क्वायर बोला क्योंकि ये रेजिनाल्ड सी पुनेट नाम के एक साइंटिस्ट ने हमको दिए थे, करेक्ट। अब टेस्ट क्रॉस हम पढ़ चुके हैं कि एक अननोन प्लांट को हम लोग क्रॉस करा रहे हैं रिसेसिव पेरेंट के साथ, that is test cross. Recessive parent के साथ हम अननोन प्लांट को क्रॉस करा रहे हैं, जैसे यहां पर देख लीजिए, यहां पर वॉयलेट फ्लावर है पर आपको पता नहीं है कि ये प्योर वॉयलेट है डोमिनेंट या कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू है। तो आप रिसेसिव पेरेंट ले लीजिए white small W small W वाला। अब अगर यहां पर ये प्योर डोमिनेंट होगा, प्योर वॉयलेट होगा, तो capital W small W capital W small W capital W small W capital W small W, एक भी स्मॉल डब्ल्यू इसके पास नहीं है, तो सारे बच्चे आपके क्या आएंगे, वॉयलेट आएंगे, यानी आपका होमोजाइगस पेरेंट है, प्योर वॉयलेट है। और यहां पर अगर आपके इक्वल रेशियो में बन रहे हैं वॉयलेट और व्हाइट, इसका मतलब स्मॉल डब्ल्यू भी कंट्रीब्यूट कर रहा है एक पेरेंट। स्मॉल डब्ल्यू अगर ये कंट्रीब्यूट कर रहा है, इसका मतलब इसके पास स्मॉल डब्ल्यू होगा, तो it will be capital W small W, यानी आपका हेटेरोजाइगस। ये आपका क्या हो जाएगा, हेटेरोजाइगस हो जाएगा, right. This is test cross. अब on the basis of monohybrid cross Mendel साहब ने हमको दो लॉ दिए। पहला फर्स्ट लॉ और The Law Of Dominance, और दूसरा आपका सेकंड लॉ और The Law Of Segregation. Law Of Dominance में मेंडल साहब ने क्या कहा? मेंडल साहब ने कहा कि कैरेक्टर्स एक्सप्रेस किस वजह से होते हैं? फैक्टर्स की वजह से होते हैं, और ये फैक्टर्स आपके पेयर में पाए जाते हैं। भाई अगर आप एक डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म हो, जो कि हम हैं, तो आपकी बॉडी में ये जो फैक्टर्स हैं ये पेयर में पाए जाएंगे। एक आपका अलील पाया जाएगा मदर के क्रोमोसोम से आए हुए you know set में, और एक फादर के क्रोमोसोमल सेट में, तो आपके पेयर में पाए जाएंगे दो क्रोमोसोम पे। यस, इनमें से आपका एक डोमिनेंट हो सकता है, एक रिसेसिव हो सकता है, अगर ये डिफरेंट है तो। अगर कैपिटल टी कैपिटल टी है तो खेल ही खत्म, दोनों ही डोमिनेंट है, तो कोई यहां पर डिस्कशन होगी ही नहीं। अगर स्मॉल टी स्मॉल टी है तो भी डिस्कशन खत्म, दोनों ही एक जैसे हैं तो कुछ और बन ही नहीं सकता। कैपिटल टी स्मॉल टी में थोड़ी सी लड़ाई है, यहां पर एक आपका डोमिनेट कर जाता है तो ओवरऑल बच्चा कैसा बनता है, टॉल। तो आप ये कह सकते हैं कि यहां पर एक आपका एक्सप्रेस करता है अपने आप को, दूसरा एक्सप्रेस नहीं कर पाता, राइट, दूसरा एक्सप्रेस नहीं कर पाता, therefore it is called as recessive, और ये कैपिटल टी कहलाता है आपका डोमिनेंट। सो, क्यों आती है ये डोमिनेंस? भाई एक जो जीन है उसमें एक कैरेक्टर को एक्सप्रेस करने के लिए इंफॉर्मेशन होती है, और हमारे पास दो क्रोमोसोम पर दो अलील पाए जा सकते हैं, है ना, पेयर ऑफ अलील हमारे पास होता है। अब ये पेयर ऑफ अलील सेम भी हो सकते हैं, कैपिटल टी कैपिटल टी, तो लड़ाई ही नहीं है, सिर्फ टॉल ही है आपका बच्चा। अगर स्मॉल टी स्मॉल टी तो भी लड़ाई नहीं है, लेकिन अगर ये डिफरेंट है कैपिटल टी और स्मॉल टी, इसका मतलब इंफॉर्मेशन में कोई चेंज आया है। एक तो कैपिटल टी था जो नॉर्मल था, दूसरे में कोई चेंज आया है। So just because of that change, या तो हो सकता है आपका कई बार बहुत ज्यादा चेंज ना आया हो, नॉर्मल ही एंजाइम बन जाए, या हो सकता है कि नॉन फंक्शनल एंजाइम बने, या हो सकता है इतना चेंज आ गया हो कि कोई एंजाइम बने ही ना। तो आप नहीं चाहोगे कि रिसेसिव वाला एक्सप्रेस करे। अगर आपके पास ऑप्शन है कैपिटल टी और स्मॉल टी में से, आप हमेशा चाहोगे कैपिटल टी अपने आप को एक्सप्रेस करे। अब आप ये सोच रहे होगे कि सर अगर रिसेसिव वाला इतनी गड़बड़ कॉज कर देता है तो, तो हमारी जान ही चली जाएगी।
करेक्ट भी है। अगर सिर्फ डोमिनेंट वाले को ही हम अच्छा मान रहे हैं और रिसेसिव वाले को हम खराब मान रहे हैं, तो स्मॉल टी स्मॉल टी वाले केस में, स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू वाले केस में, स्मॉल वाई स्मॉल वाई वाले केस में तो प्लांट की बैंड ही बच जानी चाहिए। बात तो सही है। लेकिन यहां पर मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि ये जो केस नंबर 2 है और केस नंबर 3 है, दिस इज एक्सट्रीमली रेयर और ये डिजीज का केस है। ज्यादातर कंडीशंस में आपका जो रिसेसिव अलील है वो भी नॉर्मल या लेस एफिशिएंट एंजाइम ही बनाता है, यानी वो आपके रिएक्शंस को तब भी करा देगा, वो आपके अंदर बीमारी नहीं होने देगा। अदरवाइज हमारे अंदर इतने कैरेक्टर्स हैं, आप अगले CHAPTER में पढ़ेंगे मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ INHERITANCE में, आपके पास 30,000 से भी ज्यादा जीन है, तो जिसके पास वो सारे के सारे रिसेसिव हो गए वो तो बेचारा पैदा होने से पहले ही मर जाएगा, इतनी गड़बड़ियां हो जाएंगी। तो ये वाला जो सेकंड और थर्ड केस है, दिस इज एक्सट्रीमली रेयर। यहां पर फर्स्ट केस ही होता है, पर हम क्यों चाहें 1% भी अपने लिए लॉस। समझ लीजिए कोई एंजाइम 100% काम करता है और कोई 99% काम कर रहा है, मैं क्यों कॉम्प्रोमाइज करूं 99% में? भाई मेरे को 100 जब मिल सकता है, जस्ट साइड में 100 रखा हुआ है, why would I compromise and why would I try to go for an option which is 99%? मैं तो चाहूंगा ना कि भाई मेरे को 100% ही मिले, इसीलिए मैं कैपिटल टी को चुन लेता हूं स्मॉल टी के सामने हमेशा, जिससे एक पैटर्न बन जाए कि अगर जरा सी भी गड़बड़ है तो हम लोग खुद अपना चुनाव कर सकें और बेहतर विकल्प, बेहतर ऑप्शन अपने लिए चुन सकें। करेक्ट, राइट? यह है कॉन्सेप्ट ऑफ डोमिनेंस। तो फर्स्ट केस जो है जिसमें नॉर्मल या लेस एफिशिएंट एंजाइम बन रहा है, ये आपका नॉर्मल केस ही माना जाता है और ज्यादातर कंडीशंस में यही होता है। लेकिन सेकंड और थर्ड केस जो है जिसमें नॉन फंक्शनल एंजाइम बन रहा है या कोई एंजाइम नहीं बन रहा है, ये दिक्कत कॉज करते हैं भैया। तो हम लोग चाहेंगे कि यहां पर हम लोग नॉर्मल या वाइल्ड अलील को ही एक्सप्रेस करने दें, डोमिनेंट वाला ही एक्सप्रेस करे, ये आपका मॉडिफाइड वाला एक्सप्रेस ना करे। Law Of Segregation में आपने देखा कि अलील्स अपने एक्सप्रेशन को मिक्स नहीं करते, they do not show any blending. ऐसा नहीं है कि कैपिटल टी और स्मॉल टी साथ साथ पाए जा रहे हैं तो हाइट इंटरमीडिएट हो जाएगी, नहीं, है ना। तो, तो लॉ ऑफ डोमिनेंस पानी में चला गया छपाक, ऐसा नहीं होता। यहां पर आपका कैपिटल टी स्मॉल टी अगर साथ प्रेजेंट है तो टॉल ही होगी, इंटरमीडिएट हाइट नहीं होगी, यानी कोई ब्लेंडिंग नहीं दिखा रहे, कैपिटल टी और स्मॉल टी मिक्स नहीं हो रहे हैं।
ठीक है। और ये मिक्स नहीं हो रहे हैं, एक दूसरे में मर्ज नहीं कर रहे हैं, इसीलिए गैमीट फॉर्मेशन में ये दोनों सेपरेट हो सकते हैं। गैमीट अगर बन रहे हैं तो कैपिटल टी अलग गैमीट बना सकता है, स्मॉल टी अलग गैमीट बना सकता है। तो ड्यूरिंग गैमीट फॉर्मेशन ये जो फैक्टर्स हैं या जो अलील है ये आपके सेग्रीगेट हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं, और एक गैमीट में सिर्फ एक ही अलील जाता है, एक ही फैक्टर जाता है। इन दोनों में से एक ही अलील, एक ही फैक्टर आपका जा रहा होता है, करेक्ट। इसीलिए इसे कहते हैं law of purity of gametes. यहां तक बात समझ में आई भैया? फटाफट बता दीजिए, यहां तक बात समझ में आ गई? Is everything clear? यहां तक सारी सारी चीजें क्लियर हैं? सर प्रूफ होने के बाद भी रिजेक्ट क्यों हुआ experiment? Sakshi very good question. क्योंकि बायोलॉजिस्ट मैथ से डरते थे बहुत, तो इनका रिसर्च पेपर पढ़े कौन? रिसर्च पेपर खोला, नंबर ही नंबर मिले। हमें आदत है लैंग्वेज पढ़ने की, यहां मिल रहे हैं भैया नंबर ही नंबर। तो अधिकतर बायोलॉजिस्ट ने इनके काम को यह बोल के नकार दिया कि नहीं यार मजा नहीं आ रहा है, कुछ डालो, है ना, इसमें कुछ तस्वीर वस्वीर बनाओ भाई, स्टिकर विटिकर लगाओ जिससे हमें पढ़ने में मजा आए। नाम से ही खोलते हुए चलेंगे गेम। अब एक भी चीज याद नहीं करनी है जीवन में। अब आप मान के चलो हो गया है खेल खत्म, अब एक भी चीज याद नहीं करनी है, सिर्फ टॉपिक के नाम से ही गेम खत्म कर देंगे। इनकम्प्लीट डोमिनेंस, इनकम्प्लीट डोमिनेंस मतलब बच्चा दोनों में से किसी भी पेरेंट जैसा नहीं दिख रहा, दैट इज इनकम्प्लीट डोमिनेंस, यानी किसी भी पेरेंट की कंप्लीट डोमिनेंस नहीं है। Progeny doesn't look like any of the parent. Progeny doesn't look like any of the parent, तो आप क्या कह सकते हैं? None of the parent is dominant. कोई भी पेरेंट डोमिनेंट नहीं है, बच्चा दोनों जैसा ही नहीं दिखाई दे रहा। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल क्या है? स्नैपड्रैगन, एंटीरेहिनियम मेजस, एक ही बात है ये, है ना। या आप कह सकते हैं मिराबिलिस जलापा, मिराबिलिस जलापा का प्लांट, जिसे फोर ओ क्लॉक प्लांट भी कहा जाता है, जिसे फोर ओ क्लॉक प्लांट भी कहा जाता है। क्या है भैया इनके अंदर? इनके अंदर फ्लावर आपका रेड होता है डोमिनेंट केस में और व्हाइट होता है रिसेसिव केस में। देखिए अगर कैपिटल आर कैपिटल आर है तो फ्लावर है रेड, और अगर ये स्मॉल आर स्मॉल आर है तो फ्लावर है व्हाइट। लेकिन मेरे बंधु मेरे भाई, जब यहाँ गैमीट बनेंगे, जब यहाँ गैमीट बनेंगे तो capital R capital R separate, small R small R separate. जब गैमीट बनेंगे तो यहाँ कौन सा गैमीट बनेगा? जब गैमीट बनेंगे तो यहाँ आर बनेगा सिर्फ, यहाँ गैमीट कौन सा बनेगा? स्मॉल आर बनेगा। These are gametes. ये है आपके पेरेंट्स और ये है आपके गैमीट्स, करेक्ट। अब ये गैमीट अगर फ्यूज हुए, ये गैमीट अगर फ्यूज हुए तो कैपिटल आर स्मॉल आर में होना क्या चाहिए था, खुद बताइए। कैपिटल आर स्मॉल आर में अगर आर डोमिनेंट होता तो रेड होना चाहिए था फ्लावर, यहां क्या हुआ? पिंक। अब ना ये रेड ना ये व्हाइट, तो क्या कोई भी पेरेंट डोमिनेट किया है? नहीं किया सर। साइंटिस्ट ने बोला चलो भैया इसको और क्रॉस करा के देख लेते हैं, इसकी और सेल्फिंग करा के देख लेते हैं, एफ टू जनरेशन बना के देख लेते हैं। सबने कहा बनाओ भाई, बनाओ भाई। तो यहां पर क्या बना? पुनेट स्क्वायर बना लेते हैं, एक पुनेट स्क्वायर बना लेते हैं। पुनेट स्क्वायर में एक साइड लिख दो एक पेरेंट के गैमीट और दूसरी साइड लिख लो दूसरे पेरेंट के गैमीट। यहां क्या गैमीट बनेंगे भाई? कैपिटल आर स्मॉल आर। यहां क्या बनेंगे? कैपिटल आर स्मॉल आर लिख दो। यहां बने आपका कैपिटल आर स्मॉल आर, यहां बने आपके capital R small R. Combination बनाओ, क्या बना आपका यहां? Capital R capital R red, small R small R white, small R small R white, और कैपिटल आर स्मॉल आर और आपका कैपिटल आर स्मॉल आर ये बना, यानी आपका पिंक। यहां से कैपिटल आर, यहां से स्मॉल आर, यहां से कैपिटल आर, यहां से स्मॉल आर, करेक्ट। तो रेशियो क्या हुआ? रेशियो क्या हुआ? फिनोटिपिक रेशियो क्या हुआ?
फिनोटिपिक रेशियो क्या हुआ? देखने से कितने अलग अलग प्रकार के फ्लावर्स आप बता सकते हो। फिनोटिपिक में क्या हुआ आपका? Red ratio pink ratio white, red ratio pink ratio white, एक रेड दो पिंक एक व्हाइट, करेक्ट है, एकदम करेक्ट है सर। और जीनोटिपिक क्या हुआ? जीनोटिपिक क्या हुआ? कैपिटल आर कैपिटल आर कितने हैं? एक, कैपिटल आर स्मॉल आर कितने हैं? दो, स्मॉल आर स्मॉल आर कितने हैं? एक, तो one ratio two ratio one. तो क्या आपका फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो एकदम सेम आ गया? आ गया। दिस इज द महिमा ऑफ इनकम्प्लीट डोमिनेंस, जहां पे फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो एकदम सेम आ जाता है, करेक्ट। यहां पे ये वाला जो पिंक वाला बच्चा है ये दोनों ही पेरेंट्स जैसा नहीं दिख रहा, ना ये रेड ना ये व्हाइट, इसीलिए इसको बोला इनकम्प्लीट डोमिनेंस। ये कंप्लीटली ना अपने डोमिनेंट पेरेंट जैसा है ना कंप्लीटली अपने रिसेसिव पेरेंट जैसा है, इसीलिए इसे इनकम्प्लीट डोमिनेंस में रखा गया, करेक्ट है, इसीलिए इसे इनकम्प्लीट डोमिनेंस में रखा गया। यह दोनों ही पेरेंट जैसा नहीं है। और अगला केस अगर आप देखोगे तो यहां बच्चा दोनों ही पेरेंट जैसा होता है, यहां बच्चा दोनों ही पेरेंट जैसा होता है। This is called as codominance, यानी को का मतलब क्या होता है? साथ साथ, कोऑपरेटिव डोमिनेंस। दोनों पेरेंट्स यहां पर क्या कर रहे हैं? कोऑपरेट कर रहे हैं, तो यह है कोऑपरेटिव डोमिनेंस, यानी यहां बच्चा दोनों पेरेंट जैसा है, दोनों ही डोमिनेटिंग है। फॉर एग्जाम्पल यहां है हमारा ब्लड ग्रुप, फॉर एग्जाम्पल यहां है हमारा ब्लड ग्रुप, ब्लड ग्रुप हमारा ब्लड ग्रुप कौन डिसाइड करता है? Blood group is decided by a gene I. एक जीन है जिसका नाम है आई, ये आपका ब्लड ग्रुप डिसाइड करता है। अब ये जीन आई जो है इसके भी अलग-अलग अलील्स होंगे। जैसे आपका हाइट एक कैरेक्टर है तो हाइट बड़ी भी हो सकती है छोटी भी, उसके भी डिफरेंट ट्रेट्स हैं। सिमिलरली ये जो जीन है इसके भी डिफरेंट टाइप होंगे ना। अब समझ लीजिए एक आरबीसी है तो इस आरबीसी की मेम्ब्रेन पे कुछ कार्बोहाइड्रेट बनते हैं, ये अलग-अलग टाइप के बनेंगे। समझ लीजिए एक जगह मैं डब्बा बना रहा हूं, ये अलग टाइप की शुगर है। यहां पर आपका मैं किसी और शेप को बना रहा हूं, ये अलग टाइप की शुगर है, और यहां पर मैं कोई शुगर नहीं बना रहा। तो ये तीन टाइप के एक्सप्रेशन हो सकते हैं। दिस इज ए एंटीजन, मैं कह रहा हूं यहां ए एंटीजन है तो ब्लड ग्रुप क्या हो गया, ए ब्लड ग्रुप हो गया, तो ये जीन कहलाता है आई ए। यहां है बी एंटीजन, बी एंटीजन अगर एक्सप्रेस हो रहा है आरबीसी की मेम्ब्रेन पे तो इसे आई बी बोल देंगे। और यहां नो शुगर, कोई आपका एंटीजन नहीं है तो इसको बोलेंगे छोटा आई। ये देता है हमको ओ ब्लड ग्रुप, तो ये है ए ब्लड ग्रुप, ये है ए ब्लड ग्रुप, ये है भैया बी ब्लड ग्रुप, और ये है आपका ओ ब्लड ग्रुप, ये है आपका O blood group, correct. So this is the very first allele I A, this is the second allele I B, this is the third allele small I. मुझे बताइए एक ऐसा ऑर्गेनिज्म, एक ऐसा इंडिविजुअल, मुझे बताइए एक ऐसा इंडिविजुअल जिस पे ए ब्लड ग्रुप वाला भी आपका अलील हो और बी ब्लड ग्रुप वाला भी आपका अलील हो, क्या ये दोनों के दोनों साथ एक्सप्रेस नहीं करेंगे? क्या ये दोनों साथ एक्सप्रेस नहीं करेंगे? अगर आई ए और आई बी कंडीशन है, एक क्रोमोसोम पे आई ए अवेलेबल है, एक क्रोमोसोम पे आई बी अवेलेबल है, क्या दोनों साथ एक्सप्रेस नहीं करेंगे? ब्लड ग्रुप क्या हो जाएगा यहां पर? क्या ए डोमिनेट करेगा या सिर्फ बी डोमिनेट करेगा या दोनों डोमिनेट करेंगे? दोनों डोमिनेट कर रहे हैं ना भैया, तो ब्लड ग्रुप ए बी भी तो हो सकता है हमारा। तो आप यहां पर क्या लिख सकते हैं एक सिंगल लाइन में कि आई ए जो है ये इक्वल ही होता है आई बी के। अगर ये दोनों साथ साथ प्रेजेंट हैं तो ए बी ब्लड ग्रुप होगा, और ये दोनों डोमिनेंट हैं स्मॉल आई से, ये दोनों डोमिनेंट हैं स्मॉल आई से। यानी अगर आई ए और आई ए साथ प्रेजेंट है, आई ए और आई ए अगर साथ साथ प्रेजेंट है, तो आपका ब्लड ग्रुप ए। आईबी और आईबी अगर साथ साथ प्रेजेंट है तो blood group B, I A और आईबी अगर साथ साथ प्रेजेंट है तो ब्लड ग्रुप ए बी, और छोटा आई और छोटा आई अगर साथ साथ प्रेजेंट है तो ब्लड ग्रुप ओ। करेक्ट? तो यहां पर अगर आप देखें, यहां पे अगर आप देखें तो आई ए और छोटा आई अगर साथ प्रेजेंट है तो I A dominant blood group A, I B और छोटा आई अगर साथ में प्रेजेंट है तो I B dominant blood group B, I A और आई ए अगर साथ प्रेजेंट है तो, तो चॉइस है ही नहीं blood group A, I B और आई बी अगर साथ साथ प्रेजेंट है तो भी कोई चॉइस नहीं है ब्लड ग्रुप बी, आई ए और आई बी अगर साथ साथ प्रेजेंट है तो मेरे भाई दोनों के दोनों साथ में डोमिनेट करेंगे, ब्लड ग्रुप हो जाएगा ए बी, और छोटा आई और छोटा आई अगर साथ प्रेजेंट है तब जाके ब्लड ग्रुप ओ आएगा। हम इस कंडीशन की बात कर रहे हैं जब आई ए और आई बी साथ पाए जाते हैं तो दोनों ही डोमिनेट करते हैं, इस कंडीशन को हम कोडोमिनेंस कहते हैं। इस कंडीशन को हम कोडोमिनेंस कहते हैं। करेक्ट? अब मुझे एक चीज बहुत आराम से बताना, बहुत प्यार से बताना, सोच के बताना, टाइम ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। Out of these three alleles, out of these three alleles, I A, I B and छोटा आई, आपके किसी भी Cell में कितने अलील्स पाए जा सकते हैं? आराम से बताइए, कोई दिक्कत नहीं है, टेक योर टाइम। आपके हर Cell में इनमें से कितने अलील पाए जा सकते हैं मैक्स टू मैक्स? कुछ लोग लिख रहे हैं तीन और कुछ लोग लिख रहे हैं दो, ज्यादातर लोग लिख रहे हैं दो। एक और बार चैट सेक्शन में जवाब दे दीजिए, आप लोग डिप्लॉइड हैं या ट्रिप्लॉइड हैं? आपके अंदर टू पेयर यानी टू सेट ऑफ क्रोमोसोम है या थ्री सेट ऑफ क्रोमोसोम है? डिप्लॉइड है हम लोग। अगर हम लोग डिप्लॉइड हैं, आपके कहे के अनुसार ही अगर हम लोग डिप्लॉइड हैं, जो कि हम हैं, हमारे पास हर क्रोमोसोम की दो कॉपीज हैं। अगर हमारे पास हर क्रोमोसोम की दो कॉपीज हैं तो हर क्रोमोसोम पे एक एक अलील पाया जाएगा। क्या इनमें से सिर्फ दो ही अलील हो सकते हैं हमारे अंदर? अगर मेरा ब्लड ग्रुप ए बी है तो मेरे अंदर आई ए और आई बी पाया जाएगा। अगर मेरा ब्लड ग्रुप ए है तो या तो आई ए आई ए पाया जाएगा या आई ए और छोटा आई पाया जाएगा। अगर मेरा ब्लड ग्रुप बी है तो या तो आई बी आई बी या आई बी और छोटा आई पाया जाएगा। अगर मेरा ब्लड ग्रुप ओ है तो छोटा आई और छोटा आई पाया जाएगा। क्या ये तीनों मेरे अंदर पाए जा सकते हैं एक साथ? नहीं पाए जा सकते।
लेकिन अगर मैं मेरे साथ एक दोस्त ले आऊं और मैं कहूं कि हम दोनों में मिलके तीन अलील हो सकते हैं, तीनों के तीनों, तो क्या ठीक होगी बात? बिल्कुल होगी। <coughs> समझ लीजिए मेरा ब्लड ग्रुप है ए बी, तो मेरे अंदर आई ए और आई बी हो गया, और वो मैं ले आया मेरा दोस्त ओ ब्लड ग्रुप का, उसके अंदर छोटा आई हो गया। क्या हम दोनों में मिलके तीनों अलील्स हो गए? यस। यानी कि अगर आप पॉपुलेशन लेवल पे देखो, वैसे तो दो दोस्तों में भी हम लोग ये काम कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पूरी ह्यूमन पॉपुलेशन को देखोगे तो हमारे पास इस आई जीन के तीन अलील, तीन डिफरेंट फॉर्म्स पाए जाते हैं। यूजुअली हमने क्या कहा था, हम जब जेनेटिक्स पढ़ना शुरू कर रहे थे हमने कहा था कि एक अलील के दो डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं जनरल केसेस में, जिन्हें हम आपका अलील कहते हैं। एक जीन के दो डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं। यहां एक जीन के तीन अलील देखने को मिल रहे हैं। क्या यह मल्टीपल अलीलिज्म का एग्जाम्पल है? दो से ज्यादा अलील अगर किसी जीन के मिल रहे हैं, नॉर्मल से ज्यादा मिल रहे हैं, तो क्या उसमें कुछ स्पेशल है? बिल्कुल है। तो क्या यह मल्टीपल अलीलिज्म का एक एग्जाम्पल हो जाएगा कोडोमिनेंस के साथ साथ? बिल्कुल हो जाएगा। इंडिविजुअल में सिर्फ दो ही अलील हो सकते हैं, कोई भी आप you know combination बना लो, इंडिविजुअल में कोई भी ब्लड ग्रुप हो दो अलील की कॉम्बिनेशन से ही बनेगा, लेकिन पॉपुलेशन में तो तीनों हो गए ना, किसी में आई ए है, किसी में छोटा आई है, किसी में आई बी है, इसमें तो तीनों हो गए। तो क्या ये मल्टीपल अलीलिज्म का भी एक एग्जाम्पल है? यस। तो आप अगर देखें in human blood group, in human blood group gene I has more than two alleles. दो अलील्स होना तो बहुत कॉमन बात है दो अलग-अलग क्रोमोसोम्स पर, पर यहां मोर देन टू अलील्स हैं। कौन-कौन से? एक है आई ए, एक है आई बी और एक है आपका छोटा आई। तो मोर देन दो अलील्स हैं यहां पर। तो क्या यह मल्टीपल अलीलिज्म का एक एग्जाम्पल है? यस। नोट बनाकर यहां एक बात लिख लीजिए, out of these three alleles, out of these three alleles, only two can be found in an individual.
and all three alleles can be seen at population level, can be seen at population level, can be seen at population level. तीनों देख रहे हैं तो पॉपुलेशन लेवल पे मिलेंगे, अपनी बॉडी में अपने को तीन में से दो ही देखने को मिलेंगे, जो कि हम लोगों को मिल जाते हैं। आपका ब्लड ग्रुप कोई भी हो, किन्हीं भी दो अलील्स की कॉम्बिनेशन से सारे ब्लड ग्रुप बन जाएँगे, चाहे ए हो, चाहे बी हो, चाहे ए बी हो, चाहे ओ हो, दो की कॉम्बिनेशन से ही बन जाएँगे। तीनों आपके अंदर नहीं हो सकते क्योंकि हमारे पास एक क्रोमोसोम के दो ही कॉपीज हो सकती हैं। Now there is a very interesting concept called pleiotropy. Pleiotropy मतलब, प्लियोट्रॉपी मतलब एक तीर से कई निशाने, इसको हम कहते हैं प्लियोट्रॉपी। ठीक है, आराम से सुनिए। प्लियोट्रॉपी को हम लोग क्या कह रहे हैं? एक तीर से कई निशाने, यानी कई सारे कैरेक्टर्स कंट्रोल हो जाएँगे सिंगल जीन से, इसको हम प्लियोट्रॉपी कहते हैं। सरल भाषा में लिख लीजिए, when a single gene controls many characters, जब एक सिंगल जीन कई कैरेक्टर्स को कंट्रोल कर रहा हो तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग प्लियोट्रॉपी कहते हैं। समझ लीजिए, एक यहां पर आपकी मेटाबॉलिक पाथवे चल रही है, आपने ए से बी बनाया, बी से आपने सी बनाया, सी से आपने डी बनाया, डी आगे चल के भैया ई में कन्वर्ट हुआ और किसी दूसरी पाथवे के थ्रू एफ में कन्वर्ट हुआ। अब मेरे दोस्त आप ये जानिए कि आपने यहां म्यूटेशन कर दी, माइनस का साइन लगा दिया मैंने, ये जो एंजाइम था जो सी को डी में कन्वर्ट कर रहा था ये अब आपका हैम्पर हो चुका है, तो क्या डी बन रहा होगा? नहीं बन रहा होगा सर। अगर डी को आपने बनने से रोक दिया तो क्या ई और एफ दोनों की ही बैंड बज गई? यानी रोका आपने सिर्फ एक चीज को, लेकिन आगे कबाड़ा कई चीजों का हो गया। तो ऐसी मेटाबॉलिक पाथवेज जो इंटरकनेक्टेड होती हैं उनमें अगर आप किसी एक रिएक्शन को रोक दोगे तो आगे वाले सारे रिएक्शन रुक जाएँगे।
भाई अगर आपका एक मेटाबॉलिक पाथवे एक सीक्वेंस में चल रहा है, आपने अगर उसको रोक दिया तो आगे वाले तो सारे प्रोडक्ट्स हैम्पर हो गए ना। डी के बाद जो बनना होगा ई एफ जी एच सब आपका यहां पर नहीं बन पाएगा। तो इससे आपका कोई एक्सप्रेशन आ रहा था, एक्सप्रेशन वन, ये भी खराब हो गया। इससे आपका कोई एक्सप्रेशन आ रहा था, एक्सप्रेशन टू, बेचारा ये भी खराब हो गया। तो एक आपकी गलती ने कई एक्सप्रेशंस को रोक दिया, है ना। तो एक जीन यहां पर कई कैरेक्टर्स को कंट्रोल कर सकता है, आबाद भी कर सकता है, बर्बाद भी कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल यहां पर starch synthesis, starch synthesis in pea seed, starch synthesis in pea seed, मटर का जो सीड है इसमें स्टार्च सिंथेसिस, ये आपका मटर का सीड है, इसमें स्टार्च सिंथेसिस हमको करानी है। तो देखिए क्या हुआ, यहां पर जब आपका capital B capital B case होगा, है ना, capital B is a dominant allele, जब capital B capital B case होगा तो आपका सीड जो है वो आपका राउंड होगा, क्योंकि इसमें ज्यादा स्टार्च बन रहा होगा तो राउंड सीड होगा, और ज्यादा स्टार्च अगर बन रहा होगा तो लार्ज सीड भी तो होगा। अगर मटर में ज्यादा स्टार्च बन रहा है तो बड़ा और गोल सीड होगा ना, उसके अंदर अगर स्टार्च भरा हुआ है तो सीड फूल जाएगा, करेक्ट। तो यहां पर आपके कैरेक्टर क्या क्या हुए, राउंड सीड, राउंड क्या है भैया, शेप है, गोल मटोल क्या है, एक शेप है ना। और लार्ज सीड क्या है, लार्ज या स्मॉल क्या होता है, साइज होता है। तो यहां स्टार्च सिंथेसिस आपका शेप और साइज दोनों चीजों को क्या करता है, केटर करता है। स्मॉल बी स्मॉल बी देखिए, स्मॉल बी स्मॉल बी की दोनों चीजों में ही बैंड बच जाएगी, रिसेसिव है, राउंड नहीं होगा आपका, रिंकल्ड होगा, ज्यादा स्टार्च नहीं बन रहा है तो रिंकल्ड सीड होगा, और रिंकल्ड सीड के साथ साथ और क्या हो जाएगा, स्मॉल सीड हो जाएगा ना मेरे भाई, स्मॉल सीड हो जाएगा, छोटा सीड हो जाएगा। तो आपका साइज भी छोटा, आपकी शेप भी रिंकल्ड, दोनों चीजें यहां भी हैम्पर हुई। थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग, सबसे interesting, capital B small B, capital B small B. यहां क्या हुआ आपका, आराम से सुनिएगा, यहां क्या हुआ, कैपिटल बी स्मॉल बी होने पे राउंड सीड बना, राउंड सीड बना, लेकिन राउंड सीड बना लेकिन साइज बहुत ज्यादा नहीं बना, इंटरमीडिएट साइज बना।
इंटरमीडिएट साइज बना। तो यहां पर भी आपका दोनों कैरेक्टर्स शेप और साइज रेगुलेट हो रहे हैं, but the most important thing that you should counter over here, आपको जो चीज समझनी है बहुत प्यारे तरीके से वो ये है कि ये इंटरमीडिएट साइज का जो सीड है ये ना बड़ा है ना छोटा है, दोनों पेरेंट जैसा नहीं है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस नाम से अगर सवाल आएगा तो कर दोगे? इनकम्प्लीट डोमिनेंस नाम से अगर सवाल आएगा तो क्या कर दोगे? कर देंगे सर। भैया ये अपने दोनों ही पेरेंट जैसा नहीं है, ये अपने दोनों ही पेरेंट जैसा नहीं है। जैसे कि हम स्नैपड्रैगन में देख रहे थे, एंटीरहीनियम मेजस में देख रहे थे कि भैया आपका डोमिनेंट केस है रेड फ्लावर, रिसेसिव केस है व्हाइट फ्लावर, पर इंटरमीडिएट भी बच्चे बन रहे थे पिंक, ना वो रेड थे ना वो व्हाइट थे, तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस का वहां पर केस आ रहा था। यहां पर भी इंटरमीडिएट साइज है, ना ये डोमिनेंट की तरह बड़ा ना ये रिसेसिव की तरह छोटा, बीच का है, दोनों जैसा ही नहीं है, तो इट इज इनकम्प्लीट डोमिनेंट। यहां इनकम्प्लीट डोमिनेंस का भी ये एग्जांपल है। प्लियोट्रॉपी का दूसरा बहुत प्यारा एग्जांपल है फिनाइल कीटोन यूरिया, जो हम आगे भी पढ़ेंगे इसी CHAPTER में, पर हम यहीं डिटेल में देख लेते हैं इसको, आगे हमको फिर बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना पड़ेगा। फिनाइल कीटोन्यूरिया, फिनाइल कीटोन्यूरिया मेरे दोस्त एक अमीनो एसिड होता है फिनाइल एलेनिन, ठीक है, फिनाइल एलेनिन अमीनो एसिड क्या होते हैं? ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, तो कार्बन और हाइड्रोजन का बनता है कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड। क्या कार्बन और हाइड्रोजन के बिना कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड सोच सकते हो? सबसे सिंपलेस्ट ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल क्या है बताओ, फटाफट बताओ, दुनिया का सबसे सिंपलेस्ट ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल क्या है जिससे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की शुरुआत करते हो, वो क्या है? वाह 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 वाह, लिखते हैं कार्बन, बहुत शानदार। सबसे सिंपलेस्ट क्या है? एक कार्बन की बनी हुई चीज क्या है? मीथेन से शुरुआत करते हो ना, मिथ इथ प्रॉप ब्यूट, यही तो सीखते हो। तो कार्बन के साथ हाइड्रोजन जोड़ा तभी तो मीथेन बना। क्या कार्बन और हाइड्रोजन के बिना ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एज्यूम भी कर सकते हो आप, सोच भी सकते हो? नहीं, because organic chemistry is the study of carbon and hydrogen compounds, that two together, दोनों का साथ होना जरूरी है। जहां जहां कार्बन वहां वहां हाइड्रोजन फॉर वैलेंसी सेटिस्फेक्शन। तो आप यहां पर कार्बन एंड हाइड्रोजन तो लगाएंगे ही लगाएंगे, ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो अमीनो एसिड नाम है, अमीनो एसिड तो अमीनो ग्रुप लगा दिया, एसिड एसिड ग्रुप लगा दिया, यहां पर हमने क्या लगाया, मिथाइल ग्रुप लगा दिया।
फिनाइल एलेनिन बनाना है हमको। एलेनिन क्या होता है? आप अगर यहां पर इस ग्रुप पे हाइड्रोजन लगाते हैं तो ये दुनिया का सबसे सिंपलेस्ट अमीनो एसिड है कॉल्ड ग्लाइसिन। ग्लाइसिन के बाद अगर आप यहां पर एक कार्बन की कोई चीज लगाते हैं तो ये बन जाता है एलेनिन। और एलेनिन की आप एक हाइड्रोजन को हटा करके उस हाइड्रोजन की जगह फिनाइल ग्रुप लगाते हैं तो ये क्या बन जाता है? फिनाइल एलेनिन। बताओ याद करना पड़ा क्या? ये याद करना पड़ा फिनाइल एलेनिन? और आपको ऐसे धक्के से बोल दूं भाई फिनाइल एलेनिन बनाओ तो आधे बच्चे बेहोश हो जाएंगे। अरे नहीं सर, ये तो कभी पढ़ा ही नहीं। खुद से बना सकते हैं भाई, घर पे बना सकते हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। अगर मुझे एलेनिन पता है तो मुझे फिनाइल एलेनिन भी पता है, करेक्ट है ना? तुम्हारे सामने ही तो बनाया है, रॉकेट साइंस थोड़ी है मेरे दोस्त। यहां पर देखिए, अब इस फिनाइल एलेनिन के ऊपर मुझे ऐड करना होता है OH ग्रुप। अगर मुझे इसके ऊपर OH ग्रुप ऐड करना है तो मैं कौन सा एंजाइम यूज करूंगा? फिनाइल एलेनिन के ऊपर OH ग्रुप लगाने वाला एंजाइम क्या कहलाएगा? फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज कहलाएगा। फिनाइल एलेनिन को हाइड्रोक्सिलेज करने वाला, हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऐड करने वाला फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज कहलाएगा, कहलाएगा। और अगर वो एंजाइम ठीक से काम कर देगा तो हमारा ये जो अमीनो एसिड है, हमारा ये जो अमीनो एसिड है, इसमें क्या हो जाएगा? OH ग्रुप ऐड हो जाएगा। यहां आपका CH2, यहां आपका वही सेम फिनाइल ग्रुप, एंड यहां पर आपका नीचे आ जाएगा OH। करेक्ट है जी? ये OH मैंने ऐड किया। यहां ये है फिनाइल एलेनिन। इस फिनाइल एलेनिन पर जब मैं OH ग्रुप ऐड कर देता हूं तो it becomes another amino acid called as tyrosine. Phenyl alanine tyrosine में कन्वर्ट होता है इस एंजाइम की वजह से, फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम की वजह से। अब समझ लीजिए मैं इस एंजाइम पर बिजली गिरा देता हूं, ये एंजाइम मैंने कर दिया है इनएक्टिवेट। क्या फिनाइल एलेनिन टायरोसिन में कन्वर्ट हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। अगर फिनाइल एलेनिन टायरोसिन में कन्वर्ट नहीं हो पा रहा तो ये पहले तो टायरोसिन में कन्वर्ट हो जा रहा था, अब ये इकट्ठा होता जा रहा है, इसका अमाउंट बढ़ता जा रहा है। तो ये फिनाइल एलेनिन खुद की शक्ल जैसे ही और प्रोडक्ट बना लेगा जिन्हें कहा जाएगा फिनाइल एलेनिन के डेरिवेटिव्स। तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? It converts into phenyl pyruvate, it converts into phenyl pyruvate and its derivatives. ये फिनाइल पायरुवेट और इसके डेरिवेटिव्स जो हैं ये जमा होने लगेंगे हमारी बॉडी में, स्पेसिफिकली कहां पर? They accumulate in our brain. और ब्रेन में चले जाएंगे तो क्या हो जाएगा? तुम्हें दीवाना बना देंगे, खुद का दीवाना नहीं, सच में दीवाना, मेंटली रिटार्ड कर देंगे, मेंटल रिटार्डेशन हो जाएगी। बहुत ज्यादा जमा हो जाएंगे आपकी बॉडी में। दिमाग में जमा हुए तो मेंटल रिटार्डेशन, बॉडी के किसी और ऑर्गन में जमा हुए तो हम इनको सुसु के थ्रू बाहर निकाल देंगे, क्योंकि किडनी इनको रीअब्जॉर्ब नहीं कर पाती, इसीलिए they are eliminated through our urine, है ना, they can be eliminated through urine due to their poor reabsorption. Body में रीअब्जॉर्ब तो होते नहीं है, इसीलिए निकाल दिए जाते हैं। और यह बीमारी बच्चों में जन्म से ही होती है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं हम लोग? Inborn error of metabolism. Inborn error of metabolism मतलब कुछ बच्चों के मेटाबॉलिज्म में यह पंगा पैदाइशी होता है कि वो इस एंजाइम को नहीं बना पाते, जिस वजह से उनमें मेंटल रिटार्डेशन हो जाती है। प्लस और क्या होता है सर, हम तो प्लियोट्रॉपी की बात कर रहे हैं तो सिर्फ मेंटल रिटार्डेशन थोड़ी होगी, कुछ और भी तो होगा। बिल्कुल होता है, loss of skin and hair pigmentation. Skin and hair अपना कलर लूज करना स्टार्ट कर देंगे और, और भी बॉडी के कई ऑर्गन डैमेज होना स्टार्ट हो जाएंगे। यानी यहां भी आपका सिर्फ एक जीन में ऑल्टरेशन आई और आगे कई चीजें आपकी हैम्पर होती चली गई, खराब होती चली गई। क्योंकि ये क्या है, फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम है। एंजाइम है यानी क्या है, एंजाइम क्या होते हैं बाय नेचर? प्रोटीन होते हैं। जी सर, प्रोटीन कैसे बनते हैं? डीएनए से बना आरएनए, आरएनए से बना प्रोटीन। यानी एक जीन जो है, एक डीएनए का टुकड़ा जो है, वही प्रोटीन बनाता है। Correct sir?
तो मेरे भाई फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज नाम के इस प्रोटीन को बनाने वाले जीन को जब मैं म्यूटेट कर दूँगा तो ये प्रोटीन भी सही नहीं बन पाएगा और मुझे ये बीमारी हो जाएगी। यानी सारा खेल जीन का है। अगर आप डीएनए को अल्टर कर दोगे तो आरएनए भी चेंज हो जाएगा, प्रोटीन भी चेंज हो जाएगा और बैंड बजती हुई चली जाएगी। करेक्ट है? एकदम करेक्ट है, राइट? यहां पर this is phenylketonuria, this is also classic example of pleiotropy, correct? अब आ जाते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस पे। यहां तक क्लैरिटी है? एक बार तारा रारा in the chat section please. यहां तक क्लैरिटी है? यहां तक सबको सारी बातें समझ में आ रही हैं? फटाफट बता दीजिए मेरे दोस्तों, यहां तक सब कुछ ठीक क्लियर है? बहुत बढ़िया, शानदार। अब अगर आप देखें तो it's time to understand dihybrid cross. Dihybrid cross का क्या मतलब है? यहां अब सारे के सारे कैरेक्टर्स आपने सेम रखे, सारे कैरेक्टर्स सेम रखे, दो पेरेंट्स के अंदर सिर्फ दो कैरेक्टर आपने चेंज कर दिए। Monohybrid Cross में क्या किया, सिर्फ हाइट वाला कैरेक्टर चेंज था, बाकी सारे के सारे छह कैरेक्टर सेम थे। अब यहां आप पांच कैरेक्टर को सेम रख लो, सिर्फ दो कैरेक्टर चेंज कर दो अपने मनपसंद के, जिनका Inheritance पैटर्न आप नोट कर सको। So five characters of parents are kept same and inheritance of two characters is seen. Inheritance of two characters is seen. For example, यहां पर हमने ले लिए हैं round and yellow seed. Round भी आपका डोमिनेंट कैरेक्टर है और येलो भी डोमिनेंट कैरेक्टर है, और इसके बगल में हमने ले लिए हैं रिंकल्ड, राउंड की जगह रिंकल्ड का प्योर लाइन और येलो की जगह ग्रीन रिसेसिव प्योर लाइन।
तो राउंड येलो सीड्स और wrinkled green seeds. Round yellow तो प्योर आपका डोमिनेंट राउंड, प्योर आपका येलो। यहां आपका राउंड की जगह रिंकल्ड येलो की जगह ग्रीन, कुछ इस हिसाब के आपके पेरेंट दिखाई देंगे। करेक्ट है जी, एकदम करेक्ट है। अब अगर आप देखें तो यहां गैमीट कैसे बनेंगे, गैमीट कैसे बनेंगे? ये आपके पेरेंट्स हैं, हाँ सर ये पेरेंट है। अब इनके गैमीट कैसे कैसे बनेंगे, how can you make the gametes? यहां से सिर्फ आर आएगा, कोई और आर है नहीं, यहां से सिर्फ वाई आएगा, तो आपके गैमीट कैसे बनेंगे? Capital R capital Y. यहां से सिर्फ छोटा आर आएगा, कैपिटल आर है नहीं, यहां से सिर्फ छोटा वाई आएगा, कैपिटल वाई है नहीं, यहां पे क्या बनेगा? Small Y capital small Y small R. Correct? देखो एक बार गैमीट कैसे बनते हैं, आपको ट्रिक बताता हूं। दुनिया में कोई भी गैमीट बना पाओगे? मुझे कोई बोले कि सर गैमीट बनाने हैं, तीन कैरेक्टर्स मैंने लिए हैं, capital R capital R, capital Y small Y, capital T small T, इसके गैमीट बना दीजिए। What is the trick? जितनी पॉसिबल कॉम्बिनेशंस हैं फर्स्ट कैरेक्टर की पहले वो लिखिए, फिर जितनी पॉसिबल कैरेक्टर्स, जितनी पॉसिबल आपकी कॉम्बिनेशंस बन सकती हैं अगले कैरेक्टर की उससे मर्ज करिए, और फिर तीसरे कैरेक्टर से मर्ज करते जाइए। समझिए एक बार आराम से, है ना, हो सकता है सुनने में कॉम्प्लिकेटेड लग रहा हो। यहां मेरे पास सिर्फ कैपिटल आर कैपिटल आर है, तो मेरे पास सिर्फ कैपिटल आर है, कोई स्मॉल are नहीं है। एक ही बार मैंने कैपिटल आर लिखा। ये कैपिटल आर, यहां कैपिटल वाई स्मॉल वाई है, दोनों के साथ आपका मर्ज हो सकता है, तो दो कॉम्बिनेशन बनेंगे कैपिटल वाई स्मॉल वाई। यहां ये कैपिटल टी स्मॉल टी के साथ मर्ज हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, तो यहां मैं फोर्क बनाता जाऊंगा, capital T small T, capital T small T. मेरे गैमेट्स क्या क्या बन गए? Capital R capital Y capital T, capital R capital Y small T, capital R small Y capital T, capital R small Y small T. बन गए जी, बन गए। अब मैं एक और एग्जांपल लेकर देख लेता हूं। मेरे पास है capital R small R capital Y capital Y और कैपिटल टी कैपिटल टी। अब बताइए क्या हुआ। देखिए कैपिटल आर और स्मॉल are दो कंडीशन है, तो कैपिटल आर अलग रखूंगा, स्मॉल are अलग रखूंगा। यहां शुरुआत ही दो से हुई।
अब कैपिटल वाई कैपिटल वाई तो दोनों जगह रखने पड़ेंगे, दोनों कॉम्बिनेशन में, इसका भी एक कैपिटल वाई से, इसका भी एक कैपिटल वाई से। और यहाँ capital T small, capital T capital T, तो इसका भी कैपिटल टी से, इसका भी कैपिटल टी से। उत्तर क्या आ गया भैया? उत्तर क्या आ गया? Capital R capital Y capital T small R capital Y capital T. बन गया, बन गया सर। और देखो भाई, और देखो, खूब टाइम है। Capital R small R capital Y small Y small T small T, सारी रैंडम कॉम्बिनेशंस हैं। और ट्राई हाइब्रिड क्रॉस के लिए बता रहा हूं, डाई हाइब्रिड तो हलवा हो जाएगा इसके बाद। भाई यहां पर देखिए, मैं कैपिटल आर और स्मॉल आर ले लूंगा स्टार्टिंग में ही, कैपिटल आर ले लिया मैंने, स्मॉल आर ले लिया, करेक्ट। अब मैं यहां कैपिटल वाई स्मॉल वाई दोनों है, capital Y small Y capital Y small Y, जिसके जितनी कॉम्बिनेशंस बनती हैं सारी बना दूंगा। यहां है स्मॉल टी स्मॉल टी, तो इसका भी स्मॉल टी से, इसका भी स्मॉल टी से, इसका भी स्मॉल टी से, इसका भी स्मॉल टी से। उत्तर क्या आ गया मेरे पास? Capital R capital Y small T capital R small Y small T small R capital Y small T small R small Y small T. Correct है, एकदम करेक्ट है। अब एक न्यूमेरिकल देता हूं आपको। <laughs> आप बोलोगे सर पढ़ाया कुछ और पूछा कुछ और, लेकिन सब स्क्रीन के ऊपर है। Capital R small R capital Y small Y capital T small T. मेरा सवाल है how many gametes will be formed, how many gametes? उत्तर है आपका एक, दो, चार, आठ। ठीक है, चलो भाई, पोल कहां से लगता है भाई? हाँ चलो भाई 45 सेकंड ले लो, सॉल्व करो आराम से। और मैं कह रहा हूं इसका जवाब स्क्रीन के ऊपर है। फिर आप बोलोगे सर जेनेटिक्स के न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं होते। इट्स ऑल अबाउट ऑब्जर्वेशन। मैंने आपको ऊपर तीन सवाल कराए हैं, उनसे आपको कुछ ऑब्जर्वेशन निकालनी थी और आप बिना सॉल्व करे भी इसका उत्तर दे सकते हो। कैसे, वो मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। It's all about observing the patterns. Genetics पूरी की पूरी ऑब्जर्वेशन बेस्ड है।
आप देखिए क्या होगा यहां पर, 8 हो जाएगा और मुझे कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है, मैंने आपके सामने खड़े होकर यह क्वेश्चन फ्रेम किया है, आपके सामने ही यहां पर हम सॉल्व कर रहे होंगे। करेक्ट? उत्तर हो जाएगा 8। आई एम एक्सपेक्टिंग 70-80% लोगों ने सही बताया हो, 92% वाह यार, तुम तो सारे पढ़ने वाले धुरंधर लोग हो भाई, है ना। क्या हुआ यहां पर आप देखिए, यहां एक पैटर्न नोटिस करने की कोशिश करिए। आपके हेट्रोजाइगोट्स कितने हैं, हेट्रोजाइगस कंडीशन कितनी है यहां पर, 2, तो 2 की पावर 2 इज इक्वल टू 4 गैमेट बने यहां पर, बने। यहां हेट्रोजाइगस कितने हैं, सिर्फ 1, तो 2 की पावर 1 इज इक्वल टू सिर्फ 2 गैमेट्स बने यहां पर, सिर्फ 2 बने। यहां पे हेट्रोजाइगस कंडीशन कितनी है, 1 और 2, ये तो होमोजाइगस रिसेसिव है, तो 2 की पावर 2 इज इक्वल टू 4 गैमेट बनने चाहिए थे, 4 गैमेट बने। यहां कितने हैं हेट्रोजाइगस आपके, 1 2 3, तो यहां पर आपकी 2 की पावर 3 यानी आपके 8 गैमेट्स बनेंगे, तो 8 गैमेट बनेंगे, इतना मुझे सर्टेनिटी के साथ पता है, तो मुझे ज्यादा दिमाग लगाने की इस सवाल में जरूरत है नहीं। करेक्ट? यह आपका कुछ नॉर्मल तिगड़म है जो हमने यहां पर देखा। गैमेट बनाना सीख गए, कितने भी दे दूं भाई, टेट्रा आपको यहां पर मैं हाइब्रिड क्रॉस के दे दूं तो भी आप बना दोगे। फोर्क है, एक के बाद एक लगाते जाओ भाई, ट्रेट्स सारे के सारे कॉम्बिनेशंस बन जाएंगे, है ना, कितने भी बना लो। यहां देखो हम डाई हाइब्रिड क्रॉस मैक्सिमम है, सारे एग्जाम्पल ट्राई हाइब्रिड के दिए हैं और बहुत प्यार से गैमेट बने हैं। अब डाई हाइब्रिड में देखो यहां पर आर वाई आर वाई आपका गैमेट बना, इसको हम लोगों ने क्रॉस करा दिया, इसको हम लोगों ने क्रॉस करा दिया, है ना। बच्चा कैसा बना भाई, capital R small R, capital Y small Y. कैसा बनेगा भैया, कैपिटल आर डोमिनेंट है, राउंड बनेंगे, कैपिटल वाई येलो बनेंगे, राउंड और येलो सेम आपका जैसे Monohybrid Cross में एफ वन जनरेशन में सारे बच्चे टॉल थे डोमिनेंट पेरेंट जैसे, वैसे यहां पर राउंड येलो एक ही पेरेंट जैसे हैं ये। इनको हम क्रॉस करा देंगे, सेल्फिंग करा देंगे इनकी, capital R small R capital Y small Y. यहां बताइए गैमीट क्या क्या बनेंगे, क्या क्या बन सकते हैं गैमीट यहां पर। Fork Method लगाइए, गैमीट क्या क्या बनेंगे, कैपिटल आर स्मॉल आर, इसका हम क्या करेंगे कैपिटल वाई के साथ, स्मॉल वाई के साथ, कैपिटल वाई के साथ, स्मॉल वाई के साथ, यही बनेंगे गैमीट। क्या क्या बनेंगे, capital R capital Y capital R small Y small R capital Y small R small Y. क्या यही गैमीट बनेंगे? बिल्कुल बनेंगे। क्या यहां भी यही गैमीट बनेंगे? बिल्कुल बनेंगे। बना लो भाई पुनेट स्क्वायर, बना लो भाई एक पुनेट स्क्वायर और लिख लो सारी की सारी कॉम्बिनेशंस। बना लो भैया पुनेट स्क्वायर और लिख लो सारी की सारी कॉम्बिनेशंस।
यहां देखिए सारे के सारे गैमेट लिख दो भाई, सारे के सारे गैमेट लिख दो। यहां गैमेट क्या हो गए? Capital R capital Y capital R small Y small R capital Y small R small Y. Same यहां पर capital R capital Y capital R small Y small R capital Y small R small Y. कर दो भैया क्रॉस। यहां पर पहले आर आर लिख लो, capital R capital R capital R capital R capital R small R capital R small R capital R capital R capital R capital R capital R small R capital R small R capital R small R capital R small R small R small R small R small R capital R small R capital R small R small R small R small R small R. और लिख लो capital Y capital Y capital Y small Y capital Y capital Y capital Y small Y capital Y small Y small Y small Y capital Y small Y small Y small Y capital Y capital Y capital Y small Y capital Y capital Y capital Y small Y capital Y small Y small Y small Y capital Y small Y small Y small Y. हो गया, हो गया। घर वाले सोचे भाई बच्चा पागल हो गया। <laughs> आर आर वाई वाई, बच्चे सोचे भाई गया काम से मास्टर तो। <laughs> भाई ये अलग ही भाई, इसको बना बनाया लेके आना पड़ेगा, वरना संसार में इज्जत खत्म हो जाएगी कि ये क्या चल रहा है। <laughs> अंदर क्या खेल हो रहा है कमरे के, पता नहीं चल रहा है। बाहर से घर वाले कह रहे हैं बच्चा पागल हो गया, बच्चों ने। <laughs> नहीं, चलो यार, अब देखो क्या हुआ। अब इतना बड़ा टेबल या तो आप याद करो या मेरी बात सुनो। डाई हाइब्रिड क्रॉस मतलब ब्लेंडिंग तो हो नहीं रही है, कैरेक्टर्स तो मिक्स हो नहीं रहे हैं। जब कैरेक्टर सेपरेट ही हैं तो क्या मैं एक डाई हाइब्रिड क्रॉस को यह कह सकता हूं कि वो टेक्निकली दो मोनोहाइब्रिड क्रॉस है? आराम से सुनो भाई, एक कैरेक्टर अलग है, दूसरा कैरेक्टर अलग है, ये ब्लेंड नहीं हो रहे हैं, दोनों कैरेक्टर अपनी अपनी Inheritance दिखा रहे हैं। तो क्या मैं कह सकता हूं कि एक्चुअल में ये एक डाई हाइब्रिड क्रॉस नहीं, दो मोनोहाइब्रिड क्रॉस है? कह सकता हूं। और ये कहने के फायदे सुनो। फिनोटिपिक क्रॉस क्या था?
हमने बना लिया था Monohybrid Cross के लिए। फिनोटिपिक रेशियो क्या आया था भैया? सर फिनोटिपिक रेशियो आया था थ्री रेशियो वन। मैं कह रहा हूँ ये एक Monohybrid Cross का अगर रेशियो है तो डाई हाइब्रिड रेशियो आखिर है क्या? दो Monohybrid Cross ही तो हैं, तो three ratio one into three ratio one क्या कर देंगे भैया जी? Three into three nine, three into one three, three into one three, one into one one. क्या ये हमारा डाई हाइब्रिड क्रॉस का रेशियो आ गया? एकदम सही आ गया। अब आप गिनते बैठो इसको, हार्ड वर्क करो भैया, खूब खूब गिनो बैठ के, रात तक गिनो, है ना, उत्तर यही आएगा। जीनोटिपिक रेशियो क्या आ गया था भैया हमारा Monohybrid Cross का? जीनोटिपिक रेशियो क्या आ गया था? One ratio two ratio one. अब यहाँ पर हम कह रहे हैं this is not a dihybrid cross, this is two monohybrid crosses, one ratio two ratio one into one ratio two ratio one. क्या आ जाएगा उत्तर? क्या आ जाएगा भैया? One ratio two ratio one ratio two ratio four ratio two ratio one ratio two ratio one. गिनो आराम से बैठ के, जिसको मेहनत करनी है करो भाई, हम नहीं रोकेंगे। खूब बैठ के गिनो, आराम से गिनो। पर जब आप पैटर्न को समझ लेते हो तो आपको दिक्कत नहीं आती जीवन में। अब मुझसे कोई ट्राई हाइब्रिड क्रॉस का रेशियो पूछ ले, ट्राई हाइब्रिड जो हमारे सिलेबस में है भी नहीं, nine ratio three ratio three ratio one, ये डाई हाइब्रिड का निकल गया था, मोनो हाइब्रिड का क्या था थ्री रेशियो वन। क्या आ जाएगा मेरा उत्तर? नाइन इंटू थ्री सत्ताईस आ जाएगा, नौ आ जाएगा, नौ आ जाएगा, तीन आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, वन आ जाएगा। लो ट्राई हाइब्रिड का, टेट्रा हाइब्रिड का बता दें, वो भी बता देंगे। और बताओ भैया, ये आपका one ratio two ratio one ratio two ratio four ratio two ratio one ratio two ratio one di hybrid का है, इसको क्रॉस कर दो one ratio two ratio one से, ट्राई हाइब्रिड का जीनोटिपिक आ जाएगा। क्या आ जाएगा? One ratio two ratio one ratio two ratio four ratio two ratio one ratio two ratio one ratio two ratio four ratio four ratio eight ratio four ratio two ratio four ratio two ratio one ratio two ratio one ratio two ratio four ratio two ratio one ratio two ratio one, ये आ जाएगा। ये ट्राई हाइब्रिड का जीनोटिपिक क्रॉस है। मतलब once you are done with the concept, तो आप कॉन्सेप्ट तो कहीं भी लगा लो ना, फिर आपको याद क्या करने की जरूरत है, कुछ भी नहीं।
कितना भी कॉम्प्लेक्स, कितना भी आसान, सब हलवा है। Once you are done with the basic trend, जो ट्रेंड हम लोग सीख चुके हैं, ये डाई हाइब्रिड क्रॉस नहीं, ये दो मोनोहाइब्रिड क्रॉसेज हैं। हमने एक की जगह दो कैरेक्टर कंसिडर किए हैं, लेकिन हमने क्या पाया इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन में, हमने ये पाया कि आपका कैपिटल आर किसी भी वाई से फ्यूज कर सकता है। क्या यहां पर आपका कैपिटल आर कैपिटल वाई से फ्यूज किया? किया। कैपिटल आर स्मॉल वाई से फ्यूज किया? किया। आपका छोटा आर कैपिटल वाई से फ्यूज किया? किया। आपका छोटा आर छोटे वाई से फ्यूज किया? किया। कैपिटल वाई कैपिटल आर से किया? किया। स्मॉल वाई कैपिटल आर से किया? किया। आपका यहां पर स्मॉल वाई कैपिटल आर से किया? किया भैया। आपका स्मॉल वाई स्मॉल आर से किया? किया। सारे कॉम्बिनेशन तो बन रहे हैं, सारे कॉम्बिनेशन बन रहे हैं, यानी ये इंडिपेंडेंट अलील्स हैं, ये इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट होते हैं और किसी भी कॉम्बिनेशन में मिल सकते हैं। यही तो मेंडल साहब का थर्ड लॉ है जो उन्होंने डाई हाइब्रिड क्रॉस के बेसिस पे दिया। That is called as law of independent assortment. अगर आप मल्टीपल कैरेक्टर्स के साथ डील कर रहे हो तो हर कैरेक्टर सेपरेटली अपने अलील्स को सेग्रीगेट कर सकता है और किसी भी फॉर्मेट में वो रिकंबाइन कर सकते हैं। यहां आप देखो, राउंड के साथ येलो सीड भी बना है, राउंड के साथ आपका ग्रीन सीड भी बना है। सिमिलरली रिंकल्ड के साथ भी आपका ग्रीन सीड बना है, रिंकल्ड के साथ भी आपका येलो सीड बना है। ये हर प्रकार से मर्ज कर सकते हैं। This is independent assortment. यही तो इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट है। लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट क्या कहता है ये कि कैरेक्टर्स इंडिपेंडेंटली असॉर्ट करते हैं, मल्टीपल कैरेक्टर्स हैं तो भी इंडिपेंडेंटली एक दूसरे को यू नो कुछ कहे बिना वो अलग-अलग जा सकते हैं और इंडिपेंडेंट हाइब्रिड्स बना सकते हैं, कहीं भी कंबाइन कर सकते हैं, किसी भी प्रोबेबिलिटी में कंबाइन कर सकते हैं। When two characters are combined in a hybrid, जब हमने दो कैरेक्टर्स यहां पर लिए, सीड का कलर और सीड की shape, when two characters are combined in a hybrid, their traits can segregate and recombine in any combination possible.
यू नो अलग अलील के साथ ये बाइंड कर सकते हैं। For example capital R small R capital Y small Y, capital R small R capital Y small Y. ये सेल्फिंग हम लोगों ने कराई थी, कराई थी सर। क्या ये कैपिटल आर इस कैपिटल आर के साथ नहीं गैमीट बना सकता या नहीं प्रोजनी बना सकता? बिल्कुल बना सकता है। कैपिटल आर कैपिटल आर भी आए थे हमारे उसके अंदर बच्चों में, है ना, कैपिटल वाई कैपिटल वाई भी आया था। So we can make different combinations, है ना, और इसीलिए हमारे गैमीट भी डिफरेंट बने थे। यहां पर गैमीट ही बना लेते हैं, दोबारा चेक कर लेते हैं, राइट। यहां पर आपका गैमीट जो थे ये क्या बनेंगे, capital R capital Y, capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y, small R small Y. <coughs> Same यहां पर capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y, small R small Y. अब कॉम्बिनेशंस बनाना स्टार्ट करो। यहां पर ये वाला जो है ये इसके साथ जुड़ सकता है, तो कैपिटल आर कैपिटल आर जुड़ गए, कैपिटल वाई कैपिटल वाई जुड़ गए। यहां कैपिटल आर स्मॉल आर के साथ भी जुड़ गया इस वाली कॉम्बिनेशन में, है ना, और कैपिटल वाई स्मॉल वाई के साथ भी जुड़ गया। यहां पर देखोगे तो स्मॉल आर जो है ये आपका स्मॉल आर के साथ भी जुड़ा और कैपिटल वाई स्मॉल वाई के साथ भी जुड़ा। यानी जो आप सोच सकते हो हर पॉसिबल कॉम्बिनेशन यहां पर बन सकती है। Every possible combination can be made, जो आप सोच सकते हो वो यहां बनेगा, क्योंकि ये सारे के सारे अलील्स इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट हो रहे हैं, तो they can make every possible combination, they can make every possible combination. और ये तभी हो सकता है जब ये इंडिपेंडेंट हो। दैट्स वाई इस रूल को कहा गया law of independent assortment, law of independent assortment. Correct है? यहां तक सब कुछ क्लियर है? एक बार फटाफट बताइए, यहां तक सब कुछ क्लियर है? एक बार बताइए। एक लास्ट आर्टिकल है, इसके बाद हम कुछ पीवाईक्यू सॉल्व कर रहे होंगे। इस आर्टिकल का नाम है पॉलीजेनिक Inheritance. नाम से ही साफ-साफ पता लग रहा है कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। पॉलीजेनिक मतलब, पॉली मतलब मैनी, यानी बहुत सारे, पॉली मतलब मैनी, जेनिक मतलब जीन्स, यानी हम यूजुअली ये कहते हैं कि एक जीन एक कैरेक्टर को एक्सप्रेस करता है, पर जब एक कैरेक्टर को एक्सप्रेस करने के लिए बहुत सारे जीन्स लगे तो हम उसको पॉलीजेनिक Inheritance बोलते हैं। आराम से सुनिएगा। When three or more genes controls the expression of same character, then it is called as polygenic inheritance. For example, हमारा स्किन कलर एंड हमारी हाइट, स्किन कलर एंड हमारी हाइट। भाई आपने फेयर एंड लवली का एड देखा होगा, पहले आता था, तो वहाँ पर ना एक इस प्रकार की स्ट्रिप दी जाती थी। भैया यहाँ दिखाते थे डार्क टोन और टक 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 करके व्हाइट टोन की तरफ या लाइट टोन की तरफ हम लोग जा रहे होते थे। अब मैंने, क्योंकि बचपन में हम सब क्यूरियस होते हैं, शायद आपने भी किया हो, जब हम उस स्ट्रिप को अपने मुँह पे लगाते थे कि भैया हमारे गोरेपन का मीटर क्या है, 10 में से कितना नंबर बन रहा है हमारा, क्या हम जीवन में सफल हो पाएँगे या नहीं, जब हम ये चेक करना चाहते थे तो कई बार ऐसा होता था कि कोई स्किन टोन हमारी स्किन से मैच ही नहीं करती थी। हम कहते थे 7 और 8 के बीच में ऐसा लग रहा है कि कुछ है, but it's not 7, it's not 8। And similarly दुनिया भर में अगर आप देखेंगे तो ये स्किन का जो ग्रेडियंट है ये बहुत ही ज्यादा डाइवर्सिफाइड है। सिमिलरली आप हाइट देखें तो किसी की हाइट 4 फीट है, 4 फीट 1 इंच है, 4 फीट और 4 फीट 1 इंच है तो हम राउंड ऑफ करके बोलते हैं, इसके बीच में भी हाइट्स होती हैं, यानी खूब सारी हाइट्स हैं, खूब सारे स्किन कलर्स हैं। ऐसा नहीं है मेंडल साहब की मटर की तरह कि या तो आप टॉल हो या तो आप 6 से 7 फीट के ही हो या आप आधे से 1 फीट के ही हो, ऐसा नहीं है। खूब ग्रेडियंट है, क्योंकि यहाँ एक जीन जो है वो सिर्फ डिसाइड नहीं कर रहा हमारी हाइट को, हमारे स्किन कलर को, बहुत सारे यहाँ पर आपके क्या हैं, जीन्स हैं जो ये डिसाइड कर रहे हैं, जिस वजह से आपके स्किन कलर और हाइट में एक ग्रेडियंट डेवलप हो जाता है, एक रेंज डेवलप हो जाती है। तो ह्यूमन पॉपुलेशन में ये खूब रेंजेस देखने को मिलती हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप स्किन कलर को देखोगे तो स्किन कलर लेट से आपका 3 जीन्स कंट्रोल करते हैं। Skin colour let say is controlled by three genes. तो ये थ्री जीन्स कौन से हो जाएंगे? ए, बी और सी। ठीक है, अब अगर ये ए, बी और सी तीनों के तीनों डोमिनेटिंग है, अगर ए, बी और सी तीनों के तीनों एक्सप्रेस है और डोमिनेट कर रहे हैं तो आपका स्किन कलर हो जाएगा डार्केस्ट। अगर ये एकदम इंटरमीडिएट है तो आपका स्किन कलर क्या हो जाएगा? इंटरमीडिएट। और अगर ये एकदम रिसेसिव है तो आपका स्किन कलर क्या हो जाएगा? आपका स्किन कलर हो जाएगा एकदम लाइटेस्ट। यानी अगर आप देखें, अगर आप देखें तो इन जीन्स का जो अफेक्ट है ना, that is additive. These genes have additive effect. यानी एक जीन अगर सिर्फ डोमिनेंट है, दो रिसेसिव तो कम डार्कनेस, दो अगर डोमिनेंट है तो ज्यादा डार्कनेस, तीनों डोमिनेंट है तो और ज्यादा डार्कनेस। तो एडिटिव इफेक्ट यहां पर देखने को मिलता है, एडिटिव इफेक्ट देखने को मिलता है। करेक्ट। जितने जीन्स आपके डोमिनेंट होते जाएंगे उतना ज्यादा डार्क कलर की तरफ आप जाते जाएंगे, जितने आपके रिसेसिव होंगे उतने लाइट कलर की तरफ आप जाते रहेंगे। तो ये जो है आपका एडिटिव इफेक्ट दिखाता है। Correct. This is your polygenic inheritance. Genetics में थोड़ा संभल के चलना पड़ता है दोस्त। Sir is skin colour also an example of codominance, है ना यार? कोडोमिनेंस एक्चुअल में क्या रहता है, अलग-अलग अलील्स आपके साथ डोमिनेट करते हैं। यहां ये डिफरेंट जीन्स हैं और इनके डिफरेंट अलील हैं। ये देखो capital A is dominant, small A is not, तो कोडोमिनेंस कहां हुई? अगर कैपिटल ए और स्मॉल ए दोनों साथ में डोमिनेट कर रहे होते तो कोडोमिनेंस होती ना। जब दोनों अलील्स की औकात बराबर हो, that is codominance. यहां तो कैपिटल ए सिर्फ डोमिनेट कर रहा है, कैपिटल बी डोमिनेट कर रहा है, कैपिटल सी डोमिनेट कर रहा है, small A small B small C कहां डोमिनेट कर रहा है? तो it is not codominance. Correct, समझ जा रहे हो? थोड़ा थोड़ा अगर चेंज कर देंगे क्वेश्चन में कुछ कुछ तो गड़बड़ी हो जाएगी दोस्त, है ना। तो यहां पे practice makes you perfect, man and women both. अब देखते हैं पुस्तक में क्या लिखा हुआ है।
इनकम्प्लीट डोमिनेंस देखिए, इनकम्प्लीट डोमिनेंस में हमने देखा कि आपका बच्चा जो था वो आपका दोनों पेरेंट जैसा ही नहीं था, it did not resemble any of the two parents. For example dog flower, जिसको स्नैपड्रैगन भी कहते हैं या इसको एंटीरेहिनियम भी कहते हैं, इसके फूलों में, या मिराबिलिस जलापा जिसको फोर ओ क्लॉक प्लांट कहते हैं उसके फूलों में, या कैपिटल आर कैपिटल आर है तो लाल फूल है और स्मॉल आर स्मॉल आर है तो सफेद फूल है, लेकिन अगर कैपिटल आर स्मॉल आर साथ है तो आपका यहाँ पिंक फूल बनता है जो दोनों पेरेंट जैसा ही नहीं है। अगर आप यहाँ पर फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो देखोगे तो दोनों एकदम सेम आते हैं, one ratio two ratio one. Secondly codominance, यहां पर बच्चा जो है ये दोनों पेरेंट्स जैसा ही होता है, it resembles both the parents. For example आपका ब्लड ग्रुपिंग, यहां पर आपका एक जीन है कैपिटल आई, इसके अलग-अलग फॉर्म्स हो सकते हैं, जैसे आई ए जो डिफरेंट शुगर बनाएगा आरबीसी की मेम्ब्रेन पे, आई बी जो थोड़ी और डिफरेंट शुगर बनाएगा, एंड छोटा आई जो कोई शुगर नहीं बनाएगा। तो only small I is basically recessive, I A और आई बी दोनों के दोनों क्या होते हैं, कंप्लीटली डोमिनेंट होते हैं स्मॉल आई के ऊपर। तो अगर स्मॉल आई किसी के भी साथ प्रेजेंट है, आई ए के साथ प्रेजेंट है तो ब्लड ग्रुप ए हो जाएगा, आई बी के साथ प्रेजेंट है तो ब्लड ग्रुप बी हो जाएगा, करेक्ट। आई ए और आई बी अगर साथ प्रेजेंट है तो ब्लड ग्रुप ए बी हो जाएगा, जो कि को डोमिनेंट स्टेट है। हम इसी को पढ़ने के लिए यहां पर पहुंचे थे, it is codominance, correct है। और सिर्फ छोटे आई छोटे आई जब साथ में होंगे तब जाके ओ ब्लड ग्रुप आएगा, this is codominance. अब अगर आप को डोमिनेंस को देखो तो यहां मल्टीपल अलीलिज्म क्या देखने को मिल रहा है, जो जीन था आपका कैपिटल आई उसके तीन अलग-अलग फॉर्म्स हैं, दो होने चाहिए थे, तीन हैं, आई ए, आई बी और छोटा आई, तो यहां पर थ्री अलील्स देखने को मिल रहे हैं एक पॉपुलेशन के अंदर। इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म में तो दो ही आपके पाए जा सकते हैं, तो this is example of multiple allelism also. फिर आती है प्लियोट्रॉपी, जहां पे सिंगल जीन जो है ये आपके कई सारे कैरेक्टर्स को कंट्रोल कर सकता है, जैसे starch synthesis in pea plant, तो कैपिटल कैपिटल यहां पर अगर बी है तो स्टार्च ग्रेन्स आपके जो है या पी ग्रेन्स जो है ये बड़े भी होंगे और गोल मटोल भी होंगे। स्मॉल बी स्मॉल बी है तो छोटे भी होंगे और रिंकल्ड भी होंगे, और कैपिटल बी स्मॉल बी है तो आपके इंटरमीडिएट साइज के होंगे लेकिन राउंड होंगे। अब साइज इंटरमीडिएट है तो ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस का भी एक एग्जाम्पल हो जाता है। प्लियोट्रॉपी का दूसरा एग्जाम्पल है आपका फिनाइल कीटोन्यूरिया, जहां पे फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम जो बनना था ये नहीं बन पा रहा है, इसको बनाने वाले जीन में म्यूटेशन हो गई है।
तो फिनाइल एलेनिन अब टायरोसिन में कन्वर्ट नहीं हो पा रहा है, जिस वजह से हेयर और स्किन पिगमेंटेशन आपकी लॉस हो चुकी है। और ये phenyl alanine, phenyl pyruvic acid और इससे मिलते जुलते जो कंपोनेंट हैं ये ब्रेन में भी अक्यूमुलेट होकर आपको मेंटल रिटार्डेशन दे सकते हैं। तो जब एक मेटाबॉलिक पाथवे है उसके किसी इंपॉर्टेंट जीन को आप म्यूटेट कर देंगे तो उस मेटाबॉलिक पाथवे के कई प्रोडक्ट्स आपके बनना बंद हो जाएंगे। यानी एक जगह ब्लॉकेज होने से आगे के कई आपके प्रोडक्ट्स सही नहीं बन पाए, जिस वजह से मल्टीपल प्रॉब्लम्स हो गई, right. This is phenylketonuria. अब हम बात करते हैं Inheritance ऑफ टू जीन्स की, यानी हमने दो कैरेक्टर्स यहां ले लिए, हमने कलर ले लिया एक तो येलो और ग्रीन, और हमने शेप ले ली राउंड और रिंकल्ड। इन दोनों को हम लोगों ने क्रॉस कराने की कोशिश करी, राइट। तो हम लोगों ने प्योर लाइंस बना रखी थी, एक आपकी राउंड और येलो की, एक आपकी रिंकल्ड और ग्रीन की। तो इनके एफ वन जनरेशन में ये कॉम्बिनेशंस बने। एंड then हमने इनके गैमीट बनाए, तो कैपिटल आर कैपिटल वाई के साथ बना सकता है, कैपिटल आर स्मॉल वाई के साथ, स्मॉल आर कैपिटल वाई के साथ, स्मॉल आर स्मॉल वाई के साथ। तो आपके अलग-अलग गैमीट्स यहां पर बन जाते हैं, जिनको हम लोगों ने सेग्रीगेट होते हुए देखा। तो यहां पर कैपिटल आर कैपिटल वाई के साथ, कैपिटल आर स्मॉल वाई के साथ, है ना, स्मॉल आर कैपिटल वाई के साथ और स्मॉल आर स्मॉल वाई के साथ ये गैमीट बने, मेल के भी और फीमेल के भी। पॉसिबल कॉम्बिनेशंस हमने देख ली यहां पर, फिनोटिपिक और जीनोटिपिक। तो यहां से हमारे पास आया लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। कोई पूछ ले Law Of Dominance और Law Of Segregation कहां से निकाला मेंडल साहब ने? Monohybrid Cross से। और लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट कहां से निकाला? डाई हाइब्रिड क्रॉस से। हमेशा याद रखिएगा। तो यहां पर nine ratio three ratio three ratio one phenotypic ratio आया, और जीनोटिपिक हमको पता है कितना आया, one ratio two ratio one ratio two ratio four ratio two ratio one ratio two ratio one. ये डाई हाइब्रिड क्रॉस के मोनो, ये डाई हाइब्रिड क्रॉस के फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो है। इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट के लॉ में मेंडल साहब ने बताया, when two pair of traits are combined in a hybrid, two pair of traits यानी आपने क्या लिए हैं, चार ट्रेट लिए हैं। दो कैरेक्टर हैं तो चार ट्रेट हो गए। दो कैरेक्टर कौन-कौन से हैं आपके? सीड का कलर, तो कलर कैसा हो गया, राउंड, अ, कलर कैसा हो गया आपका, येलो और ग्रीन, तो दो ट्रेट हो गए। और सीड की शेप राउंड और रिंकल्ड, तो दो ट्रेट ये हो गए। टोटल ट्रेट कितने हो गए, चार। इसको क्या बोल सकते हैं, टू पेयर्स तो दो पेयर of ट्रेट हो गए, हो गए सर। तो when two pair of traits are combined in a hybrid, segregation of one pair of characters is independent of the other pair of characters. यानी एक कैरेक्टर है अगर आपका सीड की शेप, तो ये आपके किसी भी सीड की कलर से कंबाइन हो सकती है। भाई क्या आपके राउंड सीड आपको मिले यहां पर येलो मिले, क्या मिले आपको ग्रीन मिले, क्या रिंकल्ड वाले आपको मिले येलो मिले, क्या मिले ग्रीन मिले। यानी किसी भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन को हमने यहां पर बनते हुए देख लिया है। भाई पीछे चलो, कलर दिखा देता हूं, साफ-साफ पता लग जाएगा। क्या राउंड यहां पर येलो मिला? मिला। क्या राउंड यहां पर ग्रीन मिला? मिला। क्या रिंकल्ड यहां पर येलो मिला? मिला। क्या रिंकल्ड यहां पर ग्रीन मिला? मिला। यानी एक कैरेक्टर का जो ट्रेट था वो दूसरे कैरेक्टर के किसी भी ट्रेट से मर्ज कर जा रहा है। That is independent assortment, कि हर चीज दूसरे वाले से इंडिपेंडेंट है, किसी को किसी की परमिशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। अगर मैं दो कैरेक्टर्स को कंसिडर कर रहा हूं यहां पर, सीड की शेप और सीड का कलर, तो मेरे भैया कोई भी शेप किसी भी कलर से कंबाइन करेगी। चारों यहां फॉर्मेट में आपको दिखा चुका हूं। यहां राउंड सीड है तो येलो भी है, यहां राउंड है तो आपका ग्रीन भी है, यहां रिंकल्ड है तो ग्रीन भी है, यहां रिंकल्ड है तो येलो भी है। और भी फर्दर कॉम्बिनेशंस हैं, जितनी आप कॉम्बिनेशन सोच सकते हो सब बन सकती हैं, क्योंकि सारी चीजें इंडिपेंडेंटली हो रही हैं। ये एक दूसरे के साथ ब्लेंड नहीं हुए, कैरेक्टर्स मिक्स नहीं हुए। गैमेट फॉर्मेशन के दौरान ये अलील सेपरेट भी हो सकते हैं और किसी भी फॉर्मेट में कंबाइन भी कर सकते हैं दूसरे अलील के साथ। ये हम लोगों ने यहां पर सीखा, करेक्ट। तो ये चार गैमेट हमने बनाए थे, capital R capital Y capital R small Y small R capital Y small R small Y, और इनको हम लोगों ने क्रॉस कराया। पॉलीजेनिक Inheritance में हम लोगों ने देखा कि यहां पर ग्रेडियंट बना होता है लोगों की हाइट में और स्किन टोन में, स्किन कलर में। एक पर्टिकुलर स्किन कलर नहीं है, बहुत सारे वेरिएबल स्किन कलर हो सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि हमारे पास सिर्फ लंबे या छोटे लोग हैं, अलग-अलग प्रकार की आपकी हाइट भी हो सकती है, राइट। तो तीन या तीन से ज्यादा जीन्स जब एक कैरेक्टर को एक्सप्रेस करवाएं, इसे पॉलीजेनिक <coughs> Inheritance कहा जाता है और इस पे एनवायरमेंट का प्रभाव भी पड़ता है।
इसमें कई बार एनवायरमेंट का प्रभाव भी पड़ता है दोस्त। अब आप रह ही ऐसे इलाके में रहे हो अफ्रीका में, तो वहाँ पर स्कॉर्चिंग सन है, तो अल्टीमेटली वहाँ पर लोगों का डार्क होना बहुत ही नॉर्मल सी बात है, and that is a better adaptation. हम कई बार ऐसा होता है कि जो डार्क लोग होते हैं उनका मजाक उड़ते हुए देखते हैं हमारे आसपास, लेकिन वो हमसे ज्यादा बेटर हैं हर चीज में। अगर कल को कोई हार्मफुल रेडिएशन उनकी बॉडी पे गिरती है और हमारी बॉडी पे गिरती है, then the chances of damage on our body is far more than their body. वो ऑलरेडी काफी हद तक रेजिस्टेंट हो चुके हैं, उन्होंने अपनी स्किन को इस तरीके से ढाल लिया है कि हार्मफुल रेडिएशन का प्रभाव उनके ऊपर कम से कम पड़े, और जो सफेद लोग हैं उनकी बॉडी पर अच्छा खासा प्रभाव पड़ेगा। इसलिए आपने देखा है कि लोग अपने स्किन की प्रोटेक्शन के लिए सनस्क्रीन्स ये सब इधर उधर का माल लगाते रहते हैं, लेकिन जो लोग जंगल में रहते हैं, अफ्रीकन्स होते हैं, मस्त घूमते रहते हैं, बिकॉज उनको पता है अपन चिल है, हमारे पास ऑलरेडी एक नेचुरल अडेप्टेशन है जो हमको बेटर बना रही होगी। स्किन कलर में अगर आप देखें तो ये तीन ऐसे जीन्स हैं जो स्किन कलर को प्रभावित करते हैं। अगर ये सारे डोमिनेंट हैं तो डार्केस्ट कलर आएगा, अगर ये सारे रिसेसिव हैं तो लाइटेस्ट कलर आएगा। तो यहाँ पर एडिटिव इफेक्ट हमको देखने को मिलता है। एक एक जीन जब डोमिनेट होता जाएगा तो आपका एडिशन करता जाएगा इन द प्रभाव, करेक्ट? यहाँ तक सब कुछ क्लियर है तो बताइए भाई फटाफट, इज एवरीथिंग फाइन? आधा CHAPTER हो चुका है, आधा CHAPTER हो चुका है भैया। देखते हैं कितना बड़ा है और कितना आगे और पड़ा है, एक बार देख लेते हैं भैया। 132, आधे से भी कम ही हुआ है दोस्त, है ना? पर आगे थोड़ा समझने का ज्यादा है, लिखने विखने का कम है, समझने का ज्यादा है, तो थोड़ा समझ लेंगे। प्लस मेड इजी की भी आपको एक झलक दिखाई जाएगी आज, बहुत अच्छी झलक दिखला जा कर देंगे उसका भी। यहां तक ठीक है? चलिए सवाल सॉल्व करेंगे तो बेटर वे में पता लग जाएगा कितना ठीक है कितना नहीं। आपके कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर सवाल है, 30 सेकंड का मैं टाइमर लगा रहा हूं, फटाफट सवाल सॉल्व करिए। Given below are two statement, दो स्टेटमेंट हैं। Mendel studied 7 pair of contrasting trait in pea plants and propose the law of inheritance. 7 characters examined by Mendel in his experiment on pea plants were seed shape, color, seed shape और सीड का colour, flower colour, pod shape, pod का colour, flower position and stem की हाइट। तो 7 कैरेक्टर या 14 ट्रेट उन्होंने देखे और उनके नाम दे रखे हैं, तो सही है, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। Statement 1 and 2 are correct, दोनों बातें करेक्ट है। उत्तर क्या आ जाएगा आपका? बी आ जाएगा। <laughs> यहां, यहां मरे हो ना सब।
है ना भाई? मैं जानता हूं उत्साह है, बहुत है, लेकिन सवाल तो पढ़ लो, क्या पूछा गया है। दोनों बातें एकदम करेक्ट है भाई, 100% करेक्ट है। जल्दबाजी में इधर उधर के उत्तर नहीं मारने हैं, उत्तर हो जाएगा सेकंड, दोनों की दोनों बातें करेक्ट है। स्टेटमेंट 1 इज इनकरेक्ट, करेक्ट है। चलो अब आगे से थोड़ा ढंग से करना। चलिए भाई इसको मार्क करिए। The production of gametes by parents, formation of zygote, the F1 F2 plants can be understood in the diagram called. एक ऐसा डायग्राम जिसमें सारी चीजें, गैमीट भी रख सकते हो, पेरेंट क्या है वो भी बता सकते हो, सारी पॉसिबल कॉम्बिनेशंस बता सकते हो। इसे क्या कहते हैं हम लोग? पुनेट स्क्वायर कहते हैं, है ना। और ये neet का सवाल है, और आप देखो भाई एक बार जवाब देखो, net square, bullet square, punch square, और एकदम प्यारे ऑप्शंस है ना। अच्छा उन्होंने पुनेट, ठुनेट, सुनेट और गुनेट नहीं बोला, तब क्या उखाड़ लेते हम, है ना। मतलब हमारे तो हाथ में ही नहीं है ना। अब जो दिया है वो ठीक ही है, पर एक कुछ भी दिया है भाई, मतलब इससे अच्छा क्वेश्चन बच्चा खुद फ्रेम कर लेता खुद के लिए कि मेरी तो इतनी इज्जत है कि मैं इस सवाल को तो ना ही अटेम्प्ट करूं, इससे बेटर तो मैं घर पे बना लेता सवाल, नहीं। <laughs> तो ये भैया पुनेट स्क्वायर हो जाएगा 94% यार, बहुत शानदार। अगला सवाल देखिए, Identify the wrong statement with reference to gene capital I that controls ABO blood group. The person will have only 2 of the 3 alleles. Correct है? एक इंसान में तो दो ही अलील हो सकते हैं ना, तीन में से, पॉपुलेशन में तीनों होंगे। When IA and IB are present together, they express same type of sugar. Sugar same type की नहीं होती, दोनों डोमिनेंट जरूर होते हैं, शुगर अलग-अलग होती है। Allele I does not produce any sugar, सही बात है, ओ ब्लड ग्रुप में कोई शुगर नहीं होती। The gene I has 3 allele, I A, I B and छोटा आई, एकदम सही है, यानी ये सेकंड वाली बात जो है ये गलत बात है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा सेकंड वाली बात। ओहो, मेहनत करने की जरूरत है दोस्त, क्योंकि सवाल बहुत ही आसान था। अब हो सकता है पोल किसी पे लेट पहुंचा हो या जो भी एक्स वाई जेड समस्या हो, उसमें I am not very sure कि आप क्या बोलेंगे, लेकिन सवाल बहुत ही फुद्दू था, तो इसको तो आपको कर ही लेना चाहिए था सही तरीके से। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। एक सेकंड का सवाल है, बहुत ज्यादा टाइम मत लगाना और सोच समझ के करना। हालांकि कंफ्यूजिंग ऑप्शन कोई है ही नहीं तो बचता नहीं है। How many true breeding pea plant variety Mendel साहब ने बनाई? कितनी बनाई?
अब देखो इसमें भी ऑप्शन अच्छे नहीं दिए। अगर यहाँ 7 और 14 दिया होता ऑप्शन में, that can become a very good question, but नहीं, 2 देंगे, 8 देंगे, 4 देंगे, जिसका कोई लेना देना नहीं है इस CHAPTER से, तो बच्चा कंफ्यूज कहाँ होगा। सीधा सीधा ये तो नंबर देने वाली बात हो गई। उत्तर क्या हो जाएगा दोस्त? 14 ट्रू ब्रीडिंग प्लांट वैरायटीज बनाई, 98%, यार कमाल। चलिए अब देखो सेम सवाल है, मुझे नहीं लगता इसमें पोल भी देना चाहिए। True breeding plant varieties 2020, 2020 Covid, number of contrasting character studied by Mendel, character कितने थे? 7 थे, तभी ट्रू ब्रीडिंग वैरायटीज 14 थी, करेक्ट है। तो इसके लिए अलग से पोल लगाने का कोई फायदा है नहीं। Best example of pleiotropy is, pleiotropy का अच्छा एग्जांपल क्या है? अभी पढ़ा था, 2 एग्जांपल ही पढ़े थे, एक तो starch synthesis in pea and दूसरा आपका फिनाइल कीटोन्यूरिया। कलर ब्लाइंडनेस अभी आपने पढ़ा नहीं है, आपका सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज है। एबीओ ब्लड ग्रुपिंग हमने पढ़ ली है, मल्टीपल अलीलिज्म में भी पढ़ी, कोडोमिनेंस में भी पढ़ी, एंड स्किन कलर हमने पॉलीजेनिक Inheritance में पढ़ा, तो बाकी सारी चीजें शॉर्ट है। फिनाइल कीटोन्यूरिया हम लोग आगे भी पढ़ेंगे, it is an autosomal recessive disease, लेकिन इसके साथ साथ प्लियोट्रॉपी का भी एक अच्छा खासा क्लासिक एग्जाम्पल ये बनाता है। ओ भैया प्लियोट्रॉपी बोला है, प्लियोट्रॉपी में एबीओ ब्लड ग्रुपिंग कहां से आ गया भाई? प्लियोट्रॉपी में एबीओ ब्लड ग्रुपिंग कहां से आ गया? ऐसा मत करिए भाई, दिल से बुरा लगता है भाई। यहां तक सब सेट? फटाफट बताइए दोस्त, यहां तक सब set, all good, shall we proceed? यहां तक सब ठीक है, आगे बढ़े। सर लीडर बोर्ड बताइए। लीडर बोर्ड यार अगले क्वेश्चन में दिखा देंगे, क्योंकि अब एक क्वेश्चन कराना पड़ेगा तब शायद लीडर बोर्ड पे मैं जा पाऊंगा, I am not sure. Okay view leader board देख लो यार। फर्स्ट रैंक आई है आओ की। तुम लोग इसीलिए दिखवाते हो क्या लीडर बोर्ड, ये नाम पढ़वाने के लिए? क्या है चाइना से भी बच्चे आ रहे हैं क्या भाई यहाँ पे neet की तैयारी करने? चाइना के बच्चे, वुहान के बच्चे अब पढ़ेंगे एम्स दिल्ली में। <laughs> अगर ये बच्चा गलती से neet टॉप कर गया, न्यूज़पेपर की हेडलाइंस, वुहान का बच्चा आएगा अब एम्स दिल्ली, है ना।
तो आओ याउइंग आ गया है भैया फर्स्ट, अफेक्शनेट ग्रे हाउंड आ गया है भाई। ये क्या चल रहा है क्लास में, मतलब क्या कोई देसी बच्चा है मेरठ का, मुजफ्फरनगर, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, ये कोई बच्चे हैं यहाँ पे? या ये ग्रे हाउंड भैया क्या स्कॉटलैंड, यूएसए? यश भारती, भारती बहुत बढ़िया, शाबाश। सानिया खनम, टीना जैन, समवन, चलो कोई तो है रैंक्ड अप, समवन भी आया है भाई चटे पे। इसमें कोई भी अपना भर लेना भाई, बोलना इस नाम से ज्वाइन किया था हमने। सयान भाई, शिवानी मौर्य, मेडिको गर्ल, क्रेटोस, बढ़िया यार, खतरनाक। और हमारे गुरुजी बारहवें नंबर पे हैं। गुरुजी थोड़ा ऊपर उठो यार, बच्चे आगे जा रहे हैं, ग्यारह बच्चे आगे हैं गुरुजी से, थोड़ा कुछ करना, करना पड़ेगा गुरुजी को, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। एंड अब सारा गेम समझने का है भैया, पेन ही गिर गया स्टार्टिंग में ही। ओके, अब it's all about understanding the concepts. जो जितना प्यारे तरीके से कॉन्सेप्ट को समझेगा वो आगे निकल जाएगा, ठीक है। सवाल खूब आते हैं यहां से और सारे सवाल बन जाएंगे और कम से कम मेहनत में बन जाएंगे, ये मैं दावे के साथ कह रहा हूं। कम से कम मेहनत मतलब कम से कम मेहनत। अब आप आगे देखोगे कि एक दो स्लाइड में आपको चीजें पकड़ में आ रही होंगी और मेड इजी के notes are more than sufficient. मैं आपको कुछ दिखाता हूं, कुछ टेबल्स बना रखे हैं, कुछ इधर उधर का मटेरियल है, जैसे ड्राइंग है, है ना, तो it's my hand drawn drawing, पूरी मेड इजी ही हाथ से लिखी गई है। तो आपको एग्जैक्टली ये मैं जब समझा रहा हूं तो you will get an idea कि कौन सी चीज कहां गई, correct. Similarly linkage and recombination इस एक स्लाइड में क्रैक हो जाएगा, पूरा का पूरा एनसीईआरटी तोड़ फोड़ दोगे सिर्फ इस एक स्लाइड में। अगर आप सेक्स डिटर्मिनेशन की बात करो, सेक्स डिटर्मिनेशन इस एक स्लाइड में खत्म हो रहा होगा और हर चीज, एक भी पॉइंट नहीं छूट रहा होगा, यह भी मैं दावे के साथ कहता हूं। तो अभी देखना कितना मजा आने वाला है। आगे जो topics आपको हार्ड लगते हैं ना, उन सबको तो भाई खत्म कर देंगे हम लोग, हलवा बना देंगे। आराम आराम से बस सुनते जाना, समझते जाना। मेंडल साहब फेल क्यों हुए? पहला मेंडल साहब का फेल होने का रीजन यह था, use of mathematics and statistics in biology, जिससे ज्यादातर बायोलॉजिस्ट ने इनका पेपर पढ़ने से ही मना कर दिया।
दूसरा, उस टाइम पर अपने पेपर को पब्लिश होने के बाद लोगों तक पहुंचाना वाज वेरी डिफिकल्ट। आज तो कोई छोटी सी अचीवमेंट भी हम लोग शेयर कर देते हैं यार, स्कूल में सेकंड आ गए भाई रेस में, वो भी शेयर कर दिए कि फीलिंग प्राउड इंडियन आर्मी, भैया हम तो सेकंड आए हैं, ये देखो हमारे हाथ में मेडल है, ऐसे करके फोटो खिंचवा ली, इंस्टाग्राम पे डाल दी, और हो सकता है वो वायरल भी हो जाए। लेकिन उस टाइम पर जो बड़े-बड़े काम थे इनको भी रिकॉग्निशन नहीं मिल पा रही थी। तो यहां पर publicity of Mendel's work was poor. तीसरा जो हम मानते हैं, जिस हिसाब से हम मेंडल साहब को देखते हैं भगवान की नजर से, कि Mendel's work was ahead of his time. Mendel's work was ahead of his time. तो इसीलिए मेंडल साहब जो है फेल हो गए। लेकिन मेंडल साहब की डेथ के बाद इनके जो दिए हुए रूल्स थे उनको हम लोग रीडिस्कवर करने लग पड़े। तो तीन साइंटिस्ट आए, three scientist, that is Hugo de Vries, three scientist that is Hugo de Vries, Carl Correns, Carl Correns and von Tschermak has rediscovered, has rediscovered Mendel's law in 1900. इन्होंने सोचा कि मेंडल साहब के काम को रीडिस्कवर किया जाए और एक नई दिशा दी जाए। तो इसके बाद मेंडल साहब का काम दिखना शुरू हुआ। तो यहां पर सबसे पहले मेंडल साहब के काम को जिन तीन साइंटिस्ट ने रीडिस्कवर करना स्टार्ट किया वो कौन थे? आपका Hugo de Vries, Carl Correns and von Tschermak. इन्होंने कहा कि हम इनके रूल्स को और डेप्थ में पढ़ेंगे, और तब तक और भी रिसर्चेस हो चुकी थी। फॉर एग्जाम्पल 1902 में अगर आप देखें, 1902 तक आपकी क्रोमोसोमल मूवमेंट, आपकी chromosomal movement during meiosis was tracked. यानी हम लोग ये समझना शुरू कर चुके थे कि भैया जब मियोसिस होती है ना, जब गैमीट बन रहे होते हैं तो क्रोमोसोम्स अपोजिट पोल पर जा रहे होते हैं। कौन से फेज में क्रोमोसोम अपोजिट पोल पर जा रहे होते हैं भैया आप बताइए फटाफट। प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, कौन से फेज में आपके क्रोमोसोम अपोजिट पोल पर जा रहे होते हैं? एनाफेज में जा रहे होते हैं। During anaphase chromosomes opposite pole पर जाते हैं और टीलोफेज में वो अपोजिट पोल पर पहुँच चुके होते हैं। तो ये मूवमेंट जब हम लोगों ने देखना शुरू करी कि भैया क्रोमोसोम अपोजिट पोल्स पर जा रहे हैं और गैमीट में एंटर कर रहे हैं और ये गैमीट फ्यूज करके जाइगोट बनाते हैं, तो क्या आपके दिमाग में एक बात क्लिक हुई कि शायद अगली जनरेशन तक सारी इंफॉर्मेशन क्रोमोसोम नाम की गाड़ी में बैठ करके जा रही है? अगर आप साइंटिस्ट होते तो इस बात से क्या पता लगाते? भाई सीआईडी देखते हो? बचपन में कभी तो देखा होगा। सर यहां पर कोई आया था, कौन आया था? कामवाली आई थी। कामवाली क्या लेकर आई थी? चिप्स का पैकेट लेकर आई थी नीचे से। किस चीज में लेकर आई थी? थैले में लेकर आई थी। इसका मतलब समझे दया, काम वाली थैले में लेकर आई थी। सर ये सही कह रहा है, वो चिप्स लेकर आई थी थैले में। मतलब सब सेम बात कह रहे हैं। मेन मुद्दा क्या है कि चिप्स आई, थैले में आई। सबने इस बात को नोटिस किया। यहां पर भी सेम चीज है भाई, क्रोमोसोम ही सेपरेट हो रहे हैं, क्रोमोसोम ही आपके मीट कर रहे हैं वाइल फॉर्मिंग जाइगोट। यानी इंफॉर्मेशन किसमें है दया? क्रोमोसोम में ही तो है। यही आपके बिछड़े आधी आधी इंफॉर्मेशन लेके यही जाइगोट बनाने के टाइम पे मिल गए। तो मेन गड्डी कौन है जिसमें बैठ करके इंफॉर्मेशन जा रही है? क्रोमोसोम। अंदर क्या है ये हमें नहीं पता, लेकिन क्रोमोसोम को सेपरेट होते हुए और जाइगोट में मिलते हुए हमने देखा देखा, इतना तो हमको समझ में आ गया है ना भाई। इतना ही बाकी स-, दुनिया के सारे साइंटिस्ट को भी समझ में आ गया कि यार मियोसिस के टाइम पे क्रोमोसोमल सेग्रीगेशन हो रही है, यानी इंफॉर्मेशन तो है इस क्रोमोसोम के अंदर। अब ये इंफॉर्मेशन किस फॉर्मेट में है, प्रोटीन है, डीएनए है, आरएनए है, वो हमें नहीं पता, लेकिन ये जो इंफॉर्मेशन जा रही है अगली जनरेशन में क्रोमोसोम के थ्रू जा रही है। तो इस क्रोमोसोमल मूवमेंट से हमें पता लगा कि आपका Inheritance क्रोमोसोम्स के थ्रू होती है। तो यहां सट्टन एंड बोवरी साहब ने क्या कहा? Sutton and Boveri said that information pass from one generation to next generation via chromosomes. यानी क्रोमोसोम्स ही वो व्हीकल हैं जिसके थ्रू इंफॉर्मेशन एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जाती है। तो आप क्या कह सकते हैं, chromosomes are the vehicles of inheritance. Chromosomes are the vehicle of inheritance. Correct है? क्रोमोसोम्स ही व्हीकल हैं, वो गाड़ी है जिसमें आपकी इंफॉर्मेशन अगली जनरेशन तक बैठ करके जाती है। तो आपका क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस का कॉन्सेप्ट किन्होंने दिया? सट्टन एंड बोवरी साहब ने। एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किन्होंने किया क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस को? प्रूव किन्होंने किया? फ्लाईमैन ऑफ जेनेटिक्स ने। फ्लाईमैन ऑफ जेनेटिक्स किसको कहा जाता था? जो फ्लाई पर खूब काम करते थे। फ्लाईमैन ऑफ जेनेटिक्स किसको कहा जाता था? आपका मॉर्गन साहब को, थॉमस हंट मॉर्गन साहब को। Morgan proved the chromosomal theory of inheritance. Morgan साहब ने यानी फ्लाईमैन ऑफ जेनेटिक्स ने क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस को प्रूव किया and he worked on a fly जिसका नाम था फ्रूट फ्लाई। और इस फ्रूट फ्लाई को हम और क्या कह सकते हैं? इसको हम कह सकते हैं, साइंटिफिक नाम क्या है इसका? ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर। ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर इसको कहा जाता है। ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर इसको कहा जाता है। तो यहां पर ये जो फ्रूट फ्लाई है इसको क्यों चुना गया फॉर दिस एक्सपेरिमेंट? पहला मटर को चुनने का क्या कारण था? शॉर्ट लाइफ स्पैन। सेम वही कारण यहां पर भी है, शॉर्ट लाइफ स्पैन। भाई एक ड्रोसोफिला जो है अपने जीवन को 14 से 15 दिन में यानी 2 हफ्ते में पूरा कर लेती है। यानी 2 हफ्ते में आप इसका बचपन, जवानी, बुढ़ापा सब कुछ देख लोगे। तो जाहिर सी बात है बहुत जल्दी ये आपको बच्चे पैदा करके दे देगा। दूसरा, बच्चे पैदा भी ज्यादा होते हैं तो ग्रेट नंबर ऑफ प्रोजेनी।
जितने ज्यादा बच्चे उतना स्ट्रांग आपका डेटा, सेम मटर वाला पॉइंट है। यहां पर तीसरा अगर आप देखोगे तो it can be grown easily in lab, grown easily on any culture media. कुछ भी खाने पीने की चीज दे दो, नखरालू नहीं है, उसके ऊपर ग्रो कर लेंगे, खूब सारे बच्चे पैदा कर देंगे, तो इनमें ग्रो होने की कोई टेंशन है नहीं। चौथा अगर आप देखोगे तो इनमें सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म है। सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म मतलब दोनों सेक्सेस को आप आसानी से पता लगा सकते हो, मेल और फीमेल में आप फर्क कर सकते हो, तो sexual dimorphism is present, that is आप कह सकते हो male can be easily differentiated from female. Male is easily differentiated from female. कैसे? अगर आप कुछ डिफरेंसेस लिखना चाहो तो लिख सकते हो। यहां पर मेल जो है ना, इसका एब्डोमेन छोटा होता है और इस पे पतली पतली स्ट्रिप्स होती हैं, जबकि फीमेल जो है इसका एब्डोमेन भी बड़ा होता है और इस पे थिक स्ट्रिप्स, मोटी काले कलर की स्ट्रिप्स बनी होती हैं, जिससे कि आप मेल को और फीमेल को इजीली डिफरेंशिएट कर सकते हो, डिस्टिंग्विश कर सकते हो। ये दोनों चीजें आपको देखने को मिलती हैं, करेक्ट। एंड अगर आप देखें लास्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी में डायरेक्टली नहीं दिया हुआ लेकिन हम इसको डायरेक्टली लिखेंगे, there are many characters, many contrasting characters, अलग-अलग कैरेक्टर हैं, जस्ट लाइक मटर, many contrasting characters that can easily be seen, that can easily be seen with low power microscope, right? For example, for example eye colour, eye colour कैसा हो सकता है आपका ड्रोसोफिला के अंदर? आई कलर हो सकता है आपका रेड, लाल भी और व्हाइट भी। आप बॉडी कलर देख लो, बॉडी कलर कैसा हो सकता है ड्रोसोफिला में? बॉडी कलर हो सकता है आपका ब्राउन और येलो भी।
इसके अलावा अगर आप विंग साइज देखें तो विंग साइज कैसा हो सकता है ड्रोसोफिला में? विंग साइज कैसा हो सकता है? लार्ज बड़ा विंग साइज एंड मिनिएचर छोटा विंग साइज। तो कई ऐसे कैरेक्टर हो गए ना जो आप डिफरेंशिएट कर सकते हो, जस्ट लाइक मटर कि हाँ भाई उसमें टॉल और ड्वार्फ मटर थी, है ना, येलो सीड ग्रीन सीड थे, वॉयलेट फ्लावर व्हाइट फ्लावर था। यहां पर भी आंख का कलर रेड या व्हाइट हो सकता है, बॉडी का कलर ब्राउन या येलो हो सकता है, विंग का साइज बड़ा या छोटा हो सकता है। तो अल्टीमेटली कुछ ऐसे कैरेक्टर थे जो आप मात्र देख के ही पहचान सकते हो, तो आप बच्चों में Inheritance का पैटर्न बहुत आसानी से पकड़ पाओगे। अगर आपने देख लिया है कि भाई मैंने लाल आंख वाले मेल को सफेद आंख वाले फीमेल के साथ मेट कराया, कितने बच्चों की आंखें लाल, कितने बच्चों की आंखें सफेद, वो आप इजीली देख पाओगे। ये एक ऐसा कैरेक्टर है जो लो पावर माइक्रोस्कोप के अंदर आप देख पाओगे, तो डेटा अच्छा बनेगा। दैट्स वाई ड्रोसोफिला को यहां पर इस्तेमाल किया गया इन एक्सपेरिमेंट्स में। अब लिंकेज एंड रिकम्बिनेशन पे आ जाते हैं, राइट? लिंकेज एंड रिकम्बिनेशन में आ जाते हैं। एक बात मुझे आराम से सोच करके बताइए, आप किसी से लिंक्ड हैं, लिंकेज मतलब बॉन्डिंग होना, लिंक होना, किसी से जुड़ जाना, जुड़ाव होना, अपनापन होना। आपका एक बेस्ट फ्रेंड है, उसके साथ आप जुड़े हुए हैं, उससे आप बहुत प्यार करते हैं, वो फर्स्ट क्लास से आपके साथ है, तो क्या आप किसी और से रिकंबाइन करेंगे ट्वेल्थ क्लास में जाकर के? क्या आप किसी और से रिकंबाइन करना चाहेंगे? सामने वाले दोस्त का दिल, दिल नहीं टूट जाएगा अगर आप कहीं और दोस्ती कर बैठे तो, और आपका दिल नहीं टूट जाएगा अगर उसने कोई और बेस्ट फ्रेंड बना लिया तो। आपकी दोस्ती इतनी गहरी है, इतनी पक्की है कि आप हर क्लास में साथ गए हो। फर्स्ट क्लास में थे, सेकंड क्लास में साथ गए, थर्ड क्लास में साथ गए, फोर्थ क्लास में साथ गए, दोस्ती और गहरी होती गई। तो रिकंबाइन होने के चांसेस किसी और के साथ एकदम कम, एकदम कम। और आपकी दोस्ती सिर्फ नाम की है कि हाँ यार तू मेरा बेस्ट फ्रेंड है, हाँ यार तू भी मेरा बेस्ट फ्रेंड है, अरे तू तो मेरा बेस्ट फ्रेंड है ही। अगर ये लाइन आप 10 लोगों को बोलते हो तो टेक्निकली आप किसी के बेस्ट फ्रेंड नहीं हो। तो आप किसी के भी साथ रिकंबाइन कर सकते हो 10 के 10 में से। किसी दिन आप किसी के बर्थडे पे जा रहे हो, किसी दिन कोई आपके बर्थडे पे आ रहा है, बचे हुए सारे रह गए, आप किसी की बहन की शादी में जा रहे हो, कोई आपकी मम्मी की एनिवर्सरी पे आ रहा है। सब दोस्त अलग-अलग हैं, technically they are not linked, तो आप कहीं भी रिकंबाइन कर सकते हो क्योंकि आपकी किसी एक के साथ अच्छी बॉन्डिंग नहीं है। तो जब आप किसी से बेहतर तरीके से लिंक्ड होते हो तो आप रिकंबाइन नहीं होना चाहते किसी और के साथ। और अगर आप रिकंबाइन कर पा रहे हो यानी आप पहले से ही किसी से लिंक्ड नहीं हो, आप बहुत दूर हो। अब मुझे यह बताइए आराम से, ये है जीन ए, ये है जीन बी और ये है जीन सी। मैं कह रहा हूं ए लिंक्ड है किसी से, बताइए वो बी से लिंक्ड है या सी से लिंक्ड है, बताइए।
सवाल और जवाब दोनों स्क्रीन पे है। भाई Homologous Chromosomes लिए हैं यहां पर, लेट्स से क्रोमोसोम नंबर वन है मेल का, ये क्रोमोसोम नंबर वन फीमेल का, मुझे बता दो इनमें से कौन से लिंक्ड जीन है? ए और बी लिंक्ड जीन है, बहुत बढ़िया, शानदार। ए और बी लिंक्ड जीन है, ए और बी अगर लिंक्ड जीन है मेरे भाई, जैसा आपने बताया, आपकी बात की पूरी कद्र करते हुए, ए और बी अगर लिंक्ड जीन है तो क्या ये अगली जनरेशन में भी साथ साथ जाना चाहेंगे या रिकंबाइन हो जाएंगे? क्या ये किसी और के साथ दोस्ती कर लेंगे या अपनी दोस्ती को बरकरार रखते हुए अगली जनरेशन में साथ साथ जाएंगे? खुद बताइए, साथ साथ जाएंगे। लिंक्ड है, ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे तो जाहिर सी बात है इन्होंने अपनी दोस्ती नहीं तोड़ी। जब रिकम्बिनेशन भी हो रही थी ये एज इट इज थे और ये अगली जनरेशन में भी एज इट इज ही चले गए, अगली जनरेशन में भी ये एज इट इज ही चले गए, इन्होंने अपनी दोस्ती नहीं तोड़ी। अब आपने खुद कहा कि ए और सी उतने लिंक्ड नहीं है, खूब दूरी पे है भैया। ए और सी इतने लिंक्ड नहीं है, खूब दूरी पे है, तो क्या ए और सी अगली जनरेशन में भी साथ जाएं यह जरूरी है? नहीं सर। यहां देखो, जब आपकी ये एक क्रोमोसोम की क्रोमेटिड है, ये क्रोमेटिड, ये क्रोमेटिड, ये क्रोमेटिड, क्रॉसिंग ओवर किन में होगी? इन दोनों में होगी। Non sister chromatid of homologous chromosome में, तो यहां पर आपकी क्रॉसिंग ओवर हुई, क्रॉसिंग ओवर हुई। यहां हरे क्रोमोसोम पे स्काई ब्लू कलर की एक आर्म आ गई छोटी सी, यहां स्काई ब्लू क्रोमोसोम पे हरे कलर की एक आर्म आ गई, तो ये जीन टेक्निकली जो यहां था ये यहां चला गया इस पे, और ये जीन जो यहां था यहां आ गया। हाँ भैया, ये ए था, ये सी था, हो गए रिकम्बाइन, ये ए था, ये सी था, हो गए रिकम्बाइन, अलग अलग हो गए ना भाई। यहां ये कैपिटल ए था, ये इस कैपिटल सी के साथ प्रेजेंट था, यहां ये कैपिटल ए इस स्मॉल सी के साथ प्रेजेंट है, यहां ये स्मॉल ए इस कैपिटल सी के साथ प्रेजेंट है, हो गए रिकम्बाइन, क्योंकि इनमें दोस्ती थी ही नहीं, इनमें दोस्ती थी ही नहीं। आराम से एक और बार देखो, आराम से देखो मेरे भाई, कोई जल्दबाजी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम आराम से पढ़ेंगे। ये आपका एक क्रोमोसोम है, इसकी दो क्रोमेटिड है, ये आपका क्रोमोसोम है, इसकी दो क्रोमेटिड है, इन पे कुछ जीन पाए जा रहे हैं, तीन जीन हमने ले लिए, ए और बी आपस में लिंक्ड है तो लिंकेज ज्यादा, बी और सी में भी खूब दूरी है, ए और सी में भी खूब दूरी है, तो इनमें लिंकेज कम। तो कौन रिकम्बाइन होगा भैया? ए और सी के सेपरेट होने के चांसेस ज्यादा है, बी और सी के सेपरेट होने के भी चांसेस ज्यादा है। ए और बी साथ साथ जाना चाहते हैं हर जगह, तो ए और बी साथ साथ गए, capital A capital B, small A small B, capital A capital B, capital A capital B, small A small B, small A small B, कोई सेपरेशन नहीं हुआ।
यहां देखिए भैया, कैपिटल ए, कैपिटल बी और कैपिटल सी साथ थे, रिकम्बिनेशन हुआ इनमें। स्मॉल ए, स्मॉल बी और स्मॉल सी साथ थे, रिकम्बिनेशन हुआ इनमें। कैपिटल ए कैपिटल बी के पास स्मॉल सी पहुंचा, स्मॉल ए स्मॉल बी के पास कैपिटल सी पहुंचा। क्योंकि इस वाले सी की इनसे अच्छी दोस्ती थी ही नहीं तो ये अलग सरक लिया, और इस वाले सी की इनसे दोस्ती थी ही नहीं तो ये अलग सरक लिया। क्योंकि इसकी किसी से लिंकेज नहीं थी तो ये रिकंबाइन कर गया। ये किसी का दोस्त नहीं है तो कहीं भी जाए, करे रिकंबाइन जिससे करना है। ये वाला मेरा दोस्त है, ये कहीं जाए तो इसका सर फोड़ दूंगा भाई ईंटा उठा करके, क्योंकि ये अपना बेस्ट फ्रेंड है, इसने कस्में खाई थी भाई बहुत सारी हमारे साथ, इसको नहीं जाने देंगे। तुम भैया कहीं भी जाओ, तुम्हारा हमारा कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि तुमने मुझसे कोई प्रॉमिस नहीं किया तो how can I expect something from you, है ना। तुमने कुछ वादा थोड़ी किया है मेरे से जो मैं कुछ एक्सपेक्ट करूंगा। लेकिन इसने बहुत वादे किए थे, ये बी अगर चला गया ए से दूर तो बवाल हो जाएगा भाई। तो ये अगली जनरेशन में भी साथ साथ ही चलते रहते हैं, साथ साथ ही अगली जनरेशन में भी जाते रहते हैं। तो जिसका लिंकेज ज्यादा वो रिकंबाइन नहीं हो रहा है किसी और के साथ, साथ साथ ही चलते जा रहे हैं। जिसका लिंकेज कम वो रिकंबाइन होता जा रहा है किसी और के साथ। यानी यहां अगर मैं बहुत सरल भाषा में, शुद्ध अंग्रेजी में अगर एक बात लिख दूं कि linkage is inversely proportional to recombination, तो क्या यह बात गलत है? क्या यह बात गलत है भैया? एकदम सही है। लिंकेज अगर ज्यादा तो वो किसी और के साथ रिकंबाइन नहीं करेगा, और अगर लिंकेज कम तो किसी के और के साथ रिकंबाइन करेगा। यही बात है बस, लिंकेज रिकम्बिनेशन का कंसेप्ट ही यही है, टोटल ही कंसेप्ट यही है। अब एक एग्जांपल देखो जो एनसीईआरटी में बहुत टेढ़ा मेढ़ा दे रखा है, पूरे एनसीईआरटी के दो पेज के आर्टिकल को कंसोलिडेट कर दिया है सिर्फ और सिर्फ एक तीन लाइन के टेबल में। मैंने एक कैरेक्टर लिया, क्रॉस वन मैंने बनाया, किसका? ब्राउन बॉडी का, यानी मैंने ऐसा ड्रोसोफिला लिया जिसकी बॉडी थी ब्राउन और आंखें थी लाल, ठीक है। और ये जो आपके कैरेक्टर है ना, ये एक्स क्रोमोसोम पे प्रेजेंट है, एक्स क्रोमोसोम पे प्रेजेंट मैंने कुछ कैरेक्टर लिए, ब्राउन बॉडी, लाल आंखें, ये है वाइल्ड टाइप कैरेक्टर यानी नॉर्मल कैरेक्टर। आज ही पढ़ा था इस लेक्चर के शुरुआत में, वाइल्ड मतलब नॉर्मल, म्यूटेशन से कुछ और भी बन सकता है। फीमेल मैंने ले ली म्यूटेंट, यानी ब्राउन की जगह बॉडी हो गई येलो और आंखें लाल की जगह हो गई सफेद, ठीक है। अब ये जो ब्राउन बॉडी यानी बॉडी कलर का जीन है।
और रेड आई यानी आई कलर का जीन है। ये जो बॉडी कलर और आई कलर का जीन है ये लिंक्ड जीन है। अगर ये लिंक्ड जीन है तो क्या ये कैरेक्टर्स अगली जनरेशन में भी एज इट इज जाएंगे? जाएंगे। तो brown body, red eye, yellow body, white eye, आप देखेंगे ये क्लोजली लिंक्ड जीन्स हैं बॉडी कलर के और आई कलर के। तो आप देखेंगे कि रिकम्बिनेशन लेस देन 1.3% आपकी बनी, यानी 100 में से कितनी परसेंट? 98.7% केसेस में ये साथ साथ ही रहे। दोस्ती का मीटर तोड़ दिया है भैया, 99% दोस्ती की रेटिंग आई है, सच में एक दूसरे के सगे निकले भाई। 1.3% केसेस में रिकम्बिनेशन हुई है, वरना 99%, लगभग 99% केसेस में ये अगली जनरेशन में साथ साथ गए हैं। सच में बॉडी कलर और आई कलर के जीन पास पास प्रेजेंट है, सच में दोस्ती है इनकी। लेकिन अगला मैंने जो क्रॉस लिया, क्रॉस 2, इसमें मैंने रेड आई ली यानी आई कलर लिया, रेड आई ली यानी आई कलर लिया, और मैंने लार्ज विंग ली, बड़ी विंग ली मेल की, और फीमेल में इसका उल्टा ले लिया भाई, व्हाइट आई ले ली रेड आई की जगह, और बड़े विंग की जगह छोटा विंग ले लिया, मिनिएचर विंग ले लिया। तो अगर आप देखें तो ये आई कलर का और विंग साइज का जो जीन है ये इतने लिंक्ड नहीं है, इतने लिंक्ड नहीं है तो खूब रिकम्बिनेशन इनमें हो सकती है। तो हमें रिकम्बिनेशन कितनी देखने को मिली, 37.2%, यानी इनमें लगभग लगभग सिर्फ बासठ परसेंट ही, बासठ पॉइंट आठ परसेंट ही आपकी पेरेंटल कॉम्बिनेशन मिली। जैसे पेरेंट में थे वैसे ही ये साथ-साथ बच्चों में गए। 40% के आसपास दोस्त इधर उधर हो गए, रिकम्बाइन कर गए किसी के साथ। यानी इस टेबल से एनसीईआरटी हमको क्या समझाना चाह रहा है, कोई सवाल पूछ ले तो बॉडी कलर और आई कलर का जीन जो है वो लिंक्ड है और आई कलर और आपके विंग साइज का जीन लिंक्ड नहीं है। अब एनसीईआरटी में एक खूब टफ डायग्राम दिया हुआ है, आप सोचेंगे पता नहीं क्या ही हो गया, कुछ भी नहीं है, 10 सेकंड का डायग्राम है। अगर 10 सेकंड में सबको समझ में नहीं आया तो भाई ये समझ जाना तुमको नहीं आया फिर। <laughs> यार 10 सेकंड तो कम हो गए, एक मिनट में आई कैन बेट, एक मिनट में सबको सब समझ में आ जाएगा इस पूरे डायग्राम का, लिख के दे रहा हूं भाई। एक्स क्रोमोसोम पे हम लोगों ने अलग-अलग कैरेक्टर लिए, ये वाई और ये डब्ल्यू यानी बॉडी कलर और आई कलर के जीन पास पास हैं, पास पास हैं तो अगली जनरेशन में भी पास पास रहे, साथ साथ गए, तो पेरेंटल कॉम्बिनेशन लगभग 99%, सिर्फ 1% रिकॉम्बिनेशन आई। यहां विंग का जो साइज है और आपका आई कलर जो है, ये देखो क्रोमोसोम के एकदम दोनों अपोजिट छोर पे प्रेजेंट है, तो यह है दूर दूर, दूर दूर तो लिंकेज कम, लिंकेज कम तो रिकॉम्बिनेशन ज्यादा, लगभग 37% और पेरेंटल कॉम्बिनेशन काफी कम। यहां पर सिर्फ आपके एक्स क्रोमोसोम पे ये जीन्स पाए जा रहे हैं, तो मेल में तो एक एक्स और एक वाई क्रोमोसोम होता है, तो एक पे ये नहीं बनाए, एक एक्स पे बनाए सिर्फ। फीमेल में दोनों एक्स होती हैं तो इस पे दोनों पे बनाए। ये आपका डायग्राम है, बता दो कुछ और रहता है तो बस, इसके अलावा कोई इंफॉर्मेशन इस पूरे डायग्राम में नहीं है। आप निकाल के दिखा दो, इसके अलावा इंफॉर्मेशन मैं मान जाऊंगा। सिर्फ इतनी ही इंफॉर्मेशन थी और ये पूरी इंफॉर्मेशन इस डायग्राम में कंसोलिडेटेड है बहुत प्यार से। आपके जो कैरेक्टर्स सेम क्रोमोसोम पे पास पास प्रेजेंट है, जो लिंक्ड हैं, वो अगली जनरेशन में भी साथ साथ जाएंगे, तो रिकॉम्बिनेशन के चांसेस बहुत कम, ओनली 1.3%। जबकि जिनकी दोस्ती यारी अच्छी नहीं है ये रिकम्बाइन हो जाएंगे, रिकॉम्बिनेशन के चांसेस 37.2% विच इज वेरी ह्यूज। मानते हो? यह है आपका लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन। बताओ, यह है आपका लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन। अब यहां पर एक प्यारा सा कॉन्सेप्ट आता है लिंकेज मैप्स का। लिंकेज मैप क्या होते हैं? लिंकेज मैप क्या होते हैं? आराम से सुनो। लिंकेज मैप क्या होते हैं? अगर मुझे यहां इंफॉर्मेशन दी गई है कि A is, A is 90% linked to B, B is 70% या B is 40% linked to C and A is 10% linked to C। <coughs> तो ABC का सीक्वेंस बताइए क्रोमोसोम के ऊपर। ABC का सीक्वेंस बता दीजिए क्रोमोसोम के ऊपर।
कैसे करते हैं ये सवाल सॉल्व? पहले एक क्रोमोसोम बना लो रफ और इसमें सेंटर पे ए लिख लो कि हम ए के रेफरेंस में देखेंगे। ऐसा बोला गया है A is 90% linked to B, linkage बहुत ज्यादा है तो ए और बी पास पास होंगे, ए और बी पास पास होंगे। इस साइड बना लो, इस साइड बना लो, जैसी आपकी मर्जी, दोनों साइड सब जवाब सेम ही आएगा। बी जो है it is 40% linked to C, B 40% linked है सी से, तो यहां बना लेते हैं सी एक बार। 40% लिंक्ड है सी से, यानी थोड़ा सा दूर है, कम लिंक्ड है। और A is 10% linked to C और कम लिंक्ड है, यानी यहां तो ए और सी पास हो गए और बी और सी दूर हो गए। डेटा तो कुछ और ही कह रहा है, बी कह रहा है 40% लिंक्ड हूं मैं सी से और ए कह रहा है सिर्फ 10% लिंक्ड हूं सी से, तो बी के ज्यादा पास होना चाहिए सी, यहां तो दूर हो गया, इसका मतलब हमने गलती कर दी। इसका मतलब हमने क्या कर दी, गलती कर दी। हमको सी यहां नहीं बनाना चाहिए, हमको सी दूसरे इलाके में बनाना चाहिए, यहां बनाना चाहिए। अब देखो ए और बी सबसे ज्यादा लिंक्ड, सबसे ज्यादा लिंक्ड, बी और सी 40% लिंक्ड, 40% लिंक्ड, और ए और सी सबसे दूर, सबसे कम लिंक्ड, सबसे कम लिंक्ड। उत्तर क्या आ गया, ए बी सी। उत्तर आ गया A B C. These are called as linkage maps, कि एक क्रोमोसोम पर मैं डिपेंडिंग अपॉन द लिंकेज और depending upon the recombination frequency बता सकूं कि कौन सा जीन पहले है कौन सा बाद में, इनको मैं अरेंज कर सकूं। That is called as linkage map. और ये कॉन्सेप्ट किन्होंने दिया, अल्फ्रेड स्टोर्टेवेंट साहब ने इस कॉन्सेप्ट को हमें दिया। ये पूछा भी जाता है सवाल आपका एनसीईआरटी में गिवन भी है, राइट। तो linkage maps were given by Alfred Sturtevant. Linkage maps were given by Alfred Sturtevant, correct. अब देखो मेरे भाई, ये जो लिंकेज है ना और ये जो क्रोमोसोम पे डिस्टेंस है, ये नापने के लिए एक Unit दी जाती है, that is called as centimorgan. क्योंकि मॉर्गन साहब ने एक्सपेरिमेंट किया था तो सेंटीमीटर तो बहुत बड़ा हो जाएगा भैया, आपका क्रोमोसोम का साइज ही काफी कम होता है, तो मॉर्गन साहब ने खुद की Unit बना दी कॉल्ड सेंटीमॉर्गन। इन्होंने क्या कहा, एक सेंटीमॉर्गन क्या है, जब जीन्स इतनी दूरी पर प्रेजेंट हो, जब जीन्स इतनी दूरी पर प्रेजेंट हो कि इनके रिकम्बिनेशन के चांसेस 1% हो, when genes are present so close that their recombination frequency is 1%, तो हम कहेंगे एक सेंटीमॉर्गन आपका डिस्टेंस है, ये एक सेंटीमॉर्गन डिस्टेंस पे प्रेजेंट है, करेक्ट। जैसे अब यहां पर ये जीन आप मान लीजिए बॉडी कलर का और ये मान लीजिए आई कलर का, तो बॉडी कलर और आई कलर में अगर आप देखो तो कितनी रिकम्बिनेशन मिली, 1.3%, लगभग 1% मान लो। इसका मतलब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है, लगभग एक सेंटीमॉर्गन के आसपास है। अगर 1.3% ना होकर के 1% होती रिकम्बिनेशन तो हम कह रखे, कह, कह देते कि हाँ भाई आपका एक सेंटीमॉर्गन इनके बीच का डिस्टेंस होगा, करेक्ट है। यहां तक सब सेट, फटाफट बता दीजिए भैया, यहां तक सब सेट। एक बार देख लेते हैं एनसीईआरटी में क्या-क्या बताया गया है। Chromosomal theory of inheritance, Mendel साहब ने अपना काम पब्लिश कर दिया था काम खत्म होने के 2 साल बाद ही। 1856 से 1863, 7 साल तक इन्होंने काम किया था, 2 साल बाद ही पब्लिश करा लिया। लेकिन इनके काम पब्लिश होने के 35 साल बाद तक 1900 तक इनको कोई क्रेडिट नहीं मिला, क्योंकि इनका कम्युनिकेशन उतना फास्ट नहीं था उस टाइम पर। जीन का जो कॉन्सेप्ट है, एक और यहां इंपॉर्टेंट चीज आती है कि मेंडल साहब ने क्या कहा कि उन्होंने कहा कि कोई फैक्टर है जो इंफॉर्मेशन को पेरेंट से अगली जनरेशन में लेके जा रहा है स्टेबली। तो लोगों ने कहा कि अगर स्टेबली फैक्टर लेकर जा रहा है इंफॉर्मेशन को एक जनरेशन से अगली जनरेशन, तो अगली जनरेशन में चेंजेस कहां से आ रहे हैं? फैक्टर तो स्टेबल है, तो जैसे पेरेंट्स हैं वैसा ही आपका बच्चा भी होना चाहिए। उसके अंदर चेंजेस कहां से आ रहे हैं? अगर आपके हिसाब से फैक्टर स्टेबल है तो how are these changes occurring in nature? तो इन्होंने कहा था कि भैया फैक्टर्स आपके बहुत स्टेबल होते हैं, पर साइंटिस्ट ने कहा कि भैया आपके जो कंटिन्यूअस Variation आ रही है नेचर में, फिर ये कहां से आ रही है ये हमें बता दो। तो मेंडल साहब ये नहीं बता पाए। फिर मेंडल साहब ने रही पही इस्तेमाल कर ली भैया मैथमेटिक्स, जिसको देख करके आधे बायोलॉजिस्ट ने अपना हाथ खींच लिया इनके रिसर्च से कि हम तो इनका पेपर रिव्यू नहीं करेंगे। और मेंडल साहब ने फैक्टर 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 जिक्र किया, लेकिन इन्होंने कोई प्रूव नहीं दिया कि फैक्टर नाम की कोई चीज सच में होती है। उस टाइम पर टेक्नोलॉजीज उतनी एडवांस नहीं थी, <coughs> इसलिए मेंडल साहब को फेलियर का सामना करना पड़ा, इसलिए मेंडल साहब को फेलियर का सामना करना पड़ा, राइट। 1900 में 3 साइंटिस्ट आए, Hugo de Vries, Carl Correns and von Tschermak, इन्होंने कहा हम मेंडल साहब के लॉज को रिडिस्कवर करेंगे। इस टाइम तक माइक्रोस्कोपी भी थोड़ी और एडवांस हो चुकी थी और Cell डिवीजन की स्टडी से हमको यह भी पता लग गया था कि भैया क्रोमोसोम नाम की कोई चीज है जो कि Cell डिवीजन के दौरान, मियोसिस के दौरान मूव करती है, अपोजिट पोल की तरफ जा रही होती है, यानी इसी के अंदर इंफॉर्मेशन रहती होगी। तो सट्टन एंड बोवरी साहब ने कहा कि भैया ये जो क्रोमोसोम का बिहेवियर है ना, it is parallel to genes. ये क्रोमोसोम है, इनका बिहेवियर जीन जैसा है, आराम से समझने की कोशिश करना। इसीलिए आज मैं मैग्नेट उठा करके लेके आया था सिर्फ इस टॉपिक के लिए। समझिए, ये आपके क्रोमोसोम्स हैं, दोनों आपके क्रोमोसोम्स हैं, ठीक है, ये दोनों आपके क्रोमोसोम्स हैं और इन पे छोटे-छोटे ये जो टुकड़े हैं ये क्या है, जीन है। ये डीएनए का एक टुकड़ा, ये डीएनए के दो टुकड़े, डीएनए के तीन टुकड़े, चार टुकड़े, पांच टुकड़े, छह टुकड़े, तो समझ लो छह जीन यहां है, छह जीन यहां है। अब अगर मेरे पास क्रोमोसोम नंबर वन की दो कॉपीज है, तो क्या मैं कह रहा हूं मेरे पास हर जीन की भी दो कॉपीज है? ये पहले वाले जीन की दो कॉपीज है, दो अलील है मेरे पास है, दूसरे वाले जीन की दो कॉपीज है, दो अलील है, है, तीसरे वाले जीन की दो कॉपीज है, यस, क्रोमोसोम की भी दो कॉपीज है। तो क्रोमोसोम भी पेयर में पाया जाता है और ये जो ऊपर वाले जीन्स हैं, नीचे वाले जीन्स हैं, ये भी तो पेयर में पाए जाते हैं। हर क्रोमोसोम में एक एक अलील भी तो है। जब गैमेट फॉर्मेशन के दौरान ये क्रोमोसोम सेपरेट होंगे तो ये रिस्पेक्टिव अलील्स भी तो सेपरेट होंगे। जब ड्यूरिंग जाइगोट फॉर्मेशन ये क्रोमोसोम मिल जाएंगे तो आपके इनके अलील्स भी तो मिल जाएंगे। जब इस जीन में आप कोई छेड़खानी करोगे, जब इस जीन में आप म्यूटेशन करोगे तो ओवरऑल क्रोमोसोम में भी तो कुछ चेंजेस आएंगे। यानी जीन और क्रोमोसोम का जो बिहेवियर है that is more और लेस पैरेलल। ऐसा कहा गया कि जो प्रॉपर्टीज आपका जीन एक ब्रॉड लेवल पे शो करता है, वैसी ही प्रॉपर्टीज आपका क्रोमोसोम भी एक ब्रॉड लेवल पे शो करता है। तो there are, they are basically comparable, इनको अच्छे तरीके से कंपेयर किया जा सकता है, राइट। जैसे क्रोमोसोम और जीन दोनों पेयर में पाए जाते हैं, जो मैंने आपको दिखाया अभी। यहां पर आपके Homologous Chromosomes जो हैं, जब ये पेयर बनाएंगे तो वहां पर दो जीन्स के जो टाइप हैं, अलील्स हैं, वो भी आपके पेयर बना लेंगे, पास-पास आ जाएंगे। यहां देखिए जीवन फेज है ये Cell साइकिल का, एस फेज में डीएनए का कंटेंट डबल हो जाएगा, तो यहां पे डबल हो गया, जितना यहां पे था उससे डबल हो गया, जितना यहां पे था इससे डबल हो गया। फिर आपका एनाफेज में ये अपोजिट पोल पर मूव करना स्टार्ट कर रहे होंगे।
करेक्ट। मियोसिस टू के एनाफेज में फिर ये फर्दर अपोजिट पोल पर मूव करना स्टार्ट कर रहे होंगे, क्योंकि मियोसिस में आपके चार सेल्स बनते हैं ना। अगर आपने एक डिप्लॉयड Cell से शुरुआत करी है तो चार हैप्लॉइड सेल्स आपके at the end of the day बन रहे होते हैं, राइट। आपके चार हैप्लॉइड Cell बन रहे होते हैं। तो मियोसिस में दो डिवीजन्स होती हैं, मियोसिस वन और meiosis two. Meiosis one is reductional, यहां क्रोमोसोम का नंबर आधा होता है, और मियोसिस टू जो है it is equational, यहां आपका क्रोमोसोम का नंबर सेम रहता है, यह आपका माइटोसिस जैसा ही होता है, क्रोमोसोम का नंबर यहां सेम होता है, it is equivalent to mitosis. तो आप जीन और क्रोमोसोम में देखिए, जीन भी आपके पेयर में रहते हैं, अलग-अलग क्रोमोसोम पे जो जीन है वो आपके Homologous Chromosomes जब पास आएंगे तो जीन भी पेयर हो जाएंगे, क्रोमोसोम भी पेयर में रहते हैं। जीन भी at the time of gamete formation जब क्रोमोसोम अलग-अलग होंगे तो अलग-अलग हो जाएंगे, और क्रोमोसोम भी at the time of gamete formation अलग-अलग हो जाएंगे। यह भी आपका इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट दिखाते हैं, जब क्रोमोसोम सेपरेट होंगे तो उनके जीन्स भी सेपरेट होंगे, और जब क्रोमोसोम सेपरेट होंगे तो ये भी इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो जाएंगे। एनाफेज में हमको पता है कि क्रोमोसोम अपोजिट पोल पर जाना स्टार्ट हो जाते हैं, तो हमारे तेईस पेयर of क्रोमोसोम हैं, तो हर पेयर of क्रोमोसोम अलग-अलग अपोजिट पोल पर जाना शुरू हो जाएगा, राइट। यहां पर देखिए, यहां पर सबसे पहले आपका मियोसिस वन में ये दोनों अलग होंगे और उसके बाद मियोसिस टू में ये अलग होंगे, तो ऑटोमेटिकली आपके चार Cell बन जाएंगे। सिमिलरली आप देखें तो मियोसिस वन में ये अलग होंगे, मियोसिस टू में ये अलग होंगे, चार आपके हैप्लॉइड सेल्स बन जाएंगे at the end of meiosis two. Sutton and Boveri साहब ने क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance के बारे में बताया, लेकिन इस चीज की वेरिफिकेशन एक्सपेरिमेंटली प्रूव किन्होंने किया क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance को? मॉर्गन साहब ने, जिन्हें फ्लाई मैन ऑफ जेनेटिक्स भी कहा जाता था, क्योंकि ये इन फ्लाइज पे रिसर्च करते थे, जिनका नाम था फ्रूट फ्लाई। इन्हें सिंपल सिंथेटिक मीडियम पे उगाया जा सकता था बहुत आसानी से। ये अपनी लाइफ साइकिल को चौदह पंद्रह दिन में ही कंप्लीट कर लेते थे और बहुत सारे बच्चे पैदा करते थे, जिससे डेटा क्रेडिबल रहे और मेल और फीमेल ड्रोसोफिला में आप आसानी से डिस्टिंग्विश भी कर सकते थे। इनमें कुछ आपके क्या थे, ऐसे कैरेक्टर थे जो डिफरेंट थे। तो यहां तक हम लोगों ने अभी तक चीजें समझी। अब देखिए, अब देखिए मॉर्गन ने डाई हाइब्रिड क्रॉस कराए, just like Mendel's dihybrid cross. इन्होंने भी दो कैरेक्टर लिए, एक बार बॉडी का कलर और आई का कलर, एक बार आई का कलर और विंग का साइज। तो इन्होंने देखा कि जब येलो बॉडी है ना और व्हाइट आई की फीमेल को ब्राउन बॉडी और रेड आई वाले मेल के साथ इन्होंने ब्रीड कराया तो nine ratio three ratio three ratio one नहीं रेशियो आया। क्यों? क्योंकि मेंडल साहब ये रेशियो निकाल पाए थे because of independent assortment. Mendel साहब ने कहा था भैया जितने भी आपके अलील्स हैं ये तो इंडिपेंडेंटली असॉर्ट होते हैं, पर क्या लिंकेज के केस में इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हुए? जो दो बेस्ट फ्रेंड थे तो साथ-साथ चले गए। हम लोग क्या कहते हैं, एक क्लास में दस लड़के हैं, दस लड़कियाँ हैं, ऐसे बोले भैया जो पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनती होगी रैंडम कॉम्बिनेशंस बनाएँगे। अब तुमने क्या किया, अपने दोस्त के साथ जुगलबंदी कर ली, भाई तेरी पर्ची पे क्या लिखा हुआ है, नंबर टू लिखा हुआ है, यार रिंकी का भी नंबर टू है, मुझे दे दे ये पर्ची, हमारी तो पहले से सेटिंग है, तू किसी और के साथ चला जियो भाई। तो यहाँ पर क्या हुआ, छेड़खानी हो गई, तो रिजल्ट सही नहीं आया क्योंकि आपने रिजल्ट को पहले ही मैनिपुलेट कर दिया, आपकी किसी और से पहले ही सेटिंग बैठी हुई थी, तो इंडिपेंडेंटली असॉर्ट नहीं हो पाए आपके सारे के सारे अलील्स, क्योंकि कुछ दोस्तों ने पहले जुगलबंदी कर ली यार हम तो साथ ही चलेंगे। तो क्या ये इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट हुई? इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट आप तब कहते जब दोस्त भी बिछड़ने के लिए तैयार होते, यार मुझे तुझसे अलग जाना पड़ेगा मैं जाऊँगा, दैट इज इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। यहाँ तो ऐसा हुआ ही नहीं, यहाँ तो दोस्तों ने पहले ही कहा भाई अगले सात जनरेशन तक अपन साथ साथ चलेंगे, फिर लोगों की नजर में ना आ जाए इसलिए वन परसेंट रिकम्बिनेशन कर लेंगे, फिर अगली जनरेशन में फिर साथ आ जाएँगे। सामने वाला बोला हाँ यार बहुत बढ़िया प्लान है, बहुत मजा आ जाएगा, है ना। तो इन्होंने पहले ही जुगलबंदी कर ली मेरे दोस्त, इसीलिए nine ratio three ratio three ratio one ये रेशियो डेविएट हो गया बिकॉज ऑफ लिंकेज। इसीलिए कहा जाता है अगर कोई सवाल पूछा जाए असर्शन रीजन के फॉर्मेट में कि क्या हमेशा डाई हाइब्रिड क्रॉस में nine three three one ratio आता है, नहीं, linkage is an exception. Linkage में ऐसा नहीं होता, दोस्त यार पहले ही निकल जाते हैं अलग-अलग गली में, है ना। तो यहाँ पर इन्होंने एक्स क्रोमोसोम पे ये दोनों के दोनों जीन्स लिए और इन्हें पता लगा कि ये तो लिंक्ड जीन्स हैं, तो parental genes were much higher, parental combination ज्यादा बनी और रिकम्बिनेशन सिर्फ वन पॉइंट थ्री परसेंट हुआ, यानी लिंकेज इन्होंने ज्यादा दिखाई, रिकम्बिनेशन इन्होंने कम दिखाई। फिर इन्होंने दूसरा क्रॉस कराया जहाँ पर इन्होंने लिया आई कलर को एंड इन्होंने लिया विंग के साइज को, और इन्होंने देखा कि भाई 37.2% यहां पर रिकम्बिनेशन हुई, यानी रिकम्बिनेशन ज्यादा हुई है, यानी इन जीन्स में लिंकेज आपकी कम है। तो आपका जितना डिस्टेंस जीन्स के बीच में ज्यादा, जितनी इनमें लिंकेज कम, उतना ये कहीं और रिकम्बाइन कर जाएंगे, और जितना इनमें दोस्ती गहरी उतना ये आगे साथ-साथ जाते जाएंगे। तो ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जो आप पढ़ेंगे अगले CHAPTER में मॉलिक्यूलर बेसिस में, वहां भी आपको एप्लीकेशन मिलेगी लिंकेज एंड रिकम्बिनेशन की। जैसा हमने कहा कि आप डिटरमाइन कर पाएंगे ना कि पहले कौन सा जीन प्रेजेंट है क्रोमोसोम पे, बाद में कौन सा प्रेजेंट है, उसके बाद में कौन सा प्रेजेंट है, तो डेटा कलेक्शन में बहुत हेल्प करता है। अगर आपने एक बार यह पता लगा लिया कि हमारे ह्यूमंस के क्रोमोसोम नंबर 1 पे पहले ये जीन है, फिर ये है, ये है, ये है, तो that is constant for all human beings. तो इसीलिए ह्यूमन जीनोम सीक्वेंसिंग के दौरान भी इस डेटा का इस्तेमाल किया गया। करेक्ट है, ये हम लोगों ने अभी तक पढ़ा। Now it's time to understand the sex determination part. किसी ऑर्गेनिज्म में कैसे पता लगाएं कि ऑर्गेनिज्म का सेक्स क्या है, मेल कब बनेगा, फीमेल कब बनेगा, that is called as sex determination. यहां तक सब कुछ क्लियर है तो एक बार फटाफट बता दीजिए। सर मेड इजी बाय कर लिया है, नोट्स लिखना जरूरी है। मेरे भाई मेड इजी को अगर 5 बार पढ़ दिया FULL मार्क्स कंफर्म है, बल्कि 1-2 बार पढ़ने पे भी। बहुत प्यारी किताब लिखी हुई है। सर आज बहुत हैंडसम लग रहे हो। अरे यार थैंक यू। <laughs> झेले नहीं जाते ऐसे कमेंट भैया, मत किया करो, पर ठीक है। FUL बाजू की जैकेट काट के हाफ बाजू की बनाई है, घर पे ही कलाकार, देसी कलाकार बन गए। <laughs> तो मुझे लगता है इसकी वजह से, क्योंकि सबसे अलग है ना, डिफरेंशिएटिव है, बाकी सब लोग टी शर्ट पहन के आ रहे हैं, हम अकेले ही भाई तुनिक तुनिक कर रहे हैं अपना अलग। I launched my own merchandise, that's why possibly शायद इसीलिए है ना। और चेहरा तो नूरानी है ही उसमें, तो फिर क्या ही कह सकते हैं, वो तो इट्स, इट्स अ फैक्टर। चलो भाई, कोटा फिर कब आओगे? आइडिया नहीं दोस्त, शायद सेशन स्टार्ट होने के बाद, क्योंकि मेन जो पर्पस रहता है वो होता है बच्चों से मिलना। तो I guess, I, I guess you know next session में ज़्यादा अभी बच्चे तो तभी देखने को मिलेंगे, एग्जाम टाइम पे उनको डिस्टर्ब करना भी ठीक नहीं है। तो I guess after NEET examination only.
ओके, और जिन लोगों ने मेड इजी नहीं ली भाई, you are truly missing something. बहुत मजेदार किताब है, मतलब 240 पेजेस की किताब है and you can revise it within 2-3 hours before examination. 2-3 घंटे में आप पूरी किताब खत्म कर दोगे, कई बार खत्म कर दोगे एंड सारा पेपर वहीं से आएगा। मतलब मैं बनाने वाला हूं एक video just after the NEET examination, अपना पॉइंट रखते हुए, है ना। चलो भाई आइए बात करते हैं कुछ निराली, कुछ अनोखी। एसी बंद कर देते हैं। सेक्स डिटर्मिनेशन, सबसे पहले तो किसके दिमाग में आई ये खुराफात? उन साइंटिस्ट का नाम था हैंकिंग, जिन्होंने 1891 में एक चीज नोटिस करी। जैसे आप अगर ह्यूमन की बात करें ना, तो ह्यूमन में सेक्स डिटर्मिनेशन कैसा होता है? ह्यूमंस में अगर आप देखें तो ह्यूमंस में सेक्स डिटर्मिनेशन किस टाइप का होता है? एक्स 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 वाई टाइप का सेक्स डिटर्मिनेशन होता है। भाई मेल में कौन से क्रोमोसोम होते हैं? एक्स और वाई। और फीमेल में कौन से क्रोमोसोम होते हैं? एक्स और X, right. Other than autosomes, अगर आप देखें तो हमारे डिप्लॉयड Cell में 46 क्रोमोसोम्स हैं। हमारे डिप्लॉयड Cell में 46 क्रोमोसोम्स हैं। इन 46 क्रोमोसोम्स में से 44 क्रोमोसोम जो है ना, ये मेल और फीमेल में कॉमन होते हैं। 44 chromosomes are common in males and females and are called, इनको क्या कहा जाता है 44 क्रोमोसोम्स को? They are called autosomes, autosomes. And अगर आप देखें तो बचे हुए दो X and Y are called, X and Y are called allosomes और सेक्स क्रोमोसोम्स। इनका नाम ही सेक्स क्रोमोसोम है, तभी ये क्या करते हैं, आपका सेक्स को डिटरमाइन करते हैं, इसीलिए सेक्स को डिटरमाइन करते हैं। तो आप ओवरऑल कंडीशन देखोगे एक मेल की, तो मेल में 44 क्रोमोसोम तो आपके सेम है, तो 44 आप नॉर्मली लिखते हो, प्लस लिखते हो आप एक्स वाई। और अगर आप फीमेल की बात करते हो तो आप क्या लिखते हो, 44 प्लस एक्स एक्स।
सिमिलरली कई इंसेक्ट्स में अगर आप देखेंगे, कई इंसेक्ट्स में अगर आप देखेंगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा? कई इंसेक्ट्स में अगर आप देखेंगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा कि मेल जो है उनमें क्या कंडीशन है? एक्सओ कंडीशन है। ये क्या होती है सर? एक्स एक्स फीमेल में यानी दोनों एक्स क्रोमोसोम, एक्सओ मेल के अंदर ओ का मतलब क्या है भैया? ओ है आपका नल क्रोमोसोम, यानी यहां एक क्रोमोसोम कम होता है, नल नहीं लगा हुआ है। नल का मतलब होता है नील, यानी नन, यानी नो। <laughs> तो पता चला आसान करने जा रहे थे और कॉम्प्लिकेट कर दिया बात को। मतलब यहां एक क्रोमोसोम कम है, फीमेल में दो एक्स क्रोमोसोम है, मेल में एक ही एक्स है, तो उसके सामने जीरो लिख दिया कि हाँ भैया और कुछ है ही नहीं। तो हैंकिंग साहब ने 1891 में यह देखा कि जब फीमेल आपकी गैमीट बना रही है, फीमेल जब आपके गैमीट बना रही है तो दोनों गैमीट जो बनेंगे इनमें एक्स एक्स जाता हुआ दिखाई देगा। हाँ सर, जाता हुआ दिखाई देगा। यहां अगर आप देखें एक्स और ओ, यहां अगर आप देखें एक्स और ओ, तो मेरे भाई जब ये मेल गैमीट बनाएगा तो एक गैमीट में एक्स क्रोमोसोम जाता दिखाई देगा, दूसरे में कुछ भी दिखाई नहीं देगा। तो हैंकिंग साहब ने क्या कहा कि जब मैं इंसेक्ट में स्पर्मेटोजेनेसिस देखता हूं, यानी मेल गैमीट बनता हुआ देखता हूं, तो मैं ये नोटिस करता हूं कि कुछ स्पर्म्स में एक्स क्रोमोसोम है और कुछ में कुछ भी नहीं है। तब उनका ध्यान पड़ा, यार ये क्या है जो कुछ स्पर्म्स में जा रहा है और कुछ में नहीं। उन्होंने इसको कहा एक्स बॉडी। उन्होंने कहा कि कुछ स्पर्म्स में एक चीज जा रही है, बाकियों में नहीं जा रही, इसको मैं एक्स बॉडी कहता हूं। आगे जब रिसर्च और एडवांस हुई तो इसी एक्स बॉडी को हम लोग मॉडिफाई करके क्या कहने लगे, एक्स क्रोमोसोम कहने लगे। बाद में पता लगा कि एक क्रोमोसोम है जो कुछ में जा रहा है कुछ में नहीं जा रहा, इसे एक्स क्रोमोसोम कह रहे हैं। फीमेल में अगर आप देखोगे तो दोनों के अंदर, दोनों जो गैमीट बनेंगे इनमें एक्स क्रोमोसोम जाएगा, मेल में आधों में जाएगा आधों में नहीं जाएगा। यहां से हैंकिंग का दिमाग लगना शुरू हुआ इस टॉपिक के ऊपर कि ऐसा क्या है जो आधे गैमीट्स में जा रहा है आधे में नहीं। उन्होंने कहा यह है एक्स बॉडी। आगे चल के इसी को एक्स क्रोमोसोम हमने बोला। तो यूजुअली जो सेक्स डिटरमाइन करता है पार्टनर वो होता है हेटेरोगैमेटिक। हमेशा याद रखना भाई, अगर आप ह्यूमन फीमेल देखोगे, ह्यूमन फीमेल के अगर गैमीट बन रहे हैं, ह्यूमन फीमेल के अगर गैमीट बन रहे हैं तो कैसे बनेंगे? ह्यूमन फीमेल के अगर गैमीट बन रहे हैं तो कैसे बनेंगे? 22 ऑटोसोम और एक एक्स क्रोमोसोम एक गैमीट में भेज दिए, 22 ऑटोसोम और एक एक्स क्रोमोसोम एक गैमीट में भेज दिए, दोनों ही गैमीट सेम है। क्या यहां पर फीमेल डिसाइड कर सकती है कि बच्चा कैसा होगा?
नहीं, क्योंकि इसमें तो है ही एक टाइप का क्रोमोसोम, इसके हाथ में कुछ है ही नहीं। यहां पर अगर आप देखोगे तो ये बना सकता है मेल 22 प्लस एक्स और बना सकता है 22 प्लस वाई। डिफरेंस तो यहां पर है, डिफरेंस तो यहां पर है ना भैया। एक्स और एक्स वाले फ्यूज करेंगे तो बेटी होगी, और यहां 44 प्लस एक्स वाई वाले फ्यूज करेंगे तो लड़का हो जाएगा, राइट। तो आपका सेक्स क्या होगा अपकमिंग ऑर्गेनिजम्स का, ये कौन डिसाइड करता है? हेटेरोगैमेटिक पेरेंट। ये एक जैसे गैमेट नहीं बना रहा तो इट इज हेटेरोगैमेटिक, हेटेरोगैमेटिक। ये एक जैसे गैमेट बना रहा है दोनों तो इट इज होमोगैमेटिक। सेक्स कौन डिटरमाइन करेगा? हमेशा हेटेरोगैमेटिक पेरेंट। तो ह्यूमन में मेल डिसाइड करता है कि बच्चा कैसा होगा, उसका सेक्स क्या होगा। यूजुअली हमारे समाज में औरत को दोष दिया जाता है, और ये कहते हुए मुझे बिल्कुल भी खुशी नहीं है, अभी थोड़ा सा इंप्रूवमेंट आया है मेरे इलाके में, बट स्टिल लोग बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं बेटों को लेकर के। तो वहाँ पे जब बेटी पैदा होती है तो एक टाइम के बाद फीमेल के ऊपर अननेसेसरी प्रेशर आ जाता है कि अगर दो तीन लगातार बेटियां पैदा हो गई हैं तो बेटा क्यों नहीं हो रहा है, और उसके लिए काफ़ी बार उनको you know मतलब आप समझ पा रहे होंगे what I am trying to say कि काफ़ी बार कुछ ऐसे रिपरकशंस का सामना करना पड़ता है जिसके लिए she is not responsible, because ये जो सेक्स डिटर्मिनेशन का पार्ट है ये सॉलिडली मेल पर डिपेंड करता है, फीमेल का इसमें कोई कंट्रीब्यूशन है ही नहीं, राइट। अभी धीरे धीरे थोड़ा सा सिस्टम इवॉल्व कर रहा है, थोड़ा सा लोग ज़्यादा अवेयर हो रहे हैं, बट मुझे लगता है इसमें अभी और टाइम लगेगा शायद हम लोगों को इस, इस चीज़ को ना होते हुए देखने में, पर अभी तक भी ये चीज़ें चल रही हैं। गांव में इनफैक्ट ये चीज़ें थोड़ी ज़्यादा कॉमन है, जिसको सुधारने पे सरकार भी काम कर रही है, अवेयरनेस भी चलती है, हम लोग खुद भी देखते हैं। और एक ऐड है जिससे मैं पर्सनली बहुत खुश नहीं हूँ, because I do not found it apt, because that is a real target for me. मतलब ये एक जोक है, पर ये जोक नहीं है यार, मुझे बुरा लगा क्योंकि गांव में जब हम जाते हैं ना तो आपके घर की दीवारों पे ना ऐड लगे होते हैं, पेंट से बनाए हुए होते हैं बेसिकली। तो मैं घर का तीसरा बच्चा हूँ, मेरे से बड़ा भाई है, है ना, बीच में बहन है, फिर मैं हूँ, तो मैं तीसरा बच्चा हूँ। तो ऐड जो था वो पॉपुलेशन कंट्रोल के ऊपर था, और मेरे ही घर के दीवार पे बिना मुझसे पूछे, क्योंकि हम लोग तो बाहर रहते हैं, तो उसने लिखा दो बच्चे हैं मीठी खीर, तीसरा बच्चा बवासीर। <laughs> तो मेरे घर की दीवार पे मुझे कोई बवासीर बुला के चला गया भैया, मेरे को तो <laughs> <laughs> मुझे ऐसा लगा मैं अंदर घुसूं कि ना घुसूं अपने घर के। यार ये मतलब this is a real life meme, ये पता नहीं किसी ने साले ने कराया पैसे देखे कि क्या चक्कर है। तो बेटी नहीं बचाओगे तो बहू कहाँ से लाओगे, औरों के घर पे यार अलग-अलग स्लोगन लगे हुए हैं। मुझे भाई कोई मेरे घर की दीवार पे एशियन पेंट से भाई बवासीर <laughs> बोल के चला गया, मैं तो रौंदा गया भाई, मेरी भावनाएँ क्वेंच हो गई उस दिन। मेरे को ऐसा लगा भाई ये तो षड्यंत्र है यार, गांव में ना रहने के लिए दिक्कत हो जाएगी भाई, ये तो गांव जाना पड़ेगा टाइम टाइम टू टाइम, वरना ये तो कुछ भी लिख के चले जाएंगे यार। अग-, अगली बार <laughs> अगली बार आए तो कुछ भी बोल के चले जाएंगे। तो मेरे को ऐसा लगता है गांव जाना चाहिए, है ना, ज्यादा ही अवेयरनेस ना हो जाए कहीं पता लगा अगली बार इस बवासीर को गांव में घुसने ही नहीं दे रहे, तो उतना, उतना भी एडवांस नहीं होना है गांव को, अभी धीरे धीरे चलेंगे, है ना, कदम बाय कदम आगे बढ़ेंगे। तो मैं दिखाऊंगा इस बार गांव जाऊंगा, वो फोटो वोटो भी खींच रखी है, मैं I do not want to post it on Instagram क्योंकि बहुत ज्यादा ही बेइज्जती हो जाएगी, पर उसकी तस्वीर भी है मेरे पास। <laughs> तो वो सच है ये, मगर तुम्हें ऐसा लग रहा है मैं मन से बना के बोल रहा हूँ तो मैं नहीं बोल रहा, मतलब I have evidences for this, है ना, मेरे पास जिंदा लोग भी हैं एज एन एविडेंस, खुद के पिताजी भी हैं, वो भाई बहुत मजे लिए भाई सबने बैठ के, हुक्के पे बैठ के ताऊ जी मजे ले रहे हैं भैया, अलग ही गांव के बुड्ढे चपाटे सब आ गए एकदम आराम से, हाँ हाँ वाह वाह वाह, देखा बेटे ऐसा भी होता है, मैं कहा ये तुम नहीं कराया है मुझे पता है। <laughs> चलो यार, तो ह्यूमन में सेक्स डिटर्मिनेशन हमको पता है पहले से, X X X Y type, आदमी पे डिपेंड करता है सब। अब देखो भैया एक छोटे से टेबल में मेड इजी का टेबल है, प्यारा टेबल है। पहला सेक्स डिटर्मिनेशन है एक्स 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 ओ, कहां देखने को मिला था ये एक्स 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 ओ? आपका इंसेक्ट में। अभी मैंने बताया था कि आपका हैंकिंग साहब ने इस एक्स ओ को देखकर ही एक्स बॉडी नाम दिया था। तो मेल यहां पर एक्सओ है, तो मेल पे सेक्स डिटरमाइन करने का प्रेशर होगा। फीमेल दोनों गैमीट सेम बनाएगी, मेल दोनों गैमीट अलग बना रहा है, तो फीमेल एक्स एक्स है, मेल पे सेक्स डिटरमाइन करने का प्रेशर यहां पर है। काफी इंसेक्ट्स में और ग्रास हॉपर में यह चीज देखने को मिलती है। अगर आप मेल का देखें तो मेल में एक्स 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 वाई है, एक्स वाई मेल का हो जाएगा, एक्स एक्स फीमेल का हो जाएगा ह्यूमंस के अंदर, है ना। तो यहां मेल डिटरमाइन करेगा सेक्स को। ह्यूमन में और ड्रोसोफिला में यह केस देखने को मिलता है। सर कैसे पता ड्रोसोफिला में मिलता है? लिंकेज एंड रिकम्बिनेशन का डायग्राम दिखा दूं भैया। लिंकेज एंड रिकम्बिनेशन में यहां आपका दो एक्स क्रोमोसोम बने हुए हैं और मेल में एक एक्स और एक वाई बना हुआ है, ये एरो की तरह। मैंने बताया भी था आपको यहीं पर कि यहां दो एक्स हैं और यहां एक एक्स और एक वाई है, तो ड्रोसोफिला में भी X X X Y type of sex determination होता है। बर्ड में सबसे अलग है और सवाल यहीं से आएगा, इस एक लाइन से चार नंबर का सवाल आएगा। बर्ड्स में होता है Z Z Z W type का सेक्स डिटर्मिनेशन, तो मेल है यहां जेड जेड और फीमेल है जेड डब्ल्यू, यानी सेक्स कौन डिटरमाइन करेगी यहां? फीमेल। सबसे अलग टाइप का सेक्स डिटर्मिनेशन है।
और हनी भी तो सबसे अलग है, haplodiploid type of sex determination. Male जो है यानी ड्रोन, इसमें सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम होता है, ये होते हैं हैप्लॉइड। और फीमेल चाहे क्वीन हो चाहे वर्कर हो, ये होते हैं आपके डिप्लॉइड। तो इसमें पूरा का पूरा सेट ऑफ क्रोमोसोम ही बढ़ जाता है। फीमेल आपकी डिप्लॉइड होती है, मेल आपका हैप्लॉइड होता है। इसको थोड़ा ढंग से पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो आराम से। देखिए यहां क्या है आपकी फीमेल है, डिप्लॉइड फीमेल। अगर ये डिप्लॉइड फीमेल है तो ये गैमीट कैसे बनाएगी? डिप्लॉइड फीमेल है तो गैमीट कैसे बनाएगी? मियोसिस से बनाएगी भैया, मियोसिस से बनाएगी। मियोसिस से इसने क्या बना लिया है? Haploid male gamete, haploid female gamete, है ना। तो इसने क्या बना लिया? हैप्लॉइड गैमीट और हैप्लॉइड गैमीट, फीमेल गैमीट बना लिया है, बना लिया है। मियोसिस से बने हैं तो हैप्लॉइड हैप्लॉइड गैमीट हो गए। अब यहां पर है आपका हैप्लॉइड मेल, जिसमें होते हैं 16 क्रोमोसोम, फीमेल में होते हैं डबल यानी 32 क्रोमोसोम। अब ये मेल है तो ये मेल आपका गैमीट बनाना चाहता है हैप्लॉइड, हैप्लॉइड से हैप्लॉइड गैमीट बनाना चाहता है तो कैसे बनेंगे? माइटोसिस से बनेंगे, माइटोसिस से बनेंगे। यहां पर क्या हो जाएगा? हैप्लॉइड गैमीट बन जाएगा, हैप्लॉइड गैमीट बन जाएगा। अब देखिए दोस्त, जब ये हैप्लॉइड गैमीट फीमेल वाला और हैप्लॉइड गैमीट मेल वाला साथ में फ्यूज करेंगे तो क्या बन जाएगा? डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म बन जाएगा। क्या बनेगी? डिप्लॉइड फीमेल, डिप्लॉइड फीमेल बनेगी। और मेल कैसे बनेगा? मेल कैसे बनेगा भैया? ये जो फीमेल गैमीट है ये बिना फर्टिलाइजेशन के ही पार्थेनोजेनेसिस कर लेगा। हैप्लॉइड है ना, तो फर्टिलाइजेशन से तो बनेगा नहीं, ये डायरेक्टली पार्थेनोजेनेसिस कर लेगा, तो ये क्या बना लेगा? हैप्लॉइड मेल बना लेगा। ऐसे बनता है आपका मेल डायरेक्टली फीमेल गैमेट के पार्थेनोजेनेसिस से, और ऐसे बनती है फीमेल। तो अब अगर आप देखोगे तो क्या इस मेल का कोई फादर है? क्या इस मेल का कोई बाप है? नहीं, सिर्फ और सिर्फ मां है। और क्या इस मेल का कोई बच्चा होगा? क्या इस मेल का कोई बच्चा है, कोई बेटा है? नहीं, ये मेल गैमीट बना रहा है फीमेल तैयार करने के लिए, तो इसका डायरेक्टली कोई बेटा नहीं है और इसका डायरेक्टली कोई बाप नहीं है, इसका नाना है और दोयता है।
करेक्ट? जैसे ये वाला मेल है भाई, इसका कोई बेटा नहीं है, ये आगे चल के एक फीमेल बेटी बना रहा है, लेकिन इस बेटी का तो आगे चल के बेटा होगा ना, यानी इसका डायरेक्ट बेटा नहीं है, इसकी बेटी का बेटा है। और इसका डायरेक्ट कोई पापा नहीं है लेकिन इसकी मम्मी का पापा है, यानी इसका बेटा नहीं है, दोता है, इसका बाप नहीं है, नाना है, या दादा या ग्रैंडसन बोल लो कि सन नहीं है ग्रैंडसन है, फादर नहीं है ग्रैंडफादर है। ये अजब गजब करामात हमको देखने को मिलती है हनी बी में, जहां मेल होता है हैप्लॉइड और फीमेल होती है डिप्लॉइड, तो पूरा का पूरा सेट ऑफ क्रोमोसोम ही यहां पर आपका अलग-अलग होता है, इसीलिए इसे haplodiploid type of sex determination कहा जाता है। करेक्ट है जी। यह है आपका sex determination in honey bee. एक बार इसको पुस्तक में देख करके आ जाते हैं और फिर म्यूटेशन की तरफ हम लोग बढ़ रहे होंगे। देखिए, देखिए क्या हुआ। अगर आप सेक्स डिटर्मिनेशन की बात करें तो सबसे पहले इसकी पढ़ाई इंसेक्ट में हुई। हैंकिंग साहब ने देखा कि जो मेल इंसेक्ट हैं इनमें जब स्पर्मेटोजेनेसिस हो रही है तो 50% स्पर्म में कोई चीज गई और 50% में वो चीज नहीं गई। बाद में पता लगा कि that was x chromosome, क्योंकि इंसेक्ट में मेल एक्स ओ टाइप का होता है तो आधे क्रोमोसोम, आधे जो गैमेट है इनमें एक्स गया, आधे क्रोमोसोम, क्या कह रहा हूं भाई, आधे गैमेट में एक्स गया, आधे गैमेट में एक्स नहीं गया। तो 50% of gametes are carrying X body, 50% of gametes are not carrying X body. Correct? ये हैंकिंग साहब ने हमको बताया। तो इन्होंने कहा कि भैया इंसेक्ट में जो सेक्स डिटर्मिनेशन है वो एक्स एक्स एक्सो टाइप है, है ना। तो ये जो एक्स है that is sex chromosome, जबकि सेक्स क्रोमोसोम को छोड़ के बाकी सारे जो बचते हैं इन्हें ऑटोसोम्स कहा जाता है, राइट। तो कई इंसेक्ट हैं जो एक्सो टाइप सेक्स डिटर्मिनेशन दिखाते हैं। ह्यूमंस में आपका X Y type of sex determination है, और अगर आप कुछ बर्ड्स को देखें तो आपका Z Z Z W type का सेक्स डिटर्मिनेशन है जो सबसे ज्यादा डिफरेंट है, जहां फीमेल सेक्स को डिटरमाइन करती है। यहां मेल के पास जेड और जेड क्रोमोसोम है, जबकि फीमेल के पास जेड और डब्ल्यू क्रोमोसोम है। ह्यूमन में अगर आप देखें तो male is responsible for determination of sex. ये दो अलग-अलग टाइप के गैमीट्स बनाता है, 50% में एक्स जाएगा, 50% में वाई जाएगा।
और ये फीमेल गैमेट के साथ कंबाइन करने की इक्वल पॉसिबिलिटी रखते हैं। यानी हर बार जब भी सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा, बच्चा या बच्ची होने के पॉसिबिलिटी 50-50% होगी। मेल भी हो सकता है बच्चा, फीमेल भी हो सकता है। अगर आप हनी बी को देखें तो यहाँ पे फीमेल जो है, चाहे क्वीन हो चाहे आपकी वर्कर हो, या आपकी डिप्लॉयड होगी, जबकि मेल जो है आपका ड्रोन या आपका हैप्लॉइड होगा। <coughs> तो फीमेल में 32 क्रोमोसोम होते हैं और मेल में सिर्फ 16 क्रोमोसोम होते हैं। तो male is haploid, female is diploid, इसीलिए इसे haplodiploid type of sex determination कहा जाता है। करेक्ट है? यह है आपका अभी तक का सारा का सारा काम। अब हम म्यूटेशन पढ़ेंगे, सिर्फ इतना ही है, एंड then pedigree के कुछ सवाल हम लोग सॉल्व करेंगे पेडिग्री समझने के बाद। बहुत प्यारा टॉपिक है पेडिग्री, और उसके बाद बहुत ज्यादा टाइम आपको लगेगा नहीं, क्योंकि हमारी डिजीजेस बचेंगी जो पेडिग्री के साथ आप लिंक करके ही समझ सकते हो। तो अभी हमारा मेन मुद्दा जो है यह है म्यूटेशन पे। एक चीज जो मैं आपको पहले बता रहा हूं, आराम से सुनिएगा। Mutation is a topic which is about to get repeat in next chapter also, that is molecular basis of inheritance. मैं अगले CHAPTER का म्यूटेशन वाला पार्ट यहीं करा रहा हूं मिला जुला करके, तो कोई नेक्स्ट सेशन में ये नहीं बोलेगा कि सर म्यूटेशन नहीं कराई। मैं म्यूटेशन थोड़ी डिटेल में पढ़ा रहा हूं जिससे इस CHAPTER की म्यूटेशन और नेक्स्ट CHAPTER की म्यूटेशन आपको साथ समझ में आ जाए, तभी मजा है ना भाई। अदरवाइज तो फिर हर टॉपिक को अलग-अलग पढ़ते रहेंगे तो it will create unnecessary chaos. अगले CHAPTER में ऑलरेडी बहुत डेटा है जो आपको पढ़ना है। पहले ही CHAPTER सबसे ज्यादा महाभारत CHAPTER है, पहले ही उसको 8-9 घंटे बिना आप कंप्लीट नहीं कर सकते। अब उसमें भी अगर आप छोटे-मोटे topics को इंपॉर्टेंस देने लगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो म्यूटेशन पूरा यही निपटा लेते हैं। म्यूटेशन क्या होती है? जेनेटिक मटेरियल में चेंज आ जाना is mutation. For example, आपको पता है भैया ये आपका डीएनए है, ये आपका डीएनए है, ये डीएनए आगे चल के क्या बना सकता है? आपका आरएनए बना सकता है। और ये आरएनए आगे चल के क्या बना सकता है? आपका प्रोटीन बना सकता है। ये आरएनए आगे चल के आपका प्रोटीन बना सकता है। अब समझ लीजिए आपने डीएनए में कोई म्यूटेशन कर दी, चेंज कर दी, यहां पे छोटी सी गड़बड़ी कर दी, तो क्या ये डीएनए की गलती आरएनए में नहीं जाएगी? डीएनए से ही आरएनए बनता है। अगर आप पढ़ोगे ही डीएनए का सीक्वेंस गलत तो आरएनए भी तो गलत ही बनेगा, और अगर आप आरएनए ही बनाओगे गलत तो प्रोटीन भी तो गलत बनेगा। यानी जब आप डीएनए में चेंज करते हो तो आप टेक्निकली जीनोटाइप चेंज कर रहे हो, आप जेनेटिक मटेरियल चेंज कर रहे हो ना, आप जीनोटाइप चेंज कर रहे हो। लेकिन जब ये डीएनए की गलती आरएनए में जाती है, आरएनए की गलती प्रोटीन में जाती है, तो ओवरऑल आपकी बॉडी में जो प्रोटीन बन रहा है, जो आपको एक्सप्रेशन दे रहा है, ये फिनोटाइप भी तो चेंज करेगा ना।
प्रोटीन बनता है तो आपकी बॉडी में कोई ना कोई काम करता है जो दिखाई देता है, तो फिनोटाइप भी तो चेंज होगा। बिल्कुल होगा सर, सही बात है। तो आपका फिनोटाइप भी तो यहां पर चेंज होगा। तो ये जो गलती है ये आपकी डीएनए से आरएनए, आरएनए से प्रोटीन चलती चली जाती है। इस गलती को हम लोग क्या कहते हैं? गलती नहीं, ये इंपॉर्टेंट भी है आपकी फॉर इवोल्यूशन पर्पस, लेकिन कई बार ये जानलेवा हो सकती है। इसको आप क्या कहते हैं? म्यूटेशन कहते हैं, राइट। तो अगर आप देखें तो इट इज ऑल्टरेशन या चेंज इन डीएनए सीक्वेंस। तो डीएनए में चेंज करोगे तो जीनोटाइप आपने चेंज किया, और इसके बाद प्रोटीन तो खुद ब खुद ही चेंज हो जाएगा आगे फ्लो के साथ साथ, तो फिनोटाइप भी चेंज हो जाएगा। तो मियोसिस में रिकम्बिनेशन और क्रॉसिंग ओवर होता है एंड म्यूटेशन भी आपके नेचर में होती रहती हैं। ये दोनों चीजें मिलकर के Variation लेकर आती हैं अगली जनरेशन के अंदर, करेक्ट। आपका यहां पर क्या हो सकता है, डीएनए का कोई पार्ट डिलीट भी हो सकता है, कोई पार्ट गेन भी हो सकता है, ऐड भी हो सकता है, कोई सेगमेंट आपका रिवर्स भी हो सकता है। तो जब आप डीएनए में चेंज करोगे, जीन में चेंज करोगे, तो जीन कहां पाया जा रहा है? क्रोमोसोम में ना, तो ओवरऑल क्रोमोसोम में भी आपका चेंज होता है, और इन म्यूटेशन की वजह से कैंसर भी हो सकता है, राइट। इन चेंजेस की वजह से कैंसर भी हो सकता है। तो इनको सबसे पहले देख लेते हैं, इन सारे के सारे चेंजेस को आराम से समझ के कि म्यूटेशन किस हिसाब से हो सकती है। Let's try to understand this, आराम से देखिएगा। म्यूटेशन क्या है? ऑल्टरेशन और change in DNA that is genotype that can even change that can even change protein और फिनोटाइप, करेक्ट। अब आपका क्रोमोसोम है, उसके अंदर जीन्स पाए जाते हैं। भैया ये आपका क्रोमोसोम है, इस क्रोमोसोम में क्या है? डीएनए पैक्ड है। इस क्रोमोसोम में क्या है? डीएनए पैक्ड है। तो अगर आप इस डीएनए में चेंज कर रहे हैं तो आपका ओवरऑल क्रोमोसोम में चेंज नहीं होगा क्या? होगा। तो if DNA is altered, chromosome is also mutated. इसको हम क्या कहते हैं? क्रोमोसोमल एबरेशन, जिनके बारे में आज और पढ़ेंगे। लास्ट हमारा लेक्चर का टॉपिक वही है, chromosomal diseases, chromosomal aberration, correct. Aberration मतलब डिस्टर्बेंसेस। तो क्रोमोसोम भी ओवरऑल डिस्टर्ब हो जाएगा अगर आप डीएनए के साथ छेड़खानी करोगे तो, राइट। और ये एबरेशंस क्या कॉज कर सकते हैं? ये aberration they can cause cancers, अलग-अलग टाइप के कैंसर ये कॉज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां पर देखिए, यहां पर एक डीएनए है, इस डीएनए का सीक्वेंस कुछ इस हिसाब का है, A T G C A T A C A C, ये आपका डीएनए का सीक्वेंस। अब इस डीएनए के सीक्वेंस में आपका एक पार्ट डिलीट हो गया, आपका एक पार्ट डिलीट हो गया, आपका है A T G C, A T delete कर दिया मैंने, फिर बचा आपका ए सी ए सी। ये क्या हो गई भैया? ये हो गई डिलीशन। कैसी म्यूटेशन है ये? ये म्यूटेशन कैसी है? ये म्यूटेशन है आपकी डिलीशन, ये म्यूटेशन है आपकी डिलीशन, करेक्ट। अगर आप देखें तो दूसरा क्या हो सकता है? दूसरा हो सकता है इंसर्शन, इसके बीच में और एक पॉइंट ऐड कर दो, जैसे A T G C G C और ऐड कर देता हूं मैं यहां पर, जी सी मैंने और ऐड कर दिया है, है ना, A T A C A C. तो मैंने क्या किया है यहां पर, जी सी दो बार ऐड कर दिया, ये जी सी था, ये जी सी और ऐड कर दिया। तो what is it? It is repetition, it is repetition. एक और बार मैंने रिपीट कर दिया है जो था उसी को। फिर मैं क्या कर सकता हूं, इंसर्शन, कोई नया पार्ट मैं ऐड कर दूं जो पहले नहीं था, जैसे A T G C G A नहीं था, जी ए डाल दिया, देन उसके बाद आपका A T A C A C. तो यहां मैंने क्या ऐड किया है, यहां मैंने ऐड किया है जी ए जो पहले नहीं था, तो मैंने क्या किया है, इंसर्शन, मैंने कुछ इंसर्ट कर दिया है।
फिर मैंने कोई पार्ट हटा करके उसकी जगह दूसरी पार्ट को ऐड कर दिया, that will be called as substitution, कि मैंने किसी पार्ट को दूसरे पार्ट से सब्स्टिट्यूट कर दिया, राइट, that is substitution. तो अल्टीमेटली डिफरेंट तरीके के म्यूटेशन हो सकते हैं। ये तो बहुत छोटी चीजें हैं, मेन जो हमें पढ़नी है वो है point mutation and frame shift mutation. Sir ये क्या होती है? पॉइंट म्यूटेशन दिखाता हूँ। यहां देखिए, this is a DNA, T A A C T G C A G G T. यहां है टी का टी, ए का ए, ए का ए, सी का सी, टी का सी। भाई यहां टी है तो यहां सी कैसे? जी का जी, सी का सी, ए का ए, जी का जी, जी का जी, टी का टी, यानी इस टी की जगह ए आ गया है, सी आ गया है, सॉरी। मतलब एक पॉइंट पे, सिर्फ एट वन पॉइंट अगर डीएनए चेंज हो रहा है तो it is called as what? It is called as point mutation. सिर्फ एक पॉइंट पर चेंज हो रहा है। इसका सबसे क्लासिक एग्जांपल है सीकल Cell अनीमिया। सबसे क्लासिक एग्जांपल है, खतरनाक एग्जांपल। एक पॉइंट पे आपके पूरे Cell में इतना बड़ा डीएनए है, उसके एक पॉइंट पे चेंज होने से क्या होता है वो आपको बताता हूं। सीकल Cell अनीमिया के अंदर यह आपकी गोल मटोल बाय कनकेव डिस्क शेप आरबीसी है। ये गोल मटोल बाय कनकेव डिस्क शेप जो आरबीसी है ये आपकी सीकल शेप हो जाती है, दराती शेप हो जाती है। किस वजह से? एक पॉइंट म्यूटेशन की वजह से, एक पॉइंट म्यूटेशन की वजह से, एक पॉइंट म्यूटेशन की वजह से। क्या हुआ यहां पर? हीमोग्लोबिन जो है इसमें दो प्रकार की चेन्स होती हैं, अल्फा चेन्स और बीटा चेन्स, ठीक है। तो इसके बीटा चेन की, बीटा ग्लोबिन चेन की, बीटा ग्लोबिन चेन की सिक्स्थ पोजीशन पर, बीटा ग्लोबिन चेन की सिक्स्थ पोजीशन पर ग्लूटामिक एसिड की जगह, ग्लूटामिक एसिड की जगह वेलिन आ जाता है। यानी एक अमीनो एसिड है ग्लूटामिक एसिड जिसकी जगह वेलिन आ जाता है, तो इसको हम क्या कहते हैं? सीकल Cell अनीमिया कहते हैं। डीएनए में क्या चेंज हुआ? डीएनए में क्या चेंज हुआ? जी ए जी था, जी ए जी था, इसकी जगह क्या हो गया? G T G. G A G की जगह क्या हुआ? G T G. तो जो आरएनए बना इसमें क्या हुआ? जो आरएनए बना इसमें क्या हुआ आपका जी ए जी की जगह क्या हो गया, जी ए जी की जगह क्या हो गया, जी यू जी हो गया, जी यू जी हो गया। एंड जो प्रोटीन बना फिर वो भी चेंज होगा। प्रोटीन में क्या हुआ आपका, जैसा मैंने बताया ग्लूटामिक एसिड की जगह क्या आ गया, वेलिन आ गया। और इस वेलाइन के आने से टोटल आपका जो ये बाइकनकेव डिस्क शेप आरबीसी थी, ये सिकल शेप आरबीसी हो गई। क्या हो जाता है, हेमोग्लोबिन जो है ये पॉलीमराइज होना स्टार्ट हो जाते हैं। सोच के देखो, कोई खुला खुला है आपका मस्त पड़ा हुआ है तो बहुत ज्यादा स्पेस चाहिए इसको, बड़ी आरबीसी में है बैठा हुआ है मस्त एकदम। कोई सिकुड़ गया, पॉलीमराइज हो गया, सारे मॉलिक्यूल पास पास आ गए, तो ये सिकुड़ गया तो ओवरऑल पूरे की पूरी आरबीसी भी सिकुड़ जाती है। तो लो ऑक्सीजन लेवल पे पॉलीमराइज हो जाता है haemoglobin. Haemoglobin polymerizes at low oxygen tension, therefore आपका ये सिकल शेप आरबीसी हो जाती है। Just because of this point mutation, GAG की जगह जीयूजी आया और खेल खत्म। पूरी बॉडी की आरबीसी, इतनी सारी आरबीसी हमारी बॉडीज में, सारी की सारी अपनी शेप चेंज कर लेंगी सिर्फ इस पॉइंट म्यूटेशन की वजह से, एक पॉइंट पे चेंज होने की वजह से। That is the प्रकोप of point mutation. Frame shift mutation क्या है? जब भी आप आरएनए को पढ़ते हैं ना, जब भी आप आरएनए के सीक्वेंस को रीड करते हैं तो तीन नाइट्रोजनस बेसिस मिल करके एक अमीनो एसिड बनाते हैं, इसे हम कोडॉन कहते हैं। जैसे ये तीनों है, ये एक कोडॉन है, ये तीनों एक कोडॉन है, ये तीनों एक कोडॉन है, ये तीनों एक कोडॉन है। अभी ये तीनों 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 मिलकर एक कोडॉन बना रहे हैं। अब आपने बीच में क्या कर दिया, इंसर्शन कर दी, एक ये चीज आपने एक्स्ट्रा ऐड कर दी। भैया आगे का तो फ्रेम ही सरक गया। यहां पे तीन कोडॉन थे, यहां पे तीन मिलकर एक कोडॉन बना रहे थे, अब ये बीच में आ गया, अब ये एक कोडॉन है, अब ये एक कोडॉन है, ये आपका अलग ही हो गया, बाहर हो गया। तो यहां फ्रेम पढ़ो, ATG, ATG, AGT, AGT. अब यहां देखना गड़बड़, सीसीए, जीसीसी गड़बड़ हो गई, एजीटी, एएजी गड़बड़ हो गई, और ये टी अलग ही पड़ा हुआ है। तो क्या ये सीसीए और ये जीजीसी सेम अमीनो एसिड बनाएंगे? नहीं। क्या ये एजीटी और ये एएजी सेम अमीनो एसिड बनाएंगे? नहीं। देख लो भाई, यहां पर पहले क्या बन रहा था, टायरोसिन, टायरोसिन बना, सेरीन, सेरीन बना, ग्लाइसिन, आर्जिनिन बना, सेरीन, फिनाइल एलेनिन बना। बैंड बज गई पूरे प्रोटीन की।
पूरे प्रोटीन की ही बैंड बज गई है। क्यों? क्योंकि डीएनए में जो चेंज किया वो आरएनए में पहुंचा, आरएनए का चेंज प्रोटीन में पहुंचा और तबाही मच गई, क्योंकि आपने फ्रेम शिफ्ट कर दिया है। इसके आगे मैं एक और ऐड कर दूं, फिर फ्रेम शिफ्ट हो जाएगा। एक और ऐड कर दूं, अगर तीन ऐड कर दिए तो फ्रेम सेम रहेगा। कैसे? यहां समझ लीजिए मैंने ऐड कर दिया ए ए टी, तो ATG same, AGT same, CCA same, ATT बीच में ऐड हुआ और एजीटी सेम, यानी यहां जो अमीनो एसिड बनेगा इसके बीच में एक नया अमीनो एसिड और आ जाएगा, पर बाकी सबका फ्रेम एकदम सेम रहेगा। गड़बड़ी इससे भी होगी, ये नया अमीनो एसिड आएगा, ये प्रोटीन के स्ट्रक्चर को तो डिस्टर्ब करेगा ही, लेकिन फ्रेम जो है वो आपका बहुत ज्यादा डिस्टर्ब नहीं हो रहा है। तो जब आप तीन न्यूक्लियोटाइड हटाते हैं या तीन न्यूक्लियोटाइड लगाते हैं तब कोई बहुत ज्यादा फ्रेम पे फर्क नहीं पड़ता। भाई ऐसा समझ के देखो ना यार, रेल के डब्बे हैं, सबका साइज बराबर है, सबका साइज बराबर है। अब यहां पर ये मैग्नेट समझ लो भाई, है ना, यहां समझ लीजिए भाई, ये आपका छोटा मैग्नेट है, इसके ऊपर एक और मैग्नेट लगा दिया, इसके ऊपर एक और मैग्नेट लगा दिया, है ना, इसके ऊपर एक और मैग्नेट लगा दिया। अब इसके बीच में मैंने एक जबरदस्ती अपने मनपसंद का मैग्नेट ऐड कर दिया, है ना, फिर एक लगा दिया, फिर एक लगा दिया। अब ये बीच में जो मैंने लाल कलर का मैग्नेट लगाया, इससे इनके फ्रेम पे कोई फर्क थोड़ी पड़ा। ये ग्रीन वाला कोडोन वैसा ही है, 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 बीच में एक अमीनो एसिड एक्स्ट्रा ऐड हो गया ये लाल वाला, बाकी सबका फ्रेम वही है, क्योंकि ये पूरा का पूरा मैंने तीन nitrogenous bases as it is add किए। अगर इसकी जगह कुछ छोटा सा लगा दूं गड़बड़ी हो जाएगी। अगर इसकी जगह लेट से मेरे पास कुछ गोली वोली पड़ी होगी भाई, आई नीड टू चेक, है ना, मैग्नेट की गोली भी रखता हूं भैया मैं, बहुत खतरनाक आदमी हूं। अब इसकी जगह मैंने ये लगाया भैया, ये गोली लगाई मैग्नेट की और इसको यहां चिपका दिया, हो गई फ्रेम की अइयां बैयां, हो गई ना भाई। जब तीन ऐड किए बीच में एकदम बराबर साइज के, कोई फर्क नहीं पड़ा। अब ये बीच में ऐड कर दिया, अलग ही दिख रहा है भाई, सारे फ्रेम को खत्म कर दिया भाई इसने, है ना, सारा फ्रेम खा गया क्योंकि इसका साइज ही अलग है। सारे कोडॉन तीन तीन नाइट्रोजनस बेसिस के बने हुए थे और ये भैया बीच में अलग ही आए हैं एक अजब सा साइज लेके, तो जाहिर सी बात है ये बाकियों के साथ कोप अप नहीं कर पाएगा। सिंपल, करेक्ट है। ये है आपका सिकल सेल अनीमिया जो हमने लास्ट में देखा, and this is your frame shift mutation. Mutagens क्या होते हैं, नाम से ही तोड़ने की कोशिश करो। म्यूटा मतलब म्यूटेशन, जन मतलब जनरेटिंग, तो ऐसे केमिकल्स या ऐसे एजेंट्स जो म्यूटेशन को कॉज करते हैं, they are called as mutagens. These agents, these agents causes mutation. These agents causes mutation. For example, X-ray, UV ray, gamma ray, mustard gas, formaldehyde, ये सारी चीजें आपकी म्यूटेशन कॉज करती हैं, तो इनसे दूर ही रहना चाहिए। <coughs> ये जो यूवी रे है, it makes thymine dimers, thymine dimers मतलब, मतलब डीएनए अगर आप देखो तो एडेनिन थाइमीन के साथ बॉन्ड बनाता है। यहां पर क्या होगा, थाइमीन ही थाइमीन के साथ बॉन्ड बना लेगा, जो कि आपका एक गलत सीक्वेंसिंग है। इसकी वजह से क्या हो सकता है, कैंसर भी हो सकता है। इसीलिए हम कहते हैं कि यूवी रेडिएशन कैंसर कॉज करती हैं, तो ये थाइमिन डाइमर बनवा देती है। दो थाइमिन को ही आपस में बॉन्ड करा देंगी, which is normally not feasible, लेकिन ये करा सकती हैं, इनका भौकाल ही इतना बड़ा है। करेक्ट। ये है आपकी mutagens, these are your mutagens. NCERT में पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है म्यूटाजन के बारे में। जन जन की है यही पुकार, पढ़ा जाए म्यूटाजन को इस बार। म्यूटाजन के बारे में क्या लिख दिया है, पॉइंट म्यूटेशन क्या है, सिंगल बेस पेयर में अगर चेंज आ रहा है इट इज पॉइंट म्यूटेशन, जो कि सीकल सेल अनीमिया का एग्जांपल हमने यहां पर देखा। और फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन में अगर तीन नाइट्रोजनस बेस लगाओगे या डालोगे तो फ्रेम शिफ्ट नहीं होगा, एक या दो घुसाओगे या हटाओगे तो फ्रेम शिफ्ट हो जाएगा। म्यूटेजेंस में आपका यूवी रेडिएशन आती है और कुछ दिया हुआ नहीं है, पर हमने काफी चीजें ऐड कर दी इसने, केमिकल भी और भी कई चीजें हमने ऐड करी। यहां तक करेक्ट है? सवाल सॉल्व किए जाएं फटाफट बताइए दोस्त। यार इतना लैग कुछ है नहीं जितना आप कर रहे हो, अब मुझे नहीं लगता कि इतना लैग है।
है ना। और अभी तो हम लोगों ने भाई काफी कुछ पढ़ना है, काफी कुछ पढ़ना है। बच्चा कितना है एक बार कोई बता पाएगा? मैं देखता नहीं हूँ यूजुअली यार क्लास के टाइम पे फोन, है ना, देख सकता हूँ बट नहीं प्रेफरेबल लगता खुद को ही। कितना बच्चा बैठा हुआ है अभी क्लास के अंदर? एंड, uh, जब हमने स्टार्ट किया था तो कितना था, अगर कोई बताना चाहे तो? 1000 बच्चा बैठा हुआ है, ग्रेट। और जब हमने शुरू किया था उस टाइम पे अराउंड कितने बच्चे होंगे क्लास में, अगर आपको रेफरेंस है थोड़ा बहुत तो, बिकॉज आप लोग देखते ही होंगे इतना तो। फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन से कोई डिजीज नहीं होगी, बीच में अगर कोई अनइवन अमीनो एसिड आ जाए बिल्कुल डिजीज होगी, क्यों नहीं होगी। ढाई हजार के आसपास, बढ़िया, चलिए कोई बात नहीं। तो हम लोग अभी सवाल सॉल्व कर लेते हैं थोड़े थोड़े। पहले देखेंगे हम लोग कि उस सवाल में पोल लगाने की जरूरत है भी या नहीं। फ्रीक्वेंसी, तब तक आप चैट में शुरू हो जाइए अगर आप क्वेश्चन मुझसे पहले पढ़ लेते हैं तो। Frequency of recombination between gene pair on same chromosome as a measure of distance between gene to map their position, यानी क्रोमोसोम मैप, लिंकेज मैप के बारे में किसने बताया? एल्फ्रेड स्टूटेवेंट साहब ने बताया, बाकी सबका नाम लेने देने में कहीं है ही नहीं, राइट। एल्फ्रेड स्टूटेवेंट साहब ने जेनेटिक मैप के बारे में हमको बताया। एक्सो टाइप ऑफ सेक्स डिटर्मिनेशन किसमें थी? बर्ड में जेड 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 डब्ल्यू थी। मंकी हमसे रिलेटेड है, एक्स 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 वाई है। ड्रोसोफिला जो है उसके अंदर हमने देखा एक्स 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 वाई है हमारा वाला ही। ग्रास हॉपर और ज्यादातर इंसेक्ट में आपका एक्स एक्स एक्सो टाइप का है, तो डी हो जाएगा, डी हो जाएगा। Given below are two statement, इसमें लगा देते हैं भैया पोल, क्योंकि 30 सेकंड में तो आप सवाल ही पढ़ पाओगे। Mendel's law of independent assortment does not hold good for genes that are located closely on same chromosome. अगर लिंकेज है तो मेंडल साहब का इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का लॉ फेल हो जाएगा, सही बात है। Closely located genes assorted independently, भाई क्लोजली लोकेटेड यानी लिंक होंगे तो इंडिपेंडेंटली असॉर्ट कैसे होंगे, वो तो साथ साथ रहना चाहेंगे। तो पहली स्टेटमेंट सही है, दूसरी स्टेटमेंट गलत है, है ना। तो A is correct, R is not correct, D हो जाएगा, एकदम हो जाएगा भैया। दूसरी स्टेटमेंट ही गलत है तो आपका, अरे यार क्या बात है, बहुत शानदार, मतलब पढ़ने वाले बच्चे टिके हुए हैं एंड तक, जो कि एक अच्छी चीज है। ये भैया सॉल्व करना पड़ेगा, एक मिनट का टाइम ले लो, आराम से, आराम से सॉल्व करो, है ना। रिकम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी दे रखी है, लिंकेज नहीं दे रखी, पहले बता रहा हूं। Recombination frequency between A and C is 5%, है ना, अलग कलर से बना लेते हैं।
ए और सी के बीच में पाँच परसेंट रिकम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी है, यानी रिकम्बाइन नहीं कर रहे, मतलब साथ साथ प्रेजेंट है। तो पहले मैं ए को लिख लेता हूं, बाद में सी को लिख लेता हूं, ठीक है। फिर है आपका बी और सी के बीच में पंद्रह परसेंट और बी और डी के बीच में नौ परसेंट। बी और सी के बीच में पंद्रह परसेंट और बी और डी के बीच में नौ परसेंट। ए और बी के बीच में है बीस परसेंट, यानी ए और बी सबसे ज्यादा रिकम्बाइन कर रहे हैं, यानी ये सबसे कम लिंक्ड है, तो ए और बी के बीच में अच्छी खासी दूरी होगी और सी और बी के बीच में कम दूरी होनी चाहिए। सी और बी के बीच में पंद्रह परसेंट है, बी और डी के बीच में नौ परसेंट हो जाएगी। बी और डी यहां लिख के देखते हैं, बी और डी के बीच में नौ परसेंट है और सी और डी के बीच में चौबीस परसेंट है, ठीक है, दूर दूर है। और ए और डी के बीच में ट्वेंटी नाइन परसेंट है, सबसे दूर है ये। बताइए भैया क्या होगी कॉम्बिनेशन, फटाफट बताइए। एसीबीडी हो जाएगी, करेक्ट ही है ना भाई, लिखकर देख लीजिए। ए और सी जो है इनमें पांच परसेंट है, तो एसीबीडी हो जाएगी, है ना। जिसकी रिकम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी सबसे कम है मतलब वो सबसे पास है, तो ए और सी सबसे पास होने चाहिए, सबसे पास है, है ना। बी और सी में पंद्रह परसेंट है और बी और डी में नौ परसेंट है, यानी बी और सी पंद्रह परसेंट रिकम्बाइन कर रहे हैं तो थोड़े दूर दूर होने चाहिए, और बी और डी जो है पास पास होने चाहिए, वो हमने बनाया भी है ना, तो ए सी बी डी आपकी हो जाएगी, करेक्ट। ये लिंकेज मैप का अच्छा सवाल था, वेरी गुड क्वेश्चन। ओके भाई, बहुत ज्यादा ही कबाड़ा कर दिया है लोगों ने। ए बी सी डी, हाँ चलो कुछ ना मिले तो ये तो करना ही था। <coughs> देखो सॉल्व करना सिखाता हूं, बहुत ज्यादा गड़बड़ी करी है तुमने। जब कुछ ना मिले तो एक लाइन खींचो और एक जगह पर ए लिख दो, और ए के रेफरेंस में बाकी सारी चीजें देखो। ए और सी पांच परसेंट रिकम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी दिखा रहे हैं, यानी ए और सी तो सबसे पास हैं, चाहे यहां सी लिख लो चाहे यहां सी लिख लो, ठीक है। बी और सी पंद्रह परसेंट है, ए और डी ट्वेंटी नाइन परसेंट है, यानी ए और डी सबसे दूर है। ए और डी में रिकम्बिनेशन सबसे ज्यादा हो रही है, यानी लिंकेज सबसे कम है, तो ए और डी सबसे दूर है, ठीक है, ट्वेंटी नाइन परसेंट, करेक्ट। ए और डी सबसे दूर है। फिर आप देखो बी और सी पंद्रह परसेंट, बी और डी नौ परसेंट, तो बी और सी अगर मैं यहां लिखूं, बी और सी अगर मैं यहां लिखूं तो पंद्रह परसेंट यानी पास पास है थोड़े से, और बी और डी अगर आप देखो तो नौ परसेंट के आसपास, और ए और डी कहां है, ए और बी में अगर आप देखें तो बीस परसेंट की रिकम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी है, थोड़े और दूर हो गए, करेक्ट है। और सी और डी चौबीस परसेंट है, ये भी अच्छे खासे दूर है। हाँ तो करेक्ट है, ए सी बी डी, इसके अलावा कुछ बन ही नहीं रहा है, मतलब पहला जो हमने लगाया वही सबसे करेक्ट था। सारी चीजें आपकी एकदम सही तरीके से अलाइंड है दोस्त, तो कोई पंगा कोई भसड़ है ही नहीं। आपको और इजी तरीके से सॉल्व करना है, लिख लो पास पास कौन, ए और सी आपका क्लोजेस्ट है ना, या ऐसे लिख लो ए और सी में लिंकेज आपकी सबसे ज्यादा, पाँच एरो लगा लो, लिंकेज सबसे ज्यादा, पाँच एरो लगा लो, पाँच परसेंट यहां पर रिकम्बिनेशन है, यानी रिकम्बिनेशन सबसे कम तो लिंकेज सबसे ज्यादा। फिर है आपका बी और डी में, बी एंड डी में लिंकेज आपकी थोड़ी कम, तीन एरो लगा लो, ठीक है। फिर आपका क्या हो जाएगा, फिर आपका बी एंड सी पंद्रह परसेंट, बी एंड सी पंद्रह परसेंट, फिर हो जाएगा आपका सी एंड डी चौबीस परसेंट, या आपका ए एंड बी भी रहता है, ए एंड बी बीस परसेंट, तो लिंकेज आपकी कम। फिर आपका चौबीस, फिर आपका उनतीस, सी एंड डी आपका चौबीस परसेंट, तो लिंकेज और कम। अब ये आप क्यों कर रहे हो सर, सवाल तो सॉल्व हो गया, क्योंकि आप एग्जैक्टली इनके बीच का डिस्टेंस भी पता लगा सकते हो, मैं उसके लिए कर रहा हूं। A and D is equal to twenty nine percent, linkage और कम। मतलब अल्फ्रेड स्टूर्टेवेंट साहब ने क्या सोचा होगा, मैं वो आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब देखिए ए और सी में लिंकेज सबसे ज्यादा, तो ये सबसे पास पास रखो, सबसे कम डिस्टेंस है इनके बीच में, ये सबसे ज्यादा लिंक्ड है। बी और डी में लिंकेज आपकी ठीक ठाक है, तो यहां पर आपको इसको मिटा करके थोड़ा सा पास लाना होगा। बी और डी जो है इसको भी आप ठीक ठाक पास ला सकते हो। बी और डी में भी लिंकेज अच्छी खासी है। बी और सी में लिंकेज और कम है तो इनके बीच में थोड़ी और दूरी बढ़ाई। ए और बी के बीच में लिंकेज और कम है तो इनमें और दूरी बढ़ाई। सी और डी के बीच में लिंकेज और कम है तो और दूरी बाय डिफॉल्ट बढ़ गई, और ए और डी में सबसे ज्यादा दूरी है तो एकदम करेक्ट मैप बन गया, और दूरी भी आपने लगभग लगभग सेम बताई है। That's how linkage map is formed. इनके बीच की दूरी भी आप जज कर सकते हो, जस्टिफाई कर सकते हो। कुछ ना समझ में आए तो क्वेश्चन को ऐसे सिंप्लीफाई कर लिया करो कि लिंकेज किसमें ज्यादा है किसमें कम है। क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस को वेरीफाई किन्होंने किया? थॉमस हंट मॉर्गन साहब ने। दी किसने थी chromosomal theory of inheritance? Sutton and Boveri ने। क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस दी किन्होंने थी? सट्टन एंड बोवरी ने। अभी बताया था, दो साल में सेम सवाल रिपीट हुआ है एक, एक बार में अगर आप देखो तो। एक सेंटीमॉर्गन क्या होता है? एक परसेंट रिकम्बिनेशन हो जाए, इतनी पास पास जीन पाए जा रहे हो, तब उसे कहा जाता है कि वो एक सेंटीमॉर्गन दूर प्रेजेंट है। Unit of distance between gene on chromosome representing one percent recombination या क्रॉसओवर, इसे सेंटीमॉर्गन, एक सेंटीमॉर्गन कहा जाता है।
Frequency of recombination between gene pair on the same chromosome as a measure of distance between gene was explained by, यानी जेनेटिक मैप, लिंकेज मैप किन्होंने दिए? अल्फ्रेड स्टूर्टेवेंट। पिछले 5 साल में 2 बार डायरेक्टली अल्फ्रेड साहब के नाम से सवाल बन चुका है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है ये फटाफट मार्क कर दीजिए भैया, पोल स्टार्ट कर देते हैं। देखिए आप, male fruit fly is heterogametic, X X X Y type of sex determination है, सही बात है। In male grasshopper 50% of sperm have no sex chromosome, 50% में एक्स होता है, 50% में ओ होता है, यानी कोई सेक्स क्रोमोसोम नहीं होता, सही है। इन डोमेस्टिकेटेड फाउल्स यानी birds, sex of progeny depends on the type of sperm rather than egg. नहीं भैया, यहां फीमेल हेट्रोगैमेटी होती है, फीमेल पे सेक्स डिटरमाइन करने की ताकत होती है। <coughs> Human males have one of their sex chromosome much shorter than other, Y chromosome सबसे छोटा होता है, तो ये बात भी करेक्ट है। उत्तर आ जाएगा आपका 3, 93%, बहुत शानदार। ये है आपका अभी तक का सारा का सारा कार्य जो कि हम लोगों ने देखा, राइट। देखते हैं कितना बचा हुआ है, अच्छा खासा बचा हुआ है भैया, है ना। पर इसमें से फिनाइल कीटोन्यूरिया और सिकल सेल अनीमिया तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं, तो 2 स्लाइड का एडवांटेज हमारे पास रहेगा, करेक्ट। चलिए आराम आराम से पेडिग्री को समझते हैं और सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिए पेडिग्री क्या होती है, आराम से पढ़ेंगे, कोई टेंशन नहीं है, है ना। पेडिग्री अगर हो गया तो डिजीज हम लोग 15-20 मिनट में समझ लेंगे, बिकॉज हम लोग पेडिग्री को ही बहुत डिटेल में कर रहे हैं, तो सारे डिजीजेस का एक अच्छा खासा अनुमान मैं आपको यहां पर बता दूंगा। आराम से सुनिएगा दोस्त, बहुत आराम से सुनिए। पेडिग्री क्या है? हम लोग बचपन में एक प्रोजेक्ट बनाते थे और शायद आपने भी बनाया होगा। उस प्रोजेक्ट में क्या होता था, फैमिली ट्री बनाना होता था। पहले दादा दादी की फोटो लगेगी, नाना नानी की फोटो लगेगी, फिर इस साइड चाचा जी, ताऊ जी, पापा की फोटो लगेगी, यहाँ अपने मामा मौसी मम्मी की फोटो लगेगी, फिर यहाँ पापा और मम्मी की शादी दिखाएंगे, फिर अपने भाई बहनों की और खुद की फोटो लगाएंगे। That is called as a family tree. अब कई ऐसी बीमारियां हैं जो जेनेटिक है और इंसानों पे आप कंट्रोल्ड क्रॉसेस कर नहीं सकते। भाई अगर कोई साइंटिस्ट ऐसा बोले कि यार मैं इस इंसान पे रिसर्च करना चाहता हूं कि इसके जवानी से बुढ़ापा कैसा बीतेगा, भाई उसके बुढ़ापे से पहले तो तुम मर जाओगे, तुमने तो लेट स्टार्ट किया है। अगर मैं आज के दिन में किसी बच्चे को देखने की बात करूं कि हाँ यार मैं इस बच्चे को पूरा ट्रैक करूंगा 70 साल तक, क्या गारंटी है मैं खुद 70 साल जीऊंगा?
तो जाहिर सी बात है कंट्रोल्ड क्रॉसेस तो ह्यूमन में हो ही नहीं सकते, इसीलिए हम लोग ऐसे ऑर्गेनिजम्स पे एक्सपेरिमेंट करते हैं जिनका लाइफ स्पैन छोटा है पहले ही, राइट। तो हम लोग बहुत बड़े लाइफ स्पैन वाले ऑर्गेनिज्म पे ऐसे तो रिसर्च नहीं कर सकते, पर क्या हम अपने पेरेंट्स से अपने दादाजी और परदादाजी के बारे में पूछ सकते हैं कि अपने दादा लोग कितने भाई थे, उनमें से किसी को कोई समस्या थी क्या, किसकी डेथ कैसे हुई, ये बातें पता तो रहती हैं। तो आप थोड़ी सी जनरेशंस पीछे जा सकते हैं अपने पेरेंट्स से पूछ पाछ के, and ultimately you can try to create a family tree, जिसको हम लोग पेडिग्री चार्ट कहते हैं, राइट। तो कुछ बीमारियों का पैटर्न हम लोग ऐसे पता लगा लेते हैं। Some diseases and their inheritance pattern can be tracked via making family tree called pedigree analysis, called pedigree analysis. For example, इस पेडिग्री एनालिसिस में अगर आप अलग-अलग सिंबल्स को देखें तो ये डब्बे का सिंबल किसका है? डब्बे का सिंबल है मेल का। ये गोले का सिंबल किसका है? गोले का सिंबल है फीमेल का। ये आपका अगर कलर भर दिया है आपने इसमें, अगर आपने डार्क दिखा दिया है मेल और फीमेल को, तो ये क्या है? अफेक्टेड इंडिविजुअल, यानी इनमें बीमारी है। अगर आपने डार्क दिखा दिया है तो ये क्या है? अफेक्टेड इंडिविजुअल, अफेक्टेड इंडिविजुअल जिसमें बीमारी है। अगर आप मेल और फीमेल को सीक्वेंस में दिखाते हैं और इनके बीच में एक डंडा लगा देते हैं, इसका मतलब इनकी मैरिज हो गई है, मेटिंग दिखाते हैं आप, मेटिंग। और अगर आप इनके बीच में दो डंडे लगा देते हैं तो इसका मतलब है कि रिलेटिव्स के बीच में शादी हो गई है। इसको क्या कहते हैं? कंसेंजीनियस मेटिंग। इसको थोड़ा प्रमोट नहीं किया जाता है ना, क्योंकि नए-नए कैरेक्टर्स यहां नहीं आ पाते हैं। कंसेंजीनियस मेटिंग या मेटिंग बिटवीन रिलेटिव्स आपको यहां पर देखने को मिलती है। करेक्ट है। इसके बाद अगर आप देखें तो ये जो मेल है और फीमेल है, इनकी शादी के बाद बच्चे जो हो रहे हैं इनको आप लोअर सीक्वेंस पे दिखाएंगे, और वो भी एक पर्टिकुलर ऑर्डर में कि पहले एक लड़का हुआ जो नॉर्मल था, फिर एक बेटी हुई जो कि आपकी डिजीज्ड थी, और फिर एक बेटा हुआ जो कि अगेन आपका डिजीज्ड था। तो इस तरीके से आप दिखा सकते हैं पेडिग्री के अंदर। करेक्ट है, एकदम करेक्ट है। ये कुछ आपके सिंबल्स हैं। ये है आपका सेक्स अनस्पेसिफाइड। आपने अपने पापा से पूछा कि पर दादाजी लोग कितने भाई थे या कितनी बहनें थी, तो उन्होंने कहा यार एक सबसे बड़ी वाली तो दीदी थी, बाद में एक छोटा भाई था, और उसके बाद मुझे ध्यान नहीं है। तो ध्यान नहीं है वॉज सेक्स अनस्पेसिफाइड। तो इसको आप ध्यान नहीं है को इस सिंबल से बना सकते हो। अगर किसी कपल के पांच बच्चे हैं और पांचों सेफ हैं तो ऐसा <coughs> डायमंड का सिंबल बनेगा, पांच अनअफेक्टेड इंडिविजुअल्स, पांच अनअफेक्टेड इंडिविजुअल। ये है आपके सिंबल्स ऑफ पेडिग्री, ये है आपके सिंबल्स ऑफ पेडिग्री। अब देखते हैं बीमारियां किस किस टाइप की हो सकती हैं। भाई आपकी एक Cell के अंदर 46 क्रोमोसोम्स हैं, 44 हैं आपके ऑटोसोम, 44 हैं आपके ऑटोसोम। तो बीमारी या तो इन ऑटोसोम से रिलेटेड हो सकती है तो इन्हें कहेंगे ऑटोसोम लिंक्ड, और या आपकी जो बीमारी है वो सेक्स क्रोमोसोम से रिलेटेड हो सकती है, इसको कहेंगे सेक्स लिंक्ड, इसको कहेंगे सेक्स लिंक्ड। अगर ऑटोसोम से लिंक्ड बीमारी है तो ये ऑटोसोमल लिंक्ड बीमारी कैसी हो सकती है? डोमिनेंट हो सकती है या रिसेसिव हो सकती है। मतलब सर, मतलब मेरे भाई, अगर कोई बीमारी ऑटोसोमल डोमिनेंट है तो वो सिर्फ डोमिनेंट केस में ही एक्सप्रेस करेगी, यानी ऑटोसोमल डोमिनेंट केस है, कैपिटल ए कैपिटल ए या कैपिटल ए स्मॉल ए है, तभी बीमारी आपकी होगी किसी इंडिविजुअल को। अगर बीमारी डोमिनेंट है और इंसान अगर रिसेसिव है, है ना, तो वो नॉर्मल रहेगा, उसमें कोई बीमारी नहीं होगी। सिमिलरली आप यहां देखिए, रिसेसिव है अगर बीमारी तो सिर्फ इसी केस में होगी, इसी केस में होगी। भाई एक भी अगर डोमिनेंट अलील आपका मिल रहा है यहां पर तो बीमारी नहीं होगी, तो they are going to be normal, क्योंकि बीमारी है रिसेसिव, आदमी है डोमिनेंट, तो बीमारी नहीं हो पाएगी, they are going to be normal. पहला तो ये केस है, करेक्ट। दूसरा है सेक्स लिंक्ड बीमारी। सेक्स लिंक्ड बीमारी में या तो बीमारी एक्स क्रोमोसोम से लिंक्ड हो सकती है या वाई क्रोमोसोम से लिंक्ड हो सकती है। तो इसको हम कहते हैं एक्स लिंक्ड बीमारी या वाई लिंक्ड बीमारी। मुझे एक बात बताइए, अगर कोई बीमारी वाई लिंक्ड है तो क्या ये सिर्फ और सिर्फ मेल्स में होगी? क्या फीमेल में वाई क्रोमोसोम होता है? नहीं होता सर। तो क्या वाई लिंक्ड बीमारी फीमेल में हो सकती है? नहीं। तो पहले तो ये वाला जो खेल है यही खत्म कर दो। अगर कोई ऐसी पेडिग्री मिल जाए जहां बीमारी सिर्फ और सिर्फ male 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 में ही हो रही है, इसका मतलब अंधाधुंध मार्क कर दो, वो वाई लिंक्ड बीमारी है, खेल खत्म, इन सब में जाने की जरूरत ही नहीं है। और एक्स लिंक्ड में अगर आप देखें तो एक्स लिंक्ड बीमारी हो सकती है आपकी डोमिनेंट भी, या एक्स लिंक्ड बीमारी हो सकती है आपकी रिसेसिव भी। समझिए क्या हुआ, एक्स लिंक्ड बीमारी अगर डोमिनेंट है तो आपका एक्स के ऊपर कैपिटल सी है, एक्स के ऊपर कैपिटल सी है फीमेल में, तो डोमिनेंट बीमारी होगी, होगी। एक्स के ऊपर एक कैपिटल सी है, दूसरे पे छोटा सी भी है, तब भी बीमारी होगी, होगी सर, एक तो डोमिनेंट है तो डोमिनेंट हो ही जाएगा ओवरऑल। एक्स के ऊपर छोटा सी है, एक्स के ऊपर छोटा सी है तो रिसेसिव केस है, क्या बीमारी होगी? नहीं होगी सर, नॉर्मल। आदमी अगर देखो एक्स के ऊपर छोटा सी है और वाई है तो यहां रिसेसिव है एक्स क्रोमोसोम, ये आपका नॉर्मल रहेगा। और अगर यहां पे आदमी में तो एक ही एक्स क्रोमोसोम है, उस पे अगर कैपिटल सी आकर के बैठ जाए तो आदमी तो झटपट बीमार हो जाता है। यहां आपको पता लगेगा इन बीमारियों में कि आदमी की जो पैदाइश है वही मौत होने के लिए हुई होती है, मतलब आदमी पैदा ही हुआ है कि बढ़िया तरीके से मर सके। इतनी सारी बीमारियां हैं और उनकी आदमी में जाने की प्रोबेबिलिटी औरत के कंपैरिजन में 20-20 गुना ज्यादा है। यानी औरत को बीमारी भी छोड़ देती है, कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा। आदमी का गला पकड़ लेती है आके, तू तो, तो मरेगा भाई, <laughs> तेरे को तो कोई नहीं बचा सकता। सिमिलरली अब रिसेसिव बीमारी है तो सिर्फ रिसेसिव केस में होगी, एक्स छोटा सी एक्स छोटा सी सिर्फ इसी केस में बीमारी होगी। अगर एक भी डोमिनेंट अलील है तो बीमारी नहीं होगी, एक्स कैपिटल सी है एक्स छोटा सी है तो भी नहीं होगी, X capital C X capital C है तो भी नहीं होगी। ये दोनों केसेस आपके नॉर्मल रहेंगे।
मेल में अगर आप देखें तो एक्स कैपिटल सी है और वाई है तो बीमारी आपकी नहीं होगी। लेकिन अगेन एक ही एक्स क्रोमोसोम है, अगर भैया किसी ने घटिया एक्स क्रोमोसोम चिपका दिया तो दिक्कत हो जाएगी, तब की तब आदमी तो बीमार हो जाएगा, डिजीज्ड हो जाएगा। सर ये सब तो ठीक है, लेकिन पेडिग्री को सॉल्व कैसे करेंगे? अब आ जाते हैं मुद्दे की बात पे। मुझे ये बताओ भाई कि ये जो है, ये जो है और ये जो है, ये डोमिनेंट ज्यादा एक्सप्रेस करते हैं, ये कम एक्सप्रेस करता है? यस। कहीं भी डोमिनेंट के एक्सप्रेस करने की पॉसिबिलिटी ज्यादा होती है, बिल्कुल होती है। आप सबसे पहले पेडिग्री की शक्ल देखो। What are the steps? आप सबसे पहले पेडिग्री की शक्ल देखो कि क्या हर जनरेशन में कोई ना कोई बीमार आदमी मिल रहा है। यस सर, मिल रहा है। इसका मतलब देर आर गुड चांसेस कि वो डोमिनेंट पेडिग्री है, डोमिनेंट बीमारी है। फिर आप उसको सॉल्व करना स्टार्ट कर दो। डोमिनेंट है तो एक बार एक्सलिंक डोमिनेंट रख के देखो, एक बार ऑटोसोमल डोमिनेंट रख के देखो, आपको इन दोनों में से उत्तर मिल जाएगा। अगर आप एक पेडिग्री को देखते हैं और आपको बीमारियां नहीं मिल रही हैं हर जनरेशन में, इसका मतलब वहां रिसेसिव डिजीज होने के चांसेस हैं। अगर आपका एक्स लिंक्ड रिसेसिव बीमारी होती है तो ये क्रिस क्रॉस Inheritance दिखाती है, यानी बीमारी आपकी मेल से फीमेल में जाएगी, फीमेल से मेल में जाएगी, मेल से फीमेल में जाएगी एंड सो ऑन। इसे क्रिस क्रॉस पैटर्न कहते हैं। तो अगर आपको हर जनरेशन में बीमारी नहीं मिल रही, इसका मतलब बीमारी रिसेसिव होने के चांस है। तो क्रिस क्रॉस Inheritance देख लो, क्रिस क्रॉस Inheritance मिल गई तो पक्का X linked recessive. Criss cross inheritance नहीं मिली तो आप ऑटोसोमल रिसेसिव के लिए सॉल्व करके देखो पेडिग्री, आपको उत्तर मिल जाएगा। यानी यहां हमें टाइम बचाना है भैया, ट्रिक लगा करके सॉल्व तो आपको करनी पड़ेगी, उसका कोई अल्टरनेटिव नहीं है, लेकिन आप वक्त बचा सकते हो ऑप्शन एलिमिनेट करके। फॉर एग्जाम्पल ये है, क्या पहली जनरेशन में मुझे डिजीज मिली? कोई मिली। क्या दूसरी जनरेशन में मुझे डिजीज मिली? कोई? दो मिल गए। तीसरी जनरेशन में ये भी है इन्हीं के बच्चे और ये है इन्हीं के बच्चे, सेम जनरेशन के ही हैं, क्या मुझे मिली? यस। क्या ये डोमिनेंट हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। क्या ये डोमिनेंट हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। मेरे दिमाग में एक थॉट ये आ गया कि ये डोमिनेंट हो सकती है। इतना मुझे सिर्फ ये पेडिग्री देखकर पता लगा है कि ये डोमिनेंट हो सकती है। अब ऑटोसोमल है या सेक्स लिंक्ड, ये मुझे नहीं पता है। मैं एक काम करता हूं, इन दोनों को सॉल्व करके देखता हूं। तो मैं सेक्स लिंक्ड तरीके से इसको सॉल्व करके देखता हूं। अगर ये सेक्स लिंक्ड डोमिनेंट बीमारी है, मैं मान के चल रहा हूं ये सेक्स लिंक्ड है, अगर ये सेक्स लिंक्ड डोमिनेंट बीमारी है तो ये तो आपका बीमार नहीं है, तो ये तो पक्का रिसेसिव है, तो इसको छोटा सी मान लो, ये तो सेफ है। फीमेल है तो ये डोमिनेंट दोनों एक्स क्रोमोसोम पे भी हो सकती है और एक एक्स क्रोमोसोम पे भी हो सकती है, ठीक है। अब जो बच्चे हैं इनमें आपके सेफ बच्चे भी हैं, यानी एक्स छोटा सी एक्स छोटा सी दोनों पेरेंट से चाहिए तभी तो सेफ हो पाएगी आपकी फीमेल। छोटा सी छोटा सी, एक भी बड़ा सी आते ही तो डोमिनेंट बीमारी है ना, कबाड़ा हो ही जाएगा, यानी ये वाला जीनोटाइप सही है, ठीक है। तो हमने क्या किया, एक्स बड़ा सी एक्स छोटा सी है ना, डोमिनेंट बीमारी है तो एक्स बड़ा सी एक्स छोटा सी, यहां पर फीमेल सेफ है, एक्स छोटा सी एक्स छोटा सी है ना, एक्स बड़ा सी और वाई मेल बीमार कर दिया, और एक्स छोटा सी और वाई मेल सेफ रखा, ठीक है। अब ये जो फीमेल है ये भी आपकी क्या होगी, एक्स छोटा सी एक्स छोटा सी कंप्लीटली रिसेसिव होगी तभी सेफ होगी, और ये जो मेल है ये भी कैसा होगा, एक्स छोटा सी वाई होगा तभी ये सेफ होगा। अब छोटा सी छोटा सी बड़े सी का कोई चांस ही नहीं है होने का, तो यहां पर कैसे बच्चे बने, छोटा सी छोटा सी छोटा सी छोटा सी, यहां पर आपका छोटा सी छोटा सी छोटा सी छोटा सी, ये भी सेफ। यहां आपका छोटा सी वाई, यहां पर भी आपका ये ठीक बना, करेक्ट है। अभी तक हम लोग सही जा रहे हैं। यहां देखिए भैया, बड़ा सी छोटा सी और छोटा सी वाई। अब देखिए यहां ये बड़ा सी और छोटा सी, एक फीमेल बना दोगे, बड़ा सी और छोटा सी, यहां है छोटा सी और छोटा सी। अगली फीमेल अगर बनती तो छोटा सी छोटा सी बनती, यानी सेफ बनती। अब देखिए यहां पर Y जो है ये कैपिटल सी के साथ, Y जो है स्मॉल सी के साथ, यानी Y जो है एक कैपिटल सी के साथ होना चाहिए था डिजीज्ड, और Y एक छोटे सी के साथ होना चाहिए था सेफ। क्या यहां ये डिजीज्ड वाला बंदा मिला हमको? नहीं मिला, यहां तो दोनों सेफ हैं, यानी ये पेडिग्री फेल हो गई। ये पेडिग्री एंड में आकर के धोखा दे गए भैया, ये पेडिग्री एंड में आकर के धोखा दे गई। मेरे दोस्त आराम से समझने की कोशिश करिए, आराम से समझिए, कोई दिक्कत नहीं है। देखो मेरे भाई, इस बीमारी को मैं डोमिनेंट मान के चल रहा हूं, एक्स लिंक्ड डोमिनेंट। यह बीमारी अगर एक्स लिंक्ड डोमिनेंट है तो बीमार कब होगा कोई आदमी? जब उसके अंदर एक्स कैपिटल सी लेकर के बैठा हो। कैपिटल सी को मैं बीमारी बोल रहा हूं, तो एक कैपिटल सी तो होना चाहिए, दोनों भी हो सकते हैं तब भी डोमिनेंट, एक कैपिटल सी है एक छोटा सी है तब भी डोमिनेंट।
यहां पर ये मेल बीमार नहीं है, यानी इसमें कैपिटल सी नहीं है, छोटा सी है, ये सेफ है, राइट। तो यहां आपने छोटा सी लिया, यहां आपने बड़ा सी और छोटा सी लिया। क्यों? क्योंकि आगे आपका बड़ा सी भी जा रहा है और आपका छोटा सी भी जा रहा है, सेफ अनसेफ दोनों प्रकार के बच्चे हैं, तो यहां बड़ा सी और छोटा सी दोनों होने चाहिए। तो हमने जब इस पेडिग्री को सॉल्व किया तो हमें यह बच्चा मिला कैपिटल सी स्मॉल सी, और ये मिला हमें स्मॉल सी और वाई। तो इनके बच्चे जब बनेंगे तो फीमेल कैसी कैसी बनेंगी, X capital C X small C जो कि डोमिनेंट है तो बीमार हो जाएगी, और एक्स स्मॉल सी और एक्स स्मॉल सी जो कि सेफ रहेगी। अगर चौथी बच्ची होती तो सेफ रहती। यहां पर है मेल अगर बनेगा तो वाई छोटे सी के साथ यानी आपका सेफ, और वाई बड़े सी के साथ यानी अनसेफ। यहां तो भैया दोनों ही सेफ दिखा रखे हैं, पेडिग्री ने धोखा दे दिया ना, जो हम चाह रहे थे वो रिजल्ट थोड़ी आया है, पेडिग्री ने धोखा दे गया। यहां पर पेडिग्री आपकी गलत साबित हो गई, इस पॉइंट पे आके धोखाधड़ी हमारे साथ हुई। तो अब हम क्या करते हैं, इसको दोबारा से सॉल्व कर लेते हैं, इसको दोबारा से सॉल्व कर लेते हैं। क्या मान करके, इसको दूसरा केस मान के सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। क्या माना हमने, आराम से देखना। अब मैंने इसको डोमिनेंट माना है लेकिन ऑटोसोमल, अब मैंने इसको डोमिनेंट माना है लेकिन ऑटोसोमल, ठीक है, मैंने इसको डोमिनेंट माना है ऑटोसोमल। ऑटोसोमल डोमिनेंट अगर है तो ये बीमार है तो ए ए भी हो सकती है, ए छोटा ए भी हो सकती है, ये आपका बीमार नहीं है तो ये डोमिनेंट नहीं है। Small A small A is the only possibility. यहां बच्चे सेफ भी हैं और अनसेफ भी हैं, यानी आपका यहां पर सेफ बच्चे हैं तो छोटा ए दोनों तरफ से आएगा, स्मॉल ए स्मॉल ए, तब बच्चा सेफ होगा। तो यहां पे ये कैपिटल ए कैपिटल ए वाली कॉम्बिनेशन नहीं हो सकती, कैपिटल ए स्मॉल ए ही चाहिए। ये कैपिटल ए स्मॉल ए से मिला तो डोमिनेंट बीमार हो गई औरत, ये कैपिटल ए दूसरे स्मॉल ए से मिला, ये आपकी फिर बीमार हो गई, आदमी बीमार औरत बीमार। ये स्मॉल ए स्मॉल ए से मिला औरत सेफ, ये स्मॉल ए दूसरे स्मॉल ए से मिला आदमी भी सेफ। ये आपका एक नॉर्मल औरत से शादी करता है तो स्मॉल ए स्मॉल ए सारे बच्चे कैसे बनेंगे, small A small A small A small A, capital A आने का तो कोई चांस ही नहीं है। ये आदमी सेफ है तो small A small A capital A small A जब फ्यूज किए तो फीमेल बन गई आपकी disease. Small A small A ये फ्यूज किए, स्मॉल ए स्मॉल ए ये फ्यूज किए, तो आदमी दोनों मस्त रह सकते हैं, मस्त रह सकते हैं भैया, ये कॉम्बिनेशन सही है। तो हमारी पेडिग्री क्या निकली, ऑटोसोमल डोमिनेंट। आ गया सही उत्तर। अगला वाला 10 सेकंड में तोड़ करके दिखाऊं, दिखाइए सर। ये जनरेशन मैंने देखी इसमें बीमारी मिली, ये जनरेशन मैंने देखी इसमें बीमारी मुझे मिली, ये जनरेशन मैंने देखी इसमें बीमारी। अच्छा ये तो सेम ही पेडिग्री है भैया, कहाँ खो गए हम, दो बार कैसे कॉपी कर दी मैंने। ठीक है चलो अब जो भी है।
ये है भैया दूसरी, ये जनरेशन मैंने देखी, इसी में बीमारी नहीं मिली, ये जनरेशन बीमारी मिली, ये जनरेशन बीमारी मिली, एक जनरेशन में बीमारी नहीं मिली। मेरी नजर में ये पेडिग्री है रिसेसिव। अगर ये रिसेसिव है तो इसमें क्या क्रिस क्रॉस Inheritance है? क्या बीमारी सिर्फ मेल से फीमेल में या फीमेल से मेल में जा रही है? ऐसा कोई पैटर्न नहीं है, यानी एक्स लिंक्ड रिसेसिव नहीं है, इसमें क्रिस क्रॉस Inheritance पैटर्न नहीं है, एक्स लिंक्ड नहीं है, तो मेरी नजर में बचा सिर्फ ऑटोसोमल, यानी मेरी नजर में ऑटोसोमल रिसेसिव बीमारी है। ये मेरा तिगड़म है, मेरा तुक्का है, मैं इसको प्रूफ करके देख लूंगा। एक्स लिंक्ड रिसेसिव बीमारी है, रिसेसिव बीमारी है तो ये बीमार नहीं है तो दे वुड बी डोमिनेंट, तो या तो ए ए डोमिनेंट होगा या ए ए डोमिनेंट होगा या ए ए डोमिनेंट होगा या ए ए डोमिनेंट होगा। अब नीचे बीमार भी बन रहे हैं, यानी स्मॉल ए स्मॉल ए दोनों से आना चाहिए, तो ये दोनों एलिमिनेट हो गए। भैया आपका कैपिटल ए कैपिटल ए यहां पे आया, स्मॉल ए स्मॉल ए यहां पर आया recessive, capital A capital A आया, कैपिटल ए स्मॉल ए आया, स्मॉल ए स्मॉल ए आ जाएगा, है ना, और कैपिटल ए कैपिटल ए आ जाएगा, जैसा आपको ठीक लगे। अब यहां पर भी आपका बीमार इंडिविजुअल बन रहा है तो स्मॉल ए स्मॉल ए आपको चाहिए, तो स्मॉल ए स्मॉल ए बना लो, कैपिटल ए कैपिटल ए बना लो, कैपिटल ए स्मॉल ए बना लो, हो गया, हो गई सॉल्व, करेक्ट है, एक भी जगह मेरे को ब्लॉकेज नहीं मिला, यानी ठीक था, ये ऑटोसोमल रिसेसिव था, बात खत्म। यानी मैंने क्या किया, मैंने डोमिनेंट पेडिग्री सॉल्व करने का अपना टाइम बचाया, मैंने इनफैक्ट एक्स लिंक्ड भी सॉल्व करने का टाइम बचाया। मेरे को देख के लगा ये रिसेसिव है, मैं एक्स लिंक्ड रिसेसिव सॉल्व नहीं करूंगा, क्रिस क्रॉस पैटर्न देखूंगा। यानी सबसे पहले मेरे दिमाग में आया मैं ऑटोसोमल रिसेसिव के तौर पे सॉल्व करके देखता हूं, मेरा उत्तर आ गया। अगर मेरा उत्तर नहीं आया होता तो मैं ऑटोसोमल डोमिनेंट पे भागता। ऑटोसोमल डोमिनेंट भी अगर समझ लो उत्तर नहीं होता तो एक्स लिंक्ड डोमिनेंट उत्तर था ही, बात खत्म। चौथी सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं होती। चार ऑप्शन है, तीन उत्तर नहीं है तो चौथा बाय डिफॉल्ट आपका ऑप्शन बन जाता है। और सॉल्व करके देखो, और आ जाओ भैया, करो भाई सॉल्व। अब आप मुझे करके बताओगे क्या है भाई। पहली जनरेशन है, इसमें बच्चे हैं बीमार, दूसरी जनरेशन में बच्चे हैं बीमार, तीसरी जनरेशन में नहीं है। क्या ये रिसेसिव हो सकती है? जी सर, ये रिसेसिव हो सकती है। क्या ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव हो सकती है? क्या क्रिस क्रॉस Inheritance पैटर्न देखने को मिल रहा है? भाई यहां मेल से फीमेल में बीमारी जा रही है, लेकिन मेल में भी तो जा रही है, तो एक्स लिंक्ड नहीं है ये। तो क्या ऑटोसोमल रिसेसिव हो सकता है?
क्या ऑटोसोमल रिसेसिव हो सकता है? करके देख लो यार। ऑटोसोमल रिसेसिव होता तो सिर्फ रिसेसिव केस में बीमारी होती, रिसेसिव केस में बीमारी होती तो यहाँ स्मॉल ए स्मॉल ए, यहाँ small A small A, small A small A, यहाँ कैपिटल ए आने का कोई चांस है ही नहीं। अगर ये स्मॉल ए स्मॉल ए है तो ये भी बीमार होना था, मतलब रिसेसिव नहीं है बीमारी। मुझसे गलती हो गई, मुझको राणा जी माफ करना, गलती मारे से हो गई, तो गलती को करेक्ट कैसे करेंगे? ये रिसेसिव तो नहीं निकली, ऑटोसोमल तो नहीं निकली, तो अब मैं डोमिनेंट के लिए सॉल्व कर लूंगा, डोमिनेंट ऑटोसोमल के लिए सॉल्व कर लूंगा, डोमिनेंट ऑटोसोमल के लिए सॉल्व कर लूंगा, कर लेंगे भैया। ये आपका या तो कैपिटल ए कैपिटल ए हो सकता है, या कैपिटल ए स्मॉल ए हो सकता है, या कैपिटल ए कैपिटल ए हो सकता है, या कैपिटल ए स्मॉल ए हो सकता है, तब डोमिनेंट केस में बीमार होंगे। इनका बच्चा निकल रहा है सेफ भी, यानी इसको स्मॉल ए स्मॉल ए चाहिए, यानी ये वाले तो जीनोटाइप नहीं हो सकते। कैपिटल ए कैपिटल ए बना लो, कैपिटल ए कैपिटल ए बना लो, कैपिटल ए स्मॉल ए बना लो, बना लिया। ये small A small A safe बच्चा हुआ। यहां पर देखिए बीमार हो रहा है तो ये आपका capital A capital A capital A small A कोई भी डोमिनेंट हो सकता है, ये पक्का स्मॉल ए स्मॉल ए निकलेगा। इसके बच्चे सेफ भी है अनसेफ भी है, तो यहां तो आप कोई भी ले सकते हो भैया। ये वाला अगर ले लोगे तो स्मॉल ए स्मॉल ए बन रहे हैं, है ना, small A small A safe बन रहा है, और कैपिटल ए स्मॉल ए आपका डिजीज्ड बन रहा है। या small A small A small A small A, तो किसी में भी कैपिटल ए आने की कोई संभावना नहीं है। सारे बच्चे स्मॉल ए बने, सारे बच्चे आपके सेफ बने, एकदम करेक्ट है, ऑटोसोमल डोमिनेंट बीमारी है। यानी जरूरी नहीं है कि आपकी ट्रिक काम कर जाए, लेकिन आपका टाइम तो बचा लेगी, टाइम तो बचा लेगी मेरे भाई। अगला देखो फटाफट, अगला देखो, ये सॉल्व करके देखो भाई। मैंने देखा कि आपका फर्स्ट जनरेशन में बीमारी है, दूसरे में कोई बीमारी नहीं, तीसरे में कोई बीमारी नहीं, चौथे में बीमारी है। भाई पूरी दो जनरेशंस में बीमारी नहीं है। ये तो मेरे को स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रही है कि it is recessive in nature. ये तो स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रही है कि it is recessive in nature. अब रिसेसिव है, क्रिस क्रॉस Inheritance नहीं है, तो एक्स लिंक्ड रिसेसिव तो ये नहीं है, एक्स लिंक्ड रिसेसिव नहीं है, तो ऑटोसोमल रिसेसिव के लिए मैं इसको सॉल्व करके देख लेता हूं। मुझे लग रहा है ये ऑटोसोमल रिसेसिव है। ऑटोसोमल रिसेसिव होगी तो बीमारी में स्मॉल ए स्मॉल ए, यहां कैपिटल ए कैपिटल ए या कैपिटल ए स्मॉल ए हो सकता है। अब सारे ही बच्चे सेफ हैं, है ना, सारे ही बच्चे सेफ हैं, यानी यहां पर डोमिनेंट केस आ ही रहा है, तो कैपिटल ए स्मॉल ए यही हो सकता है, स्मॉल ए स्मॉल ए तो एक भी बन ही नहीं रहा, तो capital A small A capital A small A capital A small A capital A small A. अब इनके बच्चे जो बने capital A capital A कैपिटल ए स्मॉल ए, इसकी शादी हुई फिर नॉर्मल आपका कैपिटल ए कैपिटल ए हो सकता है, कैपिटल ए स्मॉल ए हो सकता है। बच्चे नीचे क्या बन रहे हैं आपके, small A small A recessive भी बन रहे हैं, तो ये वाला नहीं हो सकता। Capital A capital A safe, capital A small A safe, small A small A unsafe, small A small A unsafe. Autosomal recessive अपनी बीमारी हो गई, निकाल के देखी झटपट निकली। करेक्ट है, करेक्ट है सर। यानी पेडिग्री के लिए कोई ट्रिक नहीं होती दोस्त, टाइम बचाने की ट्रिक जरूर होती है। यह बीमारी जो ऑटोसोमल डोमिनेंट है, इसका नाम क्या है? मायोटोनिक डायस्ट्रोफी। आपके पूरे सिलेबस में इकलौती ऐसी बीमारी जो डोमिनेंट बता रखी है वो है आपकी मायोटोनिक डायस्ट्रोफी। इसके अलावा कोई डोमिनेंट बीमारी नहीं है। ये जो आपकी बीमारी है, ये जो आपकी बीमारी है ऑटोसोमल रिसेसिव, ये क्या है? Sickle cell anaemia, sickle cell anaemia, ये है आपकी सिकल सेल अनीमिया। और ये दोनों रैंडम एग्जांपल्स हैं, इसमें आप कुछ भी भर सकते हो, इसमें आप कुछ भी भर सकते हो। आओ कुछ सवालात कर लिए जाए, है ना, कुछ सवाल कर लेते हैं दोस्त, कुछ सवाल कर लेते हैं, कुछ चीजें सीख लेते हैं। आइए भाई फटाफट देखिए, which of the following occurs due to presence of autosomal link dominant trait हो जाएगा। ऑटोसोमल डोमिनेंट मैंने बताया एक ही बीमारी है जो आपके सिलेबस में भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ पेडिग्री में उसका नाम दिया है और वही पूछ ली, सिर्फ और सिर्फ मायोटोनिक डायस्ट्रोफी। इसके अलावा कोई डोमिनेंट बीमारी आपके सिलेबस में नहीं है। और इनफैक्ट सारी रिसेसिव बीमारियां ही हैं, उनमें से दो हैं सिर्फ आपकी X linked recessive, colour blindness और हेमोफीलिया। उसके अलावा सारी ऑटोसोमल रिसेसिव, तो याद करने की भी जरूरत नहीं है। अभी रामबाण ट्रिक दे दूंगा, सारे सवाल झटपट बन रहे होंगे। कलर ब्लाइंडनेस का सवाल अभी नहीं कर पाओगे, सिकल सेल एनीमिया अभी नहीं कर पाओगे, ये भी अभी नहीं कर पाओगे, ये भी अभी नहीं कर पाओगे। चलो भाई, एक ही सवाल था जिसके लिए इतनी दूर चल के आए, दूरी तय करके। अब थोड़ा सा हम लोग डिसऑर्डर डिसऑर्डर खेल लेते हैं। पहले एनसीईआरटी पढ़ा देता हूं, फिर नोट्स बनवा दूंगा। आराम से देखिए।
मेंडेलियन डिसऑर्डर्स मतलब ऐसे डिसऑर्डर जहां सिंगल जीन में प्रॉब्लम आ रही हो। कोई जीन जो कि रिस्पॉन्सिबल है किसी प्रोटीन को बनाने में, अगर उस जीन में प्रॉब्लम आ रही है तो वो मेंडेलियन डिसऑर्डर कॉज कर रहा होगा और इसको आप पेडिग्री से ट्रैक कर सकते हो, पेडिग्री एनालिसिस से ट्रैक कर सकते हो। सो जेनेटिक बीमारियां दो तरीके की होती हैं, एक मेंडेलियन डिसऑर्डर जो सिंगल जीन में फर्क आने से कॉज होती हैं और दूसरा क्रोमोसोमल डिसऑर्डर जहां या तो कोई क्रोमोसोम बढ़ जाए या कोई क्रोमोसोम घट जाए या कोई क्रोमोसोम की एबनॉर्मल अरेंजमेंट हो, ये सारी चीजें हो रही हो। आराम से देखिए, एक रेफरेंस से समझाता हूं। आज भैया मैग्नेट के पैसे ही वसूल देंगे, है ना, आज पैसे ही वसूल देंगे। देखिए ये आपके सारे क्रोमोसोम हैं, यहां पर मैंने छह छह क्रोमोसोम लगा रखे हैं, करेक्ट, छह छह क्रोमोसोम लगा रखे हैं। अब ये पेयर में थे, समझ लीजिए एक ऑर्गेनिज्म था जिसमें टोटल बारह क्रोमोसोम होते हैं, तो छह पेयर ऑफ क्रोमोसोम हुए, बारह क्रोमोसोम मतलब छह क्रोमोसोम्स की जोड़ियां हैं। अब ड्यूरिंग गैमेट फॉर्मेशन ये सेपरेट होंगे, सेपरेट होंगे। This is ideal situation. कई बार क्या होता है, ये एक क्रोमोसोम जो है ये अपने दोस्त के साथ चिपका रह गया और यहां एक क्रोमोसोम कम हो गया। यानी जब ये क्रोमोसोम सेपरेट हो रहे थे, जब ये होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट हो रहे थे, एक दोस्त अपने भाई के साथ चिपका रह गया, ये होमोलोगस क्रोमोसोम अलग नहीं हुए। तो ये जो आपका गैमीट बना इसमें छह की जगह कितने क्रोमोसोम पहुंचे, पांच। और ये जो आपका यहां पर गैमीट बना इसमें छह की जगह कितने क्रोमोसोम हो गए, सात। अब ये जो आपका क्रोमोसोम है, आराम से देखिएगा, है ना, और ले आते हैं भाई, कोई कमी नहीं। अब ये जो आपका सात क्रोमोसोम वाला गैमीट है, ये किसी नॉर्मल छह क्रोमोसोम वाले गैमीट से टकराया, तो इस ऑर्गेनिज्म में कितने क्रोमोसोम हो गए, बारह होने चाहिए थे, तेरह हो गए, तेरह हो गए। और ये जो नॉर्मल गैमीट है आपका छह क्रोमोसोम का, ये टकरा गया इस पांच वाले के साथ, तो इसमें कितने हो गए, ग्यारह हो गए। एक में बारह होना चाहिए थे पर ये आपके तेरह हैं, एक में आपके कितने होने चाहिए थे, बारह, लेकिन सिर्फ ग्यारह हैं। तो क्या इस ऑर्गेनिज्म में, ये जो ऑर्गेनिज्म बना है इसमें एक क्रोमोसोम की कमी है, एबनॉर्मेलिटी है? यस। और ये जो क्रोमोसोम बना है, क्या इसमें एक क्रोमोसोम एक्सेस है? ये जो सॉरी आपका ऑर्गेनिज्म बना है, क्या इसमें एक क्रोमोसोम एक्सेस है? यस। इसमें भी एबनॉर्मेलिटी है, इसमें भी एबनॉर्मेलिटी है, इसमें एक्सेस की वजह से, इसमें कमी की वजह से। सिमिलरली दो क्रोमोसोम्स अगर चिपके रह जाएं तो यहां दो एक्स्ट्रा आ जाएंगे, यहां दो कम आ जाएंगे। तो एबनॉर्मल गैमीट्स जब बनते हैं तो ये जहां भी फ्यूज करेंगे गड़बड़ी ही कॉज करेंगे। एंड कई बार देखिए देखिए भाई क्या हुआ, ये आपका एक ऑर्गेनिज्म के अंदर का क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर है। हमारे अंदर 46 क्रोमोसोम्स हैं, ठीक है। आप समझ लीजिए यहां पर न्यूक्लियर डिवीजन हो गई, डबल क्रोमोसोम बन गए, 46 की जगह 92, लेकिन Cell डिवीजन नहीं हुई, तो हमारे अंदर तो एबनॉर्मेलिटी आ जाएगी ना। दो सेट of क्रोमोसोम होने चाहिए थे, चार सेट of क्रोमोसोम आ जाएंगे। बच गई बैंड, बच गई। तो प्लांट में अगर क्रोमोसोम के सेट बढ़ जाएं, सेट के सेट बढ़ जाएं, तो प्लांट को कोई दिक्कत नहीं होती, ह्यूमंस सर्वाइव नहीं कर पाते ऐसी केस में। इसे पॉलीप्लॉइडी कहा जाता है, अभी लिखवाऊंगा, राइट। तो मेंडेलियन डिसऑर्डर होते हैं ऑल्टरेशन या म्यूटेशन से इन सिंगल जीन। अगर एक ही जीन में गड़बड़ है तो आपका ये मेंडेलियन डिसऑर्डर है और इनको पेडिग्री से ट्रैक किया जा सकता है। इनके एग्जाम्पल्स के बारे में आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है, लिख लेते हैं नोट्स के अंदर। देखिए जेनेटिक डिजीजेस जो है ये है दो प्रकार की। पहला मेंडेलियन डिजीज, मेंडेलियन डिजीजेस किस वजह से होती हैं ये अभी पढ़ा था, ऑल्टरेशन और म्यूटेशन इन सिंगल जीन, ठीक है। अब ये जो बीमारियां हैं एक जीन में म्यूटेशन की वजह से होती हैं। ये बीमारियां आपकी कैसी हो सकती हैं? ऑटोसोमल भी हो सकती हैं, ये आपकी सेक्स लिंक्ड भी हो सकती हैं, खासकर एक्स क्रोमोसोम पे लिंक्ड हो सकती हैं। वाई लिंक्ड तो आपकी अलग ही बीमारी होगी जो सिर्फ मेल में होगी। ऑटोसोमल में भी ये आपकी डोमिनेंट हो सकती है। अभी अभी एक ऑटोसोमल डोमिनेंट बीमारी का नाम पढ़ा था, फटाफट लिखिए चैट सेक्शन में जब तक मैं मुड़ के देखूं, चैट सेक्शन भर जाना चाहिए भैया। और ये रिसेसिव भी हो सकती है बीमारी। और एक्स लिंक्ड वा-, वाली जो है ये भी आपकी डोमिनेंट हो सकती है और ये भी आपकी रिसेसिव हो सकती है। मायोटोनिक डायस्ट्रोफी करेक्ट है। तो ऑटोसोमल डोमिनेंट में क्या आ गया? मायोटोनिक डायस्ट्रोफी।
करेक्ट है। रिसेसिव में क्या आ गया? ऑटोसोमल रिसेसिव में, ये थोड़ा बाद में बताता हूं। एक्स लिंक्ड रिसेसिव में या सेक्स लिंक्ड रिसेसिव में सिर्फ दो बीमारियां हैं आपके सिलेबस में, याद रखिएगा, सी और एच, जैसे याद करना है करो, है ना। हमने तो भैया चंडीगढ़ से याद करी थी, हरियाणा के आदमी है, हमारी राजधानी है, तो सी एच क्या हो जाता है भैया यहां पे? कलर ब्लाइंडनेस। कलर ब्लाइंडनेस एक एक्स लिंक्ड रिसेसिव बीमारी है और हेमोफीलिया एक एक्स लिंक्ड रिसेसिव बीमारी है। इसके अलावा आपके सिलेबस में जो है सारी की सारी ऑटोसोमल रिसेसिव है, सारी रिसेसिव ही, सिर्फ दो आपकी एक्स लिंक्ड रिसेसिव है। इसके अलावा जो आप सोच सकते हो सारी आपकी ऑटोसोमल रिसेसिव है। कलर ब्लाइंडनेस, हेमोफीलिया के अलावा क्या बचा? Sickle cell anaemia, cystic fibrosis, phenylketonuria, है ना, ये सारी चीजें आ जाएंगी। थैलेसीमिया, ये सारी आपकी autosomal recessive. X linked dominant आपके सिलेबस में कोई भी बीमारी नहीं है, नाम तक भी नहीं है दूर दूर तक। आप लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो विटामिन डी रेजिस्टेंट रिकेट्स, लेकिन हाँ बस लिखना ही, याद मत रखना, विटामिन डी रेजिस्टेंट रिकेट्स, बस इतना ही लिखना है, वो भी खाली अच्छा नहीं लग रहा था इसीलिए लिखवाया, बाकी कुछ है नहीं। अगर आप देखें तो दूसरे जो डिसऑर्डर्स होते हैं ये क्या होते हैं? ये आपके होते हैं chromosomal disorders. Chromosomal disorders, chromosomal disorders किस वजह से होते हैं भैया? ड्यू टू लैक और excess of chromosomes, due to lack और एक्सेस ऑफ क्रोमोसोम्स और abnormal arrangement of chromosomes, abnormal arrangement of chromosomes. यहां देखिए क्या हुआ, यहां देखिए भैया क्या हुआ, यहां या तो आपका एक आधा क्रोमोसोम ज्यादा या कम हो सकता है, इस केस को क्या कहते हैं? एन्यूप्लॉइडी। एन्यूप्लॉइडी। हर क्रोमोसोम की कितनी कॉपी होनी चाहिए आपकी बॉडी में, आपके Cell में?
हर क्रोमोसोम की कितनी कॉपी होनी चाहिए? मेरे अंदर क्रोमोसोम नंबर 1 कितने हैं डिप्लॉइड Cell में? 2। क्रोमोसोम नंबर 2 कितने हैं? 2। क्रोमोसोम नंबर 3 2। तभी तो मैं डिप्लॉइड हूँ ना। अगर मेरे भाई यहाँ पर सिर्फ एक ही क्रोमोसोम की कॉपी है मेरे पास तो उसे मैं मोनोसोमी कहूँगा। मोनोसोमी मतलब मेरे पास डिप्लॉयड जितने क्रोमोसोम थे उससे एक क्रोमोसोम कम है। एक क्रोमोसोम मेरी बॉडी में कोई ऐसा है, मेरे Cell में कोई ऐसा है जो यूजुअल से एक कम है, डाइसोमी होनी चाहिए थी, मोनोसोमी है। अगर समझ लो दो क्रोमोसोम मेरे Cell के अंदर कम है तो नलीसोमी कहा जाएगा, दो होने चाहिए थे, जीरो है तो टू एन माइनस टू। एक क्रोमोसोम का पेयर ही ऐसा है जो गायब हो गया। ट्राइसोमी, एक क्रोमोसोम एक्स्ट्रा आ गया, दो होने चाहिए थे, आपका एक और एक्स्ट्रा आ गया। टेट्रासोमी, दो होने चाहिए थे, डायसोमी होनी चाहिए थी, आपका दो एक्स्ट्रा आ गए, दिस इज टेट्रासोमी। ये क्या है? एन्यूप्लॉइडी। एक आधे क्रोमोसोम में चेंज आने की वजह से ये जो हमको देखने को मिल रहा है, this is aneuploidy, this is aneuploidy, correct, this is aneuploidy. यहां पर अगर आप देखें तो दूसरी चीज है पॉलीप्लॉइडी, यानी पूरा सेट ही बढ़ जाए। पॉलीप्लॉइडी, पूरा सेट ही बढ़ जाए, whole set of chromosomes increases. जैसे समझ लीजिए ये एक Cell है, इस Cell में आपके डिप्लॉइड स्ट्रक्चर्स पाए जा रहे थे, डिप्लॉइड कंडीशन थी। अब यहां पर न्यूक्लियर डिवीजन तो हुआ, तो अमाउंट बढ़ गया आपका, ओवरऑल कंटेंट बढ़ गया आपका, न्यूक्लियर कंटेंट, लेकिन Cell डिवीजन हुई नहीं। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, टू एन की जगह आपका Cell फोर एन हो गया, करेक्ट, पूरा सेट बढ़ गया है। <coughs> This is called as polyploidy, which is commonly seen in plants, which is commonly seen in plants. Animals में बहुत ज्यादा नहीं देखा जाता है। क्या आप में से कोई बता सकता है हम जो वीट खाते हैं, हम जो गेहूँ खाते हैं, आटा जो हमारे घर पे आता है, वो वीट की प्लॉइडी क्या है? आधा घंटा का बाकी है भाई, और कम ही बाकी है, मतलब हो सकता है 15-20 मिनट में खत्म हो जाए, मेन कंटेंट सारा हो चुका है, टेंशन मत लीजिए, पर देख के जाइएगा, है ना, कि बाद में दोबारा आने की हिम्मत जुटाना आप नहीं कर पाते, वो ह्यूमन नेचर है भाई, है ना, इससे बच नहीं सकते। डिप्लॉइड है गेहूँ का? नहीं, इट्स हेक्साप्लॉइड, सिक्स एन।
It's polyploid wheat, जो कि प्लांट में एक बहुत आम बात है, लेकिन इंसानों में दिक्कत हो जाती है भैया, इतने में तो मारामारी हो जाती है, जान निकल जाती है। करेक्ट। अब मैंने आपको क्या बताया, कलर ब्लाइंडनेस और हेमोफीलिया सिर्फ ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज है, इनको छोड़ करके जितनी भी हमारे सिलेबस में है सारी ऑटोसोमल रिसेसिव हैं, सारी ऑटोसोमल रिसेसिव हैं। ऑटोसोमल रिसेसिव लिखा सिकल सेल अनीमिया को, ऑटोसोमल रिसेसिव लिखा फिनाइल कीटोन्यूरिया को, ऑटोसोमल रिसेसिव लिखा थैलेसीमिया को, सब ऑटोसोमल रिसेसिव है इनको छोड़ करके। करेक्ट है, एकदम करेक्ट है। तो पहले टाइप ऑफ डिजीज तो हमको याद हो गई। सबसे पहली चीज आराम से देखना कलर ब्लाइंडनेस के बारे में कि बचपन से इसके बारे में क्या सुना है। कलर ब्लाइंडनेस मतलब कलर देखने में प्रॉब्लम। तो दो अलग-अलग टाइप की कलर ब्लाइंडनेस होती है, वैसे और भी होती है, बट अगर आप दो पढ़ें तो भी काम चल जाएगा। एक है रेड कलर ब्लाइंडनेस, एक है ग्रीन कलर ब्लाइंडनेस। अब ग्रीन कलर का क्या होता है? माउंटेन ड्यू। तो इस ग्रीन कलर ब्लाइंडनेस को हम क्या कहते हैं? देखो ग्रीन को टैग भी कर रखा है, माउंटेन ड्यू, ड्यूटेरोनोपिया कहते हैं। माउंटेन ड्यू इज ग्रीन। ये अपने मेड इजी का पूरा का पूरा चार्ट है, ऐसी ही कलरफुल इंफॉर्मेशन आपको दी गई है, तो पूरा मतलब वहां पे ट्रिक्स के साथ आपको समझ में आ जाएगा सारा का सारा काम। प्रमोशन करना बहुत जरूरी है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। यहां पर ग्रीन जो है इट इज ड्यूटेरोनोपिया, और प्रोटेरोनोपिया में देखो क्या आ रहा है, आर आ रहा है। इसको अलग से रेड से मैंने मार्क भी किया है क्योंकि जिससे विजुअल मेमोरी आपको ध्यान आए चीजें पेपर में कि आर से रेड कलर अलग से मैंने कोड किया हुआ था, ध्यान खींचती हैं किताबों में रिवीजन के टाइम पे चीजें, इसीलिए तो मैं इतना बड़ा क्लेम कर रहा हूं कि पूरी मेड इजी को आप मात्र पांच छह घंटे में कवर कर पाओगे मेरे दोस्त, क्योंकि बहुत प्यार से लिखी गई है, एक एक चीज पे सटीकता से पूरा का पूरा फोकस डाला गया है कि कैसे आपको चीजें याद कराई जाए। तो प्रोटानोपिया जो है या प्रोटेरोनोपिया जो है, इसमें आर रेड कलर को रिजेंबल कर रहा है तो इसे रेड कलर ब्लाइंडनेस कहा जाता है, और माउंटेन ड्यू ग्रीन कलर की होती है तो ग्रीन कलर ब्लाइंडनेस इसे कहा जाता है। यहां एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज है तो म्यूटेशन हो जाती है एक्स क्रोमोसोम में। एक्स क्रोमोसोम पे एक ऐसा जीन प्रेजेंट है जो कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, तो आपका वहां पर म्यूटेशन हो जाती है। अब ये जो बीमारी है ये आठ परसेंट मेल के अंदर होने के चांसेस रहते हैं, लेकिन सिर्फ पॉइंट फोर परसेंट फीमेल के अंदर, यानी आदमी के इस बीमारी को लेने के चांसेस बीस गुना ज्यादा हैं। क्यों? क्योंकि आप देखिए it is a X linked recessive disease, तो ये फीमेल में कब होगी? जब दोनों के दोनों एक्स क्रोमोसोम रिसेसिव होंगे। ये कब हो सकता है? जब इस डिजीज वाली फीमेल की माता जी पे एटलीस्ट एक छोटा एक्स हो और मेल तो कलर ब्लाइंड हो ही हो।
तभी जाके छोटा एक्स छोटा एक्स वाली कॉम्बिनेशन बन सकती है, तब जाके फीमेल कलर ब्लाइंड हो सकती है, which is very rare, which is very rare, है ना। इसीलिए फीमेल कम बीमार पड़ती हैं। आदमी तो भैया जहां पे एक छोटा सी आया वहीं लपेटा गया। हेमोफिलिया नाम क्या है? हेमो यानी ब्लड से रिलेटेड। तो ब्लड क्लॉटिंग जो है इसमें पूरी की पूरी कैस्केड चलती है, एक चेन चलती है, है ना। आपका प्रोथ्रोम्बिन भी यहां पर इन्वॉल्व होता है, कैल्शियम भी इन्वॉल्व होता है, फाइब्रिनोजन भी इन्वॉल्व होता है, तब जाके ब्लड क्लॉट बनता है। काफी सारे प्रोटीन्स की इन्वॉल्वमेंट होती है। तो इस ब्लड क्लॉटिंग की पूरी की पूरी चेन में बीच में एक जो प्रोटीन है ये क्या हो जाता है, आपका म्यूटेट हो जाता है। उस प्रोटीन को बनाने वाला जीन म्यूटेट हो जाता है। तो प्रोटीन कास्केड पूरी ही नहीं हुई, क्लॉटिंग कास्केड पूरी ही नहीं हुई, तो ब्लड का कत्था नहीं बन पाता। अगर एक छोटा कट भी लगेगा आपके शरीर पे तो आपके लिए वो जानलेवा साबित हो सकता है, कंटिन्यूअस ब्लीडिंग हो जाएगी, क्लॉट नहीं बनेगा। That's why इस डिजीज को कहा गया ब्लीडर्स डिजीज, लगातार निरंतर खून बहता रहता है, राइट। तो ब्लड क्लॉटिंग यहां पर अफेक्ट हो जाती है। कैपिटल एच और स्मॉल एच जीन्स यहां पर रेगुलेट कर रहे होते हैं इस ब्लड क्लॉटिंग को, हेमोफीलिया को, ठीक है। तो डोमिनेंट केस में एच एच इज नॉर्मल, बड़ा एच छोटा एच इज ऑल्सो नॉर्मल, छोटा एच छोटा एच जो आपकी रिसेसिव डिजीज है, तो रिसेसिव केस में ये आपका क्या हो जाएंगे, बीमार हो जाएंगे। क्वीन विक्टोरिया ने अपने कई बच्चों को तोहफे में जायदाद की जगह एक बीमारी दी थी जिसका नाम था हेमोफीलिया, क्योंकि ये खुद तो आपकी क्या थी, कैरियर थी, यानी ये खुद तो आपकी capital H small H carry करके बैठी थी, तो इसमें तो डोमिनेंट स्टेट आ गया, तो ये खुद तो बीमार नहीं थी, लेकिन ये छोटा एच अगर भैया किसी मेल में भेज दिया, इसकी तो बैंड बज गई ना, ये तो हेमोफिलिक हो गया। तो जब बच्चों ने कहा कि मम्मी मम्मी जायदाद दे दो, तो मम्मी ने कहा रुको बेटा, मेरे पास तुम्हें देने के लिए सिर्फ एक ही चीज है, वो है एक जानलेवा बीमारी। अब तुम क्रिकेट भी नहीं खेल सकते क्योंकि गलती से अगर घुटना छिला तो पता लगा कि वो तुम्हारे जीवन का आखिरी एक्सीडेंट था, वो छिला हुआ घुटना कभी क्लॉट नहीं बना पाया। और कोई पूछेगा तो क्या बताऊंगी, <laughs> क्रिकेट खेलते खेलते मर गया बच्चा, है ना। और अपना नाखून काटते काटते थोड़ी ज्यादा स्किन कट गई, वहां से खून बहा और बच्चा चल दिया राम जी के द्वार, है ना। तो यहां एक बहुत खतरनाक बीमारी बांटी जा रही थी गिफ्ट में। क्वीन विक्टोरिया ने अपने कई डिसेंडेंट्स को, क्योंकि वो खुद कैरियर थी, तो इसका तो क्या गया, एक छोटा एच, लेकिन सामने वाले की बैंड बज गई, है ना।
फीमेल में दोबारा बीमारी होना काफी रेयर है, यहां फिर फीमेल को एज मिल गई। क्यों? क्योंकि फीमेल कब बीमार होगी? जब एक्स छोटा एच और एक्स छोटा एच दोनों आए। ये कब आ पाएगा? जब फीमेल एटलीस्ट एक छोटा एच तो दे और मेल आपका एक छोटा एच कंट्रीब्यूट करे, यानी ये खुद हेमोफिलिक हो। अगर भैया आदमी हेमोफिलिक है तो उसके जवानी तक बचने के चांस ही कम रहते हैं, तो फीमेल में तो ये बीमारी आना बहुत मुश्किल है। इसलिए क्वीन विक्टोरिया खुद आपकी कैरियर थी, इस वाली स्टेज पे थी जहां वो खुद हेमोफीलिया बीमारी की शिकार नहीं थी, सिर्फ कैरियर थी, औरों को दे सकती थी। सिकल सेल अनेमिया पढ़ ही चुके हैं, ऑटोसोमल रिसेसिव डिजीज है। यहां पर आपका क्या है, एचबीए और एचबीएस जीन होते हैं। अब रिसेसिव डिजीज है तो जब एचबीएस एचबीएस साथ आएंगे उसी केस में आपका ये सिकल सेल अनेमिया होगा, अदरवाइज नहीं। आपको पता है जीएजी की जगह यहां पर जीयूजी आ जाता है, जिसकी वजह से आपके बॉडी के पूरी की पूरी आरबीसी जो है सीकल शेप हो जाती हैं। फिनाइल कीटोन्यूरिया पढ़ चुके हैं, इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म है, पैदाइशी होता है। फिनाइल एलेनिन को टायरोसिन में कन्वर्ट करने वाला एंजाइम फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज यहां नहीं बन पाता, इसीलिए फिनाइल एलेनिन हमारे ब्रेन में जमा हो जाता है और मेंटल रिटार्डेशन कॉज कर देता है, और बॉडी में एब्जॉर्ब भी नहीं होता किडनी द्वारा, इसीलिए यूरिन से बाहर निकाल दिया जाता है। ये हम पहले से जानते हैं, आज ही इसको प्लियोट्रॉपी में हमने पढ़ा है। थैलेसीमिया, यहां देखिए थैलेसीमिया भैया क्या है, ब्लड रिलेटेड डिजीज है ये भी। अब मैंने आपको बताया था सिकल सेल अनेमिया में ही कि जो आपका हेमोग्लोबिन है उसमें अल्फा चेन भी होती है और बीटा चेन भी होती है। तो यहां पे अगर थैलेसीमिया में अल्फा चेन कम बन रही है तो इट इज अल्फा थैलेसीमिया, और बीटा चेन अगर कम बन रही है तो बीटा थैलेसीमिया। ये आपका म्यूटेशन के कारण होती है अलग-अलग क्रोमोसोम में। तो अगर आप देखें तो हमारी बॉडी में, हमारे सेल में क्रोमोसोम नंबर 11 कितने होंगे? दो होंगे, एक मदर से आया हुआ, एक फादर से आया हुआ। तो यहां क्रोमोसोम नंबर 11 आपके दो होंगे, होंगे जी, एक मदर का एक फादर का। तो यहां क्रोमोसोम नंबर 11 पे दो क्लोजली लिंक्ड जीन्स होते हैं, है ना। हीमोग्लोबिन अल्फा से रिलेटेड, एचबी मतलब हीमोग्लोबिन अल्फा से रिलेटेड पहला जीन, हीमोग्लोबिन एचबी अल्फा से रिलेटेड दूसरा जीन, यहां भी होगा H B A one, H B A two. ये टोटल चार जीन्स हैं क्रोमोसोम नंबर 11 पे, टोटल चार जीन्स हैं। ये गाड़ी के चार पहिए मान लो, अगर एक पहिया खत्म गाड़ी फिर भी थोड़ी थोड़ी चलेगी, थोड़ी धीरे चलेगी नॉर्मल स्पीड से। दो पहिए खत्म और धीरे, तीन पहिए खत्म एकदम धीरे, चार पहिए खत्म वहीं खड़े हो जाओ भैया।
और गाड़ी छोड़ के भाग जाओ। तो यहां पे अल्फा थैलेसीमिया जो है, यहां एच बी ए वन और H B A two gene होते हैं क्रोमोसोम नंबर 16 पे, है ना, 11 इसका है, सॉरी, हाँ, क्रोमोसोम नंबर 16 पे, जो कि आपके 4 जीन्स हो गए टोटल। तो 4 जीन हो गए, 4 में से जितने जीन खत्म होते जाएंगे उतना थैलेसीमिया सीवियर होता जाएगा, और जितने कम जीन आपके अफेक्ट होंगे उतना ही थैलेसीमिया ठीक ठाक रहेगा। बीटा थैलेसीमिया में भी सेम है, यहां पर आपका इकलौता जीन है, यहां पे आपका इकलौता जीन है, यह है क्रोमोसोम नंबर 11, यहां पे 2 की जगह सिर्फ एक जीन है। हीमोग्लोबिन की बीटा चेन से रिलेटेड एच बी बी, सिंस अकेला ही है तो 1 2 लिखने का फायदा नहीं है, यहां सिर्फ H B B, H B B हम लिख सकते हैं। तो यहां इन दोनों में से अगर दोनों जीन खराब हो गए, म्यूटेट हो गए तो ज्यादा दिक्कत, और अगर एक जीन सिर्फ खराब हुआ तो कम दिक्कत। ठीक है, तो यहां 4 जीन है, एक जीन खराब हुआ कम थैलेसीमिक कंडीशन, 2 जीन खराब हुए थोड़ी और ज्यादा दिक्कत हो जाएगी, है ना, 3 जीन खराब हुए और ज्यादा दिक्कत हो जाएगी, 4 जीन खराब हुए बहुत दिक्कत हो जाएगी, हीमोग्लोबिन बहुत कम बनेगा। तो मैंने यहां पर क्या कहा, हीमोग्लोबिन बहुत कम बनेगा। Now haemoglobin कम बनेगा मतलब ये क्वांटिटेटिव डिजीज है। यहां अल्फा और बीटा चेन हीमोग्लोबिन की कम बन रही होती है, this is quantitative disorder. लेकिन सिकल सेल अनीमिया में क्या था, आपका पॉइंट म्यूटेशन की वजह से हीमोग्लोबिन ऑल्टर्ड बन रहा था, क्वालिटी उसकी चेंज हो रही थी, that was a qualitative disorder. तो सिकल सेल अनीमिया में क्वालिटी हैम्पर होती है आपके हीमोग्लोबिन की, जबकि थैलेसीमिया में अल्फा चेन या बीटा चेन की क्वांटिटी कम होती है, तो it is a quantitative disorder. Correct. ये आपकी बीमारियां थी, बस ये आपकी बीमारियां थी भाई। <coughs> अब एक बार देख लेते हैं क्रोमोसोमल बीमारियां, क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स। आइए, क्रोमोसोमल डिसऑर्डर, पहला क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है डाउन सिंड्रोम, जिसको कहते हैं ट्वेंटी फर्स्ट ट्राइसोमी। ट्राइसोमी अभी क्या बताया था, दो आपके क्रोमोसोम होने चाहिए, हर क्रोमोसोम जो है उसकी दो कॉपीज होनी चाहिए। यहां ट्वेंटी फर्स्ट जो क्रोमोसोम है इसकी तीन कॉपी है, ट्राइसोमी। तो 46 की जगह 47 क्रोमोसोम आपके आ गए, यस।
इस बीमारी को, डाउन सिंड्रोम को मंगोलिज्म भी कहा जाता है। यहां जो पेशेंट है जिसको ये बीमारी है, उनका जो मुंह है ये चपटा होता है, फ्लैट फेस, सिर गोल होता है, राउंड हेड, मुंह पार्शियली खुला रहता है, सलाइवा टपकता रहता है, मेंटली ये रिटार्डेड होते हैं, फिजिकल, मेंटल और साइकोमोटर सिंक नहीं कर पाते। यानी अगर आप क्रिकेट खेल रहे हो तो आप बॉल को देख करके एक जजमेंट बनाओगे कि बॉल इतनी स्पीड से आ रही है, आप उस बॉल की तरफ भागोगे आगे या पीछे की तरफ, एंड आपके पैर भी अकॉर्डिंगली कोऑर्डिनेट करेंगे, आप बॉल तक पहुंचोगे और उसे कैच कर लोगे। This is not possible for people suffering with Down syndrome. या तो मेंटली आइडिया नहीं लगा पाएंगे कि बॉल कितनी दूर है, जब तक बॉल इनके एकदम पास ना आ जाए, इनसे टकरा ना जाए, तब तक ये आइडिया लगा ही नहीं पाएंगे। दूसरा, फिजिकली इतना तेज नहीं होते कि अगर आइडिया लगा लें तो उस बॉल तक भाग ही पाए और पकड़ ही पाए। और साइकोमोटर यानी चलने में भी तकलीफ होती है, राइट। तो यहां पर इनको हार्ट डिजीज तक भी होते हैं। लैंगडन डाउन साहब ने इस बीमारी के बारे में पहली बार बताया था 1866 में, जिस वजह से इसे डाउन सिंड्रोम बोला गया। क्रोमोसोम नंबर 21 की यहां दो की जगह तीन कॉपीज हो जाती हैं। <coughs> सॉरी भाई, हाइट इनकी कम होती है। हाथों की लकीरें अगर आप देखें तो हमारे हाथ ऐसे खुलते हैं और ऐसे मुड़ते हैं तो हाथों की लकीरें बन रही होती हैं। ये आपकी कुछ डीप लकीरें हैं, जब आप हाथ को मोड़ते हैं ना तो जो पार्ट मुड़ता है वहां ज्यादा बड़ी लकीरें बन जाती हैं। इनके हाथ ऐसे ही रहते हैं, बहुत ज्यादा खोलते नहीं है अपने हाथों को, ऐसे ही रखते हैं, तो इनके हाथ पे एक बहुत डीप लकीर बन जाती है, ऐसा लगता है किसी ने हाथ को बीच में से दो भागों में काट दिया है। एंड जीभ पर भी एक फरो बन जाती है, इसी प्रकार की एक कैरेक्टरिस्टिक क्रीज बन जाती है। तो छोटा सर्कुलर हेड होता है, आपका फ्लैट फेस होता है, जीभ जो है उस पे फरो बनी हुई होती है, मुंह खुला रहता है, है ना, हाथ पे एक कैरेक्टरिस्टिक लकीर होती है, हार्ट डिजीज होती है, मेंटली ये रिटार्ड होते हैं, यानी इनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। दूसरा है लाइनफेल्टर सिंड्रोम, जो मेल में होता है सिर्फ, इसे कहते हैं हम इंक्रीज इन फीमेलनेस। यहां 44 प्लस एक्स वाई, ये तो नॉर्मल मेल का खेल है, है ना, एक्स वाई, या एक और एक्स क्रोमोसोम बढ़ जाता है मेल के अंदर, यानी एक्स क्रोमोसोम बढ़ना यानी फीमेलनेस बढ़ना। तो आदमी जो है ओवरऑल आदमी जैसा ही दिखता है, लेकिन ब्रेस्ट डेवलप हो जाती है उनमें, इसे गायनेकोमेशिया कहा जाता है। और ये दिखने में आदमी जैसे होते हैं, लेकिन अगर आप देखेंगे तो सेक्सुअली ये उतने एक्टिव नहीं होते, यानी कि इनमें स्टेरिलिटी भी आ जाती है, ये बच्चे पैदा नहीं कर सकते और मेंटली भी रिटार्डेशन का सामना करना पड़ सकता है।
टर्नर सिंड्रोम होता है फीमेल में जहां एक एक्स क्रोमोसोम कम हो जाता है, तो फीमेल में 44 प्लस एक्स एक्स होना चाहिए, यहां एक एक्स क्रोमोसोम कम हो जाता है ओवरऑल, तो बॉडी में एक क्रोमोसोम कम हो जाता है हर Cell के अंदर। तो यहां एक एक्स क्रोमोसोम कम है बाकी फीमेल के कंपैरिजन में, तो इनमें कम फीमेल कैरेक्टर्स हैं। इनकी ओवरी रूडिमेंट्री होती है, ठीक तरीके से काम नहीं करती, तो इनमें कोई सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर नहीं आते जैसे फीमेल्स में आते हैं, जैसे broadening of hips, development of breast, बहुत ज्यादा ये कैरेक्टर्स नहीं देखने को मिलते, तो ये भी स्टेराइल होती हैं और रिटार्ड हो सकती हैं। Retardation is the terminal stage, लेकिन स्टेराइल हो जाते हैं नाइलफेंटर सिंड्रोम और टर्नर सिंड्रोम में आपके मेल और फीमेल स्टेराइल हो जाते हैं, और मेल जो है उसमें थोड़े फीमेल कैरेक्टर्स आ जाते हैं और फीमेल जो है उसके कैरेक्टर कम हो जाते हैं। This is your principles of inheritance and variation. NCERT देख ही लेते हैं यार, क्या कंजूसी करनी है अभी जाते जाते, और फिर कुछ क्वेश्चन सॉल्व करा देंगे। कलर ब्लाइंडनेस में क्या हुआ, ये एक सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज है जिसमें कोन्स जो हैं ग्रीन और रेड कोन, ये अफेक्ट हो जाते हैं आंखों के। आदमी में ये बीमारी होने के चांस 8% है और फीमेल में सिर्फ 0.4%, यानी आदमी के बीमार होने के चांसेस 20 गुना ज्यादा है। फीमेल में बीमारी इसीलिए कम होती है क्योंकि ये तभी हो सकती है फीमेल में जब उसके फादर कलर ब्लाइंड हो और मदर एटलीस्ट कैरियर हो। हेमोफीलिया भी एक सेक्स लिंक्ड रिसेसिव बीमारी है और यहां पर, यहां पर ब्लड क्लॉटिंग कास्केड का एक जो प्रोटीन है वो नहीं बन पाता, जिसकी वजह से आपका ब्लड क्लॉट नहीं जनरेट हो पाता। एक सिंपल कट भी लगेगा तो नॉन स्टॉप ब्लीडिंग हो जाएगी। तो क्वीन विक्टोरिया ने अपने कई डिसेंडेंट्स को यह बीमारी तोहफे में दी और औरत का हेमोफिलिक होना इज वेरी रेयर, क्योंकि ऐसा तभी हो सकता है जब उनके फादर हेमोफिलिक हो और मदर कैरियर हो, which is again a extremely rare condition. Sickle cell anaemia autosomal recessive disease है, जहां पर दो अलील्स है एच बी ए और एच बी एस, तो एच बी एस वाला रिसेसिव है, तो बीमारी सिर्फ तभी होगी जब H B S, H B S साथ में आए, अदरवाइज नहीं। जब आपका हीमोग्लोबिन की बीटा ग्लोबिन चेन पर ग्लूटामिक एसिड की जगह वेलाइन आ जाए तो हम कहते हैं कि सीकल सेल अनेमिया नाम की बीमारी हो गई है। जब डीएनए में जीएजी की जगह जीटीजी और आरएनए में जीएजी की जगह जीयूजी आ जाए तब यह बीमारी होती है। आराम से देखिए, डीएनए में जीएजी की जगह जीटीजी आया, आरएनए में जीएजी की जगह जीयूजी आया, जिसकी वजह से सिक्स्थ पोजीशन पे बीटा ग्लोबिन चेन में ग्लूटामिक एसिड की जगह वेलिन आया, जहां हमने कहा कि भैया सीकल सेल अनेमिया हो गया है। फिनाइल कीटोन्यूरिया भी ऑटोसोमल रिसेसिव बीमारी है। यहां फिनाइल एलेनिन को टायरोसिन में कन्वर्ट करने वाला एंजाइम फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज आपका नहीं बन पाता है, जिस वजह से फिनाइल एलेनिन कन्वर्ट हो जाता है फिनाइल पायरुविक एसिड में और उसके कुछ डेरिवेटिव्स में, जिस वजह से आपका ये ब्रेन में अक्यूमुलेट हो जाता है और मेंटल रिटार्डेशन कॉज करता है, और किडनी सिंस इसको ठीक से एब्जॉर्ब नहीं कर पाती तो ये यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट भी हो जाता है। थैलेसीमिया अगर आप देखें तो अल्फा थैलेसीमिया भी हो सकता है, बीटा थैलेसीमिया भी। अल्फा थैलेसीमिया जो है यहां पर दो पास-पास पाए जाने वाले gene H B alpha one, H B alpha two chromosome number सोलह पे पाए जा रहे होते हैं, और बीटा थैलेसीमिया में एच बी बी जीन आपका क्रोमोसोम नंबर ग्यारह पे पाया जा रहा होता है। तो ये क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव प्रॉब्लम है जहां आपके अल्फा और बीटा चेन की क्वांटिटी घटी, जबकि सिकल सेल अनीमिया एक क्वालिटेटिव प्रॉब्लम थी <coughs> जहां हीमोग्लोबिन की क्वालिटी पे फर्क पड़ रहा था। अगर आपके एक दो क्रोमोसोम ज्यादा या कम हो रहे हैं तो ये एन्यूप्लॉइडी की निशानी है, और पूरा का पूरा सेट अगर बढ़ जा रहा है तो ये पॉलीप्लॉइडी की निशानी है, जो कि आपके प्लांट में देखने को मिलती है। फॉर एग्जाम्पल डाउन सिंड्रोम में आपका दो की जगह तीन कॉपी हो जाती हैं क्रोमोसोम नंबर इक्कीस की। लैंगडन डाउन ने इस बीमारी के बारे में बताया। बच्चे का यहां पर हेड राउंड होगा, मुंह फ्लैट होगा, मुंह खुला रहेगा पार्शली, और सलाइवा यहां से टपकता रहेगा, हाथ पे कैरेक्टरिस्टिक पाम क्रीज होगी, आपकी टंग पे भी एक फरो होगी, कंजेनाइटल हार्ट डिजीज हो जाएंगी, और आपका मेंटल रिटार्डेशन और फिजिकल सिंक नहीं बना पाएगा बच्चा, तो काफी सारी प्रॉब्लम हो जाती है। यह है लाइनफेल्टर सिंड्रोम, जहां पर ब्रेस्ट डेवलपमेंट हो जाती है आदमी में, गायनेकोमेशिया हो जाता है। मेल यूजुअली होता है 44 प्लस एक्स वाई, यहां एक्स एक्स वाई हो जाएगा, एक एक्स ज्यादा है तो मेल इससे स्टेराइल हो जाएगा एंड अल्टीमेटली ये आगे चल के रिटार्ड भी हो सकता है। फीमेल जो है इसका नॉर्मल केस है 44 प्लस एक्स एक्स, यहां पर एक एक्स क्रोमोसोम कम हो जाएगा, जिसकी वजह से फीमेल अपने सेक्सुअल कैरेक्टर्स को खो देगी एंड अल्टीमेटली वो भी स्टेराइल हो जाएगी। कुछ सवाल करते हैं दोस्त, फिर चलते हैं घर घरौंदे की तरफ। If a color blind female marries a man whose mother was also color blind, what are the chances of फलाना वलाना? सॉल्व करो आप, मैं भी सॉल्व करता हूं खड़ा होकर के। If a color blind female, color blind female, color blindness कैसी बीमारी है? एक्स लिंक्ड रिसेसिव बीमारी है, तो रिसेसिव बनानी पड़ेगी female. Marries a man whose mother was colour blind, mother was colour blind मतलब फादर साहब ठीक थे, मदर कलर ब्लाइंड थी, यानी एक्स सी एक्स सी हो जाएगा, यानी मेल में भी एक एक्स छोटा सी और वाई आना है ही, यानी मेल भी आपका क्या है, कलर ब्लाइंड है। What are the chances of her progeny having colour blindness? X छोटा सी एक्स छोटा सी।
ये तो भैया गई, कलर ब्लाइंड है। एक्स छोटा सी और वाई, ये भी गया भैया, कलर ब्लाइंड है। एक्स छोटा सी एक्स छोटा सी, ये भी भैया गई, कलर ब्लाइंड है। और एक्स छोटा सी एक्स वाई, ये भी भैया रिसेसिव है, ये भी गया, कलर ब्लाइंड है। चार में से चार बच्चा आपका कलर ब्लाइंड है, यानी हंड्रेड परसेंट कलर ब्लाइंडनेस के केसेस हैं, चांसेस हैं। उत्तर क्या निकल के आ जाएगा? उत्तर क्या निकल के आ जाएगा? हंड्रेड परसेंट। आई होप सभी का यही आ रहा है। Sixty five percent still a good number. C किसका आ रहा है भाई? पचास परसेंट। देखो, marriage a man whose mother was colour blind, ये रिसेसिव डिजीज है तो कलर ब्लाइंड इसी केस में होगी। तो आदमी चाहे सेफ ही क्यों ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये वाई को तो मिलेगा छोटा सी ही, तो आदमी कलर ब्लाइंड, औरत कलर ब्लाइंड, सारे ही एक्स अगर छोटे हैं तो कलर ब्लाइंडनेस तो होना ही है। जाओगे कहां बच के मियां? ए आएगा उत्तर, ठीक है। और देख लो भैया, है ना, ये आपका हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। और देख लो, चलो ये भी निकाल के देख लो यार, पैंतालीस सेकंड का पोल लगाता हूं। In a cross between male and female, both heterozygous for sickle cell anemia. Sickle cell anemia के लिए हेटेरोजाइगस मतलब H B A, H B S. Male भी ऐसा है, है ना, ऑटोसोमल रिसेसिव बीमारी है तो किस केस में होगी? H B A, H B S. Both heterozygous for sickle cell anemia gene, what percent of progeny will be diseased? Progeny कितने डिजीज केस होंगे? H B A, H B A, ये तो बच गया। H B A, H B S, ये भी कैरियर होगा, बच गया। H B S, H B A बच गया। रिसेसिव है ना, H B S, H B S होने पे ही बीमारी कॉज करेगा। H B S, H B S, इसको दिक्कत होगी भैया। क्या बचा? H B A, H B A, तो ए ए बचा, ऐसे लिख लो। फिर आपका यहां पर हो गया H B A, H B S, A S हो गया, डोमिनेंट ही है। फिर आपका H B A, H B S, फिर आपका एस एस, तो ये वाला होगा ना सिर्फ चार में से एक, कितना हो जाएगा भाई? पच्चीस परसेंट हो जाएगा, सेवेंटी परसेंट, शानदार। तो वन आउट ऑफ फोर आपके बीमार होंगे, यानी पच्चीस परसेंट हो जाएंगे, हो जाएंगे भाई, पच्चीस परसेंट हो जाएंगे, शानदार। Select the correct match. Phenylketonuria autosomal recessive है, sickle cell anaemia autosomal recessive है, क्रोमोसोम नंबर ग्यारह, इसके बारे में हमको आइडिया नहीं है बट ठीक है अभी के लिए हॉल्ट पे रख लेते हैं। थैलेसीमिया एक्स लिंक्ड नहीं है, ऑटोसोमल है। हेमोफीलिया वाई लिंक्ड नहीं है, यानी ये करेक्ट था। तो एक बात हमें पता लगी कि क्रोमोसोम नंबर ग्यारह से इसका कनेक्शन हो सकता है, तो बी आपका करेक्ट है।
Okay, what is the genetic disorder in which individual has overall masculine development, gynaecomastia and sterile? Overall आदमी है, गायनेकोमेशिया यानी सिर्फ ब्रेस्ट डेवलपमेंट है और स्टेराइल है, तो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम की बात हो रही है जो मेल में होता है। बहुत आसान क्वेश्चन है, तो पोल नहीं लगाया। ये आपका CHAPTER है भैया। तो आज तो I guess you are too late for doing this. कल एनसीईआरटी की रीडिंग लगा लीजिएगा या मेड इजी ऑर्डर कर लीजिएगा, एंड कल डीपीपी सॉल्व कर लीजिएगा। एनसीईआरटी रीड करके मुझे आप बताएंगे कि कितना टाइम लगा आपको एनसीईआरटी रीड करने में, चाहे एक घंटा लगे डेढ़ घंटा लगे, मुझे बताना, जिससे मैं आइडिया लगा सकूं आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। और डीपीपी कल सॉल्व कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है, it's been more than six hours. और एक छोटी सी <coughs> गुजारिश है दोस्त, है ना, माफ करना, एक छोटी सी गुजारिश है कि अब बॉडी एक है थोड़ा मेरे को, है ना, अगर मैं नेक्स्ट वीक तक बहुत प्रॉपरली रिकवर नहीं कर पाता हूं, because I wanted to give molecular basis of inheritance my best, मुझे ही पता है कि मैं आज कैसे खड़ा हूं अपने पैरों के ऊपर, बहुत गोलियां खाई हैं भाई, तब जाकर के मैं आज की क्लास ले पाया हूं। अदरवाइज क्योंकि एक क्लास भी मैं कैंसिल करता हूं तो पूरा गिल्ट मेरे ऊपर आ जाता है भाई। मैं कभी अपनी क्लासेस कैंसिल नहीं करता, चाहे मेरी तबीयत कितनी भी खराब क्यों ना हो, पर मैं खड़ा ही नहीं हो पा रहा था। अगर मैं नेक्स्ट वीक बहुत ज़्यादा अच्छा फील नहीं करता हूँ, ठीक फील नहीं होता हूँ, मैं क्लास कैंसिल नहीं करूंगा, मैं एक छोटा CHAPTER पढ़ाऊंगा माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, तो उसको भाई झेल लेना प्लीज़, है ना। ये मत कहने लग जाना कि सर मॉलिक्यूलर पढ़ाओ मॉलिक्यूलर पढ़ाओ, क्योंकि मैं चाहता हूँ उसके साथ मैं जस्टिस करूं। Molecular is a you know blockbuster film, वो पूरी पिक्चर है भाई, है ना, वो एड शूट नहीं है। उसको हम लोग पूरा जस्टिस के साथ पढ़ेंगे तभी मजा आएगा, क्योंकि उससे आठ नौ सवाल बनने ही हैं इस बार neet में। मैं नहीं चाहता कि मेरी एनर्जी हंड्रेड की जगह नाइंटी नाइन भी रहे, मैं बिल्कुल नहीं चाहता, फिर मैं खुद भाई मर जाऊंगा गिल्ट में, है ना। तो अगर नहीं हो पाता, थोड़ा ऊपर नीचे उन्नीस बीस रहती है हेल्थ, तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है बस आपसे कि हम पहले माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर कर लेंगे, छोटा CHAPTER है, साढ़े तीन चार घंटे में, फिर we will do molecular basis of inheritance, full fledged एकदम अंदर घुस के फाड़ देंगे पूरे CHAPTER को, राइट। जैसा आज ये किया। और वहां हम क्या करेंगे, वहां हम इलस्ट्रेशंस वगैरह लेकर के आएंगे, वहां समझने पे कोर फोकस रखना है। मेड इजी तब तक अगर आपके हाथ में होगी वेल एंड गुड, अदरवाइज मैं आपको अपने हाथ से लिखे हुए नोट्स दे दूंगा, प्रिंट निकाल लेना, उसके अलावा कुछ नहीं चाहिए होगा आपको जीवन में ही। वहां समझने पे ज्यादा फोकस रखना मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में, ऐसा मत करना कि सर, अ, लिखवा दो एक एक चीज, है ना, आराम से पढ़ेंगे सारी चीजें, वहां समझने का बहुत है, लेकिन समझ के ऐसा जाएंगे कि एक क्वेश्चन हमारा छूटेगा नहीं, चाहे जीवन में कोई कुछ भी बना दे, कितना भी हार्ड क्वेश्चन बना दे, will be able to solve that up very very easily, बहुत प्यार से, ठीक है, डन है भाई। चलो लीडर बोर्ड देखना है, देखो यार, देखो देखो देखो।
ओके भाई हमारे टॉप पे ही बने हुए हैं भाई, आओ याविंग। ओके सानिया ने भी अपनी रैंक इंप्रूव कर ली है। सौमिक सरकार पहले नहीं थे रैंक में आई गेस। क्रेटोस भी शायद नहीं थे, नीचे थे थोड़े। शिवानी मौर्य, यश भारती थर्ड से आई गेस सिक्स पे आए हैं। शिनचैन नोहारा बहुत बढ़िया भाई, जापान से भी व्यूवर्स आए हैं हमारे पास, नोहारा फैमिली के, चिराग, शिनचैन भैया, मधु कुमारी, गुरुजी भाई constantly maintaining his, uh, decorum at ninth position. Affectionate greyhound शायद सेकंड से टेंथ पे आए हैं, पर ठीक है, मतलब क्या ही फ़र्क पड़ता है भाई, है ना, इन सबसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। ये तुम बोलते हो इसलिए मैं दिखाता हूँ, अदरवाइज मैंने पेड बैच में आज तक कभी लीडर बोर्ड नहीं दिखाया। अननेसेसरी होड़ लग जाती है भाई स्टूडेंट्स में, हम जीतेंगे हम जीतेंगे। अभी खाना खाएंगे, दवाई लेंगे, सो जाएंगे बारह बजे के आसपास। आप लोग भी मस्त सो जाओ, कल सुबह उठो, कोई प्रेशर नहीं है कि आज ही रात को रिवीजन करना है, आज ही रात को डीपीपी सॉल्व करनी है, कल कर लेना आराम से, मेरी तरफ से कोई प्रेशर नहीं है ऑन एन ऑनेस्ट नोट, है ना। आज के दिन के लिए इतनी पढ़ाई बहुत है, साढ़े छः घंटा हो गई है भैया, सूसू रोक के खड़े हैं। पहले तो पथरी का निवारण करेंगे, पता लगा कि <laughs> स्टोन्स भी हो गए, इन्फिनिटी स्टोन्स, इत-, इतनी मैराथन ले लेंगे सूसू रोक के कि अपना खुद का जब हाथ बनाएंगे तो उसमें इन्फिनिटी स्टोन खुद ही डाल लेंगे अलग-अलग कलर के। <laughs> दुनिया खत्म करने के लिए चुटकी बजा देंगे एकदम, खुद की पथरी डाल करके। <laughs> पर हाँ देखो भाई, मजा तो आता है दोस्त, है ना, एक अच्छा अच्छी फीलिंग, फील गुड फैक्टर आता है कि हाँ दस सेकंड का भी हमने ब्रेक नहीं लिया, बिल्कुल भी बकवासबाजी नहीं करी, पढ़ाई मतलब पढ़ाई, and that's what make you guys different, है ना। बाकी जहाँ जहाँ जो भी हो रहा है इट्स अनदर थिंग, लेकिन अपनी मौज मस्ती और पढ़ाई नेक्स्ट लेवल पे चलती रहेगी, है ना। यार सबका अपना अपना तरीका है, मैं सही कह रहा हूँ, इस CHAPTER के साथ आप बहुत खेल सकते हो, मैं बहुत खेल सकता हूँ, क्योंकि बीइंग अ रिसर्च स्टूडेंट मैं इतना खेल सकता हूँ ना इसके साथ। मैं लैब में घुसूंगा, मैं आपको ड्रोसोफिला के एक्सपेरिमेंट करके दिखा दूंगा, बाकायदा ब्रीडिंग करके। फायदा नहीं है कोई चीज़ ऐसे करने का, जिस चीज़ को जितना टाइम चाहिए उतना ही टाइम देना पड़ता है, है ना। तो सबका अपना अपना स्टाइल है पढ़ाने का, तो उसमें कोई टेंशन नहीं है, आपको जहाँ समझ आता है वहाँ पढ़िए, है ना। पर हमने कुछ छोड़ा नहीं है, सारी चीज़ें एकदम पढ़ी हैं, पेपर इससे बन रहा होगा, तो कोई दिक्कत नहीं। चलो यार, लॉट्स ऑफ लव, बहुत बहुत शुक्रिया, जय हिंद। मिलता हूं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और पढ़ाई करते रहिएगा। Bye bye, good night, take care.